नमस्कार आप सभी का मोटिवेशन टू रीड में स्वागत है। नीत्रत्व करेंगे और बुरायों का नाश कर पाएंगे। बादलों के छट्ते ही सूर्यास्त का संकेत हो चुका था। एक बार फिर उस तेजस्वी जीवनदाता ने दिन समाप्ति की घोशना कर दी थी। शिव ने अपने 21 सालों में कुछ ही सूर्योदय देखे थे। किन्तु सूर्यास्त। उसने प्रियास्त किया था कि वो सूर्यास्त देखना कभी न भूले। कोई और दिन होता तो हिमाले की प्रिष्ट भूमी में जहां तक दृष्टी जाती वहां तक सूर्य एवं उस विक्रत जील के इस दृष्ष्य विस्तार को शिव ने अवश्य देखा होता। किन तो आज नहीं। वो जील के अंदर तक जाती कगार पर पालती मार कर बैठ गया और अपने सुडॉल मांसर शरीर को वही टिका लिया। जील के निर्मल जल से परावर्तित होते चमकीले प्रकाश में उसे लगे युग युगांतर के अनेक घावों के दाक चमक उठे। ये देख शिव को अपने उन्मुक्त बालपन की याद हो आई। वो तो तभी से कई कलाव में दक्ष हो गया था। उसने जील में पत्थर के टुकड़े फेकने की कला में भी महारत हासिल कर ली थी। अपने कबीले में सबसे अधिक बार पत्थर उच्छालने का किर्दिमान उसी के नाम था सत्रह बार। कोई सामानी दिन होता तो अपने उल्लास पूर्ण अतीत पर जो अब वर्तमान की चिंता की वशी भूत था शिव अवशी मुस्कुरा उटता। किन्तो आज उसके मुख पर उल्लास का कोई भाव नहीं था। वो उस्छण का आनंद लिये बिना ही अपने गाउं की ओर लोट पड़ा था। इश और भदर का कल्यान करें। कम से कम ये कुछ जिम्मेदारियों का निर्वाह तो करता है। जील पर पहुँचकर शिव ने याक की हड़ी से बनी चिलम को अपने होटों से लगा कर एक लंबा कश लगाया। कोई और दिन होता तो गांजे से उसके चिंतित मन को थोड़ी राहत मिलती और वो शांती के कुछ पल बिता पाता किन्तो आज नहीं। उसने जील के बाई ओर देखा जहां आप अरिचित विदेशी आगंतुकों को सैनिकों के पहरे में रखा गया था। उनके पीछे जील थी और शिव के 20 सैनिकों के पहरे में होने से इसकी संभावना बहुत ही कम थी कि वे चकित कर देने वाला कोई आकरमन कर पाते। शिव के मन में विचार पनपा उन्होंने अपने हधियार बढ़ी आसानी से दे दिये। वो हमारी सरकार सुविधाय प्रदान करती है। आपको जाओ भूमी इविम कृशी के लिए संसाधन दिये जाएंगे। आज आपका कबीला इस पत्रीली उजार भूमी में उत्तर जीविता के लिए लड़ाई लड़ रहा है। मेलुहा आपको ऐसी जीवन शैली प्रदान करता है जिसकी आपने कभी कलपना नहीं की होगी। हम इसके बदले में कुछ नहीं चाते हैं। आप शान्ती से रहें। अपने करों का भुकतान करें। और देश की विधियों का पालन करें। शीव ने चिंतन कर लिया था कि उस नए देश में वो निश्चित रूप से मुख्या नहीं होगा। क्या सच में मुझे इसकी कमी खलेगी। उसके कबीले वालों को विधियों की विधियों के अधीन जीवन यापन करना पड़ेगा। उन्हें अपनी जीविका के लिए प्रतिदिन काम करना होगा। जीवित रहने के लिए प्रतिदिन लड़ने की तुलना में तो यहीं बहतर होगा। शीव को ये विचार उत्तम प नहीं रखना चाहता था किन्तु वो कोई जोखिम भी मोल नहीं लेना चाहता था हम प्रकृति कबीले वालों से लगभग प्रतेक महीने लड़ाई लड़ते रहते हैं ताकि पवित्र जील के निकट हमारा अस्तित्व अक्षुरुन रहे नए-ने कबीलों के साथ मित्रता करके प्रतीवर्ष और अधिक शक्तिशाली बनते जा रहे हैं। हम प्रकरती कबीले वालो को पराजित कर सकते हैं किन्तु समस्थ परव्रती कबीले वालो को नहीं। मेलूहा जाकर हम इस अनावस्च्छक हिंसा से चुड्कारा पा सकते हैं। और एक सुविधा जनक जीवन जी सकते हैं इसमें कुछ गलत हो क्या इसके कोई संभावना भी है हम क्यों ना इस आगरह को सुईकार कर ले इस सचमुझ कितना अच्छा प्रतीत होता है राख को जाडने के लिए चिलम को एक चटान पर उलटने से पहले शिवने अंतिम कश लिया और अपने आसन से उठ खड़ा हुआ अपने नंगे सीने पर राख के कुछ कड़ों को मसल कर उसने अपने भगचाल के घागरे में हाथ पोचा चिलम उठाई और तेज कदमों से गाउं की ओर चल पड़ा जब शिव गाउं के प्रवेश द्वार के निकट से गुजरा तो भद्र और उसके सहयोगी सावधान की मुद्रा में खड़े हो गए शिवने तेवरी चड़ाई और अपनी मुद्रा से भद्र को विश्राम करने के लिए आश्वस्त किया ये हमेशा क्यों भूल जाता है कि बचपन से ही वो मेरा परम प्रिय मित्र रहा है एरे मुख्या बन जाने से वास्तों में कुछ नहीं वदला उसे अन्य के सामने अनवश्य किड़गडाने की आवशकता नहीं है शिव ने मन ही मन सोचा उस प्रदेश के अन्य गाउं की अपेक्षा शिव के गाउं की जोपडियां अधिक वैभाशाली थी उनकी उचाई इतनी थी कि एक युवक सचमुझ में उनके अंदर सीधा खड़ा हो सकता था में जोपडिया मजबूत थी और ये शरान इस्थली उनकाठोर परवतिय हवाओं के प्रहार सहते हुए तीन मर्शों तक अड़िक खड़ी रह सकते थी जोपड़ी के अंदर प्रवेश करने पर उसने हाथ में पकड़ी चिलम को उस और उचाल दिया जहां वो आगंतुक बड़ी शांती से सो रहा था या तो उसको ये अनभूत ही नहीं कि वो बंदी है या फिर उसे सच में ऐसा लगता है कि अच्छा वेवहार ही अच्छे वेवहार को जिन में देता है शिव के मन में फिचार कौन था शिव को अपने चाजा जी का वचन याद था जो उनके गुरू भी थे पेकसर कहा करते थे कि लोग वही करते हैं जिसके लिए समाज उनको प्रोसाहित करता है यदि समाज विश्वात को प्रोसाहित करता है तो लोग विश्वासी होते हैं यदि वे अपने सैनिकों के सिक्षा देते हैं कि किसी एजनबी से भी उत्तम वेभार क्या पेक्षा करे तो मेलूहा अवश ही एक विश्वासी समाज होगा शिव ने अपनी वैभभीन दाड़ी को खुजलाते हुए उस आगंतु को गहरी दृष्टी से देखा तो उसे इस्मरण हुआ उसने कहा था कि उसका नाम नंदी था उस मेलूहा वासी का भारी भरकम शरीर और विशाल लग रहा था क्योंकि वो अपनी गहन निद्रा में भूमी पर ही पसर गया था और उसका विशाल काई पेट प्रतेक सांस के साथ निर्टी की शैली में फूल पिचक रहा था किन्तो मुटापे के बावजूद उसकी तवचा तनी और निक्री हुई थी सोते समय उसका किसी बालक जैसा आधा खुला मुँ और भी निर्दोष प्रतीत हो रहा था क्या ये वही विक्ती है जो मुझे मिरे प्रारब्द की और ले जाएगा क्या सचमुष ही मेरा ऐसा कोई प्रारब्द है जिसके बारे में मेरे काका ने कहा था शिप की वैचारी क्यात्रा अन्वरत चल रही थी इन विशाल परवतों की तुलना में तुम्हारा प्रारब्द कहीं विशाल काये है किन्तो उसे सच करने के लिए तुम्हें इन्ही विशार परवतों को पार करना होगा चाचा जी ने कहा था क्या मैं अच्छी नियती का पातर हूँ मेरे लिए मेरे लोग पहले आते हैं क्या वे मेलूहा में खुश रह सकेंगे शिव के मन में वैचारी द्वंद छिड़ने कड़ा हो गया वे दोनों तेजी से गांव के और दौड़ पड़े पूर्व नियोजित रंड़नी ती एंतरगत महिलाएं अपने बाल बच्चों को लेकर गांव के बीच त्वरित गती से खटा होने लगे उनके विपरित पूरुष अपनी तलवारे निकालते हुए बाहर कुछी छड़ों में प्रकरती वाले उनके निकटा पहुचे थे जो भी दिन बिना किसी मुड़ बेड़ के बीच जाता तो शाम के दुदलके में सामानता गुड़ कभीले के सैनिक उस दिन के लिए ईश्वर का धनिवात करते थे महिलाएं जील के किनारे अपने घरेलू का काच करते हैं यदि उन्च हमतावान गुड़ वालों के लिए कोई दुर्बलता के छण होते जब वे आकरामक कभीले वाले नहीं बलकि मात्र ऐसे परवतिय कभीले होते जो उस दुरगम एवं विपरीद भूमी पर जैसे तैसे जीवन यापन करने में प्रयासरत होते तो किसे विदेशियों की उपस्थिती के कारण शिवने गुड़ कभीले वालों को चोकरना रहने के लिए कहा था और इस प्रकार पे पहले से ही सचेत थे और प्रकृति कभीले वालों के लिए अचानक हमला करके उन्हें चोका देने वाली बात नहीं हो पाई थी मिलूहा वास को ने घातक चोट लगने की कारण दम तोड़ दिया था उन कभीले के वीर पूरुश्व का सम्मान दिया जाए किन्तों जो इससे भी अधिक बूरा हुआ वो था कि गुड़ कभीले की दस महिलाओं और बच्चों के लिए चेतावनी देर से आई थी जील के किनारे उनके अ शिव ने कहा ये भूमी बरबर लोगों के योग्य है हम बिना कारण के युद्ध किये हैं जिसका अंत दिखाई नहीं दे रहा आप लोग जानते ही हैं कि मेरे काका ने शान्ती के प्रियास किये थे यहां तक कि जील के किनारे तक परवदी कभीलों की पहुँच को भी शिव बोलता रहा मैंने आप से कभी कुछ भी नहीं चिपाया आप सबको विदेश्यों द्वारत दिये गए आमंतरण की जानकारी है नदी एवं मेलुहा वासियों की और संकेत करते हुए शिव ने वक्तव जारी रखा उन्होंने आज हमारे साथ कंधे से कंधा मिला कर निर्णे हमारा निर्णे है यही हमारी परंपरा रही है लेकिन इस बार नहीं शिव ने अपने हाथ से इशारा करके कहा यह हमारे जीवन को पूरी तरह परिवर्तित कर देगा मेरा विश्वास है कि यह परिवर्तन हमारे भले के लिए ही होगा वो जो कुछ भी होगा प्रत के बारे में पूरी तरह इस पश्ट थे किंदु शिव के लिए आधर किवल परिपाटी पर ही नहीं बलकि उसके चरितर पर भी आधारित था उसने अपनी बुद्धिमत्ता और बहादूरी से ही गुड़वालों के लिए अनेक महान सैन विजय अभियानों का नेत्रत किया था उन्होंने एक स्वर में कहा आपका निर्णे हमारा निर्णे है कबीले को अपनी भूमी छोड़े पांच दिन बीच चुके थे बिलूहा जाने वाले मार्ग में एक बहुत बड़ी घाटी के तल के किनारे उनका कार्मा रुका था शिव ने तीन गोल गेरों में अपने पड पर्डाई करने के लिए रखा गया था और सबसे भीतर और बच्चों को आग के पास ऐंग गोल घेरे में रखा घाए था शूर वीरोको सबसे पहले प्रतिरक्षक उसके बाद और सबसे भीतरी घेरे में आगहात योग्य को रखा गया था शिव बूरी से बुरी परिस्थि कभीले वाले को खुश होना चाहिए था कि दिश्यूव को पता था कि प्रकृति कभीले का मुख्या यख्य उन्हें शांति पूर्ण तरीके से जाने देने वाला नहीं था यख्य इससे कुछ कम नहीं चाहेगा कि वह एक्ष्याति प्राप्त व्यक्ति के तरह स्थापित हो ज कभी शांति की आशा नहीं की जा सकती शिव को संग्राम अच्छा लगता था और वो युदिकला से आनंदित होता था किंदू से यह भी पता था कि उनके प्रदेश में ये संग्राम निरर्थक थे उसने नंदी के और घूम कर देखा जो कुछ दूरी पर चौकन्ना बैठा हुआ था पड़ाओ के दूसरे घेरे के चारों और मेलूहा के 25 सैनिक बैठे थे इसने गुड कभीले को भी देशांतर वास के लिए क्यों चुना प्रकृति कभीले को क्यों नहीं चुना शिव की विचारदारा बीच में भंग हो गई कि कि उसने कुछ दूरी पर एक साय को हिलते डूलते देख लिया था उसने पुना उस और ध्यान से देखा किंदू सबकुछ सामाने प्रतीत हुआ ऐसी जगों में कई बर प्रकाश इस प्रकार के भ्रम उत्पन्र कर देते हैं शिव ने अपनी मुद्रा शिथिल कर ली किंदू कुछ छणों के बाद उसने पुन हिन्कों ने धावा बोल दिया था बिना सोचे विचारे धावा बोलने की कारण उनकों बहुत प्रकाश पुर्री घृत crap 00 हो चुके थे कुछ इंसे बचकर अंदर घुसी आये और हत्यारों के बीच टक्राहट शुरू हो गई प्रकृति कबीले के एक नौसुखिये ने तलवार लहराते हुए शिव पर धावा बोल दिया उसके आकरमर से बचते हुए शिव पीछे हड़ गया उसके बास शिव ने अ चत्रू की आंद को काड़ते हुए अपनी तलवार उसके पेट में घुस्रेड़ दी फिर ततकाल ही उस तलवार को अंदर ही घुमाते हुए बाहर निकाल लिया और उस प्रकृति कबीले के नवीवक को शनय शनय दर्गदांक मिर्तियों के लिए वहीं छोड़ दिया शिव परांशिव समान युद कला में निपूर भदर भी अपने दोनों हाथों में तलवार लिए दो प्रकृति वालों के लिए एक साथ लड़ रहा था उसका कूबर उसकी तलवार बाजी में बाधा नहीं डाल रहा था क्योंकि वो अपना भार एक और से दूसरी और सरलता से ल जैसे ही वो सैनिक गिरा भदर ने अपने बाएं हाथ की तलवार से बड़ी निर्ममता से उस पर वार कर दिया और उस विवश शत्रू के दुखों का अंध कर दिया मेलूहा वासियों के और से संगर्ष का स्वरूब बिलकुल ही अलग था वे अत्यधिक दक्ष और प्रसिक्षत सैनिक थे किन्तो हिंसक कदाप ही नहीं थे वे युद्ध के नियमों का पालन कर रहे थे और किसी के भी प्रान हरने से हर संभव बच रहे थे प्रकृति वालों के सैनिकों की कम संख्या एम कमजोर नित्रत्व के कारण कुछ ही समय में उन्हें मूग की खानी पड़ी लगबग आदे से अधिक लोग मारे गये थे और जो बच गये थे वे अपने घुटनों के बल गिरे च्छमा प्रार्थी बने हुए थे उन्हें मेंसे एक था प्रकृति कबीले का मुख्या यक्ख्या जिस कंधे पर नंदी ने गहरी चोड़ पहुचाई थी और इसी कारण वो तलवार चला पाने में अक्षम हो चुका था प्रकृति के मुख्या यक्ख्य के ठीक पीछे भद्र अपनी तलवार उठाए उस पर वार करने के लिए तयार खड़ा था शिव बताईए शीग्र अत्वा सरल अत्वा धीरे एवं पीड़ा दायक इससे पहले कि शिव कुछ बोल पाता नंदी ने बीच में ही कहा श्रीमान शिव ने मेलूहा वासी के और मुण कर देखा ये अनुचित है वे छमा की भीग मांग रहे हैं उनके प्राण हरना युद्र के नियमों के विरुद्ध है तुम लोग प्रकृति वालों को नहीं जानते शिव ने कहा वे बरबर हैं वे हम पर आक्रमार करते ही रहे था नंदी ने कहना जारी रखा आप इसे किस प्रकार समाप्त करना चाहते हैं यह आप पर निर्भर करता है वैसा ही जैसा कि वह करते आए हैं अथ्वा उनसे प्रथक भद्र ने शिव के और देखा वो प्रतीक्षा में था आप प्रकृति वालों को दिखा सकते हैं कि आप उनसे बहतर है नंदी ने कहा शिव ने छितिज में दूर उन विशाल परवतों को देखा प्रारब्द एक बहतर जीवन की संभावना शिव के मन में अचाना के विचार कौन था वह भद्र के और मुड़ा और उससे कहा इनके हथियार ले लो रस्रदादी ले लो और इन्हे मुर्ख हैं कि अपने गाउं जा हधियार बद्ध हो वापस आएंगे तो भी उस समय तक हम बहुत दूर निकल चुके होंगे नंदी ने शिव की और ध्यान से देखा उसे एक आशा की कीरन दिखाई दी उसके मन में एक ही विचार गुंजाय मान था कि शिव के पास दिल है उनमें संभावना है क्रिपा कर उसे वही रहने दे हे भगवान राम मैं आपसे प्रातना करता हूँ कि उन्हें वैसा ही रहने दे शिव उस नव्यूवक सैनी के पास गया जिसे उसने अपनी तलवार से घायल कर दिया था वो भूमी पर पड़ा वो छटपटा रहा था से मुक्ति प्रदान कर दी निरंतर चार सप्ताहों के प्रयाण के बाद आमंत्रत आप्रवासियों का कारवा अंतिम परवत की चड़ाई चड़ कश्मीर घाटी की राजधानी श्री नगर की बाहरी सीमा में पहुचा नंदी ने उस उत्तम भूमी की कीरती के बारे में बड लूहा विशुद जीवन दाई भूमी परवतों में गरजना करती सिन्हनी जैसी वेगवान जहलम नदी ने जब घाटी में प्रवेश किया तो उसकी गती किसी सुस्त गाय सी मंथर होती चली गई थी शिव ने कश्मीर की धरती को बड़े प्रेम से इस परश किया और गुम और वकृती थी कश्मीर की एक के बाद एक बिची फूलों की क्यारियों की प्रभावशाली श्रंखलाएं इश्वरी रंग बिखेर रही थी मातर आकाश छुते हुलस कर स्वागत करते भव चिनार के वरक्ष उनकी दीपती के वलय को कहीं कहीं भंग करने का दुसाहस कर रह शिव विसमय में हुस्फसाया डल जील मिलू हावासियों का एक प्राचीन सैने पढ़ा हो था जीलम के बगल में जील के पश्चिमी कीनारे पर ये सीमानती नगर था जो सामान इस शिविर से एक वैभावशाली श्री नगर वस्तुता एक सम्मानित नगर के रूप में विक बीस मीटर उची और चार मीटर मोटी थी पूरा का पूरा शहर एक वेदिका पर स्थापित करने की साधगी और उसकी भवेता ने गुडवालों को बहुचका कर दिया था ये शत्रों से सुरक्षा का एक ठोस उपाय था उन्हें दुर्ग की दीवार से लड़ना होगा जो अवश यही बहुत उत्क्रिष्ट एवं मिस्तिर भूमी थी इस वेदिका से एक अन्य लाब भी था इसने नगर की भूमी के स्तर को उचा उठा दिया था जिससे बारं बार आती बार से प्रभावशाली ढंग से सुरक्षा हो जाती थी उस प्रदेश में बहुदा बार के क कारण तबहाई हुआ करती थी दूर्क के अंदर सड़कों की जालदार विवस्ता से नगर को अनेक छेत्रों में विभाजित किया गया था उन्होंने विशेशकर बाजार छेत्र मंदिर बाग बगीचे सभागार और उन सभी प्रकार की विवस्ताओं का निर्मार किया जो क शुद्ध प्राकरतिक भूद रश्यों से विश्मता केवल इतनी थी कि श्री नगर पूर निर्धारित भूरे नीले एवं सफेद रंगों में चित्रित था समस्त नगर स्वच्छता व्यवस्ता एवं गामभीरे का दियो तक था लगवग 20,000 लोग श्री नगर को अपना निवास कहते थे अब उन में शामिल होने के लिए केलाश परवस से 200 अत्रित लोग आ गए थे और उनके नेता ने हलकापन महसूस किया जैसा कि उसने कई सालों पहले उस भायानक दिन के बाद से कभी अनुबव नहीं किया था जब वो गुड कभीले का नेता बना था श्री खिले ने श्री नगर के बाहरी आप्रवासी शीविर तक की यात्रा की वो शीविर एक प्रथक वेदिका पर नगर के दक्षन की और निर्मित किया गया था नंदी ने शीव एवं उनके कभीले वालों की अगवाई करके उनको शीविर के बाहर इस सिथ विदेशियों के कार प्रेले के अंदर चला गया थोड़ी ही देर बात वो एक युवा अधिकारी के साथ वापस आया उस अधिकारी ने अभ्यस्त मुस्कान के साथ जोड़कर आपचारी एक रुप से नमस्ते करते हुए कहा मिलूहा मैं आपका स्वागत है मैं चित्रांगध हूं मैं आपका मैं ही शिव हूं बहुत अच्छा चित्रांगध ने कहा क्या आप क्रपा करके पंजीकरन मेश तक मेरे साथ आने का कष्ट करेंगे आपको अपने कबीली के प्रभारी के रुप में पंजीकरत किया जाएगा उनसे संबंदित जो भी चिंताय या समस्याय होंगी वो सभी आमित नेता है अता आपके कबीले के अंतरगत सभी प्रकार के निर्दोशों के पालन का अत्तरदाइत वह आपका होगा नंदी ने चित्रांगत के अधिकारिक भाषण को बीच में ही रोकते हुए शिव से कहा श्रीमान यदि आप मुझे अनुमती दे तो मैं आप रवासी शिवर निवास में जाता हूँ और आपकी कबीले के लिए जीवन यापन की आस्थाई व्यवस्था का प्रबंद करता हूँ शिव ने अनुभव किया कि जम नंदी ने उसके भाषण के मद्ध हस्तक शेव किया तो चित्रांगत की चिर परिचित मुस्कान कुछ चण के लि मेरे मित्र निसंदे श्रीमान नंदी ने सम्मान में थोड़ा जुगते हुए उत्तर दिया तुम मुझे शिव कहकर पुकारो ना कि श्रीमान मैं तुमारा मित्र हूँ ना कि ब्रमुख चकित नंदी ने उपर देखा पुना जुखा और कहा जी हाँ श्रीमान मेरा मतलब है शिव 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 शित्रांगत की ओर पुना मुणा जिसकी मुस्कराहट किसी कारण से अब वास्तविक प्रतेथ हो रही थी शित्रांगत ने कहा अच्छा तो शिव यदि आप मेरे साथ पंजीकरण मेश तक चलेंगे तो हम आपचारिकताओं को शिगरता से निपटालेंगे अप्रवासी शिवर के आवासी निवासस्तलों में जब नव पंजीकरण कबीला पहुँचा तो देखा कि मुख्य द्वार से बाहर नंदी उनके प्रतिकिशा कर रहा था वो उनकी अगवानी करके भीतर ले गया शिवर की सडकें भी श्रीनगर की सडकों की तरह ही थे वे उत्तर दक्षणयम पूर प्रश्रिम दिशाओं में सलीके से निर्मित की गई थे सवधानी पूरवक निर्मित पकडंडिया शिव के देश में बने धूल भरे पत्मार्ग के ठीक विप्रित थी उसने उन सडकों पर एक अजीब सी वस्तुकाव लोगन किया नंदी सडक के बीचों बीच अलग प्रकार के पत्थरों से ये क्या बना हुआ है शिव ने पूछा ये भूमिगत नालियों को ढखने के लिए लगाए गये हैं शिव ये नालिया शिवर से गंदे पानी को बाहर ले जाती हैं ये सुनिशित करता है कि शिवर स्वच्छेंप स्वस्त रहे मेलूहा वासियों की अत्यधिक कुशलता पूरवक योजनाओ को देखकर शिव अचंबित रहे गया कुछ समय बाद गुड कभीले वाले उनके लिए नियत किये गए एक बहुत बड़े मकान में पहुँचे उन्होंने अपनी नेता की बुद्धिमत्ता पर उन्हें बारंबार धन्यवाद दिया जो उन्होंने मेलूहा आने का निर्ने लिया उस तीन तलवाले मकान में प्रतेक परिवार के लिए एक प्रथक आरामदायक निवास अस्थान दिया गया था प्रतेक कमरे में आराम देह समस्त आवशक सामान सज्जित थे साथ ही एक अत्यनती परिश्क्रत तामे की धाली भी दिवार पर लटकी हुई थी जिसमें अपना प्रतिविम्ब देखा जा सकता था कमरों में सन की बनी हुई स्वच्छ चादरे तौलिय और यहां तक की कुछ कपड़े भी थे उस कपड़े को छूकर किम करतब भी विमोड शिव ने पूछा ये किस पस्तु से बना है चितरांगत ने उत्साह पूर्वक उत्तर दिया ये सूती कपड़ा है शिव इसके पौदे खेतों में उगाए जाते हैं और उनसे ऐसे कपड़े बनाये जाते हैं जैसे आपके हाथों में हैं सूरज के प्रकाश और गर्माहट के लिए प्रतेक दिवार पर एक बड़ी सी खिड़की बनी हुई थी प्रतेक दिवार पर खाचें में धातु का बना डंडा लगा हुआ था जिसके उपरी हिस्से में प्रकाश ये तो जौला को निरंतरत करने वाले जंत्र लगे हुए थे प्रतेक कमरे से एक इसनान घर सनलगने था जिसका फर्ज ढ़लानदार था ताकि पानी एक छिदर के माद्यम से निकास लेली में चला जाए प्रतेक इसनान घर के अंदर दाई और अंत में एक खरंजेदा नाद थी जिसके नीचे बहुत बड़ा सा गड़ा बना हुआ था इस प्रकार के जुगत का क्या उद्देश ये इन कबीले वालों के लिए एक रहसे था उसके बगल की दीवार पर एक नियद्र लगा हुआ था जिसे खोलने पर उसमें से पानी बहने लगता था जादू भद्र की माता जी फुस फुस आई मकान के मुख्यद्वार से सटकर एक घर बना हुआ था शिव से मिलने के लिए उस घर से निकल कर एक वैद्द और परिचारी का आई छोटी कद काठी की एक श्वेत वर्णी वैद्द अपनी कमर से पाव तक श्वेत वस्तर बांधे हुए थी जिसे मेलुहा वासी धोती कहते थे ये एक अपेक्षाक्रत छोटा श्वेत वस्तर चोली की तरह सीने के चारो और बंदा हुआ था जबकि एक अन्य वस्तर जिसे अंगरखा कहा जाता था कंधे पर आच्छा दिद था उस इस्तरी के मस्तक के बीचों बीच एक श्वेत बिंदु बना हुआ था उसके सिर के बाल बड़ी सुच्छता से साफ किये हुए थे और केवल एक गुच्छा पीछे की ओर लटका हुआ था जिसे चोटी कहा जाता था उसने बाएक अंदे से डाल कर दाहिनी कमर तक का एक धागा पहना हुआ था जिसे जनेउ कहा जाता था वास्तों में नंदी उसे देखकर आशरे चकित था अभ्यस्त प्रकार से नमस्ते करते हुए उसने कहा देवी आयुर्वती मैंने आपके समान उच्च पदस्त वैदि के यहां होनी की आशा नहीं की थी आयुर्वती ने नंदी की ओर नम्रता से नमस्ते करते हुए देखा और मुस्कुराते हुए कहा शेत्रकार ये अनुभव कारक्रम में मेरा अटूट विश्वास है सेनापती, मेरा दल कडाई से इसका अनुसरान करता है परन्तु मुझे छमा करें, मैंने आपको पैचाना नहीं, क्या हम पहले मिले हैं? मेरा नाम अधिपती नंदी है देवी, नंदी ने उत्तर दिया, हम पहले तो नहीं मिलें, किन्दू आपको कौन नहीं जानता, आप इस देश की महानतम वैद्दे हैं धन्यवात अधिपती नंदी, प्रकट रूप से जहबते हुए आयुर्वती ने कहा, किन्दू मेरे विचार से आप बढ़ा चड़ा कर कह रहे हैं, कई ऐसे वैद्दे हैं, जो मुझसे कहीं बहतर हैं ये कहे कर आयुर्वती शिव की और मुड़ती हुई बोली, मिलू हो मैं आपका स्वागत है, मैं आयुर्वती हूँ, आपकी नामित वैद्दे, मैं और मेरी परिचारिकाएं आपके सह्योग के लिए होंगी, जब तक आप लोग यहां निवास करेंगे शिव की और से कोई प्रितिक्रिया ना पकर चित्रांगद ने अपने गंभीर स्वर में कहा, ये आस्थाई निवास है शिव, जो निवास आपके कबीले वालों को इस्थाई तोर पर रहने के लिए दे जाएंगे, वो इनसे कहीं अधिक आरामदायक और सुविधा संपन्न होंगे, यहां आप लोगों को संग्रोधन की अवधी तक ही रहना होगा, जो साथ दिन से अधिक नहीं होगा, नहीं नहीं बंदू, ये निवास आवशिक्ता से अधिक आरामदायक है, ये हमारी कलपनाओं से कहीं अधिक अच्छे और सुविधा जनक है, आपका क्या विच है कि जो आप रवासी आते हैं, वे कुछ बीमारिया लेकर आए हो, अता इन साथ दिनों की अवधी में वैद उनकी जाच परक करते हैं, और यदि ऐसी किसी बीमारी का पता चलता है, तो उसको उपचार कर देते हैं, और इन बीमारीयों के नियंतरन के लिए जिन दिशा नि देते हुए खेद प्रकट किया, जबकि हाथों से मौन सहमती दे दी, वो बुदबुदाया, शिव, कृपिया ये जैसा कहें, वैसा ही आप करें, ये उन बहुत से कारियों में से एक है, जिने हम मेलुहा वास्यों को करना पड़ता है, देवी आयुरवदी को इस देश का सर किन्तु बाद में आपको छती पूरती करनी पड़ सकती है, भद्र के मुझ से असफुठ हासी निकली, जिबकि आयुरवती ने शिव को भावहीन चेहरे से घूर कर देखा, इससे परश्च था कि वो शिव की शलेशोक्ति को समझ नहीं पाई थी, मैं समझ नहीं पाई कि आ क्या चाहते हैं, आयुरवती ने रूखे पन सिखा, खेर, जो कुछ भी हो, सबसे पहले हम इस नान घर से आरंब करते हैं, ये असब्ध अप्रवासी, आयुरवती ने मन ही मन बड़ा बड़ाते हुए विश्राम ग्रह में प्रवेश किया, शिव ने पनी भौहें उचका कर भद्र के और शारारत भरी मुस्कान के साथ देखा, देर शाम बहुत ही शांदार भोजन के बाद गुर कबीले के लोगों को कमरों में एक औशदिये पेये पीने के लिए दिया गया, चीह, भद्र ने मुह बना कर कहा, उसका चहरा विक्रत हो गया था, इसका सौप तो अब तुम अपने कमरे में जाओ, मुझे सोना है, आपने बिस्तर देखा है, मुझे लगता है कि ये मेरे जीवन के सबसे सुन्दर नीद होने वाली है, मैंने बिस्तर देखा है बेकूफ, शिव ने मुह बना कर कहा, और अब मुझे उसका आनंद लेना है, तुम बाहर निक पेला है, उस साहित नहीं था, उस कबीले के सभी लोग अपने अपने कमरों के और रुख कर चुके थे, क्योंकि उन्हें ऐसा मैसूस हो रहा था, क्योंकि उनके जीवन की वो सबसे अच्छी नीद होने वाली थी, वे चंबे के लिए तयार थे, शिव अपने बिस्तर पर ल होई थे, यह शापित बिस्तर तो कुछ अधिक ही नर्म है, इस पर सोना तो संभव है, उसके बाद शिव ने एक जटके में बिस्तर के गद्दे पर बिछी हुई चादर को खीच लिया, उसे फर्ष पर बिछाया और लेड गया, यह थोड़ा बहतर था, नेंद चोरी-चोर उसे आगोष में लेती जा रही थी, किन्तु उस तरह नहीं जिस तरह अपने घर में लिया करती थी, उसे अपनी जोपड़ी के खुर्दुरे ठेंडे फर्ष की कमी खल रही थी, उसे कहलाश पर्वत की कनकनाती हवाओं की कमी खल रही थी, जिनकी उपेकशा करने का कितना भी द्रड़ प्रयास करें वो अपना एसास दिला ही जाती थी उसे अपने बगचाले की आराम पहुचाने वाले दुर्गंद की कमी खल रही थी इसमें कोई संदेह नहीं था कि वर्तमान में उसके आसपास की परिस्थितियां अत्यंत ही आरामदायक थी कि दुवे अपरिचि एवं अन्य देशिये थी हमेशा की तरह उसकी सहच प्रवर्ति ने सच का बोथ कराया ये कमरे के संबंद में नहीं है ये तो तुम्हारे स्वयम से संबंदित है उसके बाद ही शिव को ध्यान आया कि वो पसीने से तर हो रहा था ठंडी मंध हवा उसके शरीर को चू रही थ फिर भी वो पसीने से तर्बतर होता जा रहा था ऐसा प्रतीत हो रहा था जैसे वो कमरा घूम रहा हो उसने अनुबह किया जैसे उसके शरीर से कोई उसे निशकासित कर रहा हो उसे ऐसा प्रतीत हो रहा था जैसे उसके शीत दंश्युक्त दाए पाउं का अंगुठा आग म में लगे घावों के दाग वाला बाया घुटना जैसे खिषता चला जा रहा हो उसके ठकी हुई पीडित मांसपेश्यों को जैसे किसी के अद्रशात पुना पुराना स्वरूप प्रदान कर रहे हो उसके कंदे की हड़ी जो कुछ दिनों पहले जोड से उखड गई थी और फिर कभी सही तरीके से जुड नहीं पाई थी ऐसा लग रहा था कि जैसे मांसपेश्यों को एक और ढखेल कर पुना अपने सही स्थान में जुडने का प्रयास कर रही हो साथी मांसपेश्यों भी जैसे उसे इस्थान दे रही हो ताकि वो हड़ी अपना काम पूरा कर सके उसे सांस लेने में विशेश प्रयास करना पड़ रहा था फेपड़ी की सहायता करने के उद्देश से उसना अपना मूँ खोला कि तो परयापत हवा अंदर नहीं जा सकी शिव ने अपना मूँ खोला और पूरी शक्ती लगा कर जितनी हवा खीच सकता था उतनी खीची उसी समय बगल के खड़की का परदा सरसराया और क्रपालू हवा अंदर घुसाई सहसा आय हवा के जोके ने शिव के शरीर को थोड़ा आराम अवश्य पहुचाया लेकिन उसके बाद पुना संगर्श प्रारंब हो गया उसने ध्यान केंदरित किया और हापते हुए सास लेने रगा ठक ठक दोर पर हलकी खटखटाहट ने शिव को चौकना कर दिया इस समय वो अपने आपे में नहीं था वो गहरी गहरी सांस ले रहा था उसका कंधा फड़क रहा था किन्तु वो चिर परिशित पीड़ा अब नहीं थी उसने अपने घुटने को देखा उसमें अब कोई पीड़ा नहीं हो रही थी घाओ के दाग लुप तो हो चुके थे अब भी वो सांस लेने के प्रयास में हाफ रहा था उसने जुक कर अपने अंगूठे को देखा शीत दंश का प्रभाव समाथ हो चुका था वो अंगूठा पूर की भातिय पूर्ण था उसका परिक्षर करने के लिए वो जुका तो चटकने का एक स्वर कमरे में गुझाय मान हुआ क्योंकि सालों के बाद उसके अंगूठे में गतविधी हुई थी अब भी वो गहरी सांस ले रहा था साथ ही अपरचित सिरहन पैदा करती थंड उसके गले में थी अत्यधिक थंड थक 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 अब ये खटकटा हट आग रही थी शिव किम करतब विविमूर था उसे कुछ भी नहीं सूज रहा था कि वो क्या करे फिर भी वो लड़कडाते हुए अपने पैरों पर खड़ा हुआ अंगवस्त्रम को उठा कर उसने गले में लपेटा ताकि उसमें गर्माहाट आ सके और द्वार खोल दिया अंधेरे ने उसके चेहरे को ढखा हुआ था किन्तो शिव ने भद्र को पहचान ही लिया हर बड़ा हर्ट में भद्र फुस फुसाया शिव देर रात तक परिशान करने के लिए मुझे च्छमा करें किन्तो मेरी माता जी को अचानक ही तीवर जवर हो गया है मुझे क्या करना चाहिए शिव ने सहजिता से भद्र के मस्तक को छुआ और बोला तुम्हें भी जवर है तुम अपने कमरे में जाओ मैं वैदे को बुला कर लाता हूँ जब शिव गलियारे से होते हुए वैदे को बुलाने के लिए जाने लगा तो कई और कमरे के दौर खुलने लगे और वही परिचे संदेश उसे मिलने लगे अचानक ही जवर आ गया सहायता करे शिव लगभग दोड़ते हुए उस मकान की और भागा जहां बैदे निवास कर रहे थे वहां पहुचकर उसने उनके दौर को जोर से खटकटाया आयुर्वती ने तुयंत द्वार खोल दिया जैसे वो उनके आने की प्रतीक्षा ही कर रहे थे शिव ने श्वांत स्वर में कहा आयुर्वती मेरे कबीले के लगभग सभी लगों को जोर आ रहा है आप शीगर चले उनको सहायता क्या आउशकता है आयुर्वती ने शिव के मस्तव को छुआ और पूछा आपको जोर नहीं है शिव ने इंकार करते हुए सिर हिलाया और कहा नहीं आयुर्वती की भ्रकुटी तन गई पश्टता हो चकित थी वो मुड़ी और अपनी परिचारिकाओं से कहा आप लोग आईए प्रवहाओ प्रारंब हो चुका है चलो चले जैसे ही आयुर्वती और परिचारिकाओं तेजी से उस भवन की और बढ़ें तो चित्रांगत ना जाने कहां से आटपका उसने शिव से पूछा क्या हुआ? मुझे नहीं पता कि क्या हुआ है लेकिन मेरे कबीले के लगभग सभी लोगों को जवर हो गया है आपको भी तो बहुत पसीना आ रहा है आप मेरी चिंता ना करें मुझे जवर नहीं है देखिए मैं उस भवन में वापस जा रहा हूँ मैं जाकर देखना चाता हूँ कि कितने लोग इसकी चपेट में है चित्रांगत ने सहमती में सिर हिलाया और कहा मैं नंदी को बलाता हूँ चित्रांगत नंदी की खोज में तेजी से बाहर निकला और शिव लगभग दोड़ते हुए उसी भवन में प्रवेश कर गया जब वो भवन प्रविश्थ हुआ तो चकित रह गया जितने भी प्रकाश है तो डंडिया लगाई गई थी वे सब प्रकाशित हो चुगी थी परिचारिकां प्रतेक कमरे में क्रमबद ढंग से जाकर आउशदियां दे रही थी और भैभीत रोग्यों को समझा रही थी कि उन्हें क्या करना था प्रतेक परिचारिका के साथ एक लेखक चल रहा था जो ताड़ पत्र से बनी पुस्तिका पर प्रतेक रोगी का विवरन लिख रहा था सपष्ट था कि मेलुहा वासी इस प्रकार की आपात स्थिती के लिए पूरी तरह से तयार थे आयुर्वती गलियारे के अंत में अपने कूलों पर हात रखे खड़ी हुई थी ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार एक सेना पती अपनी अत्यंत दक्ष एमंप्रसिक्षित टुकडी का परिवेक्षन करता है शिव तेजी से उसके पास गया और उसने पूछा दूसरे और तीसरे तल पर लोगों का क्या होगा बिना उसकी और मुड़े ही आयुर्वती ने उत्तर दिया परिचारी काएं मकान में सभी इस्थानों में पहुँच चुकी है मैं उपर के माले पर तब जाओंगी जब इस तल पर सब कुछ सामाने हो जाएगा अगले आदे गंटे में हम सभी बीमारों का परिक्षन कर लेंगे आप लोग आसाधरान रूप से प्रभावी हैं किन्तो मैं इश्वर से प्रातना करता हूँ कि सभी लोग भले चंगे हो जाएं चिंतिच शिव ने कहा अपकी बार आयुरुवती शिव के और मुड़ी उसकी बाहें तनिक उपर हुई और उसके गंबीर चेहरे पर विज़ई मुसकान के संकेत दिखाई दिए उसमें कहा आप चिंता ना करें हम मेलुहा वासनी हैं हम लोग किसी भी प्रकार की आपात इस्थिती से निपटने में सक्षम हैं सभी लोग स्वस्थ हो जाएंगे क्या मैं आपकी साहता करने के लिए कुछ कर सकता हूँ शिव का स्वर गंभीर था जी हां कृपिया जाकर स्नान कर लीजे आयुर्वति ने सपाट स्वर में कहा क्या शिव चौंक पड़ा कृपिया जाकर स्नान कर लीजे अभी इसी समय आयुर्वति ने ये कहते हुए पुना अपनी टोली की और ध्यान दिया कृपया सब लोग याद रखें कि 15 वर्ष से कम आयू के सभी बच्चों के मुंडन होने हैं मस्तरक आप कृपया उपर जाएं और दुतियक आउशदी की खुराग देने का कारे प्रारंब करें मैं 5 मिनट में वहां पहुँच जाऊंगी जैसी आपके आज्यादेवी उस नविवक ने कहा और तेजी से पक धरता आगे बढ़ गया उसके पास कपड़े का एक बड़ा सा थैला था संभवता उसी में ओशदी थी आप अभी भी यहीं खड़े हैं आईर्वती ने पूछा क्योंकि उसने देखा कि शिव वहां से नहीं गया था शिव ने अपने बढ़ते क्रोध पर नियंतरा रखते हुए नर्मी से का मेरे स्नान करने से क्या अंतर पड़ जाएगा मेरे लोग मुश्किल में हैं मैं उनकी मदद करना चाहता हूँ मेरे पास ना तो समय है और ना ही धैरे कि आपसे बहस कर सकूँ आप अभी जाएंगे और स्नान करेंगे सपश रूप से आईर्वती ने अपने क्रोध को छुपाने की कोई चेश्टा नहीं की थी शिव ने घूर कर आईर्वती को देखा उसे अपने मूँ से निकलने वाले शापित वचन को ना बोलने के लिए अत्यधिक चेश्टा करने पड़ी उसकी भीची हुई मुठियां आईर्वती से बहस करने का संकेद दे रही थी परन्तु वो एक स्त्री थी आईर्वती ने भी शिव को घूर कर देखा उसके निर्देश का पालन अक्छरशा किया जाता था वो एक वैद थी यदि उसने किसी बीमार को कुछ करने के लिए कहा तो उसे आशा थी कि वो बिना किसी प्रश्ण के उसकी बात पर अमल करेगा परन्तो अपने सुदीर्ग अनुभव में उसे शिव जैसे रोगियों से भी वास्ता पड़ा था विशेशकर आबेजात तिवर्गों से ऐसे रोगियों को कारण बता कर संतुष्ट करना पड़ता था उन्हें निर्देश देने से काम नहीं चलता और ये तो एक साधारान आप्रवासी था ना कि कोई कूलीन वेक थी अपने आपो कठिनाये से नियंतरित करते हुए आयुर्वती ने कहा शिव आप पसीने से तर हो यदि आप इसे धोएंगे नहीं तो ये प्राण हारक सिद्ध हो सकता है कृपिया मुझ पर भरोसा रखे यदि आप स्वयम ही जीवित ना रहे तो अपने कबीलों के लोगों की मदद नहीं कर सकेंगे चित्रांगत ने जोर से दर्वादा खटखटाया बुरा भला कहते हुए अलसाई आखों के साथ नंदी उठा उसने जटके के साथ द्वार खोला और गुराया ये अवश्य है मातपूर्ध होना चाहिए वर्ना शीग राई है शीव के कबीले वाले बीमार पड़ गए है अभी सही किन्तु ये तो पहली ही रातरी है नंदी ने चिला कर अपना अंगवस्तरम उठाते हुए कहा चलो चले स्नान करने के लिए स्नान घर एक अचनबी स्थल प्रतीत हुआ शीव को सर्द मान सरूवर जील में डुपकी लगाकर नहानी की आदत थी और वो भी महीने में केवल दो बार वो इसनान घर उसे आसाधरन रोसे संकीरन अनुभूत हुआ उसने दिवार पर लगे जादो यंतर को गुमाया ताकि पानी का बहाओ तेज हो जाए उसने उस अंजानी टिकिया को अपने शरीर पर मला ताकि शरीर स्वच्छ हो जाए जिसे मेलूहा वासी साबून कहते थे आयरुवती ने इस पष्ट कर दिया था कि साबून लगाना आवश्यक था उसने इसनान करने के बाद उस यंतर को बंद किया और तॉलिया उठा लिया जब वो तॉलिया से अपने शरीर को रगड़ रगड़ कर साफ करने लगा तो उसे पुना बड़ी तीवरता से वही रहस्यात्मक अनुभूती होने लगी जो कुछ घंटे पहले हुई थी जिसकी उस समय उसने उपेक्षा कर दी थी उसके कंदे अप नवीन से कहीं स्रेश्ट अनुभूत हो रहे थे उसने विसमे से जुक कर अपने घुटने को देखा कोई पीड़ा नहीं थी, कोई दाग नहीं था उसने आश्चर चकित अपने पैर के अंगूठे को देखा जो पूरी तरह स्वस्त हो चुका था इतना ही नहीं बलकि उसके बाद उसे एहसास हुआ कि इसके शरीर के कुछ अंगी नहीं बलकि उसका समस्त शरीर ही नवजीवन का अनुभव कर रहा था पुनाह युवा हो चुका था और पहले से भी अधिक शक्तिशाली महसूस कर रहा था यदिपी उसका गला अभी असरह रूप से ठंडा था ये क्या तमाशा हो रहा है उसका मन चंचल था वो तेजी से स्नान घर से बाहर आया और शीगर एक नई धोती पहन ली आयरुवती का कड़ा निर्देश था कि कोई अपने पुराने वस्तर को धारा ना करे जो पसीने से गंदे हो चुके थे वो जब अंगवस्तरम को अपने गले में लपेट रहा था ताकि उसको गर्मी प्रदान कर सके तब ही किसी ने दौर खट खटाया ये आयरुवती थी और उसने बाहर से पुकारा शिव क्या आप दौर खोलने की कृपा करेंगे मैं परिक्षा करना चाहती हूँ कि आप ठीक ठाक हैं शिव ने दौर खोल दिया आयरुवती ने अंदर प्रवेश किया और शिव के शरीर के ताप का परिक्षण किया उनका ताप सामाने था आयरुवती ने सिर हिलाया और कहा आप स्वस्त प्रतीत होते हैं और आपके कबीले वाले भी शीगरता से भले चंगे होते जा रहे हैं संकट के छण बीद गए हैं शिव ने कृतग्यता पूर्ण मुसकान के साथ कहा आपके दल की कारे कुशलता एम सक्षमता को बहुत बहुत धनिवार मुझे सचमुच में बहुत खेद ही कि मैंने आपसे अनावश्यक ही तर्क विदर किया वास्तों में वो अनावश्यक था क्योंकि आप हमारे भले के लिए ही सब कुछ कर रही थी आयरुवती ने ताड़ पत्र की पुस्तक से द्रिष्टी हटा कर हलके से मुस्करा कर उपर की उर देखा और अपनी भौहें उचका कर कहा शालीन क्या हम ऐसे हैं मैं उतना भी अखर नहीं हूँ जितना आप समझ रही हैं शिव ने हलकी मुस्कान के साथ कहा आप लोग कुछ अधिक ही सौम में हैं आयरुवती ने जैसे ही शिव को देखा तो वो उन्हें देखती ही रह गई उसका चेहरा भावहीन हो चुका था और सहसा उसे कुछ सुनाई भी नहीं दे रहा था वो इससे पहले इस बात पर गौर क्यों नहीं कर सकी उसने कभी भी लोग कथा पर विश्वास नहीं किया था क्या वो मानव जाती में प्रथम होगी जो इस सत्य को सच होते देखेगी अत्यदिक दुरबलता से हाथ के संकेत करके उसने बुदबुदाते हुए पुछा आपने अपने गले को क्यों बांध रखा है ना जाने क्यों इसमें अत्यदिक ठंडी के अनुबूती हो रही है क्या ये सचमुच ही चिंता का विश्वास है शिव ने अपने अंगवस्तरम को हटाते हुए पुछा उस शान्त कमरे में आहिर्वती की चीख गुंजायमान हो गई चीखते ही सहसा उचल कर वो पीछे हो गई बड़ा सदमा लगे किसी मनिश्य की भाती उसके हाथ मूँ पर थे जैसे उसे विश्वास नहीं हो रहा हो और उसके हाथ से ताड़ पत्र छूट कर कमरे के अंदर बिखर गए थे उसके घुटने इतने निर्बल हो गए थे कि उसके लिए खड़ा होना कठिन जान पड़ रहा था वो अपनी पीठ के सहारे पीछे दिवार पर धाम से टिक गई कि दूसकी आँखे अब भी शिव पर टिकी होई थी उसकी गरवीली आँखों से अश्रुधारा बहने लगी वो लगातार इनी शब्दों का उच्चारान करती जा रही थी ओम ब्रह्माए नमा ओम ब्रह्माए नमा क्या हुआ क्या कोई गंबीर बात है चिंतित शिव ने पूछा आप आ गए हैं मेरे प्रभु आप आ गए हैं इससे पहले कि आश्र चकित शिव आयरुवती की इस आसाधरा प्रतिक्रिया पर कुछ कर पाते नंदी ने तेजी से कमरे में प्रवेश किया और देखा कि आयरुवती भूमी पर बैठी हुई शिव को अपलक देख रही है और उनके नैनों से अविरल अश्रुधारा प्रवाहित हो रही है हे देवी क्या हुआ क्रपया बताईए चकित नंदी ने पूछा आयरुवती ने कुछ नहीं कहा केवल शिव के गले की और संकेत किया नंदी ने उपर देखा शिव का गला रह समय तेजस्वी नीला दिख रहा था पिंजरे से मुक्ती के समय किसी पशु के मुक्ष से जैसी चीख निकलती है ठीक वैसी ही चीख उसके मुक्ष से निकली और उसने भी अपने गुटनेों के बल धम से गिर कर कहा मेरे प्रबु आप आ गए है नीलकंट आ गए है अभिपती नंदी सम्मान पूरवक नीचे जुका और नीलकंट के चरणों में भगती पूरवक से नवाते हुए इस परश करने को हुआ तो उसके प्रार्थनिये पीछे हट गए वो संब्रमित और उद्विग्न था उसे समझ में नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है आखिर ये सब क्या बकवास हो रहा है उसने क्रोध पूरवक पूछा अपनी बरफीली गर्दन पर एक हाथ रखते हुए वो मुड़ा और उसने दीवार पर टंगी तामे की परिश्क्रत प्लेट की ओर देखा और फिर उसने उस नील कंट नीले गले के प्रतिविम्भी को देखा तो स्वयम उस अचंबे से स्थब्द रह गया द्वार की चोखट को सहारे के लिए पकड़े चित्रांगत एक बच्चे की भाती ये कहते हुए रोने लगा हम लोग बच गए वे आ गए हैं अध्याय दो पवित्र जीवन की भूमी कश्मीर का राजपाल चेनरद्वच समस्त विश्व में ये प्रसारित करना चाहता था कि उसकी राजधानी में नीलकंट प्रकट हुए थे ना कि तक्षिला, कर्चप या लोथल के सीमान्त नगरों में बलकी उसके अपने श्री नगर में किन्तु मेलुहा की राजधानी अर्थाद देवताओं के निवार स्थल देवगीरी से संदेश वहाग पक्षी ने ततकाल ही आगमन कर लिया था आदेश अत्यन्त ही सपष्ट था जब तक कि समराट नीलकंट को स्वयम नहीं देख लेते उनके आगमन के इस समाचार को गुप्त रखा जाएगा चेनरद्वच को आदेश मिला कि वो मार्गदर्श को के साथ नीलकंट को देवगीरी तक पहुचवाने की कारवाही ततकाल करे इसके साथ ही शिव को भी पौरानी कथा सुनाने या बताने की आवशकता नहीं है समराट नीलकंट को उप्युक्त समय में इसके संबंद में बताएंगे संदेश में ये शब्द कहे गए थे शिव को इस यात्रा के बारे में बताने का सौभागे चेनरद्वच को प्राप्त हुआ किन्तो शिव सहज अनुगामी मनुवर्ति में नहीं था जबसे वो गवर्नर के आलिशान महल में विलासिता पूर्ण निवास कर रहा था तभी से वो अपने आसपास रहने वाले प्रतेक मेलूहावासी की इस अचानक भक्ती से हैरान था और ये भी एक विचितर बात थी कि श्रीनगर के मात्र अति विशिष्ट व्यक्तियों को ही उससे मिलने का सौभागे प्राप्त हो पा रहा था हे प्रभू हम लोग आपका हमारी राजधानी देवग्री तक मार्ग दरशन करेंगे वो यहां से लगबग एक सप्ताह की दूरी पर इस्थित है चेनर ध्वर्ज ने अपनी विशाल काय काया एवं मांतर शरीर को जितना जुका सकता था उतना जुकाते हुए बड़ी कठिनाई से बोला जब तक कि कोई मुझे ये नहीं बताता कि आखिर हो क्या रहा है मैं कहीं नहीं जा रहा निलकंठ की ये क्या पौरानिक गाथा है शिव ने कुरुध होकर कहा हे प्रभू हम पर विश्वास रखें आपको सच का पता शीगरी चल जाएगा आप देवगरी पहुचेंगे तो समराट स्वयम आपका इस सच से परिचे करवाएंगे और मेरे कभीलों वालों का क्या होगा उन्हें यहीं कश्वेर में भूमी दी जाएगी प्रभू एक सुख में जीवन जीने के लिए जिन संसादनों के अवश्यक्ता होगी वे उन्हें प्रदान की जाएगी क्या उन्हें बंधक बना कर रखा जा रहा है नहीं नहीं प्रबू प्रकट रूप से थोड़े परिशान चेनर ध्वच ने कहा वे आपके कभीले वाले हैं प्रबू जिदि मेरा बस चलता तो वो जीवन परियंत कुलीनों की भाती जीवन यापन करते किन्तु विधी विवस्था को तोड़ा नहीं जा सकता है प्रबू यहां तक कि आप के लिए भी नहीं हम उन्हें वही दे सकते हैं जिनका उन्हें वादा किया गया है प्रबू समय के साथ यदि आप आवश्यक समझें तो इस देश के विधी विधानों में फिर बदल कर सकते हैं उसके बाद हम उन्हें कहीं भी विस्थापित कर सकते हैं कृपा करें प्रबू हम पर विश्वास रखें नंदी ने प्रातना की आप संभवता इसकी कलपना भी नहीं कर सकते कि आप मिलूहा के लिए कितने विशिष्ट हैं हम लोग बहुत लंबे समय से आपके प्रतिक्षा में थे हमें आपकी सहायता क्या आशक्ता है कृपा कर सहायता करें हम पर कृपा करें कुछवर्शो पूर्व की एक अन्य निराशा जनक मनोक्षिप्त महिला की प्रातना की याद उसे सताने लगी तो वो चुपी के आगोश में समा गया तुम्हारा प्रारब्द इन विशाल परवतों से भी विशाल है ये सम बक्वास है मैं किसी प्रारब्द का पातर नहीं हूँ यदि इन लोगों को मेरे पापों का पता होता तो ये तक्षण ही ये सब बंद कर देते शिव ने मन ही मन सुचा और भद्र से कहा भद्र मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूँ शिव अपने मित्र के साथ डलजील के किनारे राजसी बाग में बैठा हुआ था उसका मित्र उसकी बगल में बैठ कर बड़ी ही सावधानी से गांजे को चिलम में भर रहा था जब भद्र जान फूकने के लिए आग जलाने वाली तेली को चिलम के पास ले जा रहा था तो शिव ने अपना धैर खो दिया कि तुम्हारे बोलने के लिए इशारा था बेवकूफ नहीं दर असल ये मेरे लिए इशारा था कि मैं आपको चिलम देदू शिव तुम मुझे परामर्ष क्यों नहीं देते शिव ने व्यथित होकर पूछा हम लोग अभी भी वही पुराने मित्र हैं जिनोंने कभी भी विना एक दूसरे से विचारवी मर्ष के कोई काम नहीं किया भद्र मुस्कुराया नहीं अब हम नहीं हैं अब आप हमारे मुखिया हैं कभीले वाले आपके निर्णयों के इनिसार जीवन जीते हैं और उनके लिए प्रान भी दे सकते हैं ये किसी विक्ति के प्रभाव से भृष्ट नहीं किया जा सकता है हम लोग प्रक्रती वालों की तरह नहीं है जहां परिशत के सबसे मुखर वक्ता की बात उनके मुखिया को भी सुननी पड़ती है हम गुड़वालों के मध्ध केवल हमारे प्रमुक की बुद्धिमत्ता ही सर्वोत्तम है यही हमारी परमपरा है शिव ने रोश में भौहें चढ़ा कर कहा कुछ परमपराएं तोड़ी भी जा सकती है भद्र ने चुपी साधे रखी अपने हाथ आगे बढ़ा कर शिव ने जपट कर भद्र से चिलम ले ली उसने एक गहरा कश लिया ताकि गांजे की दानशीलता का प्रभाव उसके शरीर में प्रभावी हो सके मैंने नीलकंठ की पौरानिक कथा के बारे में केवल एक पंक्ति सुनी है भद्र ने कहा ऐसा प्रतीत होता है कि मेलुहा बहुत गहरे संकट में है और केवल नीलकंठ ही उसे इस संकट से उबार सकते हैं लेकिन मुझे ऐसा कोई संकट दिखाए नहीं पढ़ता है सब कुछ बहुत अच्छी तरह से चल रहा प्रतीत होता है जदि वे सही में संकट देखना चाहते हैं तो इन्हें हमें अपने देश मिले जाना चाहिए भद्र हलके से मुस्कुरायार बोला लेकिन ये नीले गले वाली क्या बात है जिसके कारण इन्हें ऐसा विश्वास है कि आप इन्हें संकट से उबार सकते हैं काश मुझे पता होता ये लोग हमसे बहुत ही अधिक विक्सित हैं और इसके बावजूत ये लोग मेरी पूजा कर रहे हैं जैसे मैं कोई भगवान हूँ केवल इस धन्य निले गले के कारण जो भी कहिए मुझे ऐसा लगता है कि इनकी ओशदियां जादू ही है क्या आपने महसूस किया कि मेरे पीछे का कूबर थोड़ा कम हो गया है हाँ ऐसा ही लगता है इनके वैद सचमुच ही गुड़ी है आपको पता है इनके वैद्दियों को ब्रामन कहा जाता है जैसे आयूरवती शिव ने भद्र को चिलम वापस देते हुए पूछा हाँ लेकिन ब्रामन केवल लोगों को रोको से छुटकारा ही नहीं दिलाते वे सिक्षप, वकील, पुजारी भी होते हैं बलकि यूं कहा जाए कि वे सभी प्रकार के बुद्धी जीवी व्यवसाय में होते हैं प्रतिभावान लोग लगते हैं नाक सुलकते हुए शिव ने कहा इतना ही नहीं है भत्र ने एक गहरा कश लेने के मध्ध में कहा इनके पास विशिष्टता की अवधारना है और इसलिए ब्रामडों के अतरिक्त एक ऐसा समू है जिने छत्रिये कहा जाता है जो योद्धा और शाशक होते हैं यहां तक कि औरते भी छत्रिये हो सकती हैं वा कई ये लोग सेना में औरतों को रखने की अनुमती देते हैं वैसे देखने पर छत्रिये औरते कम ही दिखाई पड़ती है लेकिन हां ये लोग औरतों को सेना में रखने की अनुमती देते हैं वो हो इसलिए इसमें चकित होने वाली बात नहीं है कि ये लोग गहरे संकट में हैं दोनों मित्र मेलूहा वासियों की इस विचितर परदा पर दिल खोल कर हैसे अपनी कहानी जारी करने से पहले भदर ने एक और कशलिया और कहा और उसके बाद आते हैं वैश जो कारीगर व्यापारी और उद्योफ से जुड़े लोग होते हैं और अंत में आते हैं शूद्र जो किसान और मजदूर होते हैं और एक बात ये भी अजीब है कि एक जाती के लोग दूसरी जाती के काम नहीं कर सकते जरा रुकना शिव ने भद्र को मद्ध में ही रोकते हुए पूछा इसका मतलब ये है कि चुकि तुम योद्धा हो तो तुम्हें बाजार में व्यापार करनी के अनुमती नहीं होगी जी हाँ ये तो बड़ी बेवकुफी है तुम मेरा गांजा कैसे लापाओगे आखिरकार यही तो एक वस्तु है जिसके लिए तुम्हुप्योगी हो ये कहकर शिव भद्र के मजाग भरे मुक्के से बचने के लिए एक और जुग गया ठीक है ठीक है आराम से वो हसा और उसने हाथ बढ़ा कर भद्र से चिलम ले लिया और एक गहरा कश्टी चा हम लोग वो समभाते कर रहे हैं उस एक बात को छोड़ कर जिसके बारे में हमें बात करनी चाहिए शिव एक बार पुना गंदीर हो गया इनके तरीके सही में विचित रहे हैं लेकिन अब मुझे क्या करना चाहिए आप क्या करने की सोच रहे हैं शिव ने दूर उस बाग पे अपनी दृष्टी घुमाई जैसे कोहने में खिले गुलाब के फूल को देख रहा हो मैं एक बार फिर से भागना नहीं चाहता क्या? भदर ने शिव की उस संतब्त फुसफुसाहट वले स्वर को न सुनने की काराण पूछा मैंने कहा शिव ने दुबारा थोड़ा उचे स्वर में बोल कर कहा कि मैं दुबारा भागने के अपराद बोद को सहन नहीं कर पाऊंगा वो आपका दोश नहीं था हाँ वो मेरा ही दोश था भदर चुपी लगा गया इसके बाद कुछ भी नहीं था जो कहा जा सकता था अपनी आखों को डखते हुए शिव ने गहरी सास लेते हुए पुना दोहराया हाँ वो मेरा ही दोश था भदर ने अपने मितर के कंधे पर हाथ रखकर बड़ी ही नम्रता से दबाया ताकि वो दुखताई च्छड निकल जाए शिव ने अपना मूँ उसकी और घुमा कर पूछा मैं सला मांग रहा हूँ मेरे दोस्त मुझे क्या करना चाहिए यदि इन्हें मेरी सहायता की आवशकता है तो मैं इससे मुकर नहीं सकता साथ ही मैं अपने कबीले को अपने भरोसे पर रहने के लिए कैसे छोड़ सकता हूँ मैं क्या करूँ भदर शिव के कंधे को लगातार पकड़े हुए था उसने गहरी सांस ले वो इस प्रेशने का उत्तर पा चुका था वो उत्तर उसके मित्र शिव के लिए तो उचित हो सकता था लेकिन क्या वो उत्तर शिव के लिए उचित था जो एक नीता था प्रमुक था इस बारे में आपको ही सोचना है शिव यही परंपरा है तुम भौड में जाओ शिव ने चिलम भदर की और उच्छाल दिया और वहां से तीवरता से निकल गया इसके कुछ दिनों के बाद ही शिव नंदी और तीन सैनिकों के एक छोटे काफिले को श्रीनगर छोड़ना था छोटे दल का अर्थ था कि वे उस छेतर से शिगरता से निकल पाएंगे और जितनी जल्दी हो सके देवगिरी पहुँच पाएंगे राजपाल चेनर धुच इस बारे में चिंतित था कि शिव को जल्द से जल्द समराट द्वारा निलकंट के रूप में सुक्रत कर लिया जाए वो चाहता था कि इतिहास में ईश्वर को ढूरने वाले के रूप में उसका नाम सदा के लिया मर हो जाए समराट के लिए शिव को प्रस्तुत करने योग बनाया गया था उनके सिर के बालों में तेल लगाकर नरम करके समारा गया था उसके हश्ट पुष्ट शरीर के श्रंगार के लिए तरह तरह के कपड़े आकरशक कुंडल हार और अन्य आभूशनों को लाया गया था उसके श्वेत वर्णिय मुख को विशिष्ट आयुवेदिक जड़ीबूटियों से रगल रगल कर साफ किया गया था ताकि वर्षों से म्रत एव मुर्जाई तचा को दीप्तिमान बनाया जा सके सूती कपड़े से बना एक गुलूबंद बनवाया गया था ताकि उसके दीप्तिमान कंट को ढखा जा सके उसके उपर मोतियों के अनेक दाने जड़े गये थे ताकि वो गुलूबंद मेलूहा वासियों के परबरागत हार की तरह लगे जिनें वे धार्मी कौसरों पर धारान करते थे वो गुलूबंद उसके गले को आवश्यक गर्माहण भी प्रदान कर रहा था मैं शीगरी वापस जाऊंगा शिव ने भद्र की माता जी को आलिंगन बद करते हुए कहा वो इस बात पर भी चकित था कि मौसी का लंगडाना अब बहुत ही कम दिखाई देने लगा था इनकी अवशदियां वास्तों में जादूई हैं जैसे ही दुखी भद्र ने उसकी ओर देखा तो शीव ने फुसफसागर कहा कभीले वालों को ध्यान रखना जब तक मैं वापस नहीं आता तुम प्रभारी हो भद्र चकित होकर एक अदम पीछे चला गया शीव आपको ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि मैं आपका मित्र हूँ मुझे ऐसा अवश्य करना चाहिए मूर्ग और ऐसा करने का कारण ये है कि तुम मुझसे भी अधिक योग्य हो भद्र ने आगे बढ़कर शीव को गले लगा लिया ताकि कहीं ऐसा नहो कि उसका मित्र उसकी आँखों के आसू देख ले नहीं शीव मैं इतना योग्य नहीं हूँ ये तो मैं सपने में भी नहीं सोच सकता चुप रहो और मेरी बात ध्यान से सुनो शीव ने कहा तो भद्र दुखी मन से मुस्कुराने लगा मुझे नहीं लगता कि गुड कबीले वालों पर यहां कोई संकट होगा कम से कम उतना तो नहीं होगा जितना कैलाश परवत पर होता था लेकिन इसके बावजूद देते तुम्हें लगता है कि तुम्हें सहायता क्या अर्शक्ता है तो बिना जिजग के आयुरुवती के पास जाना जब हम कबीले वाले बीमार हो गए थे तो मैंने उन्हें समीप से देखा है उसने हम लोगों को बचाने में अत्यधिक निष्ठा का परिचे दिया था वो हमारे विश्वास करने योग्या है भदर ने सहमती में सिर्ह लाया शिव को पुना आलिंगन बद किया और कमरे से बाहर चला गया आयुरुवती ने बड़ी विनम्रता से द्वार खटखटाया और पूछा मैं अंदर आ सकती हूँ प्रबू साथ दिनों पहले उस घटना के घटित होने के बाद आज पहली बार वो शिव के सामने आयी थी उसके लिए ये अवधी एक युग बीद जाने के समान थी यद्देपी पूरु की भात ही वो आत्म उश्वास से भरी हुई लग रही थी तथा भी उसके सोरूप में कुछ भिन्नता आवश्य दिखाई दे रही थी उसके वेक्तित्व में कुछ ऐसा जान पढ़ रहा था जैसे उसे किसी दिविशक्ति ने स्पर्श कर लिया हूँ आईए हायुर्वती और कृपया ये प्रभू कहना छोड़ दीजे मैं अब भी वही असभ्य अपरवासी हूँ जिससे आपकी भेंड कुछ दिनों पहले हुई थी उस टिपड़ी के लिए मुझे चामा करें परो वैसा कहना मेरी गलती थी और उसके लिए आप जो भी दंड मुझे देना चाहे मुझे वो सिकार है ये आपको क्या हो गया है मैं आपको सच बोलने के लिए क्यों दंड दूँगा क्यों इस अर्थ ही नीले गले से सब कुछ परिवर्टित हो जाना चाहिए आप इसका कारान अवश्य जान पाएंगे प्रभू अपना सिर जुकाए हुए आईरुवती ने फुस्फसाण भड़े स्वर में कहा हमने सदियों आपके आने के प्रतिक्षा की है सदियों? क्रिपा कर उस पवित्र जील के नाम पर मुझे बताएं लेकिन क्यों? वो मैं क्या कर सकता हूँ जो आप लोगों जैसे सक्षम लोग नहीं कर सकते समराठ आपको बता देंगे प्रभू आपको संतुष्ट करने के लिए बस इतना ही कहा जा सकता है कि आपके कभीले वालों से जो कुछ भी मैंने सुना है उससे तो यही कहा जा सकता है कि कोई विकती नीलकंट बनने के सुपात रहें तो वे किवल आप है मेरे कपीले वालसो मुझे याद आया कि मैंने उन से कहा था कि यदि उन्हें कभी भी किसी भी सहायता के आवशक्ता होती है तो वे आपसे अनुरोद कर सकते हैं मुझे आशा है कि आप ना नहीं करेंगी उन्हें किसी प्रकार की सहायता प्रदान करना मेरी ले गर्व की बात होगी प्रभू ये कहते हुए भारतिय पारंपरिक तरीके से उन्हें सम्मान देने के लिए वो जुकी अधितर मेलू हावासियों द्वारा किये जाने वाले इस प्रकार के भाव अभिनयों को स्विकार करने में शिव ने लगभग आत्म समरपड कर दिया था किन्तु जब आयुरुवती जुकी तो शिव ततकाल ही पीछे हड़ गया ये आप क्या तमाशा कर रही है आयुरुवती अत्यंती भैभीच शिव ने पूछा आप एक वैद हैं जीवन देने वाले मेरे पाव का इसपर्ष करके मुझे इस प्रकार दुविधा में ना डाले आयुरुवती ने सिर उठा कर शिव को देखा उसकी आँखे आदर और भगती से धिब्तमान हो रहे थी यही विव्यक्ती हैं जो निश्चित रूप से निलकंट होने योग हैं उसने मन ही मन कहा नंदी ने शिव के कमरे में एक केसरिया रंग के कपड़े के साथ प्रवेश किया जिस पर प्रतेक इंच पर राम नाम लिखा हुआ था उसने शिव से अनरोध किया कि वे इसे कंधे के उपर धारान कर ले शिव ने जैसे ही उससे पहना नंदी ने देवगिरी की सुरक्षिच यात्रा के लिए मंत्र पढ़ते हुए बुदबदा कर एक छोटी सी प्रात्ना की हमारे अश्व बाहर प्रतिक्षा रहते हैं प्रवू जब भी आप कहें हम अपनी यात्रा प्रारंब कर सकते हैं नंदी ने कहा नंदी बुरी तरह से खीचते हुए शिव ने कहा तुम्हें कितनी बार बताना पड़ेगा मेरा नाम शिव है मैं तुमारा मित्र हो ना की प्रवू नहीं नहीं प्रवू लंबी सांस भरते हुए नंदी ने कहा आप नीलकंठ हैं आप ईश्वर हैं, मैं आपका नाम कैसे ले सकता हूँ शिव ने जुझलाहट में अपनी आखें तरे री अपनी गर्दन को धीरे से इंकार के मुद्रा में हुमाया और दौर की और मुड़ कर कहा मैं आत्म समर्बड करता हूँ क्या हम अभी यात्रा प्रारंब कर सकते हैं, अवश्य प्रभू वे बाहर आये तो उन्होंने देखा कि तीन अश्वा रोही सैनिक धैर से प्रतिक्षा रख थे और उनके बगल में तीन और भी अश्वा बंदे हुए थे एक शिब के लिए एक नंदी के लिए और एक रसद आदी के लिए नियत किए गए थे सुवेवस्थित मेलुहा सामराजे में क Zheng, प्रमुक यातरा मार्गोपर विश्रामस्थल एवं रसद आदी के भंधारे की वेवस्थ thा थी यदि किसी यात्री के पास एक दिन की भी सामगरी होती और उसके पास मेलूहा के सिक्खे होते तो वो ताजे रसद आदी खरीड कर अपनी यात्रा महीनों तक कर सकता था नंदी के अश्व को एक छोटी वेदिका के पास बांधा गया था उस वेदिका में दूसरी और से सीड़िया बनी हुई थी इस पश्व रूप से ये थुल्थुल मोटे अश्वा रोहियों के लिए बहुती उत्तम सनरशनात्मग विवस्था थी जिनके लिए अश्व पर चढ़ना पहार चढ़ने के समान होता था शिव ने नंदी के उस व्रहत आगार को देखा उसके बाद उस दुर्भा के शाली अश्व को देखा और उसके बाद पुना नंदी के और मुड कर देखा क्या मिलूहा में पश्वों के विरुद अत्याचार के लिए कोई विधान नहीं है अत्यधिक गंभीर भाव से शिव ने पोचा जी हाँ ऐसे विधान है प्रभू, बहुत ही कड़े विधान है मिलूहा में सभी प्राणियों का जीवन अमूल है वास्तों में इसके लिए बहुत ही कड़े मार्व दर्शक नियम है कि कब और कैसे जीव हत्या की जा सकती है और सहसा नंदी ने बोलना बंद कर दिया शिव के मजाक ने अंतताह नंदी की बेंग्योकती समझने की धीमी चमता में छिदर कर ही दिया शिव के सवारी वाले दल ने जहलम नदी की धारा का अनुगमन किया जिसने गरजना करने वाले शोर का दावन पुना थाम लिया था जब वो निचले हमाले की और चलने लगी थी जब वो एक बार उस अत्यंती सुन्दर मैदानी भाग में पहुँची तो उस हलचल करने वाली नदी ने शान्त सुरूब धारान कर लिया था और अत्यंती सुगमता से बहने लगी थी वो इतनी सुगम हो चले थी कि इस दल के सदस से एक यात्री जल्यान से उसे पार कर रहतेश पूरम नामक नगर में पहुँच गए उसके बाद से वो एक सड़क मार्ग से सामराजी के उत्री विस्तार के हरदे पंजाब के रास्ते से होते हुए पूर्व की दिशा में गए पंजाब पांच नदियों वाला प्रांत था ये नदिया थी सिंदू, जहेलम, चेनाब, रावी और ब्यास चार नदियों ने मिलकर आकांगशा की कि वे उस सर्वस्रेश्ट सिंदू का दामन थाम ले जो पश्चिब में सुदूर तक बहती चली गई थी पंजाब के उस शांदार मैदानों पर घुमावदार यात्राओं के बाद वो इसमें आसाधरा रूप से सफल रही थी सिंदू ने भी उस विशाल समुद्र को आलिंगन बद करते हुए अपना आराम और आवश्चक रहत प्राप्त कर लिया था यद्दे भी अभी भी समुद्र के अंतिम गंतव्य के रहस्ते पर परदा डला हुआ था कि आखिरकार उसका विस्तार कहां तक था ये राम क्या है अपने केसरिया रंग के कपड़े की प्रतेक इंच पर उस शब्दों को देखने के बाद शिव ने जानना चाहा शिव और नंदी के साथ तीन सैनिक एक निश्चित दूरी बनाकर उनके साथ चल रहे थे वे इतनी दूरी पर चल रहे थे कि उनके मद्ध होने वाली बातों को ना सुन सकें किन्त वो दूरी इतनी निकट अविश्य थी कि यदि कोई आपात स्थिती आदी तो ततकाल ही उनकी सुरक्षा में सक्षम हो सकें यह उनके मेलूहा के सेवा नियमावलियों के अनुरूप था भगवान श्री राम वो समराट थे जिनोंने हमारी जीवन शैली की स्थापना की थी प्रभू नंदी ने उत्तर दिया वे लगभग 1200 साल पहले हुए थे उन्होंने हमारी सभी प्रगार की व्यवस्ताओं की स्थापना की हमारे नियम, हमारी विचार पद्धतियों, सब की उनका शासन रामराज्य या राम का शासन के नाम से जाना जाता था अपने समस्त नागरिकों के लिए एक आधर्ष जीवन की स्थापना के लिए कैसे एक सामराज्य को प्रशासन करना चाहिए उसके लिए रामराज शव्द एक स्वर्णिम मानक की तरह माना जाता है मेलूहा अभी भी उन्हीं के सिधान्तों पर आधारित होकर चल रहा है जै श्री राम वे अवशी अद्बुत मानव रहे होंगे क्योंकि उन्होंने इस धर्ती पर ही स्वर्णि की स्थापना कर दी है शिव ने जब ऐसा कहा तो वो कतापी जूट नहीं बोल रहा था सचमुझ में ही उसका मानना था कि यदि कहीं कोई स्वर्ण था तो वो मेलूहा से बहुत अधिक भिन्न नहीं होगा यह सामराज इस पर श्रूप से सन्हिता बध एवं नयाय संगत विधियों से शासित था समराज सहित प्रतेग नागरिक जिसके अधीनस्त थे सामराज जी की जनसंख्या लगबग 80 लाग थी और बिना अपवाद के उस पूरी जनसंख्या के खाने पीने और रहने की उत्रिश्च वे वस्ता थी वे स्वस्त और साधन संपन्य थे लोगों का उसत ग्यान आसाधरान रूप से बहुत अधिक था वे तनिक गंभीर किस्म के लोग थे किन्तु हमेशा ही विनम्र और सब्य थे ऐसा प्रतीत होता था कि वो एक तुरूटी रहित समाज था जहां सब को अपनी भूमिका का पता था और वे अपनी भूमिका अच्छी तरह से निभा रहे थे वे अपने करतव्यों के पालन में ना केवल सचेत थे बलकि अत्यधिक ग्रस्त भी थे एक साधारान सच से शिव का सामना हुआ यदि समस्त समाज अपने करतव्यों के प्रतिक सचेत था तो किसी को भी अपने अधिकार के लड़ने जगरने की आवशकता ही नहीं थी इस प्रकार प्रतेग विक्ति के अधिकारों की रक्षा किसी और के करतव्यों की कारण अपने आप ही हो जाएगी भगवान श्री राम सचमुची प्रतिभाशाली विक्ति थे नंदी के उधगोश के साथ शिव ने भी भगवान श्री राम के सम्मान में अपने स्वर मिलाया जै श्री राम सरकारी पारगमन इस्थल पर अपने अश्वो को छोड़ने के बाद हरियूप ये हरी के नगर के निगट उन्होंने रावी नदी को पार किया रावी नदी को पार करने के बाद दूसरी और के पारगमन इस्थल से प्राप्त नए अश्वो पर बैटकर शिव ने रुक कर कुछ दूरी पर बसे हर्यूप को प्रशंसा पुरवक द्रिश्टी से देखा जबकि उसके सैनिक उसकी चाया की दूरी पर प्रतिक्षा रत रहे हर्यूप श्री नगर की तुलना में बहुत बड़ा नगर था और बाहर से ही भव्य लग रहा था शिव सचमुच ही उस शोभाइमान नगर को निकट से देखने की इच्छा रखता था किन्तो इसका ये अर्थ होता कि देवगिरी की उनकी यात्रा में विलम होता अतवाफसी में देखने की इच्छा रखनी हर्यूप की बगल में ही शिव ने देखा कि एक निर्मार इस्थल पर कारेच चल रहा है एक नई वेदिका का निर्मार किया जा रहा था क्योंकि हर्यूप की जन्संक्या बढ़ गई थी और सभी लोगों के रहने के लिए जगह की कमी हो रही थी ये लोग इतनी बिशाल और शांदार वेदिका का निर्मार कैसे कर लेते हैं शिव ने अपने मन में ये बात अंकित कर ली कि वापसी में वो इस निर्मार इस्थल का भी ब्रहमन करेगा। कुछ ही दूरी पर नदी पारगमन इस्थल के अधिपती जट्टा नंदी से बात कर रहा जो नए अश्व पर चढ़ने के लिए वेदिका पर चढ़ने के लिए तयार हो रहा था। जरतक गिरी से जाने वाले मार्क से दूर रहें जट्टा ने सलाह दी। कल रात उस मार्क पर आतंकियों दोरा हमला किया गया था सभी ब्रामणों के हत्या कर दी गई और गाह को नश्ट कर दिया गया जब तक कि रहत एवं युद्ध करने वाले सैनिक वहां पहुँच पाते आतंकी भाग चुके थे। अगरी देव की सोगंद हम कब तक प्रतिकार करेंगे। हमें उनके सामराज पर हमला कर देना चाहिए। प्रकट रुप से क्रोधित नंदी ने गुरा कर कहा। मैं भगवान इंद्र के प्रतिग्या लेकर कहता हूँ कि यदि मुझे इन चंद्रवंशी आतंकीयों में से कोई भी मिला तो मैं उसके छोटे छोटे चुकड़े करके कुट्तों को खिला दूँगा। अपनी मुठियां भीचते हुए जट्टा ने कहा। जट्टा हम लोग सूरवंशीयों के अनुयाई हैं। इस प्रकार की भरबरता पूर्ण युद्ध की हम सोच भी नहीं सकते हैं। नंदी ने कहा। क्या वे आतंकी युद्ध के नियमों का पालन करते हैं। जब वे हम पर हमला करते हैं। क्या बिना शस्त्र वाले लोगों की हत्या नहीं करते हैं। इसका ये अर्थ नहीं होता कि हम भी उनकी तरह ही वेवहार करें अधिपती। हम मेलुहावासी हैं। नंदी ने सेर हिलाते हुए कहा। इस बार जट्टा ने नंदी का प्रतिकार नहीं किया। कुछ दूरी पर प्रतिक शारत शिव को देकर उसका ध्यान उनकी ओर चला गया। उसने पूछा क्या वो आपके साथ हैं। हाँ, उसने जाती वर्ग संबंधी बाजुबंद नहीं पहन रखा है। क्या वो नया आवप्रवासी हैं। हाँ, शिव के बारे में प्रश्णों के उत्तर देने में असाहज होते हुए नंदी ने उत्तर दिया। और आप लोग देवगीरी जा रहे हैं। शिव के गले के और गहरी दृष्टी से देखते हुए संदी हातमक जट्टा ने पूछा। मैंने श्रीनगर से आती हुई कुछ अफवाहें सुनी है। नंदी ने अचानक ही जट्टा की बात को बीच में काड़ते हुए कहा। हमारी सहायता करने के लिए धनिवाद अधिपत्ती जट्टा। इससे पहले की जट्टा अपने संदेह के समधान पर कोई कारवाही करता। नंदी शीगरता से वेधिका पर चड़कर घोड़े पर चड़ बैटा। और शीव के ओर चल पड़ा। उनके पास शीगरता से पहुँचकर उसने कहा हमें निकल लेना चाहिए प्रभू। शीव इसकी बात नहीं सुन रहा था। वो एक बार फिर हैरान था क्योंकि उसने देखा कि वो गर्वीला अधिपती जट्टा अपने घुटनों पर था। वो अपने दोनों हाथ जोड़कर आदर पूरवक नमस्ते की मुद्रा में शीव को अपलक देख रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे वो कुछ बुद्बुदा कर कह रहा हो। उतनी दूरी से शीव को पता नहीं चल पा रहा था कि उसने क्या कहा था। कि तो ऐसा प्रतीत हो रहा था कि वो रो रहा था। उसने अपना सिर हिलाया और फिर फुस्फसाया। क्यों? हमें चलना चाहिए प्रगू। थोड़े तेज स्वर में नंदी ने दोराया। शीव उसकी और मुड़ा। उसने सहमती में सिर हिलाया और एड लगाकर उसने अपने अशु को आगे बढ़ाया। उस सीधी सड़क पर चलते शीव ने बाई और देखा कि नंदी अपने दिलेर गोड़े को उकसाते हुए उसके साथ साथ चल रहा था। उसने पीछे मुड़कर देखा तो उसे आश्चरे नहीं हुआ कि उसके तीनों अंगरक्षक पूर्व की भाते बिल्कुल उतनी ही दूरी पर घुर सवारी करते हुए पीछे चल रहे थे। वे बहुत निकट भी नहीं थे और उतनी दूर भी नहीं थे। उसने एक बार फिर नंदी की और देखा तो महसूस किया है कि उसने जो आभुशर पहन रखे थे वे केवल सजावट के लिए नहीं थे। उसने अपने दाहिने चोड़े हाथ पर दो बाजुबंद पहन रखे थे। पहले बाजुबंद पर प्रतिकात्माग लकीडे बनी हुई थी जिसके बारे में शिव को कुछ अता पता नहीं था। दूसरे पर पशु का चित्र उकेरा हुआ था संभवता बैल का। उसके सीने की एक जंजीर में सूर्याकार जूमर लटका हुआ था जिससे किर्णे बाहर की और निकल रही थी। दूसरा जूमर भूरे रंग का था। वो एक देर घृपताकार बीच जैसे आकार की कोई वस्त हुथी जिसमें सब और छोटे-छोटे दांद बने हुए थे। क्या तुम अपने आबुश्रों के महत्र के बारे में बता सकते हो या ये भी गोपनिय है। शिव ने शरारत से कहा। ने संदे बता सकता हूँ प्रभू। नंदी ने गंभीरता से कहा। उसने अपने विशाल हात में रेशम के धागे से बंधे हुए पहले बाजुबंद के और संकेत किया और कहा। ये बाजुबंद मेरी जादी का प्रतिन दित्व करता है। इसके ओपर जो लकीरे बनी हुई है वे परमपिता परमात्मा के कंधे के प्रतिक है। इसका अर्थ है कि मैं छत्री हूँ। मुझे विश्वास से कि अन्य जातियों के बारे में भी अवश्य ही सनहिता बद्ध इस पश्ट निर्देश होंगे। आपने बिल्कुल सही का प्रभू आप आपवादिक रूप से बुद्धिमान है। नहीं ऐसा नहीं है तुम लोग आपवादिक रूप से पूर्व में ही अनुमान लगाने योग्ये हो। नंदी मुस्कुराया तो शिवन ने पूछा। तो वे क्या है। वे क्या है ब्रभू। ब्रामण वैश्य और शूद्र के प्रतीक बनाई गई लकीरे यदि परमात्मा की सिर का प्रतिन दित्व करती है। तो इसका अर्थे कि पहनने वाला ब्रामण है। वैस्षि के लिए बनाए गए प्रतीक में लकीरे परमात्मा के जंगाओं का प्रतीनित्व करती हैं और परमात्मा के पैरों से बने बाजोबंद बताते हैं कि पहने वाला शूद्र है मनोरंजा शीव ने हलकी तियोरी चड़ा कर कहा मैं कलपना कर सकता हूं कि अधिकतर शूद्र अपनी स्थिती को लेकर खुश नहीं होंगे शिव की इस तिपड़ी पर नंदी चकित रह गया वो इस बात को समझ नहीं सका कि क्यों शूद्र लोगों को इतने लंबे समय से चली आ रही इस अभीशे की करण से कोई समस्या होगी कि तो वो कुछ नहीं बोला क्योंकि वो प्रभू की असहमती पर भैवीत था और वो दूसरा बाजबन शिव ने पूछा ये दूसरा बाजबन मेरे दोरा चैन किये गए जाती वर्ग का प्रतीक है सभी चैनित जाती वर्ग के लोग वे काम करते हैं जो चलीतर के योगे होते हैं अपने माता पिता की सलाहा पर प्रतेक मेलू हवासी एक चैनित जाती वर्ग के लिए आवेदन करते हैं जब वे 25 साल के हो जाते हैं ब्रामर पक्षियों के एवम छट्री पश्यों के चायन का वेदन करते हैं वैश्यों को फूल प्रदान किये जाते हैं जबकि शूद्र अनवश्च्रकृत रुप्स मचिलियों में से चायन करते हैं निमित्तन समेती अत्यधि कठिन प्रक्रियाओं के आधार पर चैनित जाती वर्ग का निमित्तन करती है आपको उन चैनित जाती वर्ग के लिए आवश्यक रूप से योग होना पड़ता है और वो आपके लक्ष एवम दक्षता का प्रतेंजित तो करता है यदि आप ऐसे जाती वर्ग का चैन करते हैं जो बहुत अधिक अपेक्षा करता है और यदि आप उसके कारे उस जाती वर्ग के मानत तक नहीं हो पाते हैं तो वो आपको जीवन भर लजजित करता रहता है यदि आप नीचे की श्रिणी के जाती वर्ग का चैन करते हैं तो आप अपनी दक्षता के साथ नयाए नहीं करते हैं मेरा चैनित जाती वर्ग बैल है उसी पश्चु का प्रतिज़त वह बाजुबंद करता है बुरा नमानन तो क्या तुम बता सकते हो कि छट्रिय के इस चैनित जाती वर्ग में बैल का क्या स्तर होता है यह उतना उचित नहीं है जितना कि सिंग बाग या फिर हाती किन्तो ये चुहा या सुषर जैसा निम्न भी नहीं है वैसे जहां तक मीरा मानना है कि बैल किसी सिंग या हाथी को परास्त कर सकता है शिव मुस्कुराया और वो तुम्हारी जंजीर पर लटके हुए जुमर के बारे में तुम्हारा क्या कहना है यह भूरादाना अंति महादेव भगवान रुद्र का प्रतिनी दित्व करता है कि जीवन के संरक्षण एवं पुनर्जनन का प्रतिक है यहां तक कि दिव अस्तर भी ऐसे जीवन को नश्ट नहीं कर सकते जिनें यह सुरक्षा देते हैं और यह सूरे प्रभू यह सूरे इस बात का दे उतक है कि मैं सूरे वंशी राजाओं का अनुयाई हूँ ऐसे राजाओं का जो सूरे के वंशाज हैं क्या सूरे धर्ति पर आया और किसी रानी को शक्की शिमने छिरखानी की निसंदे हर्गिज नहीं प्रभू नंदी ने हस्ते हुए का इसका किवल इतना ही अर्थ होता है कि हम सूरे पांचांग का अनुसराण करते हैं इसलिए आप ऐसा कह सकते हैं कि हम लोग सूरे के मारग के अन्याई है व्यवहारिक दिश्टिकोंड से ये इस बात का देवता कि हैं कि हम लोग शक्तिशाली और अडिग हैं हम अपने दिये हुए वचनों का सम्मान करते हैं और उनका पालन करने के लिए प्राण भी दे सकते हैं हम कभी भी विधियों का उनलंगन नहीं करते हैं जो सम्मान नहीं होते हैं हम उनके साथ भी सम्मान ये तरीके से वेभार करते हैं सूरी के तरह हैं हम कभी किसी से कुछ नहीं लेते बलकि दूसरों को देते हैं हम अपने करतव्यों का पालन अपनी सचेतनता में करते हैं ताकि हम उन्हें कभी भी बुलाना सकें सूर्यवंशी होने का ये भी अर्थ है कि हम हमेशा साधना करते हैं कि हम इमानदार रहें बहादूर रहें और सबसे बड़ी बात कि हम सच के परती निश्ठावान रहें बड़ा ही कठिन परतीत होता है मेरा ऐसा मानना है कि भगवान श्री राम एक सूर्य वंशी राजा थे आवश निसंदे नंदी ने उतर दिया उसका सीना गर्व से फूल गया उसने फिर कहा वे सूर्य वंशी राजा थे जै श्री राम जै श्री राम शिव ने भी दोहराया नंदी और शिव ब्यास नदी को नाव से पार कर रह स्थल के अधिपती द्वारा नदी पार करना निलंबित किया जाने वाला था कि दूप्राता मौसम के अपेक्षा करत खुल जाने के करण अधिपती ने सेवाओं को पूर्व की भाती संचालित करने का निर्णे लिया था शिव और नंदी के साथ नाविक के अलावा दो और भी यात्री थे जो इस नाव से नदी को पार कर रहे थे उन लोगों ने अपने अश्वों को इस पार ही छोड़ दिया था और दूसरी और पहुचने के बाद उन्हें नए अश्वों पर सवार होकर आगे बढ़ना था वे अभी दूसरे किनारे से थोड़ी दूरी पर ही थे कि अचानक उन्हें मूसलादार भारिश का सामना करना पड़ गया हावा अचानक ही तीवर गती से बहने लगी थी ऐसा प्रतीत हो रहा था जैसे इंद्र का प्रोध भूट पड़ा हो नाविक ने बहुत ही साहसी प्रियास किया कि नाव को नदी के उस पार पहुचा दे किन्दू तेज बहाव और हवा के कारण वो नाव बड़े ही उग्र तरीके से उपर के और उचल गई नंदी ने शिव को तेज स्वर में कहा सुरक्षा के दृष्टी से वो जितना जुक कर रह सकता था उतना नीचे के और रहे किन्दू तो स्वैम अपने आपर काबू नहीं रख सका उसके भारी भरकम शरीर ने नाव को एक और खतरनाक तरीके से जुका दिया और वो मू के बल पानी में गिर गया नाविक अभी भी अपनी पतवार से नाव को दूसरे पार के किनारे की और ले जाने का प्रयास कर रहा था ताकि अन्यात्री सुरक्षित घार पर पहुँच जाए ऐसा करते हुए और संकट में होते हुए भी उसने अपनी सचेतनता का परिशत देते हुए अपना शंक निकाला और दूसरी और के पारगमन इस्थल के लिए संकट है तो शंक धुआनी कर दी जो दो अन्यात्री थे उन्हें नंदी को बचाने के प्रियास में नदी में च्छलांग लगा देनी चाहिए थे किंतो उसके उस बारी भरकम शरीज को देकर वे जिजग गये थे उन्हें पता था कि यदि वे उसे बचाने का प्यास करेंगे तो बहुत संभा है कि वे स्वैम ही डूप सकते थे शिव को ऐसी कोई जिजक नहीं हुई उसने अपने अंगवस्तरम को एक और रखा अपने जूते उतारे और उस फंती नदी में छलांग लगा दी शिव ने उस शक्तिशाली बहाओ को चीरते हुए तैरना प्रारम बिकिया और शीग रही बहुत तेजी से डूपते हुए नंदी के पास पहुँच गया उसे नंदी को घार तक लाने में अपनी भरपूर तकत का प्रियोग करना पड़ा पानी में भार के कम महसूस होने पर भी एक सामान विक्ति की दृष्टि से नंदी का भार बहुत अधिक था इस वहागी की बाती की शिव अपने आपको श्रीनगर की पहली रात्री के बात से ही और अधिक शक्तिशाली महसूस कर रहा था शिव ने स्वयम को नंदी की पीट की और स्थित किया और एक हाथ से उसके सीने के पास से उसको पकड़ लिया फिर और दूसरे हाथ से तैरते हुए किनारे पहुँच गया नंदी के अतिदिक भार ने ये काम बहुत ही ठाकाने वाला बना दिया था किन्तुश शिव ने इसके बाद भी मेलुहा के अधिपती को किनारे पहुचा ही दिया तब तक आपात कालीन रक्षक भी तेजी से वहां पहुँच चुके थे शिव ने सहायता करके नंदी के उस भारी भरकम शरीर को पानी के बाहर निकाल दिया नंदी अचेध था उसके बाद आपातकालीन रक्षकों ने एक विजितर प्रिक्रिया प्रारम्ब दिगी पाँच की गिंती के साथ एक बहुत ही लैबदर तरीके से एक रक्षक ने नंदी के सीने को बार बार दबाना प्रारंब कर दिया। जब वो अपना काम बंद करता तो एक अन्य आपात कालिन रक्षक अपने होटों से नंदी के होट ढखता और पूरी जोर से इसके उमों में हवा भरता था। और इसके बाद वे इस प्रक्रिया को बार बार दोराते चले जा रहे थे। शिव को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर वे क्या कर रहे थे। किन्तु उसे मेलुहा के स्वास्ते कार्मिकों के ग्यान और उनकी निष्ठा पर पूरा भरुसा था। कई चिंतिक चड़ों के बीच जाने के बाद नंदी ने अचाना की खासने के साथ साथ अत्यदिक मात्रा में पानी की उल्टी कर दी। और चकित होता हुआ चेतना में आया। पहले तो कुछ देर उसे कुछ समझ नहीं आया कि वो कहा था और उसे क्या हुआ था। कि दुशीगरी उसे परस्थिती की समझ हुई तो वो तेजी से शिव की और मुड़ा और चिचियाने वाले स्वर में कहा। प्रभू आपने मुझे बचाने के लिए छलान क्यों लगाई। आपका जीवन बहुत मुलिवान है आप मेरे लिए उसे जोकि में कभी न डाले प्रभू। फिर भी वो इस श्वेत जाते चिन वहिन विक्ति को अपना प्रभू कह रहा था। खैर जो सबसे महातपूर्ण बात थी वो ये थी कि उस सैने की जान बच गई थी। जब शिव ने स्वास्त कर्मियों का अनुसरन विश्राम गर्क्योर किया तो वे भी अपने रास्ते चले गए। अध्याय तीन वो उनके जीवन में प्रवेश करती है। रहा हूं बहुत समय से बहुत ही लंबे समय से सौ साल से कभी नहीं सोचा था कि मैं प्रभु नीलकंट को पास तकूंगा जैश्री राम। शिवननन्दी की बड़बडा हट को अंसुना कर दिना चाहता था क्योंकि वो उसके ज्वर को नियंतर में रखने पर ध्यान के इंद्रित करना चाहता था। किन्तु उसके कान द्वारा सुनी गई एक बात अटक सी गई थी। ये सौ साल से ढून रहा है। शिव की तेउरिया चड़ गई। ये ज्वर इस बेवकूफ के दिमाग को भी प्रभावित कर रहा है। ये तो बीस साल से एक दिन भी बड़ा नहीं दिखाई देता है। मैं सौ सालों से ढून रहा हूँ, मैंने पाया नीलकंट। नंदी अचेतनता में निरंतर बोलता जा रहा था। शिव एक छण के लिए रुका और उसने बहुत ही गहराई से नंदी को भूरा। उसके बाद उसने असहमती में सिर हिलाते हुए अपनी परिचर्या जारी रख ही उस छेतर को देखने की ललक में निकल पड़ा था। हाला कि नंदी अब खत्रे से बाहर था फिर भी उन्हें कुछ दिनों और रुकना पड़ा था ताकि अधिपती में इतनी शक्ती हो जाए कि वो आगे की यात्रा आराम से कर सके। शिव के लिए विश्राम ग्रह में कर पोड़ेंगे। ब्यास नदी के विनम रजाल के संगीत में स्रोत वाले स्वर्शिव को सुखत प्रतीत हो रहे थे। शीतल मंद बयार उसके घने बाल के जूड़े से छिड़खानी कर रहे थे। उसने अपने म्यान की मूठ पर अपना हाथ रखा जबकि उसका मन बार बार उसी एक प्रशन से युद्रत था। किया नंदी सच में ही सो साल से अधिकिया युवाला है किन्तों ये तो असंभा है और वो क्या काम है जिसके कारणी ये विच्छिप्त मिलूहावासी मुझ से साहता चाते हैं और उस पवित्र जील की सोगंद ऐसा क्यों है कि ये थी सुन्दर भावन उसके सामने खड़ा हुआ था। उसने इससे सुन्दर भावन अपने जीवन में अब तक नहीं देखा था। वो पूरा का पूरा मकान सफेद और गुलाबी रंग के संगमर्मर से बना हुआ था। एक उची वेदिका पर जाने के लिए बहुत ही शोभ भाइमान सीड़ियां बनी हुई थी। उस वेदिका के समस्त परिदी में अतिसंदर सजावट देते हुए स्तंब लगे हुए थे। उस मकान की आलंकारी च्छत पर एक विशाल प्रिकोणिये मीनार उचाई में उठा हुआ था जैसे ईश्वर को विशाल नमस्ते किया जा उस संदरशना के समस्त उपलग्द स्थलों पर विस्तरट ढंक से विभी ने प्रकार की शिल्पकलाओं की नकाशिया की हुई थी। शिवने मेलूहा में बहुत दिन बिता लिये थे और जो भी मकान उसने देखे थे विकार साधक एवं प्रभावशाली लगे थे जिबकि ये मकान वास्तों में आश्चर जनक रूप से तड़क भड़क वाला और आलिशान था। उसके प्रवेश द्वार पर संकेत सूचक पट लगा हुआ था जिस पर लिखा था भगवान ब्रह्मा का मंदिर। ऐसा प्रतीत होता था कि मेलूहा वासी धार्मे के स्थलों के अश्चरन बेच रहे थे एक ऐसी भी दुकान थी जहां उपासा कत्वा पूजा करने वाले लोग अपने जूते चपलादी मंदिर में प्रवेश से पूर्व उतार कर रख रहे थे शिव ने भी अपने जूते वहां उतार दिये और मंदिर के उपर की उड़ चला गया मुक कर देखा तो एक पंडित को अपनी और प्रश्ण सूचक दृष्टी से गौर से देखते हुए पाया उसका जुरीदार चहरा उसकी धारा की तरह प्रवाइद होती दाड़ी से च्छल कर रहा था और चांदी से चमकते उसके घने बाल उससे तुलनी है थे के सर्यरंगी की धोती एवं अंगवस्त्रम पहने हुए उसके शांत एवं विनम्र मुख से ऐसा प्रतीत हो रहा था जैसे उसने निर्माण प्राप्त कर लिया हो कि तुप्रत्वी पर रहने का निश्चे किया हो ताकि अपने दैवी कतव्यों का निर्वाहन कर सके शिव ने महसूस किया कि वो पंडित ही वास्तों में एक पहला ऐसा व्रद वेक्ति था जिसे उसने अब तक मेलूहा में देखा था मुझे चमा कीजिए क्या मुझे अंदर आने के अनुमती नहीं है शिव ने विनम्रता से पूछा निसंदे आपको यहां आने के अनुमती है इश्वर की घर में सब को आने के अनुमती है शिव मुस्कुराया और इससे पहले कि वो कुछ बोल पाता पंडित ने पुना प्रश्न किया किन्तो आप तो इश्वर में आस्था नहीं रखते शिव की मुस्कुराहट जितनी शीगरता से आई थी उतनी शीगरता से छीन हो गई कमाल है इसको कैसे पंडित ने शीव को आँखों में ही उत्तर दे दिया इस पूजा अस्थल में जो कोई भी प्रवेश करता है वो परमपिता ब्रह्मा की मूर्ती के दर्शन करता है इस इस्थापती की वैभवता और उसमें लगे प्रियास को इन में से लगभग ना के बरावर ही लोग इक आत्मक इश्वर में आस्था नहीं रखता मेरा मानना है कि असली इश्वर हमारे आसपास हर जगह निवास करते हैं नदी के बहाओ में पेड़ों की लहराहट में हवा की सरसराहट में वो हमेशा हमसे बाते करते रहते हैं आवशकता इस बात की है कि हम उनकी बाते सुन स पिर भी यदि मैंने आपके इश्वर को उची समान नहीं देने का अपराद किया है तो मुझे इस बात के लिए खेद है आपको खेद जिताने की कोई अवशकता नहीं है मित्र वो पंडित मुस्कुराया मेरा इश्वर या तुम्हारा इश्वर ऐसा कुछ भी नहीं होता सभी प्रकार की इश्वरियता एक ही स्रोथ से आती है मात्र उसके अवतार अलग अलग होते हैं कि तो मेरा मन कहता है कि एक दिन आपको एक ऐसा मंदिर अवश्य मिलेगा जिसमें आपका प्रवेश मात्र पूजा अर्चना के लिए होगा ना कि उसकी सुंदर्ता नहारने के उसके भाव ऐसे थे जैसे कि वो उस पंडित की बात को सच में ही सरा रहा था जबकि वास्तविक्ता ये नहीं थी उसे सोचा कि उसे शीग रही उस मंदिर से निकल जाना चाहिए इससे पूर्वी कि उसका या स्वागत अनावश्य ग्रूप से लंबा किछ जाए विश्राम ग्रह जाने का समय हो गया है पंडित जी किन्तो मैं मेरे प्रारब्ध वाले मंदिर को पाने की प्रदीक्षा बहुत बेसबरी से करूँगा आप से मिलकर मुझे बड़ी खुशी हुई शिव ने जुक कर पंडित के पाँ जूते हुए कहा पंडित ने शिव के सिर पर हाथ रखते हुए धीरे से कहा जै गुरू वश्वामित्र जै गुरू वशिष्टू शिव उट खड़ा हुआ मुड़ा और तेजी से सीड़ियों से नीचे उतर गया अपने से दूर जाते ना सुन सकने की दूरी तक पहुँच चुके शिव को प्रशंसा भरी दृष्टी से देखते हुए उस पंडित ने धीमे स्वर में कहा क्योंकि उसने अपने कर्म के संगी यातरी की पहचान कर ली थी खुशी तो मुझी हुई है मेरे कर्म संगी शिव जूते की दुकान पर जाती है शिव मुस्कुराया और बोला निसंदे आप लोगों के पास हर चीज़ के लिए विवस्ता है धन्यवाद हो जूदे रखने वाला भी मुस्कुराया और बोला हम लोग केवल अपने कर्दवे का पालन कर रहे हैं श्रीमान शिव मंदर के सीडियों के और पुना चल की विशुद्याद की कामना करता है दूसरे ये कि इश्वरों के शडियंतर के बावजूद मातर कुछी भागशाली विक्ति इसका अनुभाव कर पारते हैं वो पल जब वो उसकी जीवन में प्रवेश करती है घोडों को दक्षता से चलाते हुए वो एक रत पर सवार होकर उस आंगन में आई जबकि उसकी साथ हिं जंगले की च्छाणों को उसके बगल में पकड़े हुए खड़ी थी ये देपि उसके काले बाल जूडे में शालेंता से बंधेते तथा पी कुछ दृष्ट लटे वायू के थपएडों से मंत्रमुग्द करने वाला कथक नृत्त कर गया कि उसके नीचे छुपा हुआ आलेख और सौंदरे कैसा होगा जब उसने अत्यंती दक्षता से पैतरे बाजी करके रत को वाहन पड़ाओं में खड़ा किया तो उसका तुरूटी रहित मुख ध्यान के इंदर का चित्रा था वो पूर्ण रूप से आत्म विश्वा पास था जिसमें अहंकार की और चलने वाली कुरूब दूरी नहीं चली थी उसका चलना मर्यादित था जो देखने वाले को सीधे तोर पर बता रहा था कि वो विलगने थी कि तो शीतल नहीं शिव ने उसे इस प्रकार घूर कर देखा जैसे कि बरसात करने वाले बादलों क मरुस्थरी भूमी देखती रहती है मुझ पर दया करो हे देवी मेरा अब भी मानना है कि अपने शेश अनुगामियों को छोड़ कर इस प्रकार अलग घूमना बुद्धमानी नहीं है उसकी सहयातरी ने कहा हूँ उसने उत्तर दिया क्रितिका क्योंकि यदि दूसरों को विधी व्यवस्था के बारे में नहीं पता है तो इसका ये अर्थ नहीं होता है कि हम भी उसकी उपेक्षा कर सकते हैं भगवान राम ने इस पश्ट रूप से कहा था तो शिव से घूर रहा था उसकी सुकुमार भौहें आश्चर और जुझलाहर भरे गुस्से में वरत्ताकार होकर उपर की और उड़ गई शिव ने अपना पूरा बल लगा कर अपनी दृष्टी उससे हटाने की चेश्टा की किन्तो उसने महसूस किया कि उसके आँखे अब भी उसके नियंतरण में नहीं थी वो उपर चड़ती चली गई और कृतिका उसके पीछे थी मंदिर के सबसे उपर की सीड़ी पर पहुशने के बाद वो मुड़ी तो उसने देखा कि वो बिना जाती सूचक चिन्ध वाला आप्रवासी अभी भी उसे निरलज की भाती घूर रहा था मुख्य मंदिर के और चलने के लिए मुड़ने से पूर्व उसने कृतिका से कहा यह सब भे आप्रवासी इन बरबर लोगों में से जैसे सचमुच ही कोई हमारा रक्षक मिल पाएगा जब वो शिव की द्रिश्टी से पूरी तरह ओजहल हो गई उसके बाद ही शिव अपने सांसे नियंतरत करने का प्रियास करते दिखा जब वो बड़े प्रतन से अपनी वागमिता को संकलित करने का प्रियास कर रहा था जब तक यह उसे दुबारा नहीं देख लेगा जो उस सिरी की उस हाल की अपस्थिती से प्रतिश्चित हो चुका था उसने बाई और उस मार्क को पुना देखा जहां से वो मुड़कर आई थी वो पीपल के पेर के निकट खृड़े खीरा भीषने वाले के पास से गुज़रे थी अकस्मा थी उस खीरा बेचलेवाने ने आवाज लगाना बंद क्यों कर दिया था वो केवल मंदर की और टक्टकी लगा कर घूरता हो प्रतीत हो रहा है चाहे कुछ भी हो इसे मेरा क्या लेना देना है उसने रत के आने वाले मार्क का अनुकरण किया जहां से वो बाई और मुडा था जो उस प्रांगर में फवारे के पास था उसके बाद उसने दाई और एक तीवर मोड लिया था जहां उस बाग के प्रवेश द्वार पर एक गरड़िया खड़ा हुआ था आश्चरे इस गर्णरिये की भीड़े कहां थी शिव उस मार्क को देखता चला गया जहां से वो रत वाहन पड़ाओ तक गया था रत के बगल में एक दूसरा वेक्ति भी खड़ा था जो अभी अभी मंदिर के प्रांगर में घुजा था किन्तो उसके मंदिर में प्रवेश का कोई स्पष्टी करा नहीं दिख रहा था वो वेक्ति गर्डिये की और मुड़ा और उसने हलके से सिर हिलाया इसे पूर्व की शिव इन समस्त प्रकार की सूचनाओं का आगलन कर पाता उसे पुना उस इस्तरी की उपस्थिती का आभास हुआ जिसके लिए वो प्रतीक्षारत था वो ततकाली पीछी मुड़ा और उसने देखा कि वो सिर्णियां उतर कर चली आ रही थी प्रतीका शान्त होकर उससे थोड़ा पीछे चल रही थी उस इस्तरी ने देखा कि वो असब बिना जाती चिन्ध वाला स्पष्ट रूप से विदेशी वेक्ती अभी भी उसे घूर रहा था वो उसके पास चलती हुई गई और उसने द्रण किंतु विनम्र स्वर में पूछा शमा कीजिये कि आपको कोई समस्या है नहीं नहीं कोई समस्या नहीं है मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको मैंने पहले कहीं देखा है गबरायवे शिव ने उत्तर दिया उस इस्तरी की समझ में नहीं आया कि वो इस पर अपनी क्या प्रतिक्रिया दे ये सपष्ट रूप से एक सफेद जूट था किन्तो इसके पीछे जो स्वर था वो वास्तों में बहुत ही गंभीर प्रतित हुआ था इससे पहले कि वो कुछ कह पाती क्रतिका ने अशिश्टिसा से बीच में ही कहा यही आपका सबसे अच्छा वाक्य है जो आप बोल सकते हैं शिव इसके उत्तर में कुछ बोलने ही वाला था कि खीरा बेशने वाले की शीगरता से की गई गतिविदी ने उसे सचेत कर दिया शिव ने मुड कर देखा तो उसने अपना दुशाला फेक कर अपनी तलवार बाहर निकाल ले थी उधर उस गडरीय और रथ के पास खड़े विक्ति ने भी अपनी तलवारे खीचकर परमपरागा जुद्धक की शैली अपना ली थी शिव ने अपनी तलवार निकाल ली और उसने अपने हाथ को रक्षातमक रुपे फैलाया ताकि वो अपनी आसकती वाली वस्तु को अपने पीछे संरक्षान में रख सके किन्तु वो बड़ी ही कुशलता पुरवक उसके संरक्षातमक हाथ से बगल में निकल आई उसने अपने अंगवस्तरम की पड़तों में टडोला और उसने अपनी तलवार निकाल ली शिव ने उसकी ओर एक पल देखा आश्चार रिचकित होकर उसने शीगरता से और सराहना में एक छोटी सी मुसकान चमकाई उस इस्तरी की आँखों में एक चमक उभरी जिसमें असंभावित किंतु अनपेक्षित साज़ेदारी की सुईकरती थी उसने अपनी सांस भीतर रखते हुए फुसपुसा कर कृतिका से कहा तुम मंदिर में वापस भाग जाओ वही रहो जब तक ये समापत नहीं हो जाता कृतिका ने विरोध क्या किंतु देवी अभी उसने आग गया दी कृतिका मूडी और मंदिर की सीडियों के और भागती चली गई शिव और वो इस्तरी एक दूसरे की पीट के पीछे मान किये सुरक्षात्मक साज़ेदारी की शैली में खड़े हो गए उन्होंने आकरमण की दशा में प्रतेग दिशा पर अपनी दृष्टी रखने की स्थिती बना ली थी वे तीनों आकरमण कारी आकरमण के उदेशे से उनकी और बढ़े इसमद इन तीनों के दो और साथी पीडों के पीछे से निकल कर उनके साथ हो गए शिव ने सुरक्षात्मक शैली में तलवार को उठाया क्योंकि वो गरडिया उसके काफी निकटा चुका था एक और चलते हुए गरडियों को आकरमण करने के लिए उकसाने के लिए शिव ने अपनी तलवार नीचे कर दी गरडियों को ऐसा प्रतीत होना चाहिए था कि वो आकरमण करे तो वो शिव को प्रानगा तक घाव लगा सकता था और उसके बदले में शिव तुरंत अपनी तलवार को उठा कर ऐसा आकरमण करता कि घाव गहराई से उसके हरदे को चीर कर रख देता इसके बावजोद उस गरडियों ने अनपेक्षित रुप से कोई अन्य गत्विधी कर दी शिव द्वारा दी गई खुली जगा के आमंतरन के बजाए उसने शिव के कंधे पर आकरमण करने का प्रयास किया शिव ने फुर्ती से अपने दाहिने हाथ को उपर उठाया और गरडिये की धड़ पर गहरा घाव लगाते हुए तलवार को कुरूरता पूरवक लहराया जैसे ही गरडिया पीछे हटा तो एक अन्य आकरमण कारी दाहिनी ओर से उस पर जप्टा उसने कुछ दूरी से अपनी तलवार लहराई ये कोई अच्छी चाल नहीं थी क्योंकि वो किवल एक सतही खरूँच ही लगा सकता था शिव ने एक कदम पीछे हट कर अपना बचाओ कर लिया और उसके बाद उसने अपनी तलवार को नीचे रखते हुए एक गहरा घाओ उस आकरमण कारी की जांग में लगा दिया अतिपीडा में चीकते हुए वो आकरमण कारी भी पीछे हट गया जैसे ही एक और आकरमण कारी बाई और से आकरमण करने के लिए आया तो तब तक शिव ने ये समझ लिया था कि ये आपरिशित एवं अनोखे प्रकार का आकरमण था ऐसा प्रदीत हो रहा था कि आकरमण कारी को पता था कि वे क्या कर रहे थे वे एक मज़े हुए युद्धा लग रहे थे वे विचितर तरीके से टालमटोल करने वालों की तरह संगर्श कर रहे थे ऐसा नहीं लग रहा था कि वे किसी को जान से मारने का प्रयास कर रहे थे बलकि केवल घायल करना चाहते थे वे पीछे हट कर संभल कर लड़ाई कर रहे थे और अपने आप पर काबू भी रख रहे थे क्योंकि बड़ी ही आसानी से मात खा रहे थे इस बीच शिव ने बाई और से हुए एक और वार को बचाया और उसने अपनी तलवार को उस वेक्ति के कंदों में बड़ी निर्ममता से घुसिर दिया जैसे ही शिव ने अपने बाई हाथ से उसे धका देते हुए अपनी तलवार निकाली तो वेक्ति दर्द से चिला उठा धीरे धीरे किन तो निश्चित रूप से आकरमला कारी ठकने के साथ ही घायल भी होते जा रहे थे वे कुछ अधिक ही घायल होते जा रहे थे और उनके लिए अधिक समय तक ये धावा चलाय रखना मुम्किन नहीं लग रहा था अचानक दैत समान विशालकाई वेक्ति एक रक्ष के पीछे से अपने दोनों हाथों में तलवार लिए दोड़ता हुआया वेक्ति सिर से पाउं तक काले रंगे के फरदार लबादे में वेश्चित था और उसका चहरा एक काले रंगे के मुखोटे के अंदर छिपा हुआ था जो मुखोटा इंसानी चहरे जैसे आकार का बना हुआ था उसकी बड़ी बड़ी भावशों ने बादाम के आकार जैसी आखे और शक्तिशाली मानसल हाथ ही उसके शरीर के ऐसे अंग थे जो दिखाई दे रहे थे वो अपने लोगों को चिला कर आदेश देता हुआ शिव और उसस्त्री पर आकरमना करने के लिए तेजी से आगे बड़ा अपने इतने बड़े आकार के कारण वो बहुत फूर्ती से लड़ाई करने में असमर्थ था किन्तु वो उसकी भरपाई अपने असाधरन रूप से दक्ष हातों से कर पा रहा था शिव ने कनक्खियों से देखा कि अन्य आकरमनकारी घायलों को उठा रहे थे और वापस जा रहे थे वो फणदार विक्ती लोटती सेना की अंतिम पंक्ती की सुरक्षा हेतो भीजी गई सेना की भाती बिरंत कर रहा था शिव ने देख लिया था कि उस विक्ती की टोपी जो फणके जैसी दिख रही थी उसके कारण उसके बगल की देखने की च्छमता बादित हो रही थी कि उसकी दुरबलता थी जिसका लाव उठाया जा सकता था बाई योर जाते हुए शिव ने उग्र रूप से तलवार को लहराया इस आशा में कि उसे वही इस्तिर कर दे और वो इस्तिरी दूसरी और से उसका काम तमाम कर दे कि उसका प्रतिदंदू इस चुनोती के लिए तयार था उसने पीछे हटते हुए शिव के तलवार की लहर को बड़ी ही दक्षता से अपने दाहिने हाथ से मोड़ दिया शिव ने देखा कि उस फंड़ार वेक्ति की दाई कलाई पर चम्रे का एक कड़ा बनधा हुआ था उसके उपर एक तीशन प्रतीग बना हुआ था शिव ने दुपारा अपनी तल्वार को दूसरी ओर से लहराया कि तो उस फरदार वेक्ति ने बड़े ही सहे जरू से पीछे हट कर पुनावार को बचा लिया साथ ही उसने उस इस्तरी के एक कठोर वार को भी अपने बाएं हाथ से बचा लिया था वो शिव और उस इस्तरी से एक रक्षातमक दूरी बना कर रख रहा था ताकि अपनी स्रक्षा कर सके और साथ ही वो इन लोगों को इस भिरंद में उलजाए भी रख रहा था फिर अचाना कि उस फरदार वेक्ति ने भिरंद करना छोड़ दिया और पीछे हड़ गया वो पीछे हड़ता जा रहा था जबकि वो अपनी दोनों तलवारे उनकी और दिखा रहा था एक शिव की और दूसरी उस इस्तरी की और उसके सबी आदमी पेड़ों की जुर्मुटों में गायब हो चुके थे जब वो अभी एक रक्षातमक दूरी पर पहुँच गया तो वो तेजी से मुड़ा और अपने आदमियों के पीछे भाग गया पहले तो शिव ने उसका पीछा करना चाहा किन्तु ततकाल ही उसने ये इरादा छोड़ दिया उसे लगा कहीं वो पुना घात लगा कर आकरमना की तैयारी में ना बैठे हो ये जोकिम भरा काम हो सबता था शिव उस इस्तरी लड़ाका की और मुड़ा और पूछा आप ठीक है हाँ मैं ठीक हूँ गंभीर और विशाद युक्त भाव से पूछने से पहले उसने सिर्ह लाया क्या आप घायल है कोई गंभीर बात नहीं है मैं जीवित रहूंगा बनावटी हजी के साथ वो बोला इस मद्धि कृतिका मंदिर की सीले से भागती हुई आयरो हाफते पे पूछा हे दीवी क्या ठीक है? हाँ मैं ठीक हूँ उसने उत्तर दिया इन विदेशी की क्रपा से कृतिका शिव की और मुडी और उसने कहा आपको बहुत बहुत धन्यवाद आपने एक बहुत ही विशिष्ट महिला की साहता की है शिव उसकी बात नहीं सुन रहा था वो कृतिका की महोदया को निरंतर घूर रहा था जैसे की भूद ग्रस्त हो चुका हूँ कृतिका को अपनी हसी रोकने में किठनाई हो रही थी उसकुलीन इस्तरी ने उलजहन में अपनी आखें हटा ले किंटु विनमरता से कहा मुझे च्शवा कीज़े किंटु मैं दावे की साथ कह सकती हूँ कि हम पहले कभी नहीं मिले हैं नहीं, ऐसी बात नहीं है मुसकुराते शिव ने कहा ऐसा है कि हमारे समाज में इस्तरियां युद्ध नहीं करती एकिस्त्री होने के लिहाज से आप अपनी तलवार का संचानल बहुत अच्छा करती है अब यार ये तो मूँ से सब गलत बात ही निकल रही है शमा कीजे उसने थोड़ा युद्धक शैली वाले स्वर में कहा स्पष्ट था कि वो एकिस्त्री होने के लिहाज से वाली टिपड़ी से आप रसने थी एक गवार होने के नाते आप भी काफी अच्छी लड़ाई कर लेते हैं काफी अच्छी? अजी मैं तो एक आसाधरान तलवार का लड़ाका हूँ क्या आप कोशिश करना चाहेंगी? अभी यार यह क्या हो रहा है? मैं क्या बके जा रहा हूँ? इस प्रकार तो मैं उसे प्रभावित कभी नहीं कर पाऊंगा उसका वाही असामंदित एवं उपेक्षा पॉन भाव उसके मुख पर उभराया मेरा आपके साथ दून दू युद्ध करने का कोई रादा नहीं है विदेशी नहीं नहीं मुझे गलत मत समझे है मेरा भी आपसे दून दू युद्ध करने का कोई रादा नहीं है आप एक बहुत ही निपुर तलवारबाज है मेरे कहने का मतलब है कि तलवारबाजी नहीं है बास्तों में आप बहुत ही अच्छी इस्तरी है मुही मुह में बढ़ बढ़ाते हुए शिव ने कहा वो उस समय निर्ने लेने का अपना विवेक हो चुका था जब उसे इसकी सबसे अधिकाव शक्ता थी कृतिका इस बढ़ते हुए याचना भरे आकरशक संबाद विनिमय पर सिर जुका कर मुस्कुरा रही थी हाला कि उसकी महोदिया इसके विपरित उस विदेशी को इस प्रकार के अनुपयुक्त शब्दावली के लिए प्रताणा देना चाहते थी किन्तो उसने उसके प्राण की रक्षा की थी वो अपने मेलूहा के वेभार की विधी से बंधी हुई थी उसने कहा सहायता करने के लिए आपका धन्यवाद है विदेशी मेरा जीवन आपका रिणी है और आप मुझे कृतकन नहीं पाएंगे यदि आपको मेरी सहायता की आवशकता हो तो आप मुझे आवशक है क्या मैं आपसे मिल सकता हूँ यदि मुझे आपके साहता कि आफशक्ता ना हो तो भी ये भगवान ये मेरे मूँ से क्या अना अफशराप निकल रहा है उस इस्तरी ने बिना जाती सूचक चिन्ह वाले विदेशी को आखे तरेयर कर देखा जिसे उसकी आवकात का पता नहीं था उसने बड़े ही अमानवी प्रियास स्वयम पर नियंदरा रखा हुआ था उसने विनम्रता से से हिलाया और बोली नमस्ते इसके साथ ही वो राजिसी महिला वहां से जाने के लिए मुड़ गई क्रितिका अभी भी प्रिशन सा भरी दृष्टी से शिव को देखे जा रही थे किन्तु जब उसने देखा कि उसकी महोदया जाने लगी तो वो भी मुड़ी और तेजी सुनके पीछे जाने लगी कम से कम अपना नाम तो बता दीजे उसके कदम से कदम मिला कर चलते हुए शिव ने पूछा वो मुड़ी और अब वो और भी अधि गंभीरता से शिव को घूरने लगी देखिए मेरे कहने का ताथ पर यह है कि यदि मुझे आपकी सहायता के आफशकता पड़े तो मैं आपके पास कैसे आपाऊंगा शिव ने गंभीरता से पूछा एक पल के लिए वो शब्द वहीन और दीपत वहीन हो गई उसका अनुरोध उचित जान पड़ रहा था वो कृतिका की और मुड़ी और इसने सिरह लाया आप हमें देवगिरी में मिल सकते हैं कृतिका ने उत्तर दिया नगर में किसी से भी देवी सती के लिए पूछ सकते हैं सती शिव ने उस निराकार नाम को अपनी जीवा पर उतार कर दो रहाया और कहा मेरा नाम शिव है नमस्ते शिव और मैं वचन देते हूं कि यदि आपको कभी भी मेरी सहायता क्या वशक्ता पढ़ती है तो मैं अपने वचन का पालन करूँगी कि कहते हुई हुए वो मुड़ी और अपने रत में सवार हो गए कृतिका भी उसके साथ पीछे पीछे रत में सवार हो गई कुशलता से रत को मोडते हुए वो अश्वों को दुलकी चाल में चलाने लगी उसके बाद वो बिना पीछे मुड़े ही उस मंदिर के प्रांगर से बाहर निकल गई शिव उस अद्रश होते रत की छवी को देर तक देखता रहा जब वो अद्रश हो गया तो उसके पीछे उड़ने वारी धूल को उश्या भरी नजरों से देखने लगा जो इतने भागशाली थे कि उसे इस पर्श कर पा रहे थे मुझे लगता है कि यह देश मुझे पसंद आने वाला है इस यात्रा के दोरान ऐसा पहली बार हुआ था जब शिव को मेलुहा की राजधानी पहुचने के उस्पता हुई थी वो मुस्कुराया और विश्राम ग्रहकी और चल पड़ा देवगिरी शीगर पहुचना है अध्याय चार देवताओं का निवास स्थान क्या आप पर किसने आकरमण किया शिव के घावों को देखने के लिए तेजी से भागते हुए चिंतित नंदी ने चीक कर कहा आराम से नंदी आराम से शिव ने उतर दिया पानी में तुम्हारी सासिक यात्रा करने के बाद से तुम्हारी हादत मुझसे अधिक पत्ती है ये ऐसे ही कुछ सतही खरोच है कुछ भी गंभीर नहीं है वैद्यों ने मरहम पट्टी लगा दी है मैं बिल्कुल ठीक हो मुझे शमा करे प्रभू ये पूर्टा मेरे ही दोश है मुझे आपको किसी भी दशा में अकेले नहीं छोड़ना चाहिए था ऐसा फिर कभी नहीं होगा कृपा कर मुझे शमा करें प्रभू नंदी को पुना विस्तर पर आहिस्ता से ठेलते हुए शिव ने कहा शमा की कोई बात ही नहीं है मेरे मित्र कि तुम्हारा दोस्ट कैसे हो सकता है आवशकता से अधिक काम तुम्हारे स्वास्ते के लिए अच्छा नहीं होगा एक बार जब नंदी पूरी तरह से शान तेवं सहज हो गया तो शिव ने पुना कहना प्रारम बगिया वैसे भी मुझे नहीं लगता कि वे हमारे प्राण हरर करने का प्रयास कर रहे थे वो आकरमण बहुत ही अचंबे वाला था हमें हाँ उस घटना में दो इस्त्रियां भी शामिल थी कि तु वे आकरमण कारी कौन हो सकते हैं नंदी ने पूछा उसके बाद नंदी के मन में परिशान कर देने वाली सोच उबरी क्या वे अकरमण कारी नवचंद्रा कार जुमर पहने हुए थे शेव ने तेवरी चड़ाई नहीं किन्तु एक बहुत ही विचित्र वेक्ती था उनमें से वो सबसे अच्छा तलवार बास था उनमें से वो सबसे अच्छा तलवार बास था वो सिर से लेकर पाउं तक एक फणदार लबादे में था उसका चेहरा भी मुखोटे से ढखा हुआ था वैसा ही जैसा तुम लोग रंगों वाले तेवहार पर पहनते हो वो कौन सा तेवहार है? वो होली का तेवहार है प्रभू? हाँ वही होली जैसे मुखटे ही थे जो भी हो मैं केवल उसके हाथ और उसकी आँखे ही देख पा रहा था उसे भिन्न करने वाला लक्षन उसका एक चमड़े का कड़ा था जिस पर एक विचितर प्रतीक चिन बना हुआ था वो कौन सा प्रतीक चिन था प्रभू? तार पत्र की पुस्तक को उठा कर बगल की मेज पर से कोईले की पतली लेखनी से शिव ने उस प्रतीक चिन को बनाया ओम नंदी ने तेवरी चड़ा ली ये तो एक प्राचीन प्रतीक चिन है जिसे लोग ओम शब्दी के लिए प्रियोग मिलाते हैं किन्तु कौन लोग हो सकते हैं जो इस प्रतीक चिन का अब प्रियोग कर सकते हैं ओम शिव ने पूछा प्रभू ओम हमारे धर्म में सबसे पवित्र शब्द है ये प्रक्रती का प्रथम एवम मौलिक स्वार माना जाता है ये ब्रहमांड का इस्तुति गीत है ये इतना पवित्र था कि सहस्त्राब्दियों तक लोग इसको लिखित रूप में आकार देकर इसका अपमान नहीं करना चाते थे तो फिर ये प्रतीक चिन्ने कैसे उत्पन हुआ इसका आविशकार समराड भरत ने किया था जो एक महान शास्क थे और जिन्होंने सहस्त्रो वर्षों पहले लगबख समूचे भारत वर्ष को जीत कर उस पर शासन किया था वे एक विरले चंदरवर्षी थे जो सम्मान योगे थे और यहां तकि उन्होंने चंदरवंशी राजकुमारे से विवहा भी किया था ताकि सूरवंशियों और चंदरवंशियों के मध्य अनवरत चलने वाले युद्ध को समाप्त किया जा सके ये चंद्रवंशी कौन लोग है? प्रभू इसे इस प्रकार जानिये कि वे हमारे विलोम हैं वे उन राजाओं के अनुयाई हैं जो चंद्रमा के वन्शज हैं और वे चंद्रसंबंधी पांचांग का अनुसरान करते हैं? जी हाँ प्रभू वे लोग कुटिल अविश्वस्निय और आलसी लोग हैं जिनके पास कोई विधी नैतिकता या सम्मान नहीं है वे कायर लोग हैं और एक सैध्धानतिक छत्रिये के समान कभी आकरमन नहीं करते हैं जहां तक कि उनके राजा भी भ्रष्ट एवं स्वारती हैं यह चंद्रवंशी मानावता के उपर एक धब्बा हैं किन्तु इससे ओम के प्रतीक चिन्न का क्या लेना देना है दरसल राजा भरत ने सूर्वंशीयों एवं चंद्रवंशीयों के मध्य एकता के लिए इस प्रतीक चिन्न का प्रारूप बनाया था इसका उपरी हिस्सा जो सफेद है वो चंद्रवंशीयों का प्रतीन दित्व करता है इसके नीचे का आधा हिस्सा जो लाल रंग में है वो सूर्वंशीयों का प्रतीन दित्व करता है ये दोनों हिस्से जहां मिलते हैं उससे जो नारंगी रंग का हिस्सा निकलता है वो एक समान मार्ग का प्रतीन दित्व करता है दूज का चांद जो प्रतीक चिन्न की दाहिनी और बना हुआ है वो चंदरवंशियों का ततकालिन प्रतीक चिन्न था और उसके उपर जो सूरे बना हुआ है वो सूरे वंशियों का ततकालिन प्रतीक चिन्न था इस बात के महत्ता के लिए कि ये समझोता ईश्वरदारा अनुमंत्रित था राजा भरत ने इस बारे में जनादेश प्राप्त किया कि इस प्रतीक चिन्न का उच्चारन पवित्र शब्द ओम की तरह किया जाएगा और उसके बात क्या हुआ जिसकी की आशा थी वो समझोता भी अच्छे राजा के साथ ही म्रत हो गया एक बर जब राजा भरत का प्रभाव समात हो गया तो चंदरवन्शी पुना अपने पुराने तरीकों में रम गए और एक बर पुना यो दिछड़ गया प्रतीक चिन्ने को भुला दिया गया और ओम शब्द एक बार पुना अपने पुराने मौलिक स्वरूप में आ गया अर्थाद बिना किसी लिखित रूप में गिन्तो फरदार विक्ति की कलाई के कड़े में जो प्रतीक चिन्ने था वो रंगीन नहीं था वो पूरा काला था और उस प्रतीक चिन्ने के हिस्ते लकीरों की तरह नहीं दिख रहे थे ऐसा लग रहा था कि वे तीन सापों के रेखा चित्र थे नागा लोग एक सौम में प्रातना से पहले चकेतिवम सदमे से चिल्दा कर नंदी ने कहा और उसके बाद उसने अपने रुद्र के जूमर को संरक्षन प्रदान करने के लिए चुआ अब ये गधे नागा लोग कौन है शिव ने पूछा ये शापित लोग है प्रभू नंदी ने एक लंबी सांस भरी अपने पूर्व जन्म के पापों के कारण वे जन्म से ही घ्रणित विद्रूपित होते हैं विद्रूपता जैसे की अत्रिक्त हात या अत्यदिक भयानक चहरे किन्तु उनके पास अत्यदिक शक्ति और कुशलता है नागा का मातर नाम है किसी नागरी के लिए आतंक का परियाय है यहां तक कि उन्हें सब्त सिंदू में रहने की अनुमती भी नहीं है सब्त सिंदू हमारा देश प्रभू साथ नदियों का प्रांथ है सिंदू, सरस्वती, यमुना, गंगा, सरियू, ब्रह्मपुत्र एवं नर्मदा की भूमी वाला प्रांथ है यह वही देश है जहां हम सभी सूर्यवंशियों एवं चंद्रवंशियों के निवास का जनादेश रिश्यमुनी ने दिया था शिव ने सिर हिलाया जबकि नंदी ने बोलना जारी रखा हमारी सीमा के बाद नर्मदा के दक्षड में नागाओ का नगर बसा हुआ है दरसल उनके बारे में कुछ बोलना भी दुर भागे को लाता है प्रभू किन्तु एक नागा मुझ पर आकरमण क्यों करेगा हमसे घ्रडा करने में अंदे होकर वें ये बूल रहे हैं कि वे अपने लिए कितने पापों को आमंत्रण दे रहे हैं शिव ने तियोरी चड़ाए उसे आकरमण के दोरान ऐसा कभी नहीं लगा था कि नागा लोगों को किसी अन्य सेना के दलदोरा प्रियोग में लाया जा रहा था बलकि ऐसा लग रहा था कि वो नागा ही उसका सरदार था देवगरी पहुँचने में उन्हें एक और सब्ताह लग गया मिल हुआ कि राजदानी सरस्वती के बाएं तटपर बसी हुई थी जिस्टलज और यमुना के संगम से निकली थी ये खेदपूर बार थी कि कभी विशाल आकार में रहा सरस्वती का प्रवाह अब अपेक्शा करत बहुत कम हो चुका था किन्तो अभी भी अपने इस लगुस रूप में भी वो काफी विशाल और वैभाव शाली थी पंजाब की अन्य तूफाने नदियों से विलक सरस्वती पीड़ा प्रद रूप से शान्त थी ऐसा प्रतीत हो रहा था कि नदी को अन्भा हो चुका था कि उसका अंत निकड़ था इसके बाद भी आकरमक रूप से उत्तर जीवता के लिए बल नहीं लगा रही थी बलकि जो भी उसके पास उपलब्द उसके खजाने को लेने की इच्छा रखता था उन्हें वो निस्वार्त साथ से प्रदान करती जा रही थी उधर उडान भरता देवगिरी सौम में सरस्थती के पूर्टा विरोधा भासी था मेलुहा के अन्यनागरिकों की तरह ही देवगिरी भी एक विशालकाई वेदिका पर निर्मित था जो बार से सौरक्षा का एक प्रभावशाली उपाये तो था ही साथ ही साथ शत्रूों से प्रबल सौरक्षा का भी फिर भी अपने आकार के कारार वो मेलुहा के अन्यनगरों की तुलना से भिन था वो रगर तीन विशालकाई वेदिकाओं पर बना हुआ था और प्रतेग वेदिका 350 हिक्टेर से भी अधिक छेतर तक विस्तरत था जो कि अन्य नगरों की तुलना में अधिक विशाल कहा जा सकता था ये वेदिकाएं लगभग 8 मीटर उची और बीच बीच में सिकी हुई इटो के मिश्रण वाले विशाल काई कटे हुए पत्थरों से दुर्गी करत थी इन में से दो वेदिकाओं के नाम तामर और रजत थे जो सामान नागरिकों के लिए बने हुए थे जबकि तीसरी वेदिका स्वर्ण नामक थी जो राजसी नगर दुर्ग था ये वेदिकाओं एक दूसरे से उचे पूलों से जुड़े हुए थे जो सिकी हुई इटों एमम पत्थरों से बनी हुई थी और जो नीचे के बाढ़ गरस्तर मैदानी छेत्रों के उपर बने हुए थे प्रतेग विशालकाई वेदिका की बाहे परिदी में बाहर की और निकले हुए बड़े बड़े खूटों सहित उची उची दिवारे बनी हुई थे उन दिवारों के साथ साथ एक निश्चित अंतरार पर बुर्ज बने हुए थे जहां से बढ़ते हुए शत्रों का प्रतिरोद किया जा सकता था या शरजनक दृष्ट शिव की कलपनाओं से भी अध्भुत था उसके विजार में ऐसे नगर का निर्मान वास्तों में माना उजाते की अनुपम उपलब्दियों में से एक था शिव की सवारी तामर वेदिका के आर पार घूटों के मैदान से होते हुए कलदार पुल पर चड़ी उस कलदार पुल को नीचे की ओर से धातों की छोड़ों से सुद्रण बनाया गया था और खुरदरी सिकी हुई एटों को ऊपर लगाया गया था ताकि घोड़े और रट फिसले नहीं समस्त सामराज में लगाई गई उन इटों के बारे में कुछ ऐसा था जो शिव में कौतूहल उत्पन्न कर रहा था नंदी की ओर मुड़कर उसने पूछा क्या ये इटे किसी मानकी प्रक्रिया के अनुसार बनाई जाती है जी हाँ प्रभू चकित नंदी ने उत्तर दिया मेलुहा में समस्त इटे सामराज के मुख्य वास्तूवित द्वारा दिये गए विनिर्देशों एवं दिशा निर्देशों के अनुसार ही बनाई जाती है किन्तो आपने कैसे हरुमान लगाया ये सब ही वास्तों में एक ही परिमापके हैं नंदी अपने सामराज की प्रभाविता पर और अपने प्रभू के अवलोकन की छमता पर गर्व से दमकने लगा कलदार पुल के अंत में वेदिका और उंची हो गई और एक सड़क घुमावदार तरीके से एक सौम में मोड के साथ शिखर तक चली गई थी जो गोडों एवं रतों के चलने के लिए सुगम हो गई थी इसके अतरिक एक चौडी सीडियों की धाल दार उडान सीधे उपर की और पैदल चलने वाले यात्रियों की सुविधा के लिए बनी थी इस धाल के चारों और नगरी दीवारे में वेदिका की ये सलगन भाग अत्यदिक धाल वाले थे ताकि यदिश्यत्र उधर से आक्रमन करने के मुर्खता करे तो ये उसके लिए मृत्य की घाटी बन जाए नगर के दौर धातु के बने हुए थे जिसे शिव ने इससे पहले कभी नहीं देखा था नंदी ने इसके बारे में बताया था कि वे लोहे के बने हुए थे जो एक नया धातु था और अभी कुछ समय पहले ही उसकी खोज हुई थी वो धातों में सबसे अधिक शक्तिशाली था किन्तु बहुत महेंगा था उसके लिए आयसक की आवशक्ता होती थी वो आसानी से उपलब्द नहीं थी वेदिका के प्रवेश पर नगर के प्रवेश द्वार के उपर सूरिबंशियों का प्रतीक चिन उकेरा हुआ था सभी दिशाओं में निकलती हुई किर्णों के साथ एक चमकीला लाल वरत्ताकार सूर्य उसके ठीक नीचे उनका घोश वाक के लिखा हुआ था जिसके नुसार वे अपना जीवन यापन करते थे सत्य, धर्म, मान नगर के इतने मातर को देखकर ही शिव विस्मया भीबूत था और जब उसने वेदिका के शिखर पर नगरी द्वार के अंदर जो द्रिश्य देखा वो वास्ताओं में अपनी प्रभाविता एवं सरलता में आसाधा रहा था नगर वरकाकार खंडों में खरंजेदार मारगों से विभगत था सड़क के साथ साथ पैदल चलने वालों के लिए पगडंडी बनी हुई थी विभने दिशाओं में यातायात की सुविधा के लिए सड़क पर संकेत चिन बने हुए थे और साथ ही सड़क के मध में जलमल निकासी हेतु ढकी हुई नालिया बनी हुई थी सभी मकान मानकिये ढंग से दो मंजिलों वाले खाने की तरह सिकी हुई इटों से बने हुए थे इदि आवशक हो तो उनके उपर लकड़ी से अत्रिक्त पसार भी किया गया था नंदी ने शिव को बताया था कि मकान की भीदरी संरशना अलग-अलग आवशक्ताओं के अनुरूप अलग-अलग प्रकार की बनी हुई थी सभी मकानों के द्वार एवं उनकी खिडिकियां बगल की दीवारों की और बनी हुई थी अर्थात पे मुख्य मार्ग की और नहीं थी खाली दीवारे जो मुख्य मार्ग की और थी उन पर सूरिवंशियों के विभिन लोकप्रिये राजाओं के रेखा जितर चमकदार काली लकीरों से बने हुए थे जबकि उनकी प्रिष्ट भूमी भूरे हलके नीले हलके हरे और सफेल सो में रंगों से रंगी हुई थी यद्देपी प्रिष्ट भूमी में जो सबसे सामाने रंग का प्रियोग हुआ था वो था नीला मेलुहा वासियों के लुसार नीला रंग सबसे पवित्र माना जाता था या आकाश का रंग था रंगों के वर्ण करम में ये पृत्वी के रंग हरे से थोड़ा उचा था मेलुहा वासि प्रकृति की हर सनरशना में एक महान अभिपराय देखने की इच्छा रखते थे उनकी सोच थी की रंगों के वर्ण करम में हरे से उचा नीला एक अद्भुत संयोग था ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार पृत्वी के उपर आकाश था उन दीवारों पर जो सबसे अधिक बार आने वाला चित्र था वो था महान सम्राण भगवान राम के बारे में शत्रों पर उनकी विजय उनके दारा चंद्रवन्शियों को पराजित करना और उनकी शासन कला एवं पांडिति की घटनाओं को प्रेम पूर्वक दर्शाया गया था भगवान राम अत्यन्ती सम्मान योग थे और बहुत से मिलो हावासी उन्हें इश्वर की तरह पोचते थे वे उन्हें उस विश्वर की तरह उल्लखित करते थे जो सर्वोतम इश्वर के लिए एक पुरातन उपादी थी जिसका अर्थ ता विश्वर का संरक्षक एवं अच्छाई का प्रचारक शिवर ने उस नगर के बारे में नंदी से जाना कि वो नगर चार से आठ खंडों वाले कई जन्पदों में विभाजित था प्रतेक जन्पद में अपना बाजार ब्यापारिक एवं आवासी चेतर मंदिर एवं मनुरंजन केंदर था किसी भी वस्तु का उत्पादन अत्वा प्रदूशा पहलाने वाली गतिविदियां उन जन्पदों से दूर एक प्रथा के स्थल पर किये जाते थे जिस कारे कुशलता एवं सहजता से देवगीरी कारे कर रहा था वो इस्तथे को मिथ्या प्रमारित कर रहा था कि वो नगर में समस्त सामराज में सबसे अधिक जनसंख्या वारा था मात्र दो वर्ष पूर्व की गई जनगरना में नगर की जनसंख्या दो लाख बताई गई थे रंदी शिव एवं उन तीन सहनिकों को नगर के एक विश्राम ग्रह में लेकर गया नगर में परेटकों के लिए ऐसे कई विश्राम ग्रह थे जो व्यवसाइक एवं परेटन के इरादे से वहां आते थे गोडों के रहने के लिए नियत इस्थल पर उन्हें बादने के बाद सभी लोग अपने अपने कमरे में जाने के लिए पंजी करण हेतों अंदर प्रविष्ट हुए विश्राम ग्रे की बनावट लगभग उसी प्रकार की थी जैसी कि शिव ने अपनी यात्रा के दोरान अन्य अस्थलों पर भी देखी थी केंद्रिय आंगन के चारों और भवन का निर्मार किया गया था कमरे अच्छे खासे बड़े और सभी प्रकार के साज सामानों सहीद बने थे प्रभू रात्री भोजन का समय होने ही वाला है नंदी ने कहा मैं विश्राम आले के प्रभारी से जाकर कहता हूं कि भोजन की विवस्था कर दे हमें शीगरता से भोजन करके एक अच्छी नींद निकाल लेनी चाहिए क्योंकि समराठ से मिलने का समय कल दुतिय प्रहर में नियत किया गया है ये बहुत ही उत्तम विचार प्रतीत होता है साथ ही यदि आप उचित समझे तो क्या मैं इन सैनिकों को विश्राम करने के लिए कह देता हूं और फिर उन्हें श्रीनगर वापस भीज देता हूं ये भी बहुत ही उत्तम विचार प्रतीत होता है मुस्कान के साथ शिव ने कहा वाह क्या बात है नंदी तुम तो लगभग शानदार विचारों के जरने की तरह हो शिव के साथ नंदी भी हसा वो हमेशा अपने प्रभू के मुख पर हसी लाने का कारण बनने पर अत्यंत प्रसन था मैं अभी वापस आता हूं प्रभू शिव अपने बिस्तर पर लेड़ गया और शिव अन ख्यालों में खो गया जो उसके माइने रखते थे मैं समराट के साथ होने वाली भीट को जितनी शिवता से हो सके समाप्त कर दूँगा उन्हीं जो भी मुझ से चाहिए वो दे दूँगा और सती के लिए नगर को च्छान मारूंगा शिव ने एक बार सती के ठिकाने के बारे में नंदी से पूछने का मन बना लिया था किन्तु अंतता उसने ऐसा ना करने का निर्ने लिया वो इस बात को जानता था कि पहली मुलाकात में वो उस पर कोई असाधारन प्रभाव नहीं छोड़ पाया था अताव वो इस बात पर भी दुखी था यदि उसने उसे ढूनने के सरल उपाय नहीं बताये थे तो इसका मातर इतना है अर्थ था कि वो उससे अधिक द्रवित नहीं हुई थी उसके बारे में आसाधानी से यू बात कर वो इस प्रक्रण को और कठे नहीं बनाना चाहता था उसके मुख की याद बारं बार उसके आँखों के समक्ष आने पर वो मुस्कुराया उसके युद्ध करने की अदा को याद कर उसने उसी प्रकार पुना पर दरशन किया उसके कबीले के अधिकतर लोगों के लिए ये अध्भुत दरशन नहीं था किंतो शिव के लिए ये स्वरगित था उसके कोमल एवं सुकुमार बदन की याद पर उसने आह भरी जो आकरवन हो जाने की दशा में सहसा ही करूर एवं प्राण घाता गुडों का बन गया था जब वो तलवार चलाने के लिए अपने बदन का भार एक और से दूसरी और ले जा रही थी तो उसके बदन का वक्र मंत्र मुग्द कर देने वाला था जो उसके बदन को एक अती सुन्दर लचक पड़ान कर रहा था सौमे रूप से बंधे हुए उसके केश एंदरिक रूप से उसकी प्रतेग गतिविदी पर हिल रहे थे उसने एक गहरी सांस ले प्रता काल का समय था जब शिव और नंदी ने राजिसी नगर दुर्ग पहुचने के लिए तामर एवं सुन वेदिकाओं के मद निर्मित पुल को पार किया वो पुल मेलुहा की अभियांतरिकी का एक अन्य अचंबा था जिसके दोनों और बगलों में चोड़ी चोड़ी दीवारे बनी हुई थी उन दीवारों में छेत करके सुराग बनाए गए थे ताकि शत्रों पर तीर चलाए जा सके और गर्म तेल प्रवाहित किया जा सके पुल के मद्ध में उसको दुईभाजित करते हुए एक अन्तिम सुरक्षा के रूप में विशाल काय द्वार निर्मित था इस उदेश से कि यदि कभी शत्रों पुल तक पहुँच जाएं तो इससे एक अधरिक्त सुरक्षा उपाय किया जा सके जब इस स्वन वेदिका पर पहुँचे तो शिव पूर्था अचंबित रहे गया उस राजसी छेत्री की भविता के लिए नहीं बलकि वैसा कुछ नहीं होने की कारण वो इस बात से इस्तंबित रहे गया कि वहां कोई सम्रदी की निशानी नहीं दिख रही थी इतने विशालकाएं एवं सम्रद सामराज पर शासन करने के बावजूद शाशक वर्ग विशिश्ट रूप से सरल ढंग से रह रहे थे राजसी सनरशना भी ठीक उसी प्रकार की थी जैसी की अन्य वेदिकाओं पर थी अभिजात वर्ग के विक्तियों के लिए कोई रियायत नहीं थी उसी प्रकार की खंडी सनरशना राजसी नगर दुर्ग में भी निर्मित थी जैसे की समस्त मेलुहा में बनी थी दाई और एक मातर ऐसा एक अतुल्य भावन था जिस पर भावे सारवजनिक स्नानकुंड लिखा था उस स्नानकुंड में बाई और भगवान इंद्र का एक भावे मंदिर भी था सिकी हुई एटों की उची की हुई नीव पर खड़ावा मंदिर लकडी से निर्मित था जिसका गुंबत पूर्णता स्वन्ड मंदित था ऐसा प्रतीत हो रहा था कि विशिष्ट वास्तुकला को मातर ईश्वर के लिए निर्मित भवनों या उन भवनों के लिए बचा कर रखा गया था जो सब लोगों के प्रियोग के लिए होते थे संभवता भगवान श्री राम ऐसा ही पसंद करते होंगे शिव ने मन ही मन अनुमान लगाया समराट को जो एक मातर रियायत दी गई थी वो ये थी कि उनका भवन आम भवनों से बहुत बड़ा था वस्तुता बहुत ही विशाल शिव और नंदी राजिसी निजी कारयाले में पहुचे तो देखा कि समराट दक्ष साधारान रूप से सज्जित कमरे के दूसरी चोर पर एक साधारान सिनासन पर एक इस्त्री एवा में पुरुष से घिरे हुए बैठे थे एक आपचारेक नमस्ते के साथ अभिवादन करते हुए दक्ष ने कहा मिरी आशा है कि आपकी यात्रा सुखद रही होगी इतने बड़े सामराट जी के समराट के तौर पर वे कुछ नव्युवग से दिख रहे थे वैसे तो वो आकार में शिव से थोड़े छोटे थे फिर भी उनके मद्ध में जो सबसे बड़ा अंतर था वो था शरीर की मांसल सुडॉलता जबकि विभिन प्रकार की धारियों वाले कपड़े पहना हुआ शिव अत्यधिक शक्तिशाली दिख रहा था वही दक्ष का शरीर बता रहा था कि उन्होंने अपने शरीर को कसरतों से तनावगरस्त नहीं किया था प्याद एक मोटे भी नहीं थे बस एक सामान बनावट वाले थे उनके गेहुए रंग के चेहरे के लिए भी यही कहा जा सकता था और सताकार काली आखें और सीधी नाख उनके बाल लंबे थे जैसे कि मिलुहावासी इस्त्री एवं पुरुष सामाने ता रखा करते थे उनके सिर पर एक रत्न जड़ित भवे ताज था जिस पर मध्य में सूरिवंशियों का प्रतीक चिन सपष्ट दिख रहा था और जो चमकदार मड़ियों के पत्थरों से बना हुआ था एक अंगवस्त्रम था जो दाएं कंधे से नीचे की और लटक रहा था उसके साथ एक सुन्दर धोती और दो बाजुबंद थे प्रतीत हो रहा था कि समराठ दक्ष अपने राज्य अधिकार को सरलता पूर्वक वहन कर रहे थे जी हां महराज शिव ने उत्तर दिया आपके सामराज में मौलभूत सुईधाय अद्भूत है आप एक और साधारान समराठ है धन्यवाद किन्तु मैं मातर प्रतिविम्बित ख्याति का अधिकारी हूँ कारे तो मेरे लोगों ने किये हैं ये तो आपकी विनमरता है माराज विनमरता से मुस्कुराते हुए दक्ष्य ने पूछा क्या मैं अपने सबसे महत्पूर सहयोग्यों से अपसका परिचाय करवा दूँ बिना उत्तर की प्रतिक्षा किये ही उन्होंने बाई और उस इस्त्री को इंगित करते हुए कहा ये मेरी प्रदान मंत्री है कनखला ये सभी प्रशासनिक राजस्व एम नयाचार संबंदी मामलों को देखती है कनखला ने शिव को एक आपचारिक नमस्ते किया उसका सिर मुंडित था सिवाए पीछे की और बालों के एक चिकने गांट लगे हुए गुच्छे के उसके पाएं कंदे से लटक कर दाएं धर तक एक धागा लटका हुआ था जिसे जनेव कहा जाता था वो अधिकतर मिलू हावासियों की तरह ही जवान दिख रही थी किन्तों उसका भार कुछ अधिक था जो उसकी शुयत चोली एवं धोती के मध्य आधिक के में उपस्थित वसाच पश्टूप से बता रहा था वो काली और अत्यधिक चिकने तन वाली थी और वो अपने देशवासियों की तरह ही आबुशर पहने हुए थी जो दिखावा रहित एवं रूड हिवादी थे शिव ने देख लिया था कि कनकला की बाहा के दूसरे बाजूबंद पर एक कबूतर बना हुआ था ये ब्राहमणों के मद्ध बहुत अधिक प्रतिश्थित जाती वर्ग नहीं था शिव नीचे जुके और उसने अपचारी तरीके से उसके नमस्ते का उत्तर दिया दाई और संकेत करते हुए दक्ष ने कहा और ये मेरी सेनाओं के प्रधान है प्रधान सेना नायक परवतेश्वर ये थल सेना नो सेना विशिष्ट सेना पुलिसादी का भार संभालते हैं परवतेश्वर का आगार प्रकार इतना विशाल काय था कि शिव को ऐसा प्रतीत हुआ कि यदि उससे मल युद्ध करना पड़े तो उसे कई बार सोचना पड़ेगा वो शिव के पेक्षा लंबा था और उसका डील डॉल अत्यनती सुगठित था जो आस पास काफी इस्थान घेर कर खड़ा था उसके घुम्राले एवं लंबे बाल भली प्रकार से कंगी द्वारत समारे गए थे जो उसके मुकुड से बहुत ही सुववस्ते ढंग से नीचे निकले हुए थे उसकी चिक्णी एवं सामली तोचा लंबे समय तक युद्ध के गरवीले चिन्हों को सुशोबित कर रही थी उसका शरीर केश्वहीन था जो सामाने ताह रोहेदार छट्रियों से बिलकुल अलग था ये उन छट्रियों से भिन था जो अपने शरीर के बालों को मरदानगी की निशानी समझा करते थे संभवता इसी कारण परवतेश्वर ने इस कमी को चुपाने के लिए बड़ी एवं घनी मुचे रखी हुई थी जो किनारे पर उपर की और वक्र होकर मरुनजक लग रही थी उसका हठीला, शक्तिशाली एवं नयाय संगर्चरित्र उसकी आँखों से प्रतिपिम्बित हो रहा था दूसरा बाजुबंद परवतेश्वर को बाग ही की श्रिणी का बता रहा था जो छट्रियों में बहुत ही उच्चे जाती वर्ग का होता था उसने रुखाई से सिरह लाया, नमस्ते नहीं किया अपने गर्वीले सिर से विस्तार पुर्वग जुक कर सब्वेता नहीं दिखाई हाला कि शिव मुस्कुराया और गर्मजोशी से उसका अभिवादन एक अपचारिक नवस्ते से किया कृपया बाहर प्रतीक्षा करें अधिपती, नंदी को देखते हुए परवरतेश्वर ने उसे परामश दिया इसे पूर्व के नंदी कुछ कह पाता शिव ने अपनी बात रखी, मुझे छमा करें किन्तो यदि आपको कोई अतराज न हो तो नंदी को मेरे पास ही रहने दीजिए जबसे मैंने अपना देश छोड़ा है तबसे वो मेरे साथ निरंतर रहा है और मेरा प्रिय एवं विश्वास सी मित्र बन चुका है निसंदे वो रह सकता है दक्ष ने उत्तर दिया महराज इस वारतावलाप में एक अधिपती को संब्रित करना उचित नहीं होगा परवतेश्वर ने कहा वैसे भी इसके सेवा नियमा वलियां बताती हैं शिव के और मुड़ते हुए दक्ष ने पुना कहा यदि आपको कोई परिशानी नहो तो हम आपके गले को अभी इसी समय देखना चाहते हैं नंदी शिव के पीछे खिसक गया ताकि गुलूबंद को खोल सके गुलूबंद पर माला के दाने गूतने की विवस्था को देख कर कि वो ऐसा प्रतीत हो कि जैसे धार्मिक कारणों से उसे बांधा गया था दक्ष मुस्कुराए और उन्होंने फुस्पसा कर कहा उत्तम प्रबंद है जैसे ही नंदी ने शिप के गुलूबंद को बाहर निकाला दक्ष और कनकला शिप की गले का निरिक्षन करने के लिए उसके निकट आये ताकि सूक्ष्मता से परिक्षन कर सके प्रबतेश्वर आगे नहीं आया कि दो उसने अपने गले को थोड़ा आगे ले जाकर देखने की चेश्टा की ताकि भली बाती दिखाई पड़ सके ऐसा प्रतीद हो रहा था कि जो दक्ष एवम कनकला ने देखा था उनसे वो पूर्ता अस्तम्बित थे समराट ने गले को छूकर देखा और विस्मे से फुस्पसा कर का रंग भीतर से आ रहा है ये रंग किया हुआ नहीं है ये सच है और अकृतिम है दक्ष और कनकला ने एक दूसरे को देखा उनके विस्मित आखों में आसू चमक रहे थे कनकला ने अपने दोनों हाथों को जोड़कर नमस्ते किया और बढ़बढाते हुए मंतरों चारण करने लगी अपने अति आहलात को अतिधिक प्रयतन से दबाते हुए दक्ष ने शिव के मुख को देखा एक नियंतरित मुसकान के साथ मेलूहा के समराट ने कहा मेरी आशा है कि जब से आप मेलूहा में पधारे हैं आपको हमारी योर से किसी भी प्रकार की असुविधा नहीं हुई होगी दक्ष की नियंतरित प्रतिक्रिया के बाद भी शिव को आभास हो गया था कि समराट और उसकी प्रधान मंत्री इस नीले गले को देखकर आश्चर रचकित रह गये थे पता नहीं ये बगवास नीला गला इन मेलूहा वासियों के लिए इतना महात्पोर्ण कियों है बिलकुल नहीं महाराज गुलूबन को गले पर लगाने का प्रयतने करते हुए शिव ने उत्तर दिया दरसल यहाँ जो अधिती सस्कार हमें प्राप्त हुआ उससे मैं और मेरा कबीला अत्यधिक प्रसंद है ये सुनकर मुझे अत्यधिक प्रसंद अता हुई नम्रता से अपना सिर जुकाते हुए दक्ष ने कहा आप अब अवश्य ही विश्राम करने के इच्छा रखते होंगे हम कल इस पर विस्तार से बात करेंगे क्या आप राजिसी दुर्गनगर में अपना आवास रखना पसंद करेंगे ऐसी अफवा है कि यहां के आवास थोड़े अधिकी आराम दायक है यह बहुत ही कृपालू प्रस्ताव है माराज दक्ष नंदी की ओर मुड़े और पूछा अधिपती आपने अपना क्या नाम बताया था मेरा नाम नंदी है माराज आप भी यहां निवास कर सकते हैं आप अपने आदरनी अधितिकी देखभाल भली प्रकार से करना सुनिश्चित करें कनक्ष ने अपने एक सहियोगी को बुलाया जो शिव और नंदी को मारदर्शन करके राजशाही कार्याले से बाहर लेकर चला गया जैसे ही शिव कमरे से बाहर गया तो दक्ष ने घुटनों के बल बैटकर अत्यन्ती धर्माचार से अपने सिर से उस स्थान को स्पर्श किया जहां शिव खड़ा हुआ था उसने बड़बडा कर धीमे स्वर में प्रातना की नहीं आप मुझसे क्या करने की आशा करती हैं आश्र से भरे दक्ष ने कहा देवगिरी में उनका मात्र दूसरा दिन है आप चाहती है कि मैं उनको संबंधित करो और बताओं कि वे ही निलकंट है हमारे मुक्ति दाता हमारे रक्षक और उने हमारी सभी समस्याओ के निदान के लिए भेजा गया है इसमें हर जी क्या है यदि उनका कंठ नीला है तो वे ही नीलकंठ है क्या वे नहीं है और यदि वे ही नीलकंठ है तो वे ही हमारी रक्षक है उन्हें इस प्राणब्द को सुईकार करना होगा उतेजित प्रवतेश्वर ने मध्य में ही टोका मुझे व कारण से कि उसका गला नीला है पौरानी कथा यही बताती है पर्वटेश्वर कनकला ने प्रतिकार किया अपने दोनों मंत्रियों को रोगते ले लोग पौराणी कथा में विश्वास रखते हैं नीलकंठ ने मेरे शासनकाल में अव्तरित होने का चैन किया है वे समस्त भारत वर्ष को मेलुहा के आदर्श पर चलने का निरत्रत्व करेंगे सत्तिकर्टव एवं सम्मान की भूमी उनके निरत्रत्व में हम क्यों महराज कनक्खला ने पूचा जितने अधिक दिन हम रष्ट करेंगे उतना ही हमारे लोगों का समाधान निर्बल होता जाएगा आपको पता ही है कि अभी कुछ दिन पहले ही आतंक्यों का आक्रमण एक गाउं में हुआ था जो हर्यूप से कुछ ही दूरी परिस्थित जब हमारी प्रतिक्रियत दूर्बल होती है तो हमारे शित्रो सबल होते जाते हैं महराज हमें प्रभू को शीग रही ये बता देना चाहिए और हमारे लोगों को उनके आगमन की घुशना कर देनी चाहिए यह हमें कुरूर शित्रों से लड़ाई के लड़ने में शक्ति प गए हैं किन्तु वे हमारी साहता करने से मना कर रहे हैं सर प्रथम हमें इस बात पर आश्वस्त होना चाहिए कि वे इस प्रारद को सुईकार करने को इच्छुक है उसके बाद ही हम लोगों को उनके आगमन की सूचना प्रदान करेंगे और मैं सोचता हूं कि उनको मनबानी है तो कोई हर्ज नहीं है हमने सदियों से निलकंट के आने के प्रतिक्षा की है कुछ होर सब्ता हमें नश्ट नहीं कर पाएंगे अध्याए पांच ब्रम्हा का जातिवर्ग शिव राजशाही विश्राम ग्रह के हरे भरे उद्यान में विचरन कर रहा था उसका समस्त सामा नंदी एवं कनकला के सहीयोग्यों द्वारा राजशाही विश्राम ग्रह में लाया जा रहा था शिव एक आराम दायक तखत पर सफेद और लाल रंग के गुलाबों की क्यारी की और मुखर के बैठा हुआ था उस खुले उद्यान में सुहावनी मंध हावा ने उसके मुख पर मुसकान ला दी थी उस समय मध्यान का पूर्व प्रहर था और उद्यान वीरान था शिव की सोच बार पर प्रताकल समराट से हुई वारतलाग के ओर घूम फिर कर चली जा रही थी दक्ष की नियंतरित प्रतिक्रिया के बावजूद शिव को ये बात समझ में आ चुके थी कि उसका नीला गला मेलुहा वासियों के लिए बहुत महत्वर रखता था यहां तक कि समराट के लिए भी इसका अर्थ था कि नील कंठी की पौराणी कथा चाहे वो जो भी हो वो मात्र कश्मीर के एक छोटे से छेतर तक ही सीमित नहीं थी यदि स्वैम समराट ने इसे गंभीरता से लिया था तो समस्त मेलुहा वासियों को आवज यही नीलकंठी की सहायता की आवशक्ता थी कि दो आखिर यह किस बेवकूफी के लिए सहायता चाहते हैं जी लोग हमसे आवशक्ता से अधिक विक्सित हैं उसकी सोच में ढोल की थाप एवं गुंगरों के स्व से विखन पड़ा ऐसा प्रतीत हुआ कि उस उद्यान में कोई निरत्य का अभ्यास कर रहा था उस निरत्य के रंगमंच और शेश उद्यान के मत्य एक बाड़ा बना हुआ था शिव स्वयम भी एक अत्यंती भावुक निरतक था वो सामनेता ढोल की थाप सुनकर उसकी और ताकि उस ले पर थिरक सके पर उस समय उसका मन पूर्व के विचारों में तलीन था किन्दू भावी को कौन रोग सकता है उस निरत्य समूह से आ रहे कुछ स्वयर उड़कर शिव के कानों में गिर पड़े नहीं नहीं देवी आपको ये छोड़ देना चाहिए एक निरत्य के प्रवाह के भावों को अपने आप ही निकल जाने दे उसके बाद एक स्त्री का स्वर सुनाई दिया देवी गुरु जी उचित ही कह रहे हैं आप निरत्य उचित प्रकार से कर रही है किन्तु उसका आनंद नहीं ले रही है सगंता आपके मुख पर दिखाई दे ये सती थी वो शीगरता से उठा और जिधर से वे स्वर आ रहे थे उस वर चल पड़ा उस बाड़े के पीछे से आने पर उसने देखा कि सती एक छोटी से वेदिका पर निरत्य कर रही थी उसके हाथ बगल में कड़ाई से उपर उठे हुए थे जब वो निरत्य की विभिन मुद्राओं का परदर्शन कर रही थी उसने थाप के अनुसार ही निरत्य किया पहले बाई और फिर दाई और उसने अपने आकारित कूले को एक और लचकाया और निरत्य के भाव को बताने के लिए अपने दोनों हाथ कमर पर रख लिये वो एक बार पुना मंत्रमुग्द था हाला कि उसने देखा कि यद्य भी वो निरत्य के पदों को सही उठा रही थी तथा भी गुरुजी सही थे वो एक यांत्रिक तरीके से निरत्य कर रही थी स्वाभाविक आत्मसमर्पन अर्थात एक स्वाभाविक निरत्य के लक्षर उसके निरत्य में परलक्षित नही कहे जा रहे थे वे उसके निर्ति पदों में नहीं दिखाई दे रहे थे और एक कुशल नर्तिकी से भिन वो पूर्ण वेदिका का प्रियोग नहीं कर पा रही थी उसके पद छोटे छोटे थे जिसके कारण उसके निर्ति पद सिकुड कर वेदिका के केंदर तक ही सीमित थे निरत सिखाने वाले गुरु जी उसके सामने बैठे हुए थे और ढोल पर संगत दे रहे थे उसकी सहयोगी कृतिका उसकी दाई और बैठी हुई थी वे गुरु जी थे जिन्होंने सबसे पहले शिव को देखा और खड़े हो गए थे सती और कृतिका भी पीछे मुड़ गई और अपने सामने शिव को खड़ा देकर वे भी अचंबे में पड़ गई सती से बिन्न कृतिका अपने भावक और मियंत्र नहीं रख सकी और बिना कुछ समझे ही बोल पड़ी शिव? सती ने अपने सभाव के अनुसार शांत एवं आपचारिक तरीके से गंभीरता से पूछा क्या सब कुछ ठीक है शिव? क्या आपको मेरी किसी सहायता क्या आफशक्ता है? आप कैसी है? मैं आपको बहुत याद करता रहा क्या कभी मुस्कुराती नहीं है? ये शिव के मन के उद्गार थे जो वो व्यक्त नहीं कर सकता था शिव अब भी उसे ही देख रहा था शब्द उसके मन में उमर घुमर रहे थे किन्तु जीवा पर नहीं आ रहे थे मुस्कान ले कृतिका निर्ष सती की प्रितिक्रिया जानने के लिए उसकी ओड़ देखा अब उससे भी अधिक गंभीर सती ने विनमरता से दुबारा पूछा क्या मैं किसी प्रकार आपकी मदद कर सकती हूँ शिव? नहीं नहीं मुझे किसी सायता क्या वशक्ता नहीं है जैसे ही वास्तविक्ता उसके संग्यान में पुना आई तो शिव ने उत्तर दिया मैं इस छेतर में आया हुआ था और मैंने आपकर निर्ष की ध्वनी सुनी मेरा मतलब है कि आप लोगों की बाते सुनी आपके निर्ष के पद इतने बलशाली नहीं थे कि मैं सुन सकता आप बिल्कुल सही डंग से निर्ष कर रही थी वास्तों में तकनी की रूप से ठीक था और बस उतना ही कृतिका ने बीच में ही बात काटी आपको निर्ष के बारे में कुछ पता है? आपको निर्ष के बारे में कुछ भी पता है या नहीं? ओ कुछ अधिक नहीं बस थोड़ा बहुत शिव ने मुस्कान के साथ कृतिका से कहा उसके बाद वो बहुत शेगरता से सदी की और मुड़ा और बोला मुझे शमा करें सदी किन्तो गुरू जी सही है प्रकार आत्मा बिना शरीर जब नर्तकी के भाव उसमें सम्मलित हो जाते हैं उसे अपने नर्त्य पद याद करने के आवशक्ता ही नहीं रह जाती है नर्त्य के पद तो स्वयम भी आते जाते हैं भाव एक ऐसी वस्तु है जिसे आप सीख नहीं सकते वो आपके पास आती है जब आप उसे अपने हिर्दय में स्थान देते हैं सतीना बिना कुछ भी बोले बड़े ही धैर से शिव की बात सुनी जब वो गवार बात कर रहा था तो उसकी भौवे थोड़ी ऊपर उड़ गई थी एक सुर्वन्शी से अधिक यवेक्ति नर्त के बारे में कैसे जान सकता है किन्तु उसने सुयम को याद दिलाया कि उसने उसके जीवन की रक्षा की थी वो उसे सम्मान देने के लिए करता हुए बद्ध थी यद्दे पिकर्दिका ने इससे उसके अपराद की रूप में लिया कि एक बिना जाती सूचक चिन्वाला विदेशी दम भर रहा है कि उसे नर्त के बारे में उसकी महोदया से अधिक आता है उसने कृद्ध दृष्टी से शिव को देखा और कहा आपका इतना दुसाहस की आप सोचते हैं कि आपको इस राजजी की सबसे अच्छी नर्त की से अधिक क्यान है शिव को एहसास हो चुका था कि संभवता उसने को यह पराद कर दिया था मैं अत्यदिक शमा परारती हूँ मैं किसी भी प्रकार से आपके अनादर की सोच भी नहीं सकता कई बार ऐसा होता है कि मुझे यह एहसास नहीं होता है कि मैं क्या बोल रहा हूँ और बीना कुछ सोचे समझे बोलता चला जाता हूँ नहीं नहीं आपने मेरा अनदर नहीं किया सती ने उत्तर दिया संभवता आप सही है मैं निर्ति के भाव को अतना महसूस नहीं करती जितना मुझे करना चाहिए किन्तु मुझे विश्वास है कि मैं गुरु जी के मार्दर्शन में कुछ समय में आवश्य सीख जाऊंगी सती को प्रभावित करने के अवसर को भुनाते हुए शिव ने कहा यदि आपको बुरा ना लगे तो क्या मैं निर्ति का प्रदर्शन कर सकता हूँ मुझे अच्छी तरह से पता है कि मैं आपकी तरह तकनीकी रूप से सही नहीं हूँ किन्तु बहुत संभव है कि भाव में कुछ न कुछ अवश्य होगा जो मुझे मेरे निर्ति के पद सही लेने में में मालगरशन करेगा ये तो बहुत अच्छी तरह से मैं बोल गया अब वो ना नहीं कर सकती सती आश्चर चकित थी ये अप रत्याशित था हम ठीक है वो ना चाहते हुए भी जाने कैसे बोल पड़ी अक्तिदिक परसन शिव ततकाल ही रंगमंच के मध्य में पहुच गया उसने अंगवस्तरम को उचाल कर एक और फेक दिया जो उसके उपरी शरीर को ढखे हुए था उसकी महोदया के अपमान प्रकृतिका का जो अर्थ लगाने वाला गुसा था वो काफूर हो चुका था क्योंकि उसकी उस समय गहरी सांस निकल गई थी जब उसने शिव की छोटी छोटी लहर वाली डील डॉल को देखा उधर सती अचंबे में पढ़ती जा रही थी कि उसका वो शक्तिशाली मान स्पेशियों से सुगटिश शरीर कैसे निर्ति के लिए आवेश्यक लचक कर पाएगा शक्ति की वेधी पर बहुदा लचीले पन की आउती दे दी जाती है धोल पर हलकी थाप देते हुए गुरू जी ने शिव से पूछा जिस ताल पर आप आराम से निर्ति कर सकते हैं वो बताईये है नव्युवक शिव ने हाथ जोड़कर नमस्ते किया और विनमरता से जुक कर का गुरू जी क्या आप मुझे कुछ छण देने की किरपा करेंगे मुझे निर्ति के लिए तयार होने की आवशकता है मुझे एक ऐसी विधा थी जिसे शिव उतनी ही अच्छी तरह से जानता था जितनी की युद्धकला पूर्व की और घूम कर पहले उसने अपनी आखें मुझे लिया और उसके बाद वो थोड़ा सा जुका जब तक कि वो घुटने की उचाई तक ना पहुच गया और फिर उसने संतुलन बनाने के लिए अपने दाएं पाउं को थोड़ा जुका दिया उसका बाया पाउ उसके दाएं पाउं के लगाव मुख के ठीक मध्य में आगे की यूर चला गया दर्शागणों के मध्य एक मृत्य समान शांतता को मात्र शांत एवं मंद पवन की धोनी ही भंग कर रही थी गुरुजी सती एवं कृतिका ने शिव को आश्यर से दिखा वो ये समझ नहीं पा रहे थे कि वो क्या कर रहा था किन्तु वे उस उर्जा का अनुभाव कर रहे थे जो शिव की उस मुद्रा से निकल रही थी शिव ने सुन्दर वृत्ताकार निर्त पद लेने के साथ अपने दोनों हाथों को उठाया और उन्हें कंधे के बराबर दोनों और लेकर गया उसका दाहिना हाथ इस प्रकार से धाचा बना रहा था जैसे उसने डमरू हाथ में पकड़ रखा हूँ उसका बाया हाथ खुला था उसकी हथेली उपर के और मुख किये हुए थी जैसे वो कोई दैवी उर्जा प्राप्त कर रही हो उसने इस मुद्रा को कुछ देर तक क्यों ही बना कर रखा उसका दीब्तिमान मुख बता रहा था कि शिव अपनी ही दुनिया में खोता चला जा रहा था उसके बाद उसका दाहिना हाथ आप्रियास से ढगे की दिशा में चला जैसे उसके पास अपना ही मन हो उसकी हथेली अब खुली हुई थी और दर्शक की और देख रही थी वो मुद्रा कुछ इस प्रकार की थी जैसे वो सती को संदक्षर दे रही थी जो अचंबे से सब कुछ देख रही थी उसका बाया हाथ उसके कंधी के बराबर वाले स्थान से सामने की और आया जिसके हथेली नीचे की और मुख किये हुए थी बाया हाथ एक मुद्रा करने के बाद रुका जब वो इस एस्थिते में आया कि वो बाएं पाओं को दिखा रहा था शिव ने इस मुद्रा को भी थोड़ी देर तक रोके रखा और उसके बाद उसने निर्त प्रारम कर दिया सती ने आशर से शिव को गूरा वो उसके ही निर्त पद का परदर्शन कर रहा था इसके बावजूद वो पूरी तरह से एक भिन निर्त लग रहा था उसके हाथों की मुद्राएं पूरी तरह से आप्रियासित थी जैसे जादूई हो कैसे इतनी सुगठित शरीर में इतनी लचक हो सकती थी गुरू जी ने असहाय होकर ढोल से संगत देने का प्रयत्न किया किन्तो इस पश्ट रूप से इसकी कोई आवशकता नहीं थी क्योंकि शिव के पाओं ही ढोल की थाप का गुंजन कर रहे थे निरत्र ने इस्त्री के विबिन भावों के प्रदर्शन को दिखाया प्रारंब में एक इस्त्री अपने पती के साथ हसी छिटोली करते उसकी प्रसनता एवं अनुराग को दर्शाया उसके बाद अपने साथी के अनुचित मृत्यों पर उसके करोद और पीड़ा को दर्शाया यहां तक कि शिव के इतने रूखे मरदाना शरीर होने पर भी एक शोग गरस्त इस्त्री के कोमल फिर भी सबल भावों का प्रदर्शन पोड़ता सहच दिख रहा था शिव के नेतर खुले हुए थे कि दर्शक गड़ों ने संपादित किया कि वो उनके लिए अंजान थे शिव अपनी ही दुनिया में था वो दर्शकों के लिए निरत नहीं कर रहा था वो प्रशंसा पाने के लिए निरत नहीं कर रहा था वो संगीत के लिए निरत नहीं कर रहा था वो मातर स्वयम के लिए निरत कर रहा था बलकि ऐसा प्रतीत हो रहा था कि उसका निरत किसी दिवे शक्ती द्वारा निर्देशित हो रहा था सती को अनुभा हुआ कि शिव सही था उसने स्वयम को खुला छोड़ दिया और निरत्य स्वयमेव उसके पास आप पहुंचा था ऐसा प्रतीत हो रहा था जैसे वो निरत्य अनंतकाल तक चलने वाला था फिर अचाना कि शिव ने कडाई से आखें बंद की और अंतता उसका निरत्य समाप्त हो गया उसने अपनी अंतिम मुद्रा को बहुत देर तक रोखे रखा और उसकी दीपती उसे छोड़ कर चली गई ऐसा प्रतीत हो रहा था कि वो अब अपनी दुनिया में वापस लोड़ गया था शिव ने धीरे से अपनी आखे खोली तो उसने देखा कि सती कृतिका और गुरुजी पूर्ण विसमे में उसे निहार रहे थे गुरुजी वे पहले थे जिनने अपने कंठ स्वर की सबसे पहले प्राप्ती हुई आप कौन है? मैं शिव हूँ नहीं नहीं आपका शरीर नहीं मेरा आर्थ है कि आप कौन है? शिव ने दोनों आखों को वक्र कर तेवरी चड़ाया और पुना दोराया मैं शिव हूँ गुरुजी क्या मैं एक प्रश्ण पूच सकती हूँ? सती ने पूचा निसंदे आप पूच सकती है शिव की और मुड़कर सती ने पूचा निर्ट से पहले वो आपने क्या किया था? क्या वो किसी प्रकार की प्रस्तावना थी? जी हाँ इसे नटराज मुद्रा कहा जाता है ये निर्ट के ईश्वर की मुद्रा है नटराज मुद्रा? वो क्या करती है? उसने मेरी उर्जा को सारवभामिक उर्जा के साथ एक रेखित कर दिया ताकि नर्त स्वयम हूत्पन हो सके मैं कुछ समझी नहीं देखिए ये कुछ इस प्रकार है हमारे लोगों के मद्ध हमारा मानना है कि इस विश्व में सभी वस्तुएं किसी ना किसी प्रकार के शक्ति या उर्जा की समभाहक है पेड़ पौधे पशु वस्तुएं हमारे शरीर सभी कुछ उर्जा के समभाहक है और उर्जा संचारित करते है कि तो उर्जा की जो सबसे बड़ी समभाहक है जिसके हम संपर्क में होते हैं वो स्वयम माता पृत्वी है वो मैदान जिस पर हम चलते हैं उसका आपके निर्थ से क्या लेना देना है इसलिए क्योंकि आप जो कुछ भी करते हैं उसके लिए आपको उर्जा क्या वशक्ता होती है उर्जा लोगों से वस्तूओं से स्वय माता प्रत्वी से आती है आपको उस उर्जा के लिए सम्मान पूर्वक मांग करनी होती है और आपकी ये नटराज मुद्रा आपको उस उर्जा को प्राफ्त करने में सहायता करती है जिसके आप कामना करते हैं गुरु जी ने पूछा, ये इस बात पर निर्भर करता है कि मैं किस लिए उस उर्जा की कामना करना चाहता हूँ नटराज के मुद्रा मुझे उस नर्टि के लिए आदर पूर्वक उर्जा मांगने में सहायता करती है जो मेरे पास आना चाहती है यदि मुझे मेरी सोच के लिए उर्जा की कामना करनी होती तो मुझे पालती मारकर बैटकर ध्यान लगाना चाहिए ऐसा प्रतीत होता है कि उर्जा आप पर कृपा रखती है नवयुवक गुरु जी ने कहा आप नटराज हैं नरति के इश्वर ओ नहीं शिव ने लगभग पुकार कर कहा मैं तो उस अनन्त नटराज उर्जा का एक माध्यम मातर हूँ कोई भी उसका माध्यम हो सकता है यदि ऐसा है नवयुवक तो आप विशेश रूप से इसके प्रभावी माध्यम है गुरू जी ने कहा यदि आपके इन जैसे मित्र हैं तो आपको मेरी आवशकता नहीं है पुत्री यदि आप चाहती है कि शिव आपको नरति सिखाए तो मुझे स्वयम को इस कारे से विलग करने में गर्वी एनबूती होगी शिव ने सती को आशानवी दृष्टी से देखा ये सब उसकी आशा से बहुत ही अच्छा हो गया था हाँ बोल तो सुन्दी हाला कि ऐसा प्रतीत हुआ कि सती इससे प्रथक विचार रही थी आश्चर से भरे शिव ने उस इस्तरी के भेदे होने का पहला संकेत देखा उस इस्तरी ने अपना सिर जुकाया जो उसकी गर्वीले विवहार अनुकूल नहीं था और धीरे से फुस्पसार भरे स्वर में बोली मैं किसी का नादर नहीं कर रही किन्तु संभवता मुझे में इतनी निपुरता नहीं कि मैं इस इस्तर का प्रसिक्शन प्राप्त कर सको किन्तु आपके पास निपुरता है शिव ने तर्क किया आपके पास आचरान है आपके पास हिर्दे है आप बड़ी आसानी से उस इस्तर तक बहुत सकती है सती बढ़ बढ़ाई, जब उसने ये कहा तो सती को स्वयम को पुना नियंतरित करने की शक्ती आ गई थी, विनमर गरवीला आचराण उसके मुख पर वापस लोट आया था, मुखोटा पुना आ चुका था, ये मेरी पूजा का समय है, गुरू जी आपकी आग्या से मुझे य जहरी दरिश्टी से देख रहे थे, उन्होंने शिव की और जुक कर आपचारिक नमस्ते किया और कहा, आपको निर्ति करते देखकर मैं कृतग्य हुआ, उसके बाद वे भी मुड़े और वहां से चले गए, शिव मिलूहा वासियों के इन अगम में तरीकों को सोचकर आश् शिव ने कहा, मुझे छमा करे महराज, मैंने सुचा कि दितिये पहर में चार घंटे पर हमें मिलना था, मुझे आशा है कि मैंने आपको अधिक प्रतिक्षा नहीं करवाई होगी, दक्ष एक आपचारिक नमस्ते की साथ उठ खड़ा हुआ, वो सासमान जुका और बोला, न अपने समराट और मानव जाती की सर्वोत्तम सभिता के शासक की एक गवार के प्रति इस अत्यंत ही दासत वाली मुद्रा को देकर परवतेश्वर ने अपनी आखे गुमाई, समराट द्वारा प्रभु का संबोधन सुनने के बाद अपने आश्वर पर नियंतरा रखते हु जो एक सबसे इस पष्ट प्रश्ण शिव के मन में सरप्रथम आया वो था, उस पवित्र जील के नाम पर मुझे कोई बताया कि ये पवित्र नीला गला इतना महत्वपोण क्यों है, किन्तु उसकी सौभाविक गुद्धी ने उससे कहा कि यद्दे पी यही सबसे प्रतेक् नहीं हो सकता था जब तक कि वो मिलूहा के समाज के बारे में और अधिक नहीं समझ लेता है, ये एक आसामाने प्रश्ण प्रदीत हो सकता है माराज, शिव ने कहा, किन्तु कि वाए पूछ सकता हूँ कि आपकी उम्र कितनी है, आश्यर चकित दक्षिन ने कनकला की और आप अत्यंती बुद्धिमान है प्रभू, आपने सबसे महत्पूर्ण प्रश्ण सबसे पहले पूछा है, अपने चेहरे को शर्यंत्र पूर्व बनावटी हसी में बदलते हुए दक्ष ने पुना कहा, पिछले महीने मैंने 184 वर्ष पूरे किये हैं, शिव इस्तब्द थ दक्ष तीस वर्ष से एक दिन भी अधिक आयू का नहीं दिखता था, असल में मेलूहा में कोई भी व्रद नहीं दिखाई देता था, मात्र उस पंडित को छोड़कर जो से ब्रह्मा के मंदिर में मिला था, तो इसकार्थ यह हुआ कि नंदी सचमुच ही 100 साल से अधिक असल में हमारे वैग्यानी को द्वारा बनाया गया सोमरस इसे संभव करता है, वही सोमरस जो देवता लोग पीते हैं, उप्युक्त समय पर सोमरस का पान ना केवल हमारी मृत्य को बहुत अधिक स्थगित कर देता है, बलकि यह हमें समस्त जीवन युवा बनाकर जीने की श किन्तु यह सोमरस क्या है, वह कहां से आता है, इसका अविशकार किस ने किया, बहुत सारे प्रश्न प्रभू, दक्ष मुस्कुराया, किन्तु मैं प्रयातन करूँगा कि एक करके अपके प्रश्न के उत्तर दे सकूँ, सोमरस का अविशकार भारत के महानतम वैग्यानिकों में से एक ने कई सहस्तरों वर्ष पहले किया था उनका नाम था भगवान ब्रह्मा मेरे विचार से मेरु नमक स्थल पर देवगिरी की यत्रा करते समय मैं एक मंदिर में गया था जो उनका ही था जी हाँ प्रभू ये वही स्थान है जहां कतित रूप से उन्होंने निवास किया था और अपना कारे किया था भगवान ब्रह्मा एक सफल अविशकारक थे किंतो उन्होंने अविशकार का खुद के लिए कभी उप्योग नहीं किया वे ये सुनिश्चित करना चाहते थे कि उनके आविशकार मानाव जाती कि अच्छाई के लिए प्रियुक थो उन्हें पूर्व से ही आभास था कि सोम्रस जैसे शक्तशाली पिये का दुष्ट लोगोद्वारत दुर्युक्वियों किया जा सकता था अता उन्होंने इसके प्रियुक के लिए विस्तर प्रकार के न मोगो का चैन किया प्राचेन भारत ali के साथ प्रिचेत्रों में से प्रतेक में से एक उन्होंने किशुरों के साथ भुरुक request रहं सके और वेंूंके चलीत्र को समाज के निस्वार्त सहाईकों की सक्याचवन जाल सके केषर इनहीं बालकों पर सोम्रस के आवशिका प्रियोक से किये अनेक आविषकार और सोम्रस की श nih कि साथ यह समूह की संपूर इधियास में सब्से अधिक शक्तिशारी समूह बन गया उन्होंने बुद्धि को मानवेतर बुद्धि तक की फ्राप्ति प्रहपर कर लिया प्राचीन काल में बुद्धिमान व्यक्तियों को रिशी कहा जाता था जो कि भगवान ब्रह्मा ने जो विक्ति चुने थे वे साथकी संक्या में थे अतावे सब्तर्शी अत्वा सब्तरिशी कहलाए और इन सब्तरिश्यों ने अपना नैपुन्य समाज की भलाई के लिए किया जी हाँ प्रभू भगवान ब्रह्मा ने सब्तरिश्यों के आचरणों के लिए कड़े नियमों का निर्माण किया था उन्हें शासन करने अत्वा व्यापार करने की पूरी मना ही थी सारता जो उनके लिए नीजी लाब के कारे हो सकते थे उनके लिए ऐसे कारेनियत किये गए थे जिससे वे अपनी शक्ती का प्रियोग समाज की भलाई के लिए कर सकते थे जैसे पंडित, सिक्षक, वैद, तथा ऐसे ही अन्य बुद्धिशाली व्यसा है, इसके बदले में उन्हें कुछ भी लेने की मना ही थी और उन्हें भिक्षा और दूसरों द्वारा दिये गए दान पर जेवित रहना था कड़े सेवानियम मसकरी के साथ शिव ने परवतेश्वर की और पलक जपका कर कहा परवतेश्वर ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दे किन्तु दक्ष का नकला इमम नंदी ने जोरदार ठाहा का लगाया शिव ने खड़की के बाहर प्रहर कंदील को देखा लगबक तीसरे प्रहर का समय हो चला था ये वो समय था जब सती निरते के लिए बाहर आती ही होगी किन्तु वे अपने आच्राण के नेमों का पालन कड़ाई से करते थे प्रभू दक्ष ने कहना जारी रखा समय के साथ जब उनके उतरदाय तो बढ़ गए तो उन सबतरिश्यों ने अपनी जाती वर्ग से अने लोगों को भी जोड लिया उनके अनुजाईयों ने उन्ही नियमों के पालन के प्रतिग्या ली जो सबतरिश्य करते आ रहे थे और उन्हें भी सोमरस का पान करने का अफसर मिला उन्होंने अपने जीवन को ग्यान की खोज में कितु जैसा की अकसर होता है एक लंबे समय के बाद सभी अच्छी व्यवस्थाओं की तरह ही कुछ लोगों ने ब्रह्मनों के नियमों का पालन करना बंद कर दिया क्या मैं सही हूँ आप बिल्कुल सही है प्रभू दक्ष ने इस प्रकार की साधरान मानविय दुर्बलता पर अपना सिर हिलाते हुए उत्तर दिया कई सहस्तराब्दी बीद गई कुछ ब्रह्मनों न कड़े नियमों को भूल गए जो भगवान ब्रह्मा ने लागू किये थे और सब्त रिश्यों ने जिनके प्रचार प्रसार किये थे उन लोगों ने सोम्रस द्वारा प्रदान की गई विस्मेकारी शक्तियों का अपने नेजी लाप के लिए दुरूपयोग करना प्रारंब कर दिया कुछ ब्रामणों ने एक बड़ी जनसंक्या पर प्रभाव डाल कर सामराज्यों को जीतना एवं उन पर शासन करना प्रारंब कर दिया सब्त रिश्यों एवं भगवान ब्रह्मा के अनीक आविशकारों का दुरूपयोग कर कुछ ब्रामणों ने अपने लिए अत्यदिक धन संचय कर लिया और तो और यहां तक कि कुछ ब्रामणों ने कनकला ने भैबीत होने वाले भाव से बीच मेही अपनी राय दी तो सब्त रिश्यों उत्त रिश्यों के विरुद विद्रोल भी कर दिया सब्त रिश्यों उत्त रिश्यों उत्त रिखारी शिव ने जानना चाहा वे सब्त रिश्यों के उत्त रिखारी थे प्रभू कनकला ने इस पश्ट किया जब किसी सब्तरिशी को ये पता चल जाता था कि उसके नश्वर शरीर का अंत होने वारा था तो वे अपने गुरुकुल से ही अपना उत्राधिकारी न्यूक्त करते थे वे उत्राधिकारी ठीक उसी प्रकार से आधर सम्मान पाते थे जो उनके पूरवज सब्तरिशी करने वाली बात ये थी कि इसका निर्तत्व उंचे चैनित ब्रहमर जाती वर्ग के हाथ में था जैसे गरुल मोर और राजहंस दरसल उनके उंचे ओहदे के कारण इन चैनित जाती वर्ग वालों को च्छत्री एम वैश्यों के अधिन कारे करने की अनुमती नहीं थी जब त करते थे शिव ने पूछा जी हाँ प्रभू कनक्खला ने उत्तर दिया उसका सीना गर्व से फूल रहा था नगर का घंटा तीसरे प्रहर के प्रानम होने का संकेत देने के लिए तीर स्वर में बजा शिव समेथ उसका क्ष में उपस्तित सभी लोग ने ने समय के आगमन प अपना निर्थे प्रारंब कर सकती थी इस प्रकार किस क्रांती ने परिवर्थन किया महराज दक्ष की ओर मुणते होए शिव ने पूछा आप परवतेश्वर और नंदी छत्री हैं और आपने इस पश्ट्रूप से सुम्रस का पान किया है दरसल मैंने देखा है कि आपके स कमराज में चारों ही जाती के लोग युवा और स्वस्य दिखते हैं इसका अर्थ है कि सुम्रस सबको दिया गया है ये परिवर्थन अवश्य ही किसी क्रांती का परिणाम होगा क्या ये सही है जी हाँ प्रभू और उस क्रांती को प्रभू श्री राम के नाम से जाना जाता प्रिथवी पर निवास करने वाले सबसे महान सबराट जैश्री राम जैश्री राम उस कमरे में सभी लोगों ने जैगोश किया उनकी विचारों इम नितरत्व ने मेलूहा के सामाज को नाटिके ढंग से परिवर्दित कर दिया दक्षि ने कहना जारी रखा असल में स्वयम इतिहास की दिशा ही मौलिक रूप से बदल गए किन्तु इससे पहले कि मैं प्रभुराम की कथा कहना प्रारम्भ करों क्या मैं एक सुझाव दे सकता हूँ निसंदेग महाराज अब ये तीसरा प्रहर चल रहा है क्या हम भोजन का खिशके और प्रस्थान कर सकते हैं और इस समझे तो कनकला का चहरा उतर गया जबकि परवदेश्वर का चहरा तीरा सकार पूर्ण खीस से भरा हुआ था हाला कि दक्ष ने अपने चहरे पर मुस्कान कायम रखी थी निसंदे हम कल मिल सकते हैं प्रभू क्या दूसरे प्रहर कर दूसरे घंटे का प्रारम आपके लिए उचित रहेगा सरवता उचित रहेगा महराज इस असुइधा के लिए मैं चहमा परार्थी हूं बिल्कुल नहीं प्रभू हमेशा की तरह मुस्कान लिए दक्ष ने कहा क्या मेरा कोई रत आपको अपने गंतवी तक छोड़ सकता है आप बड़े कृपालू है महराज किन्त तो मैं स्वयम ही वहाँ चला जाओंगा मैं पुना चमा परार्थी हूं उस कक्ष में सब को नमस्ते करने के बाद शिव और नंदी शीगरता से बाहर निकल गए कनक्ष ने अभियोग आत्मक धंग से दक्ष को देखा समराट ने सेर हिलाया और हाथ से शांत रहने को कहा सब कुछ दिनों में सब कुछ नष्ट होने वाला नहीं है परवतेश्वर सहसा उठा उसे दक्ष को जुक कर सम्मान दिया और बोला आपके आग्या से महराच क्या मैं जा सकता हूं एक गवार को सिक्षित करने की तुलना में बहुत सी ऐसी व्यवहारिक पस्तों हैं जिन पर ध मैं मातर उपलब्धियों को आदर देता हूं उसके सिवा किसी और वस्तों को नहीं ये प्रभुराम का मौलिक नियम है मातर आपका कर्म ही महत्पोर्ण है ना तो आपका जन्म ना ही लिंग और निश्चित रोप से किसी की गले का रंग तो बिलकुल नहीं हमारा समस्त आधारित है या फिर आप लोग उसे भूल गए हैं बहुत हो चुगा दक्ष ने चिला कर कहा मैं नील कंठ का आधर करता हूं इसका सीधा सार्थ है कि सभी नील कंठ का आधर करेंगे उस तक के अध्याय पठन की यात्रा में साथ देने के लिए आप सभी का धन्यवार यदि आ नमस्कार आप सभी का मोटिवेशन टू रीड में स्वागत है आज हम जिस पुस्तक का सास्वार पठन करने वाले हैं वो शिव रचनात्रई की पहली पुस्तक मेलूहा के मृतिंजय है शिव रचनात्रई की ये पहली पुस्तक शिव को एक साधारन मनिश्य के रूप में प्रतिबादित करती है जिसके कर्म उसे देवों के देव महादेव में परिवर्तित कर देते हैं अपने प्रारब्द एवं करतव्यों की और खिच जाने वाले एवं साथ ही प्रेम से प्रेरित शिव क्या सूर्वंशियों के प्रतिशोध में उनका नीतरत्व करेंगे और बुराईयों का नाश कर पाएंगे आईए जानते हैं कि शिव क्या सचमुछ ही महानायक है और क्या वे महानायक बनना भी चाहते हैं या नहीं शिव रचनत्रई की प्रथम पुस्तक मिलूहा के मृत्यूंजे लेखक अमीश त्रिपाठी अनुवादक विश्वजीत सपन अध्याय छे बुरे भागे लाने वाले विकर्म नंदी उद्यान के बाहर प्रतीक्षा कर रहा था जैसा कि उससे कहा गया था जबकि शिव बाड़े की पीछे नृत्यमंडप छेतर में चला गया था शांत नृत्यमंडप ने पहले से ही नंदी को संकेत दिये दिया था कि उसके प्रभू को वहाँ कोई नहीं मिलेगा तथा पी शिव की उम्मीद बनी हुई थी और उसने आशा पूर्वक सती की प्रतीक्षा की लगबग एक घंटे तक प्रतीक्षा करने के बाद शिव को लगा कि आज निरत्य का अभ्यास नहीं होने वाला था अत्यधिक निराश होकर वो शांत मुद्रा में नंदी की ओर चल पड़ा क्या कोई है जिसे ढूणने में मैं आपकी सहायता कर सकता हूँ प्रभू उत्सुक नंदी ने पूछा कोई नहीं है नंदी भूल जाओ शिव का स्वर निराश्रा भरा था नंदी समझ गया कि उसके प्रभू उसे इस विशे में बतानी की इच्छा नहीं रखते थे अता विशे बदलने का प्यास करते हुए नंदी ने कहा प्रभू आपको अवश्य ही भूख लगी होगी क्या हम विश्राम ग्रह में चले और भोजन कर ले नहीं अभी नहीं मैं इस नगर का थोड़ा चक्कर लगाना चाहता हूँ शिव ने इस आशा में कहा कि कहीं भागे उसका साथ दे और सती से उनकी मुलाकात हो जाए क्या हम राजत वेदिका पर किसी भोजनाले में जा सकते हैं ये बहुत ही अच्छा रहेगा नंदी मुस्कुराया जो राजशाही विश्टराम ग्रह के ब्राहमण प्रभावी सादे शाकाहारी भोजन से घ्रणा कर बैठा था च्छत्रियों के भोजलाने में मिलने वाले मसालेदार मांस की उसको कमी खटक रही थी हाँ क्या है परवदेश्वर दक्ष ने पूछा महराज मुझे इस तरह से अचाना काने का खेद है किन्तु अभी इसी समय मुझे कुछ परिशान करने वाले समाचार राप्त होए है और वो आपको व्यक्तिकत रूप में बताना है अच्छा वो क्या है शिव अभी से समस्य उत्पन कर रहा है आपको नीलकंठ के विशे में क्या कहना है शोप करते हुए दक्ष ने अपनी आखे उठा कर असहमती में पूछा आप इस बात को क्यों नहीं मान लेते कि नीलकंठ हमारी रक्षा करने के लिए आए है इसका शिव के बारे में विचार से कोई लेना देना नहीं है माराज गृपया मेरे समचार को तो सुन ले चेनर द्वज ने शिव को कल उद्यान में देखा था चेनर द्वज अभी से यहां है जी हां माराज उसकी आपके साथ समीक्षा का समय परसोनियत किया गया है चाहे जो भी हो तो चेनर द्वज ने क्या देखा उसने भी शिव को घिनोनी हरकत करते देखा है इसका आर्थिस्पष्ट है कि हम इस बात को मान सकते हैं कि वो पूर्वा ग्रह से ग्रसित नहीं है ठीक है मैं आपकी बात मानता हूँ मगर उसने नीलकंट को क्या करते देखा उसने शिव को उध्यान में निरत्य करते देखा परवतेश्वर ने उत्तर दिया तो क्या ऐसा कोई कानून है जो निरत्य को प्रतिबंदित करता है और जिसकी जानकारी मुझे नहीं है कृपिया मुझे बोलने दीजे महराज वो निरत्य कर रहा था जबकि सती उसे भाव विभोर होकर देख रही थी दक्ष की जिग्यासा सहसा आकरशित हो गई वो आगे जुपते हुए बोला और सती ने उचित व्यभार किया और जब शिव उसके करीब आने की चेश्टा कर रहा थो तो वो वह वहाँ से चली गई किन्तो चेनर ध्वज ने शिव को फुसफुसाते हुए सुना जब सती चली गई अच्छा वे क्या फुसफुसाए उसने धीमे स्वर में कहा हे पवित्र जील मुझे इसे प्राप्त करने में सहायता करें मैं आप से इसके बाद फिर कभी कुछ नहीं मांगूँगा दक्ष अत्यंत प्रसन ने दिखा तुम ये कहना चाते हो कि निलकंठ को संभवता मेरी पुत्री से प्रेम हो गया है महराज आप समराजी के नियमों को भूल नहीं सकते अत्यंती परेशान प्रवतेश्वन ने संपादित किया आप जानते हैं कि सती विवाह नहीं कर सकती यदि निलकंठ ने सती से विवाह का निरने लिया है तो प्रत्री पर कोई नियम कानून इसे नहीं रोक सकता महराज मुझे छमा करे किन्तो हमारी सभ्वेदा का समस्त आधार यही है कि कोई भी कानून से उपर नहीं है यही वो बात है जो हमें वैसा बनाती है जो हम है चंद्रवंशियों और नागाओं से बहतर यहां तक कि प्रभुश्री राम भी नियमों के उपर नहीं थे तो कैसी यह गवार इतना महतपूर्ण समझा जा सकता है क्या आप नहीं चाहते कि सती सुखी रहे दक्ष ने पोचा उसे प्रवति किसी काराण से कहा जाता है क्योंकि वो आपकी ईश्वर पुत्री है क्या आप नहीं चाहते कि वो पुना अपनी खुशी प्राप्त कर ले मैं सती को अपनी पुत्री की तरह से ही हमेशा प्रेम करता रहा हूں मैं सती को अपनी पुत्री की तरह से ही हमेशा प्रेम करता रहा हूं महराज परवतेश्वर ने अपनी आखों के भावों का दुरलब प्रदर्शन किया मैं उसके लिए कुछ भी करूँगा नियम भंग करने के अलावा आप में और मुझे में यहीं अंतर है सती के लिए मैं नियम भंग करने में भी नहीं हिचकूँगा यह वो मेरी पुत्री है मेरा रखता है और शरीर का अंग है उसने अभी तक बहुत दुख जील लिये है यदि मुझे कोई ऐसा मार्क मिलता है जिससे वो प्रसंद हो सके तो मैं उस मार्क पर चलूँगा चाहे उसका परिणाम कुछ भी क्यों न हो शिव और नंदी ने अपने घोडों को रजत वेदिका के मुखे बाजार के निकट मियत स्थान पर बांध दिया आगे बढ़ते हुए नंदी ने अपने पसंदीदा भोजनाले के लिए शिव का मार दर्शन किया ताजा ताजा पकाए गए मांस की आमंतरा देने वाली मीठी सुगंध ने नंदी की मिट गई भूब को पूरी तरह से जगा दिया था जिसकी शान्ती पिछले दो दिनों से राजिसी विश्राम ग्रह में नहीं हो पाई थी पर दो बोजनाले के सौमी ने प्रवेश पर शिव को रोग दिया क्या वात है भाई नंदी ने पूछा मुझे अत्यंत खेद है भाईयों क्यूंति मैं भी इस समय धार्मिक संकल्प कर रहा हूँ बोजनाले के मालिक ने शिव के गले की और संकेत करते हुए नम्रता से कहा और आप तो जानते हैं कि एक संकल्प ये भी है कि साथी संकल्प लेने वालों को मैं मानसाहार नहीं परोज सकता नंदी ने आश्चर में बिना कुछ समझे बूजे ही कहा लेकिन किसने धार्मिक संकल्प शिव दौरा उसे बोलने से रोग दिया गया जिसने उसे अपनी आँखों के इशारे से मालाओ से गूते हुए अपने गले के गलूबंद को दिखाया नंदी ने सहमती में सिरहलाया और शिव के साथ ही बोजनाले से बाहर चला गया ये वर्ष का ऐसा समय है जब धार्मिक संकल्प लिये जाते हैं प्रभू नंदी ने विवराण दिया आप क्यों नहीं यहीं बगल में प्रतीकशा कर लेते हैं उस दूसरी दिशा में दाहीनी और कुछ अच्छे भोजनाले हैं मैं वहाँ जाकर देखता हूँ कि कोई ऐसा भोजनाले है जिसके मालिक ने संकल्प नहीं लिया हो शिव ने सहमती में से नहीं लाया रंदी शिगरता से उस ओर चला गया तो शिव गली में इधर उधर देखने लगा ये बाजार का विस्त छेतर था जिसमें भोजनाले एवं दुकाने हर तरफ फैले हुए थे किन्तो इतने अधिक लोगों एवं व्यापार आदी के बावजूद गली में शोरगुल नहीं था कोई भी दुकानदार गली में बाहर आकर आवाजें नहीं लगा रहा था और अपनी वस्तों के विक्यापन नहीं कर रहा था ग्राहक बीना असफल हुए विनम्रता से बोल रहे थे यहां तक कि मोल भाव करने में भी ये इतने अच्छे व्यापार वाले मूर्क व्यापारी हमारे पहाडों के उपद्रवी बाजारों में एक धेले का भी व्यापार नहीं कर पाएंगे शिव मेलूहावासियों के विचितर व्यापारों की सोच में इतना गूम हो गया कि उसे नगरिये धिडोरा पीटने वाले की पुकार तब तक नहीं सुनाई दी जब तक कि वो ठीक उसके पीछे नहीं आ पहुचा विकर मिस्त्रियों की सवारी कृपया रास्ता दे आशर चकर शिव पीछे मुड़ा तो उसने देखा ये एक लंबा चोड़ा मेलुहावासिच छत्री उसे नीचे देख रहा था क्या थोड़ा बगल हटनी की कृपा करेंगे महोदे विकर मिस्त्रियों की सवारी अपनी पूजा के लिए यहां से यात्रा करने वाली है धिनोरा पीटने वाले का लहजा और आचरन निश्चित रूप से शालीन था किन्तु शिव किसी ब्रहम में नहीं था धिनोरा पीटने वाला शिव को पूछ नहीं रहा था वो से बता रहा था शिव जैसे ही सवारी के गुजरने देने के लिए पीछे हड़ा तो नंदी ने धीरे से उसका हाथ इसपर्श किया मैंने एक बहुत ही अच्छा भोजनाले ढून लिया है प्रभू उल्लसित नंदी ने कहा मेरे पसंदीदा में से एक और उसका रसोई अगले कम से कम एक घंटे तक तो चालू रहने वाला है हमें खाने के लिए बहुत भोजन मिल जाने वाला है शिव ने ठहाका लगाया ये बड़े आश्चरी की बात है कि केवल एक भोजनाले इतना भोजन बना सकेगा कि तुम्हारी भूग को शांत कर दे नंदी भी साथ में हसने लगा जेफ शिव ने उसकी पीट पर थपकी लगाई जैसे ही वो मुड़े और गली में जाने लगे तो शिव ने पूछा ये विकर्म इस तरिया कौन है विकर्म लोग प्रभू नंदी ने गहरी सांस लेकर कहा ये ऐसे लोग हैं जिने अपने पूर्व जन्म के पाप के लिए इस जन्म में दंड मिला है इसलिए उन्हें ये जीवन मर्यादा के साथ जीना होता है और उन्हें अपने दुख को गरिमा के साथ सहन करना होता है यही एक उपाय हैं जिससे वे अपने पूर्व जन्म के पापों को अच्छे कर्म से स्वच्च बना सकते हैं विकर्म पुरुशों के लिए उनके अपने अलग प्रकार के प्रायश्चित हैं और इस्त्रियों के लिए अलग आदेश हैं हम जिस मार्ग से अभी आएं हैं वहाँ पर विकर्म पूजा भी एक आदेश हैं शिव ने पूछा जी हाँ प्रभू विकर्म पूजा को बहुत सारे नियमों के पालन करने होते हैं उनको मुक्ति के लिए पवित्र करने वाले अगनी देव की पूजा प्रतेग महीने एक विशेश अधिदेश के अनुसार की करनी होती हैं उन्हें विवाह करने के अनुमती नहीं होती क्योंकि वे अपने बुरे भागे के कारण उनके जीवन को विश्युक्त कर सकते हैं जिनसे वे विवाह करते हैं उन्हें ऐसे किसी को स्पर्ष करनी के अरुमती नहीं होती जो उनके निकट के संबंधी अर्थात परिवार वाले नहीं है अथवा जिने वे अपने सामाने करतव्यों के कारण स्पर्ष ना कर रहे हो इसके अतरिक्त भी कई अन्य प्रावधान हैं जिनके बारे में पूरी जरा से मुझे पता नहीं है यदि आपको उत्सुपता है तो हम अगनी मंदिर के पंडित से मिल सकते हैं जो विकर्म लोगों के बारे में आपको सब कुछ बता सकते हैं नहीं मैं इस समय पंडित से नहीं मिलना चाहता शिव ने एक हलकी मुसकान के साथ कहा वो अपने ब्रामक और गूर दर्शनों से मुझे निश्चे ही तंग करेगा लेकिन एक बात बताओ कि नने कौन लेता है कि विकर्म लोगों ने पूर्व जन्मे पाप किया है उनकी अपने कर्म प्रभू नन्दी ने कहा तो उसकी आँखे इस प्रकार संकेत दे रही थी जैसे ये तो बहुत ही इस पश्च था उधारन के लिए यदि एक इस तरी मरत बच्चे को जन्म देती है तो उसे ये दंड उसके अपने पूर्व जन्मे में किया गया कोई पाप होता है या फिर यदि किसी वेक्ति को ऐसी बीमारी पकर लेती है जिसके कारण उसे लकवा मार जाता है तो ये उसके साथ क्यों होगा यदि प्रकरती ने उसे उसके पूर्व जन्म के लिए दंडित ना किया हो ये मुझे बहुत ही बेहुदा प्रतीत होता है एक इस तरी किसी मरत बच्चे को जन्म देती है उसका कारण ये हो सकता है कि गर्बावस्ता के दोरान उसने परियाप्त रूप से देखभाल ना की हो या फिर ये किसी बीमारी के कारण भी हो सकता है ये कोई कैसे कह सकता है कि उसके पूर्व जन्म के पापों के कारण उसे दंडित किया गया है शिव के विचारों से नंदी इस्तब्द था उससे कुछ भी कहते नहीं बन पा रहा था वो एक मेलूहा वासी था और गम भीरता से कर्म की अवधारना को मानता था जो कई जिन्मों तक चला करता था वो धीरे से बढ़ बढ़ा है यही नियम है प्रभू देखो इमानदारी से एक बात कहूं ये नियम वस्तुता मुझे अनुचित लगता है नंदी के निराश मुख से प्रतीत हुआ कि वो पूरी तरह से हताश था कि मेलूहा के बारे में इतनी मूलभूत अवधारना को शिव समझ नहीं पाए थे किन्तु शिव ने जो कहा था उसका विरोध ना करने के डर से उसने अपना परामर्श अपने पास ही रखा आखिरकार शिव उसके प्रभू थे नंदी को उदास देकर शिव ने उसकी पीट धीमे से थप थपाई और कहा नंदी वो मेरा अपना विचार मातर था यदि ये नियम तुम्हारे लोगों के लिए काम करता है तो मुझे विश्वास है कि इसके पीछे कोई ना कोई तरक अवश्य होगा तुम्हारा समाज कभी कभी कुछ विचितरताओं से भरा लगता है लेकिन इसमें ऐसे लोग हैं जो बहुत ही सब है एवं इमानदार हैं ये सुनते ही नंदी के मुख पर मुसकान तुरंत ही लोटाई और उसका पूरा ध्यान उस समय की सबसे गंभीर समस्या पर चला गया उसकी व्रहद भूक वो बोजनाले में जैसे घुसा जैसे जंग जीतने जा रहा हो दबी हुई हसी हसते हुए पीछे पीछे शिव भी उसके साथ बोजनाले में प्रवेश कर गया थोड़ी सी दूरी पर मुख्य मारक पर विकर्म इस्त्रियों की सवारी शान्ती से चली जा रही थी वे सभी लंबे अंगवस्तरम से आच्छादी थी जो पवितर नीले रंग में रंगे हुए थे उनके सिर्फ पशाताप में नीचे जुके हुए थे उनकी पूझा की ठालियों में तरह तरह की पूझा सामगरियां भरी हुई थी सामानी रूप से शांत बाजार की गलियां मरतकिय शांती का अनुभाव दे रही थी जब विदैनी ये स्त्रिया वहां से बेकार में संकलित किये हुए वस्तों के समान गुजर रही थी उस सवारी के ठीक मद में अपना सिर नीचे जुखाय हुए नीले अंगवस्तरम पहने हुए जिसने उसके सिर से पाउं तक के शरीर को पूरी तरह सा ढख रखा था जिसे शिव देख नहीं पा रहा था वो कोई और नहीं सती थी जिसका मुख निराशा पूर्ण गरिमा का चित्र बना हुआ था इस प्रकार हम कहा थे प्रभू दूसरे दिन जैसे ही शिव और नंदी उनके नीजी कारयाले में आराम से बैठ गए तो दक्ष ने कहा प्रभू श्री राम जो परिवरतन लाए थे हम उस विशे पर बाचीत कर रहे थे माराज और उन्होंने कैसे स्वधर्म त्यागी ब्रामणों के विद्रों को पराजित किया था शिव ने उत्तर दिया आप बिलकुल सही है दक्ष ने कहा चाहते थे और शासन करना चाहते थे कुछ ब्रामण वैश्य बनना चाहते थे ताकि धन कमा सके और अपना जीवन विलासिता में बिता सके चबकिर इन का जिन्म उन्हें भामर के रूप pollsे इस्था ता तक कि मैंने सोचा था कि भगवान ब्रभाद में विधान बनाया था कि प्रतियोग गिता आत्मख परिक्षाओं के बाद को ब्राहमण बन सकता था शिव ने कहlier कि ये सही है प्रभो किन्तु समय के साथ इस चैन प्रक्रिशeking नयिस्पक्षता खो दी थी ब्राहमण की संतती ब्राहमण बनने लगी शत्री के संतती शत्री बनने लगी और इसी प्रकार अन्यों की भी चैन की आपचारिक विवस्ता शीगरी समाप्त हो गई एक पिता ये सुनिशित करने लगा कि वो अपने पुत्र एवं पुत्री को सभी संसाधन एवं सहायता उपलब्द कराए जिससे कि वे उन प्रवतेश्वर ने पहली बार शिव से बात करते हुए कहा शिव ने इस बात पर गौर किया कि प्रवतेश्वर ने उसकी खुशामत नहीं की और ना ही उसे प्रभु कहकर संपोधित किया प्रभु श्री राम के विचार में कोई समाज योगिता के अलावा यदि किसी अन् इसमें कोई अन्यकारण हस्तक्षेप नहीं कर सकता है यह एक अच्छा सिध्धान थे प्रवतेश्वर शिव ने तरक दिया लेकिन इसे आप विवहार में कैसे सुनिश्चित करेंगे यदि एक बच्चा ब्रहमण परिवार में जन्म लेता है और एक बच्चा जो शूद्र परिवार में जन्म लेता है उनके लालन पालन एवं संसाधनों में अत्यधिक अंतर होगा इसलिए ब्रहमण का बच्चा कम योगिता वाला होने पर भी ब्रहमण बन जाएगा जबकि शूद्र का बच्चा नहीं यह उस शूद्र के बच्चे के लिए अंग्चित नहीं है इस व्यवस्था में योगिता कहा है यही भगवान श्री राम की सहज योगिता थिश्यव परवतेश्वर मुस्कुराया निसंदे वे एक दीर सेनपती एक प्रतिभाशाली प्रशासक और न्याय प्रिय निरनाय कुशल वेक्ति थे किन्तु उनकी सबसे बड़ी देन इस व्यवस्था को बनाने में है जो यह सुनिश्चित करता है कि एक व्यक्ति का कर्म केवल उसकी योगिता पर आभारित होता है किसी अन्य बात पर नहीं वही व्यवस्था है जिसने आज मेलूहा को बनाया है जो वो आज है इतिहास में सबसे महान सामराज है आप सोमरस की भूमिका को अंदेखा नहीं कर सकते परवतेश्वर दक्ष ने कहा प्रभुश्री राम का सबसे बड़ा योगदान था सबको सोमरस प्रदान करना ये अम वो विवस्था क्या थी जो प्रभुश्री राम ने सथापित की थी विवस्था बहुत सरल है परवतेश्वर ने कहा जैसा कि हम सहमत है कि सरवोत्तम समाज वो है जहां किसी व्यक्ति की जाती उसकी योगदा एमूं कर्म से निर्नीध होती है किसी अन्यकारक से नहीं यका नमक एक महान औशधाले नगर की स्थापना नर्मदादध के उत्तर में सुधूर solid actually में की गई सबी गरभणी स्तिरी को जनन के लिए वहां की यातरा करनी पड़ती है उस नगर में केवल गरभणी इस्तरी को ही जाने की अनुमती दी जाती है किसी अनिको नहीं उसके पती उसके माता पिता को भी नहीं शिव ने पूछा नहीं इस नियम का कोई अपवाद नहीं है मातर एक को छोड़कर इस अफवात को लगबग 300 वर्ष पहले लागू किया गया था कुलीन परिवारों के पती एवं माता पिता को उस नगर में प्रवेश दिया गया था परवतेश्वर ने उत्तर दिया उसके भाव कह रहते कि प्रवुष्री राम की वरस्ता में इस भ्रिष्टचार से वो पूर्टा असेहमत था तब गर्विनी इस्तरियों की देखभाल मैका में कौन करता है और शिधाले के कर्मचारी वे इस कार्य में दक्षिता से प्रसिक्षित है प्रवतेश्वर ने कहना जारी रखा एक बार जब बच्चे का जन्म होता है तो उस बच्चे को स्वास्त कारणों से मैका में ही रखा जाता है जबकि माता अपने नगर लोट आती है बीना बच्चे के ही? स्पष्ट रूप से आशर चकित शिव ने पोचा हाँ प्रवतेश्वर ने थोड़ी तेवरी चड़ा कर कहा जैसे कि संसार में इससे अधिक इस पष्ट तथे हो ही नहीं सकता था उसके बाद बच्चे को मेलुहा के गुरुकुल में भीजा जाता है जो की एक विशालकाय गुरुकुल है और मैका के निकट ही है प्रतेग बच्चे को पोड़ता एक प्रकार के सिक्षा का लाभ प्राप्त होता है सामराजी के उपलब्द संसादनों के साथ वे बड़े होते हैं क्या वे माता-पिता एवं बच्चे से सम्मंद्द आकड़े रखते हैं निसंदेव रखते हैं कि दो वे आकड़े अत्यधिक गोपनिय रखे जाते हैं और वे मैका के आकड़ा अधिकारी के पास ही होते हैं इसका सालहारान सा अर्थ ये होगा कि गुरुकुल एवं शेश सामराजी में किसी को भी ये नहीं पता होगा कि उस बच्चे को जन्म देने वाले माता-पिता कौन है शिव ने तर्क दिया क्योंकि जो वो सुन रहा था वो उसके परिणामों के बारे में सोच रहा था इस प्रकार प्रतेग बच्चा चाहे वो सफल होने के लिए पूर्टा एक समान असर प्रतान किये जाते हैं पंद्रा वर्ष के आयू होने पर जब वे बच्चे वयसकता को प्राप्त कर लेते हैं तो सभी बच्चों की एक व्यापक परिक्षा ली जाती है इस पर इक्षा के प्रिणाम ये निरने देते हैं कि वे बच्चे क्या होंगे ब्रामन, छत्री, वैश या शूद्र कनकला ने बीच में ही कहना प्रारम कर दिया और उसके बाद बच्चों को एक वर्ष तक उस जाती से संबंदित विशेश प्रसिक्षन दिप्रदान किया जाता है वे अपने वर्ण के रंग के फीते पहनते हैं शुद ब्रामन के लिए, लाल छत्री के लिए, हरा वैश के लिए और काला शुद्र के लिए और अपने अपने जाती गुरुकुल में शेश पढ़ाई के पूरी करने के लिए वापस चले जाते हैं और इसी कारण से आपकी जाती विवस्था को वर्ण विवस्था कहा जाता है शिव ने कहा, वर्ण का अर्थ रंग है, क्या मैं सही हूँ? जी हाँ प्रभू मुसकान लिए कनकला ने कहा, आप अत्यंत ही चौकनने हैं कनकला की ओर तिरसकार पूर्ण दृष्टी से देखती हुए पर वतेश्वर ने व्यंग करते हुए आगे बताया हाँ, ये बहुत एक कठिन निशकर्ष था इस वंगे पर ध्यान न देते हुए शिव ने पूचा और उसके बाद फिर क्या होता है? जब बालक सोलह वर्ष की आयू के हो जाते हैं तब उनका आवंटन उनकी जाती के आवे तक माता पिता को कर दिया जाता है उधारन के लिए यदि किसी ब्राहमन माता पिता ने गोद लेने के लिए आवेदन किया है तो मैका से किसी एक ब्राहमन जाती के लिए चैनित बालक को उन्हें आवंटित कर दिया जाएगा उसके बाद ये गोद लिये बाला गोद लेने वाले माता-पिता के साथ अपनी संतान के समान ही पलते बढ़ते हैं और समाच आदर्श है शिव ने आश्वर से कहा क्योंकि इस अत्यनती ही सुन्दर सरल विवस्ता ने उसके मन को अभी भूत कर लिया था प्रतेक व्यक्ति को उसकी योगिता के अनुसार हिस्थान दिया जाता है इस विवस्ता की प्रभाविता और इसका औचित विसमे कारक है समय के साथ प्रभू दक्ष ने बीच मही टोका हमने पाया कि उची जाती का प्रतिशत पूर्ण जन्धंख्या में दिन बढ़ता ही जा रहा है इसका अर्थ है कि इस जगत में सब में प्रगर्टि करने की योगिता है करना मातर इतना है कि सभी बालगों को उची तवसर प्रदान किये जाए तो फिर नीची जाती वाले प्रभू श्री राम को इसके लिए अवशी ही बहुत अधिक प्रेम करते होंगे शिव ने पूछा उन्होंने सफल होने के लिए उन्हें वास्तविक असर प्रदान किये हैं हाँ वे सही में उन्हें बहुत प्रेम करते हैं परवतेश्वर ने उतर दिया वे इनके सबसे अधिक निष्ठावान अनुयाई है जै श्री राम लेकिन मेरा अनुमान है कि बहुत सी माताएं इससे प्रसन नहीं होंगी मैं इसकी कलपना भी नहीं कर सकता कि एक इस्तरी अपने बच्चे के जन्व के तुरंद बाद ही उसे त्यागने के लिए सुएक्षा से एक्चुक होती होगी ये जानते हुए कि वो अब उसे फिर कभी नहीं मिलेगा परंद ये व्रहद अच्छाई के लिए है परवतेश्वर ने इस मुर्खता से भरे प्रतीत होते प्रशन पर नाग भौँ सी कोड़ कर कहा और फिर प्रतेक माता जिसे संतान चाहिए आवेदन कर सकती है और उसे उसके इस तर एवम चाहत के अनुरूप संतान का आवंडन भी हो सकता है एक माता के लिए इससे बुरा कुछ नहीं हो सकता है कि उसकी संतान उसकी अपेक्षाओं पर खरी न उतरे शिव ने परवतेश्वर के इस विवरार पर तियोरी चड़ाई लेकिन तरको को चलने दिया और बोला मैं इसका भी अनुमान लगा सकता हूं कि बहुत तेरे उची जाती वाले जैसे ब्रामण इसलिए प्रभुश्री राम से खुश नहीं होंगे आखिरकार उन्होंने सत्ता पर अपनी पकड़ खो दी थी जी हाँ दक्ष ने आगे का बहुत सी उची जातियों ने प्रभुश्री राम के इस सुधार का विरोध किया था केवल ब्रामण उने ही नहीं बलकि यहां तक कि छत्त्रियों एम वैश्यों ने भी प्रभुश्री राम ने उन्हें पराजित करने के लिए बड़े बड़े युद्र लड़े पराजित होने वाले जो बच गए वेही आज चंद्रवंशियों के रूप में हमारे समक्ष है तो आपके बीच का जगड़ा इतना पुराना है जी हाँ दक्ष ने कहा चंद्रवंशी भरष्ट एवं घिनोने लोग हैं कोई नतिकता नहीं कोई धर्मचार नहीं वे हमारी समस्याओं के सुरोत है हमें से कुछ लोगों का मानना है कि प्रभुश्री राम बहुत दयालू थे उन्हें इनको पूरी तरह से नश्ट कर देना चाहिए था किन्तु उन्होंने इन्हें छमा कर दिया और जीवी तरहने दिया वास्तविक्ता तो ये है कि हमें प्रभुश्री राम की जन्मभूमी आयूद्या में चंद्रवन्शियों के शासन का संताब जहिलना पड़ रहा है इससे पहले कि शिव इस सूचना पर कोई प्रतिक्रिया व्यक्त कर पाता नए प्रहार का घंटा बजगया था सभी लोगों ने नए आने वाले घंटे के लिए छोटी सी प्रातना की शिव ने ततकाल है खड़की के ओर देखा उसके मुख पर प्रत्याशा के छवी उभरी शिव के भाव को देखकर दक्ष मुस्कुराया हम लोग मध्यान भोजन के लिए प्रस्थान कर सकते हैं प्रभ यह बहुत ही अच्छा रहेगा महराज शिव मुस्कुराया क्या मेरा चेहरा इतना पारदर्शी है जी हाँ प्रभू किंदो यह तो आपके पास उपहार स्वरूप है मिलूहा में इमानदारी से बढ़कर कोई भी वस्तु मुलिवान नहीं है आप अपने अनुबंदी के ल भूल की थापों की आवाज सुनी तो उसने नंदी को विश्राम ग्रह में जाकर मध्यान भोजन करने के लिए भेज दिया वो अकेला रहना चाहता था उसने आनंदा तिरेक की एक घहरी सांस ली और बाड़े की पीछे पहुंचा तो उसने पाया कि गुरू जी एम कृतिका को इनके पाउं का इसपर्श किया सती फर्श की और टक्टकी लगाये देख रही थे क्रतिका ने उत्साह पूर्वक कहा आपके निरते को मैं अपने मन से निकाल ही नहीं पा रही हूं इस प्रशंसा पर शिव का मुख सुर्ख हो गया था ओ वो इतना वी अच्छा नहीं था अब आप प्रशंसा सुनने के लिए बेताव हो रहे हैं क्रतिका ने छिरखाने के मैं सोच रहाता है कि हम वहीं से शिरुवात कर सकते हैं जहां पिछली बार हमने अपनी बात छोड़ी थी शिव ने सती की और मुड़कर कहा मुझे नहीं लगता कि मैं आपको निरत सिखाने में मैं नियम का उलंगन कर रही हूं उसे पुरुषों से बात करने के अरुमती थी जब तक कि वो एक निश्चित आदर पूर दूरी बनाये रखें मैं स्वयम को दोशी क्यों महसूस करूं मैं अपनी ओर से पूरा प्रयतने करूंगी सती ने आपचारिता के साथ कहा मैं कै कि अब इस समय कुछ भी कहना उसे पूरे च्छड को नश्ट कर देना होगा सती ने गहरी सास ली अपने अंगवस्त्रम को कमर के चारो और लपेट कर बांध लिया और नट्राच की मुद्रा बना ली शिव मुस्कुराया जैसे ही उसने महसूस किया कि धरती माता उसकी शक् अपनी की रूप से सही थी किन्तु उसके मनों भावों की सची लगन ने उसके निर्टे को अलग स्थर पर पहुचा दिया था शिव ने महसूस किया कि आवास्तविक्ता का एक स्वपन मैंबूद उसे पुना वशिभूत कर रहा था सती ने जब अपने फूरतीले शरीर से निर्टे के अलग-अलग परदों का प्रदर्शन करना शुरू किया तो उसका चुम्बकी आकरशन शिव को खीच रहा था कुछ छड़के लिए शिव को ऐसा प्रतीत हुआ जैसे कि निर्टे में जिस पूरुष की वो कामरा कर रही थी वो और कोई नहीं स्वयम शिव है थ प्रता जब उसने निर्ट समापत किया तो दर्शक गुड़ोंने सतकाल ही ताल्यों की गड़ड़ाहाट से निर्टे की प्रशन सा की यह आपके द्वारा किया अब तक का सर्वोत्तं निर्द था गुरुजी ने गर्व के साथ कहा धनेवाद गुरुजी सती ने जुकते मैंने सोचा कि आकरमण करने वाले द्रश्य में मैंने निरत्य पदर ठीक नहीं किये थे सती ने आलोचनात्माग धंक से बात कही आप स्वयम पर कुछ अधीखीट दवाव डाल रही है शिव ने दिलासा दिया वो एक बहुत छोटी भूल थी वो भूल मातर इसलिए हुई क्योंकि आप अपनी कोहनी का एक कोण भूल गई जिस कारण आपका अगला निरत्य पद थोड़ा अजीब लगा बड़ी शीगरता से उठते हुए शिव ने कहना जारी रखा चलिए मैं आपको दिखाता हूँ वो सती तक चल कर पहुचा और उसने सही कोण बनाने के लिए सती का हाथ पकड़ा सती भैभीत होकर तुरंत ही पीछे हट गई और गुरू जी एवं कृति का हैरान परशान दिखे शीव को ततकाल ही महसूस हो गया था कि कुछ बहुत ही बुरा हो गया था मुझे शमा करें शीव ने वास्ताओं में खेद से कहा मैं तो केवल ये दिखा रहा था कि कोहनी की स्थिति कहा होनी चाहिए थी स्तब्द एवं जड़वत सती शीव को गूर रही थी गुरू जी पहले वेक्ति थे जिन्नोंने अपना विवेक पुना प्राप्ति किया और उन्हें बोध आया कि शीव को अवशी ही शुद्धी करण पूजा के लिए जाना चाहिए अपने पंडित के पास जाये शीव उनसे कहिए कि आपको शुद्धी करण क्या आवशकता है दिन के समाप्त होने से पहले ही जाये क्या ये शुद्धी करण क्या है मुझे इसक कुछ भी नहीं होगा देखिए मुझे बहुत खेद है यदि आपको इस पर्ष करके मैंने किसी नियम का उलंगन किया है मैं ऐसा दुबारा नहीं करूंगा कृपिया इसको इतनी बड़ी बात ना बनाईए यह बड़ी बात है सती ने चीख कर रोते हुए कहा सती की इतनी प्रतिक्रिया ने शिव को हिला दिया ऐसी कौन सी बड़ी बात हो गई है जो यह लोग इतनी बड़ी बात बनाते जा रहे हैं कृतिका सती के निकड़ गई कि इस प्रकार की इस पर्ष नहों और फुस्पसा कर कहा हमें घर चलना चाहिए देवी नहीं नहीं कृपा करके को मुड़ी और उसने पुना हाथ जोड़कर विंदी की कृपया रात्री से पूरु शुद्धी करण के लिए अविश्य जाईये कृपया भूलियेगा नहीं शिव के मुख पर ना समझने वाले विद्रों के भाव देखकर गुरू जी ने सलाह दी उसकी बात माने शिव व शुद्धी करण के लिए नहीं गया था उसने इस बारे में जानने का प्रेत्न भी नहीं किया था कि वह रस्म क्या थी सती को चूने पर मुझे शुद्धी करण की क्या शक्ता है मैं तो उसे हर संभव प्रकार से चूते हुए अपना शेज जीवन बिताने की इच्छा रख नहीं यह सच नहीं हो सकता शेज ने अपने ही मन में कहा सती ऐसा कुछ नहीं सोच्ती है वह एक भली इस्त्री है लेकिन अगर यह सच है हो सकता है कि वह जानती हो कि मैं नील कंठ हूँ अध्याय साथ प्रभु श्री राम का अधूरा कार्य आप आज प्राता कुछ विचलित प्रतीत हो रहे हैं प्रभु क्या ठीक हैं चिंतित दक्ष ने पूछा हूं शिव ने उपर देखा और कहा मुझे चमा करें महराज मैं थोड़ा अन्य मनस्क था दक्ष ने चिंतित भाव से कनकला को देखा उन्होंने पिछली रात्रे को भोजन के समय सती को भी इसी प्रकार के विशात भरे चहरे के साथ देखा था किन्तु उसने कुछ भी बताने से मना कर दिया था क्या आप बाद में भेट करने की इक्षा रखते हैं दक्ष ने पूछा बिल्कुल नहीं महराज सब ठीक है मुझे चमा करें और मारतालाब जारी रखें शिव ने कहा ठीक है जैसा आप कहें चिंतित दक्ष ने कहा हम लोग प्रभू श्री राम द्वारा समाज में लाए गए परिवर्तनों के बारे में बात कर रहे थे जी हां शिव ने अपने सिर को हलका हिला कर कहा ताकि वो सती द्वारा किये गए अंतिम अनरोध के चित्र को मन से निकाल सके मैका विवस्था ने अत्यन थी अच्छी तरह से काम किया हमारा समाज तेजी से बढ़ने लगा इस प्रिथवी पर हमारी भूमी पहले से ही सबसे अधिक संपदा संपन रही है किन्तो पिछले 1200 सालों में हमने बड़े ही नाट किये ढंग से अन्य लोगों की तुलना में आस द्वारा कुछ बुरा करने को विवश होना पड़ता है हम किसी अन्य देश पर जीत की मंशा से अत्वा कारण ही आकरमर नहीं करते असल में हमारा समाज एक आदर्श समाज बन चुका है जी हा महराज शिब ने वारतलाप में धीरे धीरे संबलित होते हुए सहमती दी मैं न परवतेश्वर ने आकरामक्ता से तर्क दिया आप सोचते हैं कि आदर्श है परवतेश्वर शिव ने नम्रता से पूछा क्या मेलूहा में सब कुछ वैसा ही होता है जैसा प्रभु श्री राम ने अध्यदेश दिया था परवतेश्वर चुप हो गया चाहे वो इसके उत् प्रभुत हैं यहां सब कुछ बहुत ही सुवय वस्थित प्रतीत होता है एक बात मेरी समझ में नहीं आ रही है कि तब आप लोग अपने भविशी को लेकर इतने चिंतित क्यों है आखिर समस्या क्या है नील कंट की क्यों आवशकता है मुझे ऐसा कुछ भी दिखाई नहीं द करते हैं जिनका हम मुकाबला नहीं कर सकते हैं आपने तक ही सीमित रहते हैं और दूसरे समाजियों को हसाब से जीवन जीने दे। आनने समाज भी हमें हमारे हिसाब से जीवन जीने दे और किसी प्रकार का हस्तक शेप ना करें और महराज अनुमानता वे ऐसा नहीं चाहते, नहीं वे ऐसा नहीं चाहते हैं क्यों? एक साधारान सा शब्द है प्रभू, दक्ष ने उतर दिया इरश्या, वे हमारे बहतर तरीकों से घणा करते हैं, हमारी प्रभाव शाली पारिवारिक व्यवस्था उनकी आँखों में खटकती है, हम हमारे सामराज में सबकी देखभाल करते हैं, ये तथ्य उन्हें आप रसन्न करता हैं, क्योंकि वे स्वयम अपनी देखभाल नहीं कर स था, क्योंकि मान सरोवर जिल के किनारे पर हमारा नियंतरन था, और इस प्रकार हमारे पास सबसे उप्यक्त भूमी थी, लेकिन कभी-कभी मुझे लगता है कि काश हमने अपना सुन्दर ऐश्वर सुच्छा पुरवक उनसे बाटा होता तो हम रक्तपात को टाल सकते थे, कि दो हम अपना ऐश्वर उन लोगों के साथ बाटते हैं प्रभू, जो इसकी इच्छा प्रकट करते हैं, इसके बावजूद इर्शिया हमारे शुत्रों को अंधा बना देती है, चंद्रवंशियों को ये पता चल गया कि ये सोम्रस ही था, जिसने हमारी शृष्चता को प्र होता है, जिसका नाम मंदार परवत है, सोम्रस का चूरन वहाँ बनाया जाता है, और उसके बाद समस्त सामराज में उसका वितरन किया जाता है, समस्त मेरूह में नेत किये हुए मंदिरों में प्रसिक्षित ब्राह्मन उसका जल एवं अन्य आवश्यक सामगरियों में मिश् शिव ने कहा चंद्रवन्शी हमारे समान शक्तिशाली नहीं हो सके क्योंकि उनके पास कभी भी परियाप्त मात्रा में सोमरस नहीं रहा है इर्शा के कारण उन्होंने सोमरस को नश्ट करने एक गुमावदार रास्ता अपनाया ताकि अंतता हमें नश्ट कर सके सोमरस का एक बहुती महतपूर्ण घटक है सरस्वती नदी का जल किसी और स्रोत का जल इसमें काम नहीं करता है सच में क्यों हमें इसका ग्यान नहीं है प्रभू हमारे वैग्याने किसकी व्याक्या नहीं कर पाए है किन्तु तत्य यही है कि मात्र सरस्वती का जल ही काम करेगा इसी कारण से चंदरवंशियों ने हमें नुकसान पहुचाने के लिए सरस्वती की हत्या करने का प्रयास किया है नदी की हत्या? शिव ने आविश्वास के साथ कहा जी हाँ प्रभू दक्ष ने कहा और उसकी बच्चों जैसी आखे चंदरवंशियों के इस विश्वास घात पर जलने लगी सरस्वती नदी का उद्गम उत्तर में दो विशाल नदीयों सतलच एवं यमुना के संगम से होता है प्राचीन समय में सतलच एवं यमुना नदीयों की धाराएं तटस्त छेतर में हुआ करती थी हम दोनों ही अर्थात सूर्यवंशी एवं चंदरवंशी वहां जाकर सोमरस के लिए जल लेकर आते थे लेकिन उन्होंने सरस्वती की हत्या कैसे करने का प्रयास किया था महराज उन्होंने यमुना की धारा के मार को बदल दिया ताकि वो दक्षण की ओर ना जाकर पूर्व की दिशा से मुख्य नदी गंगा में जाकर मिले आप ऐसा कर सकते हैं नदी की धारा के प्रवा को मोड सकते हैं शिव ने आश्चर में पूछा हाँ निसंदे कर सकते हैं परवतेश्वर ने कहा हम बहुत अधिक अप्रसंद होए दक्ष ने बीच में ही कहा किन्तु हमने उन्हें उनके कपट्ट को सुधारने का अवसर दिया और और आप चंदरबंशियों से किसी वश्टू की आशा कर सकते हैं प्रवू दक्ष ने ग्रणा से कहा उन्होंने ऐसा कुछ करने से साफ इनकार कर दिया उन्होंने दावा किया कि किसी छोटे से भूकम के कारण समय के साथ नदी ने स्वयम ही अपनी धारा का प्रवाह बदल लिया था और उससे भी बुरा ये कि उन्होंने अब दावा कर दिया कि चुकि नदी ने स्वयम ही अपनी धारा का रुख मोड लिया था तो हम मिलूहा वासियों को ईश्वर की इच्छा समझ कर उसे सुईकार कर लेना चाहिए निसंदे हमने ये सुईकार करने से मना कर दिया परवतेश्वर ने कहा महराज के पिता समराड ब्रह्म नायक के निरत्रत में हमने स्वधी पराक्रमल कर दिया चंद्रवंशियों का राज्य शिव ने पूछा हाँ शिव प्रवतेश्वर ने कहा और वो एक गुंजायमान विजय थी चंद्रवंशियों की सेना की बुरी तरह से पराजे हुई कृपालु समराड ब्रह्म नायक ने उनकी भूमी और उनके शासन को रहने दिया यहां तक हमने युद्ध की छतिपूर्ती या वार्शिक शुल्क भी नहीं मागा उस आत्मसामरपड समझोती की एक मात्र शर्त थी यमुना की वापसी हमने यमुना को पुना उसके मौलिक धारा में प्रवाहित कर दिया ताकि वो सरस्वती से मिल सके आप उस युद्ध में लड़े थे परवतेश्वर हाँ परवतेश्वर ने कहा उसका सीना गर्व से हमारा मानना है कि चंद्रवंशी एक बार पुना कुछ कपट कर रहे हैं हम अभी तक कुछ भी अच्छी तरह समझ नहीं पाएं उनकी पराजय के बात हम दोनों सामराज्यों के मद्ध के छेत्र को किसी सामराजी की निजी भूमी से प्रतक गोशित कर दिया गया और उस पर जंगल उग गए थे उस चेत्र में यमुना की प्रारंभिक धारा भी संबले थे हमने उस समझोते का उनपालन किया और छेत्र को कभी भी छेड़ा नहीं ऐसा प्रतीत होता है कि उन्होंने जो वचन अपनी योर से दिया था उसका पालन नहीं किया क्या आप निश्यत किया एक सच्चा सूरिवन्शी कभी असते वचन नहीं कहता परवतेश्वर दक्ष ने डाटते हुए क्रोध में कहा प्रभू के कहने का वैसा कोई तात्परे नहीं था मेरी बात ध्यान से सुनिया परवतेश्वर शिम ने नम्रता से कहा यदि मैंने अपने देश में आकार शियर डेगी हम लोग युद्ध ना करें बहुत अच्छा क्या महान मुक्तिताता हमें मिला है परवतेश्वर ने मन ही दndre होह कहा किया आप भी कुछ beginner कर का मैंने आपको पहले ही कहा था आप निलकंट का आनाधर मेरी उपस्तिती में करेंगे मैं आपसे आग्या नहीं ले इसी कारवर से मैंने अब तक युद्ध को टाला हुआ है किन्तु इस विशे में तत्यों को देखिए पिछले 50 वर्षों में सरस्वती की धारा कम होती ही जा रही है और पिछले कुछ वर्ष तो सचमुची भयावा रहे हैं कनकला ने कहा वो धीमे धीमे मरती जा रही नदी के दुख में बड़ी ही मुश्किल से अपने आस्वों को बहने से रोक सकी जिसे अधिकतर मिलूहावासी माता सुरूप आदर करते थे सरस्वती अब तो समुद्र तक भी नहीं पहुच पाती है और राजस्थान में भूमिगड डेलता तक जाकर समाप्त हो जाती है और सोम्रस बिना सरस्वती के जल के नहीं बनाया जा सकता दक्ष ने कहना जारी रख चंदरवंशियों को ये बात पता है इसी कारण से वे उसे मारने का प्रयास कर रहे हैं इसके बारे में स्वधवीप के प्रतिनिदी का क्या कहना है क्या उसे पूछताच की गई है स्वधवीप से हमारा कोई कूटनीतिक संबंद नहीं है प्रभू दक्ष ने कहा क्या सच मुच में मैंने सोचा कि दूसरे देशों के प्रतिनिदियों का होना आपकी एक नवीन विवस्था थी ये आपको उन्हें भली भाती जानने समझने का मौका देता है और युद्ध को टालने में मदद करता है मैंने सुना है कि दो दिनों के बाद मिसुपटामिया से एक राजने दल यहां आ रहा है तो फिर स्वध्वीप से भी कूटनीतिक संबंद क्यों नहीं हो सकता है आप उन्हें जानते नहीं है प्रभू वे आविश्वासी लोग हैं कोई भी सूर्वंशों की तरह जीने वाला सुएच्छा से चंद्रवंशों से बात करके अपनी आत्मा को गंदा नहीं करना चाहेगा शिव ने तियोरी चढ़ाई किन्तु कुछ कहा नहीं आप नहीं जानते कि वे किस इस्तर तक नीचे गीरे चुके हैं प्रभू पिछले कुछ वर्षों में तो उन्होंने आतंकी आक्रमण में शाप युक्त नागाओं का प्रियोग भी प्रानब कर दिया है कनखला ने ग्रणित भाव से कहा आतंकी हमले? जी हाँ प्रभू दक्ष ने कहा उनकी पराजय ने उन्हें कई दशकों तक शांत रखा पिछले युद्ध में हमारी अत्यथिक तीवर विजय के कारण उनका मानना है कि वे प्रत्यक्ष युद्ध में हमें पराजित नहीं कर सकते आता वे ऐसे धावे करने लगे हैं जो उनके जैसे घिनवने लोग ही कर सकते हैं आतंगी आक्रमण मैं कुछ समझा नहीं वे ऐसल में करते क्या हैं वे हत्यारों के छोटे छोटे दल भीजते हैं जो सहसा सारवजनिक किन्तु असैन इस्थलों पर आक्रमण करते हैं उनकी मंशा असैनिकों पर आक्रमण करना होता है जैसे ब्रामण वैश या शूद्र वे मंदिर एवं सारवजनिक इसनान घरों को उजारना चाते हैं रहसे इस्थल जहां संभवता उनका सामना करने के लिए सैनिक नहीं होंगे किन्तु उनका ये विनाश सामराजी के मनुबल का नाश करेगा और आतंग पहलाएगा ये तो घरनित है हमारे देश में पूरी तरह से जंगली प्रकृति वाले भी संभवता ऐसा ना करें शिव ने कहा हां ये चंद्रवंशी बहादरों की तरह युद्ध नहीं करते ये कायरों की तरह युद्ध करते हैं परवतेश्वर ने कहा तो फिर आप उनके देश पर हमला क्यों नहीं करते हैं इसे हमेशा के लिए समाप्त कर दीजे हम ऐसा करना चाहते हैं प्रभू दक्ष ने कहा गिंतु मैं आश्वस्त नहीं हूँ कि हम उन्हें पराजित कर सकते हैं दक्ष की और मुढ़ने से पहले शिव ने परवतेश्वर की और देखा जो अपनी सेना के इस अपमान पर मन ही मन खौल रहा था क्यों माराज आपके पास बहुत अच्छी प्रसिक्षित एवं प्रभावी सेना है मुझे विश्वास है कि आपकी सेना उन्हें पराजित कर सकती है दो कारण है प्रभू प्रथमता हम लोग संख्या में बहुत कम हैं यहां तक हम सो वर्षों पहले भी उनसे संख्या में कम थे किन्तो उस समय हमारा अंतर उतना अधिक नहीं था जितना की अब है हमारा अनुमान है कि उनकी जनसंख्या 8 करोड है जबकि उनकी तुलना में हमारी जनसंख्या मात्र 80 लाक है वे हमारे विरुद्ध एक बहुत बड़ी सेना खड़ी कर सकते हैं उनकी इतनी बड़ी संख्या ही हमारी तक्निकी स्रेश्चता को शीन कर देगी लेकिन आपकी जनसंख्या कैसे कम हो सकती है आपके पास ऐसे लोग हैं जो 200 सालों से अधिक समय तक जी सकते हैं आपकी जनसंख्या तो उनसे कहीं अधिक होनी चाहिए थी समाज शास्त्री काराण प्रभू दक्ष ने कहा हमारा सामराज अमीर है अपने करतव्यों से भी अधिक बच्चे केवल एक विकल्प की वस्तो है मायका विवस्ता से बच्चों का गोद लेना माता पिताओं द्वारा कम संख्या में होता है सामराज़दा एक ये दो ही ताकि वे उनका लालन पालन उचित-प्रकार से कर सकें मायका में कम संख्या में इस्तरी पहुँच रही है स्वध्वीप में गरीब लोगों के बच्चे उनके लिए आये के साधन के रूपे मजदूरी करते हैं जितनी संख्याप में बच्चे होते हैं उतनी ही कम गरीबी होती है अता उस देश की जनसंख्या बहुत अधिक होती जा रही है और युद्ध टलने का दूसरा कारण दूसरा कारण ऐसा कुछ है जो हमारे नियंतरण में है हम युद्ध के नियम के साथ युद्ध करते हैं मानक एवं आचार नीती के साथ चंद्रवंशी वैसा कुछ भी नहीं करते हैं मुझे डर है कि हम मेंसे जो ये एक कमी है उसका लाव हमारे निर्दाई शत्रू उठा सकते हैं। युद्ध के नियम शिव ने पूचा, जी हाँ, उधारण के लिए हम बिना श्रस्त्रवालों पर आक्रमार नहीं करते। एक बहतर श्रस्त्रवाला व्यक्ति जैसे अश्वारोही सैनिक अपने से कमजोर श्रस्त्रवाले अहनिकों पर आक्रमार नहीं करता। जैसा कि प्रभु श्रीराम ने कहा था किसी व्यक्ति की आचार नहीं थी एहुम उसका चरित्र उसके अच्छे समय में नहीं आका जा सकता। केवल बुरे समय में ही पता चलता है कि कोई व्यक्ति अपने धर्म पर कितना अड़ी रहता है। किन्तु परवतेश्वर गहरी सांस लेते हुए दक्ष ने कहा। हम लोगों पर ऐसे लोग आकरमण नहीं कर रहे हैं जो हमारी तरह नैति के वंशालीन हैं। हमारी जीवन शैली पर आकरमण हो रहा है। यदि हम अपने यसा संभव तरीके से युद्ध नहीं करते हैं तो हम पराजित हो जाएंगे। मुझे एक बार पुना शहमा करें महराज। परवतेश्वर ने कहा। मैंने ये कभी नहीं कहा कि हमें युद्ध का उत्तर युद्ध से नहीं दिना चाहिए। मैं तो बार-बार आपसे कहता आ रहा हूँ कि आप हमें चंद्रवंशियों के विरुद युद्ध करने की घोष्णा करने की अनुमती दीजे। किन्तु यदि हम अपने नियमों आचार नेतियों विधी सनहिताओं के बिना युद्ध करते हैं तो हमारी जीवन शैली तो समझे कि विनिष्ट हो ही जाएगी और चंद्रवंशियों बिना हमसे युद्ध किये ही जीत जाएंगे। नगरी प्रहर के घंडे के बचते ही बातचीत रुख गई और सभी ने छोटी पूजा की। शिवने इस सोच के साथ खड़की के और देखा कि आज सती नरते करेगी या नहीं। दक्ष ने आशा भरी दृष्टी से शिव को देखा। क्या आप कहीं जाना चाहते हैं प्रभू। नहीं महाराज। शिवने अपने अंतर मन में चल रही पीड़ा एवं गडबड को चुपाते हुए कहा। मुझे नहीं लगता कि इस समय कोई मेरी प्रतिक्षा कर रहा है। इस पर दक्ष के मुख से मुस्कुराहट उसकी आशा के साथ ही अद्रश हो गई। शिवने कहना जारी रखा है। यदि आपको उचित लगे तो क्या हम ये प्रिचर्चा जारी रख सकते हैं महाराज। संभवता मध्यान भोजन हम कुछ देर बाद भी कर सकते हैं। मजरा हूं कि आपके पास इस पश्ट रूप से कोई योजना है जिसमें मेरे नीले गली को विचित रभूमिका निभानी है। जी हां हमारे पास योजना है व्रभू। मैं अनुभाव करता हूं कि एक समराठ होने के इनाते यदि मैं भी हमारे कुछ लोगों के उचित क्रो से सरल एवं निशित मारग है कि हम स्वधीप वासियों की रक्षा करें। स्वधीप वासियों की रक्षा। शिव ने सच में आश्चरे से पूछा। जी हां प्रभू। उनकी उस दुष्ट दर्शन से रक्षा जो उनकी आत्माओं को संक्रमित कर रहा है। अधर्मी शासक की तरह रहेंगे। ये मीरे पिता बर्मनायक का अधूरा कारें आसल में ये प्रहौ श्रीराम का अधूरा कारें। ये बहुत बड़ा कारे है महराज शिव ने कहा ये दयाशीलता एवन तरकों को अवश्य लहराए है लेकिन ये बहुत ही भारीकारे है आपको उनकी सीना को पराजित करने के लिए सैनिकों के आशकता होगी और उन्हें अपनी और करने के लिए धर्म प्रचारकों की भी चुनौती उनके सामने रख रहा हूँ इसी कारव मैं इसे निलकंट के बिना आरम नहीं करना चाहता था प्रभू शिव को बहुत सालों पहले कही हुई अपने चाचा की बात याद हो आई जिसमें दूसरे जीवन के बारे में उन्होंने बताया था तुम्हारा प्रारब्ध इन परवतों के बाद इस्थित है तुम उसे पूरा करोगे या फिर उससे भाग जाओगे ये तुम पर निर्भर करता है जैसे ही दक्ष ने पुना कहना आरंभ किया तो शिवन ने अपना ध्यान केंद्रित किया जिन विपत्तियों का सामना हम कर रहे हैं उसकी भाविश्वानी पहले ही कर दी गई थी प्रभू दक्ष ने कहना जारी रखा था प्रभुर्शी राम ने स्वयम कहा था कि कोई भी दर्शन चाहे कितना भी आदर्श क्यों ना हो वो मात्र एक सीमित समय तक ही प्रभावी रहता है ये प्रकृति का नियम है और इसे टाला नहीं जा सकता है किन्तु पावरानी कथाएं हमें ये भी बताती हैं कि जब ये विपत्तियां एक आम आदमी के लिए अलंग हो जाएंगी तो निलकंठ प्रकट होंगे और विदुष्ट चंदरवंशों का नाश करेंगे और अच्छाई की शक्तियों की पुना इस्थापना करेंगे प्रभु आप ही निलकंठ है आप हमारी रक्षा कर सकते हैं आप प्रभु श्री राम के अधूरे कारे को पूरा कर सकते हैं आप अवश्य हमारा नित्रत्व करें और चंदरवंशों को पराजित करने में हमारी सहायता करें आप स्वधवी प्वासियों को एक जगहा पर बटोर कर उन्हें सच की राह पर अवश्य लाएं नहीं तो मुझे डर है कि ये जो सुन्दर सामराज आज हमारे पास है जो मेलूहा अदर्श के निकट का सामाज है वो बर्शों नसमाप्त होने वाले युद्ध से नश्ट हो जाएगा क्या आप हमारी सहायता करेंगे प्रभू क्या आप हमारा नित्रत्व करेंगे शिव पूरी तरह से चक्राया हुआ था लेकिन मैं कुछ समझा नहीं महराज वास्तों में मुझे क्या करना होगा मैं नहीं जानता प्रभू हमें मात्र हमारा लक्ष पता है और ये कि आप हमारे मार दर्शक होंगे हमें कौन सा मार्ग लेना है ये आप पर निर्भर करता है ये चौते हैं कि आट करोर लोगों के जीवन जीने के ढंगों को मैं अकेले ये बदल दू क्या ये लोग पागल हैं शिव ने संभाई कर बोलना प्रारा रब किया मुझे आप लोगों से और आपके कश्टों में बहुत साहनुभूती है महराज लेकिन इमानदारी से कहूं तो मुझे वास्तों में ये समझ में नहीं आ रहा कि कैसे मेरे जैसा एक आदमी ऐसा अंतर ला सकता है यदि वो व्यक्ति आप है प्रभू दक्ष ने कहा उसकी नम हुई आखे भक्ति एवा मास्ता से बड़ी हो गए थी तो वे पूरे ब्रह्मानद को परवर्थित कर सकते हैं मैं इस बारे में पूरी तरह से असंदिक दू नहीं हूं महराज शिव ने एक दुरबल मुस्कान के साथ कहा मेरी उपस्तिदी क्यों इतना बड़ा अंतर लाएगी मैं कोई चमतकार करने वाला आदमी नहीं हूं मैं चुटके बजाकर बिजली गिराने वाले बान चंदरवंशियों पर नहीं चला सकता आपकी उपस्तिदी मात रहे ये अंतर उत्पन कर देगी प्रभू मैं आपको सामराज में भ्रमण करने का आमंतर देता हूँ आप नीले गले का प्रभाव लोगों पर देखिए एक बार हमारे लोग ये विश्वास कर लेंगे कि वे चाहें तो वे कुछ भी कर लेंगे आप निलकंट हैं प्रभू कनकला ने भी कहा लोगों को नीले गले के वाहक पर आस्था है उनकी आस्था आप में है क्या आप हमारी साहता करेंगे प्रभू क्या तो गुना भाग जाओगे लेकिन आपको कैसे पता कि मेरा नीला गला मुझे सच्चा नीलकंट बनाता है शिव ने पूछा आपको क्या पता कि नीले गले वाले कितने मेलुहावासी आविश्क्रत होने के लिए प्रदिक्सा मे बैठे हुए है नहीं प्रभू दक्ष ने कहा वो मेलुहावासी नहीं हो सकता पवराणी गाथा बताती है कि नीलकंट विदेशी होंगे वो सब्त सिंदू से नहीं हो सकते और सोमरस का पान करने के बाद उनका गला नीला हो जाएगा शिव ने कोई उत्तर नहीं दिया वो पूरी तरह से स्थब्द लग रहा था क्योंकि सचाई उसके सामने प्रतेक्ष खड़ी थी श्री नगर, प्रथम रात्री, सोमरस इसी कारण से मेरा शरीर भला जंगा हो गया था इसी कारण से मैं पहले से भी अधिक शक्तिशाली महसूस कर रहा हूँ दक्ष और कनखला ने शिव को आशा भरी दरश्टी से देखा उन्हें शिव के निरने के प्रतीक्षा थी मैं उसके उचित निरने के लिए पूजा रहत थे केवल मैं ही क्यों सभी गुड़वालों को सुमरस दिया गया था क्या मेरे चाचा जी सही थे क्या सचमुच मेही मेरा कोई प्रारब्ध है परवतेश्वर ने संकुचित हुई आँखों से शिव को घूरा मैं किसी प्रारब्ध का पात्र नहीं हूँ लेकिन संभौता मेरे लिए प्रायश्चित करने का ये एक आउसर हो लेकिन सबसे पहले शिव ने नियंतरित विनमरता से पूछा महराज इससे पहले कि मैं उत्तर दूँ क्या मैं एक प्रश्णि पूच सकता हूँ क्या आप इस पर विश्वास करते हैं कि मित्रता के लिए इमानदारी आवश्च होती है इसके बावजूद की सच उसके मित्र को बुरा लगे जी हाँ निसंदे है दक्ष ने ये सोचते हुए कहा ये पता नहीं शिव के कहने का क्या आश्य होगा पूरी इमानदारी केवल दो व्यक्तित्वों के संबंध की आधार शिला ही नहीं बलकि किसी स्थिर समाज का भी आधार है पर वतेश्वर ने बीच में ही कहा मैं इससे सहमत हूँ शिव ने कहा लेकिन फिर भी मेलुहा मेरे प्रती इमानदार नहीं था किसी ने भी कुछ नहीं कहा शिव ने सभ्यता किद्व द्रणता भरे स्वर में कहा जब हमारे कभीले को मेलुहा आने का नियंतरन दिया गया था तो हमें ऐसा प्रतीत करवाया गया था कि आप लोगों को आप्रवासी चाहिए क्योंकि आप लोगों को काम करने के लिए लोगों की आवशक्ता थी और मैं अपने पिछडे प्रदेश की भूमी से बचकर खुश था लेकिन अब मुझे आभास हुआ कि आप बड़े ही विवस्ते ढंक से निलकंटी की तलाश कर रहे थे नंदी के और मुड़े हुए शिव ने कहा हमें ये नहीं बताया गया था कि जैसे ही हम मेलुहा में प्रवेश करेंगे तो सोमरस जैसी कोई आउशदी हमें पिलाई जाएगी हमें ये भी नहीं बताया गया था कि उस दवाई का ऐसा प्रभाव होगा नंदी ने दो श्युक्त द्रिश्टी से नीचे देखा उसके प्रभू का उस पर क्रोधित होना उचित था दक्षी और मुड़ते हुए शिव ने कहना जारी रखा था महराज आपको पता ही है कि मुझे बताय बिना ही श्री नगर में पहली रात ही मुझे सोमरस पिलाया गया था उस अधमता के लिए मैं शमा प्रार्थियों प्रभू दक्ष ने हाथ जोड़कर बिंती करते हुए कहा इसके लिए मैं हमेशा शर्मिंदा रहूँगा किन्तो हमारे लिए ये बहुत ही महतपोर्ण था प्रभू और फिर सोमरस ने आपके शरीर पर काफी सकरात्मा प्रभाव डाला है इसने किसी भी प्रकार से आपको हानी नहीं पहुचाई है मैं जानता हूँ मैं दिरगाई हूँ एमस्वस्त जीवन के लिए दुखी नहीं हूँ महराज शिव ने बात को उखमा कर कहा क्या आप जानते हैं कि उस राज संभवता मेरे कबीले वालों को भी सोमरस दिया गया था और वे गंभीर रूप से बीमार हो गये थे संभवता सोमरस के काण वे किसी भी जोखिम में नहीं थे प्रभू कनख्ला ने च्छमा प्रारती होते हुے कहा कुछ लोगों को पहले से ही कोई ना कोई बिमारी होती है जब सोमरस उनके शरीर में प्रवेश करता है तो उस बिमारी को उजागर कर देता है जिसे ठीक कर देने के बाद वो बीमारी फिर कभी नहीं होती इसी कारण शरीर मृत्युपरियंत स्वस्त रहता है असल में आपके कबीले वाले अब अधिक स्वस्त है प्रभू इसमें कोई संदे नहीं है कि अधिक स्वस्त है शिव ने कहा बात सुमरस के प्रभाव की नहीं है मैं और मेरा कबीला अब बहतर है ये सच है फिर भी जो अब तक मैंने मेलूहा को समझा है उससे मुझे प्रतीत होता है कि किसी से बिना तक्थे बताए कुछ काम करवाना प्रभु श्री राम का तरीका नहीं हो सकता है कहलाश परवत पर ही हमें सारा सच बता दिना चाहिए था तब आप हमें हमारी इच्छा के अनुसार चुनाओ का उसरत देते ना कि आप ही हमारे लिए चुनाओ करते संभवता हम तब भी मेलूहा आते किन्तु तब वो हमारा चैन होता हमें इस कपट के लिए शमा करें प्रभू दक्ष ने दोशी होकर खेद में कहा यह सच में हमारे तरीके से काम करना नहीं है हम अपनी सच्चाई और इमानदारी पर गर्व करते हैं किन्तु हमारे पस और कोई रास्ता नहीं था हम सच में बहुत बहुत छमा प्रार्थी हैं ब्रभू आपके लोगों की देखरे की जा रही है वो इतने स्वस्थ हैं जितना पहले कभी नहीं थे पर अपना जीवन लंबे समय तक अच्छा व्यतीत करेंगे पर वतेश्व ने अंतता अपनी चुपी तोड़ी कई दश्कों पहले जब से ये खोश शुरू हुई थी वो अपने हिर्दे की बात बताना चाहता था जो वो अब तक बता नहीं सका था उसने का शिव हम लोगों ने जो किया है उसके लिए हम सच में शमा मांगते हैं आपको क्रोध करने का पूरा अधिकार है जूट बोलना हमारा तरीका नहीं है मेरी विचार से जो किया गया वो कुरूप था और प्रभु श्री राम ने इसके लिए कभी शमा नहीं किया होता हमारी विपतिया चाहे कितनी ही गंबीर के उना हो हमें कोई अधिकार नहीं कि हम किसी को अपनी सहायता के लिए धोखे में रखे मैं अत्यदिक शमा प्राथी हूँ शिव ने अपनी भौहें उपर उठाई परवतेश्वर अकेला है जो बहाने बनाने के बजाए खेत प्रकट कर रहा वो महान समराज श्री राम के तरीकों को सच्चा अनुयाई था शिव मुस्कुराया दक्ष ने राहत के गहरी ध्वनी वली सांस ली शिव दक्ष के और मुड़ा और उसने कहा अब हमें उसे भूला दिना चाहिए माराज जैसा कि मैंने कहा था आपके सामराज के बारे में कुछ चीज़े हैं जिसमें सुधार किया जा सकता है इसमें कोई संदेव नहीं है लेकिन फिर भी जितनी दुनिया अब तक मैंने देखी है मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि उन में से ये सबसे अच्छे समाजों में से एक है और इसके लिए युद्ध करना एक नेक कारे होगा लेकिन मेरी कुछ शर्ते हैं निसंदेव रभू दक्ष ने उन्हें प्रसंद करने की इच्छा से कहा इस समय मैं ये नहीं कह सकता कि मैं एक कारे कर पाऊंगा जिसकी आपको मुझसे आशा है और ये भी नहीं कह सकता कि मैं नहीं करूँगा मेरे कहने का तातपर ये है कि मैं अपनी ओर से पूरा प्रयतन करूँगा लेकिन उससे पहले मैं आपके समाज को और अधिक समझना चाहता हूँ ताकि मैं कैसे आपके मज़द कर पाऊं उसके लिए असंदिक्ध हो जाओ मैं मान कर चल रहा हूँ कि मुझसे कुछ भी छुपाया नहीं जाएगा और नाहीं मुझे भ्रहमित किया जाएगा निसंदेव रगो दूसरी बात आपको अभी भी अपनी जनसंक्या बढ़ाने के लिए आप रवासियों क्या उशकता है लेकिन आप उन्हें भ्रहम में न रखे मेरे विचार से आप उन्हें मेलुहा के बारे में सब कुछ ससच बता दे और उन्हें निर्णे लिने दे कि वे आना चाहते हैं अत्वा नहीं या फिर आप उन्हें आमंत्रित ही ना करें क्या यह उचित है निसंदे उचित है प्रभू दक्ष ने कहा कनकला की और सिर हिलाते हैं दक्ष ने कहा हम इस आग्या का पालन तत्काल ही करेंगे साथ ही ये इस प्रश्ट है कि मैं वापस कश्मीर नहीं जा रहा हूँ क्या मेरा कबीला मेरे गुड़वाले देवगिरी लाए जा सकते हैं मेरी इच्छा है कि वह मेरे साथ ही रहे निसंदेव रभू दक्ष ने एक छण करखला को देखकर कहा आज ही निर्देश भेज दिये जाएंगे कि उन्हें देवगिरी बुला लिया जाए और मैं उस इस्थान पर जाना चाता हूँ जहां सुम्रस का उत्पादन किया जाता है मैं देवताओ के इस पेव को समझना चाता हूँ ऐसा प्रतीत हो रहा है कि ऐसा करना मातपूर्ण है निसंदेव रभू दक्ष ने कहा उसका चहरा धैरहीन मुस्काहर से भरता जा रहा था कनक्ष आपको वहां कल ही लेकर जाएगी असल में मेरा परिवार भी परसो ब्रह्मा मंदिर में पूजा करने के लिए जाने वाला है संभावता वहां हम मिल सकते हैं ये बहुत ही अच्छा रहेगा मुस्कराकर शिव ने कहा और उसके बाद एक गहरी सास लेकर बोला और अंत में मुझे लगता है कि आप अपने लोगों को निलकंट के आगमन का समाचार देने को उत्सुक होंगे दक्ष और कनक्खला ने सहमती में सिर्हलाया मैं आप से अनुरोद करना चाहता हूँ कि आप अभी ऐसा ना करें दक्ष और कनक्खला के चेहरे तुरंत ही उतर गए निंदी के आखे फर्ष पर चिपकी हुई थी उसने वारतलाब को सुनना बंद कर दिया था उसके मिथ्या साक्ष के विशालता उसे अंदर ही अंदर तोड़े जा रही थी महराज मुझे ऐसा लगता है कि जब आपके लोगों को ये पता चलेगा कि मैं निलकंट हूँ तो मेरे ले किया गया हर काम और मेरी कही हुई हर बात का अन्यर्थ लिया जाएगा उसके अतिधिक विशले शण होंगे शिव ने विवरान दिया मुझे डर है कि मुझे आपके समाज के बारे में कुछ अधिक जानकारी नहीं है या फिर यों कहें कि मुझे अभी अपनी कारे के बारे में पता नहीं है कि मैं इसे कर पाऊंगा या नहीं मैं समझ सकता हूँ क्रबू दक्ष ने कहा उसके चेहरे पर एक तूटी हुई मुसकान आई आपको मैं वचन देता हूँ मेरे तबकाल, अधीन, कर्मचारी, मेरे परिवार एवं लोग जिनें आप बताना चाहेंगे उन्हें ही नीलकंट के आगमन की जागंकारी होगी इसके लावा किसी को नहीं धन्यवाद महराज लेकिन मैं फिर से कहता हूँ मैं एक साधारन कमीला वाला हूँ जिसका गला किसी अच्छी औशदी के कारण नहीला हो गया है इमानलारी से मुझे अभी पता नहीं है कि जो विवत्तियां आप जहिल रहे हैं उसमें एक आदमी क्या कर सकता है और पुना वही बाद दोराओंगा प्रभू और मैं पुना वही बाद दोराओंगा प्रभू दक्ष ने बच्चे जैसी मुस्कान के साथ कहा यदि वो विक्तियाप है तो इस ब्रह्मान को बदल कर रख सकते हैं अध्याए आठ भगवान का पेर शिव और नंदी राजिसी विश्राम ग्रह वापस लोट रहे थे शिव ने निर्णय लिया था वो अकेले ही भोजन करेगा नंदी शिव के कुछ कदम पीछे चल रहा था उसका सिर्ष स्वा प्रतियारोप पे नीचे जुका हुआ था प्रभू मुझे शमा करे शिव मुड़ा और उसने नंदी को घूर कर देखा आप सही है प्रभू हम लोग अपनी समस्याओं में और नीलकंट की खोज में इतने व्यस्त थे कि हमें हमारे द्वारा किये जा रहा है आप प्रवासियों के लिए अनुचित व्यवहार का एहसास ही नहीं हुआ मैंने आपको बहकाया है प्रभू मैंने आपसे जूट कहा था शिव ने कुछ भी नहीं कहा वो नंदी की आँखों में गहरे जहां करा था मैं अत्यदिक शमा प्रार्थियों प्रभू मैंने आपके साथ विश्वात घात किया है आप जो भी दंड देंगे वो मुझे सुईकार होगा शिव के होटो पर एक हलकी सी मुसकान आई उसने नंदी के कंधे पर हलकी थपकी लगाई जिससे संकेत दे रहा हो कि उसने नंदी को शमा कर दिया है लेकिन उसकी आँखों ने किस पष्ट संदेश भी दिया मुझसे कभी जूट नहीं बोलना मित्र नंदी ने सीर हिलाया और फुसपसा कर कहा कभी नहीं प्रभू कभी भी नहीं मैं अत्यधिक शर्मिंदा हूँ भूल जाओ नंदी शिव ने कहा उसकी मुस्कान अब और बड़ी हो गई थे अब वे अतीत की बाते हैं वो मुड़ा और उसने चलना पुना प्रारंब कर दिया अचाना कि शिव ने सीर हिलाया और बहुत ये धीमे स्वर में कहा विचित्र लोग है आपने कुछ कहा प्रभू? नंदी ने पूछा नहीं, कुछ विशेश नहीं मैं तुमारे समाज की कुछ मनुरंजक बातों के बारे में सोच रहा था मनुरंजक प्रभू? नंदी ने पूछा अब वो कुछ अधिक आत्मिश्वा से भरा हुआ था क्योंकि उसके प्रभू से बोल रहे थे बात ये है कि तुम्हारे देश के कुछ लोग ऐसा सोचते हैं कि मात्र मेरा नीला गला उन्हें उनके असंभाव कारे को पूरा करने में मदद करेगा कुछ लोग वास्ताओं में मानते हैं कि मेरा नाम इतना पवित्र हो चुका है कि वे उस नाम को बोल भी नहीं सकते नंदी थोड़ा समुश्कुराया उधर दूसरी और शिव ने कहना जारी रखा था कुछ लोग इस पर्ष रूप से सोचते हैं कि मेरी कोई आवश्क्ता नहीं है असल में वे यहां तक सोचते हैं कि मेरा इसपर्ष करना इतना प्रदुशित करता है कि मुझे शुद्धी करन की आवश्क्ता है शुद्धी करन? आपको इसकी कियो आवश्क्ता है प्रभू? थोड़ा चिंतित होते हुए नंदी ने पूछा, शिव ने अपने शब्दों को संभाल कर रखा, ऐसा है कि मैंने किसी को असपर्ष किया और मुझसे कहा गया कि मुझे शुद्धी करण करवाना आवश्चक है, क्या, आपने किसको इसपर्ष किया प्रभू, क्या वो विकर्म विक्ति था, अत्यदिक चिंतित नंदी ने पूछा, मात्र एक विकर्म विक्ति को इसपर्ष करने पर ही आपको शुद्धी करण के आवश्चकता हो सकती है, शिव के मुख का रंग अचानक ही बदल गया, उसकी आखों के सामने से परदा उठ गया था, उसे सहसा उस दिन क समस्त घटनाओं का महत्व समझ में आ गया था, सपर्ष करने पर उसका तेजी से हटना, गुरू जी और कृतिका की आगहात लगने जैसी प्रतिक रिया, तुम विश्राम ग्रह को जाओ नंदी, मैं तुम्हे वही मिलता हूँ, शिव ने कहा और विश्राम ग्रह के उद्या प्रभू क्या हुआ, शिव के साथ तेज कदम मिलाने के प्रियास के साथ नंदी ने पूछा, क्या आपने शुद्धी करान करवाया था नहीं, तुम विश्राम ग्रह को जाओ नंदी, तेजी से उससे दूर जाते हुए शिव ने कहा, मैं तुम्हे वही मिलता हूँ, शिव मैं सच मुछ ही निर्णमोर्ख हूँ, उसने अपने मन में उस दुर्भाग के शाली मुलाकात के प्रतेक छड़को टटूला और उसके प्रतेक पहलू पर विचार किया, जिदि यह आपको कुछ भी होता है, तो स्वयम को कभी भी ख्यामा नहीं कर पाऊंगी, उसने कहा था यह कहने का उसका तातपर है क्या था, क्या उसके मन में मेरे प्रती कुछ भावनात्मक लगाओ है, या फिर वो एक ऐसी आधर्णिया इस्तरी है जो किसी दूसरे के दुर्भाग के का कारण बनना नहीं देख सकती है, और उसे स्वयम को निकरष्ट क्यों समझना चाहिए, यह विकर्म की पूरी की पूरी अधर्णा ही मूर्ख प्रतीत होती है, अब वो आने वाली नहीं थी, इसका अहसास होते ही शिव उट खड़ा हुआ, उसने तख्त को बहुत बल लगा कर ठोकर मारी तोसे आभास हुआ कि कभी उसके उस सुन हुए पाउं के अंगुठे में पुना समगेदना लौट चुकी थी, चिला कर कोसता हुआ वो विश्राम घर की और वापस चलने लगा, निरत्यमंडब के पास से गुजरते हुए उसने देखा कि वहां कुछ गीरा पड़ा था, वो उसे उठाने की नियत से उसके निकड गया, वो मनियों का कंगन था, उस मलता से उसका चुम्बन लिया, मुस्कुराते हुए उसने अपनी कमर में बधी थैली में उसे रख लिया, वो मंदार परवत से वापस आएगा, उसे उससे मिलना ही होगा, यदि आवश्यक हुआ तो वो संसार के नश्ट होने तक उसे मनाएगा, वो उसे पाने के लिए समस चल होकर नंदी ने पूछा, ऐसा केंद्र जहां देवताओं के पे का उत्पादन होता है, उस रहस से पूर्ण मंदार परवत का भ्रहमन किसी भी मेलुहावासी के लिए विशेश सम्मान की बात थी, अधिकतर सूर्यवंशियों के लिए मंदार परवत सामराजी की आत्मा क्योंकि जब तक वो सुरक्षित था, उनका सोम्रस भी सुरक्षित था, देवगीरी को छोड़े हुए मात्र एक घंटा ही बीता है अधिपती, मुस्कान के साथ कनकला ने कहा, मंदार परवत तक एक दिन की यात्रा होती है, दरसल इस सवारी की खिड़की पर जो ये जिलमि लगी हुई है, इसके कारण बाहर कुछ भी दिखाई ने दे रहा है, और चुकि मैं सूरज को देख भी नहीं सकता, तो मैं ये भी नहीं बता सकता कि कितना समय बीच चुका है, इसी कारण मैं पूछ रहा था, प्रहर का कंदिल आपके ठीक पीछे है अधिपती, ये जिलमि को परमगोपनी रखने के लिए, बहुती कम लोग ऐसे थे जिने उसके सही स्थल की जानकारी थी, मंदार परवत की और जाने वाली सड़क और उस पर चलने वाले रहगीरों के लिए अरिष्टनेमी नामक सैनिकों का एक विशेश दस्ता लगाया गया था, मंदार परवत के वैग्यानिकों अरिष्टनेमी दलों एवं उन वेक्तियों जिने समराट ने प्राधिकरत किया हो, उनके अलावा उस पहार पर जाने की अत्वा उसके स्थल को जानने की किसी अन्यकों अनुमती नहीं थी, यदि चंद्रवंशी मंदार पर आतंकी आकरमार करते हैं, तो मेल वैग्यानिकों के दल का वे नेत्रत्व करते हैं, नी संदे, वे आने छेतरों में भी शोद करते हैं, एक पक्षी संदेश वाहक पहले ही उनके पास आपके आगमन का समाचार लेकर भीजा जा चुका है, हम लोग उन से कल प्राता भेट करेंगे, शिव ने धीरे से सिर हिला और मुस्कुरा कर कनकला को देखते हुए कहा, धन्यवाद, नंदी ने प्रहर कंदील को पुना देखा और शिव अपनी पुस्तक पढ़ने लगा, अत्यंती भायावा युद्ध के बारे में वो एक बहुत ही मनुरंजक हस्त लिखित कथा थी, जो सहस्त्रों वर्ष पूर् अनंतिकाल तक चलने वाला सत्य एवं असत्य के मद्ध का विरोधात्मक युद्ध, देवों ने भगवान रुद्र अर्थात महादेव, देवों के देव की मदद से असुरू को पराजित किया था, और संसार में पुना सत्य की स्थापना की थी, आशा है कि आपको अच्छ अच्छी नीदाई होगी प्रभू, कनकला ने शिव से पूचा, जब शिव एवं नंदी ब्रहस्पती के कार्याले में पहुचे थे, ये प्रथम प्रहर के अंतिम घंटे का प्रारंबता, मंदार परवत पर दिन का प्रारंब आती शीगरता से हो चुका था, हाँ अच्छी नीदाई, शिव ने कहा, किन्तु एक लयात्मक धोनी रात भर सुनाई पड़ रही थे, कनकला मुस्कुराई, किन्तु उसने कुछ कहा नहीं, उसने अपना सिर जुकाया और द्वार खोलकर शिव को ब्रहस्पती के कार्याले में प्रवेश करने दिया, शिव अंदर गया, और उसके पीछे कनकला एवं नंदी भी अंदर प्रवेश कर गये, ब्रहस्पती के उस विशाल कार्याले में तक्तों पर विचित्र प्रकार के उपकरण व्यवस्ति धंग से रखे हुए थे, जो अलग-अलग उचाईयों में थे, तार पत्र पर लिखा हुआ विवराण प बहुत ही साधारान कम उचाई की पीडियों को वर्गाकार रूप में व्यवस्तित किया गया था, वह एक अलप वेई कमरा था, जहां प्रतेग स्थल पर सरलता एक कलात्मक्ता का आयोजन कर रही थी, ब्रहस्पती कमरे के मध्ध में हाथ जोड़कर नमस्ति की मुद्रा में बुद्धी जीवे व्यक्तित्व बता रहा था, उसका शरीर थोड़ा स्थूल था, उसके चोड़े कंधे एवं बेलनाकार सीना इस बात की उद्गोशना कर रहे थे कि उसने थोड़ी भी कसरत नहीं की थी, किन्तु ब्रहस्पती का शरीर उसकी बुद्धी का वाहन था, न ब्रहस्पती ने पूछा, जी हां ब्रहस्पती, कनक्ला ने नीचे जुकते हुए नमस्ते करते हुए कहा, शिव ने देखा कि ब्रहस्पती ने जो दूसरा बाजूबंद पहन रखा था, उस पर हंस का प्रतीक चिन्न बना हुआ था, ब्राहमणों में ये बहुत ही उत्तम जाती वर्ग माना जाता था, ये प्रभु शिव हैं, कनक्ला ने शिव की और संकेत करके कहा, मातर शिव से काम चल जाएगा, धन्यवाद, शिव ने नम्रता से ब्रहस्पती को नमस्ते करते हुए कहा, फिर ठीक है, केवल शिव ही रहेगा, और आप कौन है, नंदी की और पूर ब्रहस्पती ने कहा, मैं असभ्यता नहीं कर रहा, किन्तु क्या संभव है कि मैं आपका गला देख सको, शिव ने सहमती में सिर्ह लाया, उसने जब अपना गुलूबंध हटाया, तो ब्रहस्पती उसके निकट गले का परिक्षन करने के लिए आया, जब उसने शिव के गले को चमकीला नीला रंग प्रसफुटित करते हुए देखा तो उसके चहरी की मुस्कराहाट अद्रश्य हो गई, ब्रहस्पती कुछ समय के लिए मूख हो गया, धीमे धीमे अपनी चीतना प्राप्त कर वो कनकला की और मुड़ा और बोला, ये छल नहीं है, रंग हमारे मुक्तिदाता, हमारे रक्षक, सच तो ये है कि मुझे नहीं पता कि मैं रक्षक हूँ अत्वा नहीं, अपने गले में गुलूबंद को पुना बांधते हुए असाहज शिव ने कहा, लेकिन मैं आपके इस सुन्दा सामराज की मदद करने का पूरा प्रत्न अवश्य करूँगा, असल में यही कारण है कि मैं आपके पास यहां आया हूँ, मुझे ऐसा एहसा हो रहा है कि यह महत्पूर्ण है कि मैं जान सकूं कि सुम्रस कैसे काम करता है, ऐसा प्रतीत हो रहा था कि ब्रहस्पति अभी भी आखे चौन्दिया जाने वाली इस्थिती में था, वो शिव को निरंतर देख रहा था लेकिन उसका ध्यान कहीं और था, ऐसा प्रतीत हो रहा था कि वो उन परिस्थितियों के परिणामों के बारे में विचार कर रहा था जो नीलकंट के आगमन के बाद होने वाले थे, ब्रहस्पति, कनकला ने मुख्य वग्यानी को वहां व नंदी का ध्यान आते ही उसने पूछा, अधिपती के समक्ष बोलना क्या उचित होगा? नंदी मेलुहा में हमेशा मेरे साथ रहा है, शिव ने कहा, मैं आशा करता हूँ कि उसका रहना उचित ही होगा, नंदी अत्यत द्रवित हो गया है कि उसके प्रभू अभी उस पर वि नहीं थी और ना ही उसे नेलकंट की खोज पर अत्यतिक अंतर पड़ा था, परवतिश्वर की तरह ही ब्रहस्पती ने भी उसे शिव का नाम लेकर ही संबोधित किया था, ना कि प्रभू यदे भी शिव ने महसूस किया कि जबकि परवतिश्वर का रुक अविश्वासी च ठेंहरे पड़ रहे थी, 108 अश्वरोहीं का मार्ग दर्शक्दल चार पंक्तिों में पांच राजशि सवारियों के पहले चल रहा था, साथ ही एक सो साथ अश्वारोहियों का मार्ग दर्शक दल चार पंक्तियों में पांच राजसी सवारियों के पहले चल रहा था साथ ही एक सो साथ अश्वारोहि दल उनके पीछे भी उसी प्रकार की बनावट में चल रहा था अगल बगल दोनों और चालीस सिपाहियों का पहरा चल रहा था प्रतेक बग्गी पर दस सैनिक एवं चार नौकरानिया भी चल रही थी ये सैनिक प्रसिद अरिष्ट नेमी थे जो समस्त भारतवर्ष में सबसे अधिक भैबीत करने वाली नागरिक सेना थी पांचो बग्गियां ठोस लकडी की बनी हुई थी जिनमें कोई खिडकी नहीं थी केवल उपर क्योर निकली हुई दरार हवा के लिए बनी हुई थी चालक के ठीक पीछे जाफरी लगी हुई थी ताकि हवा एवं प्रकाश अंदर आ सके और यदि आकरमन होता है तो उसे तुरंत बंद किया जा सके सबी बग्गियां एक प्रकार की माप वाली एवं देखने में एक ग्रूप वाली थी जिससे ये अनुमान लगाना कठिन था कि राजिसी परिवार किसी बग्गी में ले जाया जा रहा था यदि किसी के पास ऐसी दिवरिदरश्टी थी कि वो वो चीज़ें भी देख सकता था जिनें एक आम आदमी की आँखें नहीं देख सकती थी तो इस बात का संग्यान ले सकता था कि पहली तीसरी एम चौती बग्गियां खाली थी दूसरी बग्गी में राजिसी परिवार के लोग थे दक्ष उसकी पत्नी वीरिनी और उनकी पुत्री सती अंतिम बग्गी में परवतेश्वर एवं उसके महतपूर्ण सेना पती थे सती ने पूझा, मैंने तुम्हें पहले भी बहुत बार कहा है दक्ष ने सती के हाथ पर प्यार से थपकी देते हुए कहा मेरी कोई भी पूझा पूर्ण नहीं होती जब तक कि मैं तुम्हारा मुखना देख लू मैं इन बेकार के नियमों की परवार नहीं करता पीता जी सती ने शर्मिंदिगी वाली मुसकान तथा थोड़ा उलाहना देने के लिए सिर हिला करका वो जानते थी कि उसके पीता का इस तरह से विधियों का अनाधर करना उचित नहीं था सती की बाँ वीरिनी ने बड़ी ही अनुप्यूक्त मुसकान के साथ दक्ष को देखा उसके बाद एक छण सती को देखकर पुना अपनी पुस्तक में रब गई राजसी सवारी से कुछी दूरी पर सघनवन में पचास सैनिकों का एक दल लुक छिपकर बिना कोई ध्वनी किये चल रहे थे सैनिकों ने चम्डे से बने हलके कवच अपने धड़ पर पहन रखे थे और उनकी धोतिया सैनिकों शैली में बंधी हुई थी ताकि उनको चलने फिरने में असुविधा ना हो प्रतेक के पाल दो तलवारें एक लंबा चाकू और एक धातू तदा चम्डे से बनी ढाल थी जो उनकी पीठों पर लटकी हुई थी उनमें से एक सुन्दर नव्युवक जिसका चहरा युद्ध से लगे घाव से शोभाई मान हो रहा था उसमें गहरे भूरे रंग की पगड़ी पहन रखी थी जो इस बात का संकेत कर रही थी कि वो अधिपती था उसके चम्ड़े का कवज बहुती डीला बना हुआ था और एक सोने का हार एवं एक बाजूबंद उसके उपर बाहर निकल कर जूल रहा था उस बाजूबंद पर शुएत रंग का चैतरी अर्ध चंद्राकार चंद्रमा बना हुआ था अर्थात चंदरवंशियों का प्रतीक चिन उसके बगल में एक देत्याकार वेक्ती चल रहा था जो सिर से पाउं तक लबादे से ढखा हुआ था एक साप के फरदार सिर जैसा आकार उस लबादे पर सिर पर सिला हुआ था जबकि उसका चहरा काले मुखोटे से ढखा हुआ था उसकी शक्तिशाली बाहों एवं भावहीन बादाम जैसे दिखने वाली आखों के इलावा उसका और कोई रंग नहीं दिख रहा था उसके दाए हाथ के कलाई पर चमड़े का बना हुआ कड़ा भना हुआ था जिस पर कड़ाई किया हुआ नागो वाले ओम का प्रतीक चिन बना था उस फरदार लबादे वाले विक्ति ने अधिपती की और बिना मुड़े कहा विश्वद्यूम्न तुम्हारा प्रतीक चिन दिख रहा है उसे अंदर कर लो और अपने कवच को कस लो लजित विश्वद्यूम्न ने ततकाल ही अपना हार अंदर कर लिया और अपने कंदे की बगल में लगी डोरियों को खीच कर सीने पर लगे कवच को कस लिया सौमी शमा कीजिए विश्वद्यूम्न ने कहा कदाचित हमें आगे बढ़कर देख लेना चाहिए कि यह मंदार परवत की और जाने वाला मार्क है यत्वा नहीं एक बार जब हम यह जान जाएंगे तो हमें निश्चित हो जाएगा कि हमारा गुप्तचर सही था मुझे पूरा विश्वास है कि हम वापस लोट कर तब उसका अपरण कर सकते हैं हम लोग वैसे भी संख्या में बहुत कम हैं हम इस समय कुछ भी जोखिम नहीं उठा सकते उस फरदार लबादे वाले वेक्ति ने शान्ती से उत्तर दिया विश्वदिम्न क्या मैंने आक्रमर का आदेश दिया है तब कहां से हमारी संख्या कम होने की बात आती है और हम लोग मंदार परवत की दिशा में जा रहे हैं कुछ घंटों का विलंब आसमान नहीं गिरा देगा अभी के लिए हमें केवल इनका पीछा करना है विश्वदिम्न ने मूँ का सारा थोक निगल लिया वो अपने स्वामी के विचारों का विरोत करने से अधिक कुछ भी घ्रणा नहीं करता था आखिरकार वे उसके स्वामी ही थे जिन्होंने ऐसे विरले सूरिबंशों की खोच की थी जो उनके उदेश्यों की लिए सहानबूत ही रखता था ये भेदन उन्हें जड़ से उखार फेकने को संभव करेगा और मेलुहा की आत्मा को नश्ट करेगा उसने धीरे से कहा लेकिन स्वामी आपको पता ही है कि रानी को विलंब पसंद नहीं है लोगों के मत अशानते फैलने की इस्तिती बनती जा रही है उसे संभवता ध्यान केंदरा समाप्त होता जा रहा है फड़दार लबादे वाला वैक्ती तेजी से मुड़ा उसका शरीर क्रोध को दर्शार आता लेकिन उसका शानत स्वर था मैं अपना ध्यान केंदरन नहीं खो रहा हूँ यदि तुम जाना चाते हो तो जा सकते हो तुम्हें तुम्हारा धन मिल जाएगा यदि मुझे करना पड़ा तो मैं अकेले ही करनूँगा अपने नेता की ये दुरलग भावना देखकर अपनी बात बदली नहीं स्वामी मैं वह नहीं कह रहा था मुझे शमा करें मैं आपके साथ तब तक रहूंगा जब तक कि आप मुझे जाने के लिए नहीं कहते जब हमने शताब्दियों तक प्रतिक्षा किये तो कुछ घंटे से कुछ अंतर नहीं पड़ेगा वो पल्टन राजिसी सवारी का पीछा करती रही अवधारणात्म किस तर पर सोम्रस कैसे कारे करता है वो बहुत ही सरल है ब्रहस्पती ने कहा जो लगभग असंभाव कार्य था वो था इस अवधारणा को मूर्थ रूप देना ये भगवान ब्रह्मा की प्रतिबा थी जैश्री ब्रह्मा शिव कनकला और नंदी ने एक साथ कहा इससे पहले कि हम ये समझें कि कैसे ये औशदी बढ़ती आयू की प्रिक्रिया को नाटकी ये ढंगे से धीमा कर देती है उससे पहले हैं ये समझना होगा कि हमें जीवित क्या रखता है ब्रहसपती ने कहा एक मौलिक वस्तु है जिसके बिना हमें से कोई भी जीवित नहीं रह सकता शिव ने ब्रहसपती को ниц व्याक honors में देखा और वह फोमौलिक वस्तु है ब्रहसपती व्याक हें की जब हम चलते हैं बाद报 चीत करते हैं सोचते हैं अठा हम वह कुछ भी करते हैं जीवित कहा जाता है हम उर्जा के उप्योग करते हैं हमारे लोगों के बीच में भी इसी प्रकार की अवधारना है शिव ने कहा अंतर के वल इतना है कि हम उसे शक्ति कहते हैं शक्ति आश्यरिचकित ब्रहस्पति ने कहा मन रंजक ये शब्द कई शताब्दियों से उर्जा को बताने के लिए प्रियक्त नहीं हुआ है कि पांड ये लोगों का शब्द था जो भारत वर्ष के सभी लोगों के पूरवर्ष थे क्या आपको पता है कि आपका कबीला कहां से आया है उनका वंश क्या है मैं इसके बारे में कुछ निश्चित नहीं बता सकता लेकिन मेरे कबीले में एक व्रद महिला है जिसका दावा है कि उसे हमारे तिहास की पूरी जानकारी है जब वो देवगरी आती है तो संभावता हमें उससे पूछना चाहिए संभवता हमें ऐसा करना चाहिए ब्रहसपति मुस्कुराया चलिए पुना हम अपनी चर्चा पर वापस लोटते हैं कि हमारा शरीर बिना उर्जा के कुछ भी नहीं कर सकता तो ये उर्जा कहां से आती है जो हम भोजन करते हैं उससे नंदी ने भीरुता से सुझाव दिया अंतता उसे इतने महातपूर्ण विक्तियों के मदे बोलने का आत्मविश्वास आता जा रहा था बिल्कुल ठीक जो भोजन हम करते हैं वो उर्जा का संचैन करता है जिसे बाद में हम उप्योग कर सकते हैं इसी कारण से जब हम भोजन नहीं करते हैं तो हम दुर्बलता महसूस करते हैं हाला कि मात्र भोजन करने से ही हम उर्जा नहीं प्राप्त करते हैं हमारे शरीर के अंदर किसी वस्तु द्वारा उसे संचालित करना होता है ताकि हम उसका उचित उप्योग कर सकें बिल्कुल सही शिव ने सहमती दी भोजन को उर्जा में बदलने का कारे हवा करती है जिससे हम स्वास लेते हैं ब्रहसपती ने कहना जारी रखा हवा में बहुत प्रकार के गैस होते हैं उनमें से एक को प्राणवायू कहा जाता है जो हमारे भोजन के साथ प्रतिक्रिया करके उर्जा मुक्त करता है यदि हमें प्राणवायू प्राप्त ना हो तो हमारा शरीर उर्जा की कमी में भूखा गरस्त हो जाएगा और हमारी मृत्यों हो जाएगी लेकिन ये तो वो प्रक्रिया है जो हमें जीवित रखती है शिव ने कहा इससे औशदियों का क्या लेना देना है औशदिय को तो उन कारणों के लिए काम करना है जो बुढ़ापक कमजोरी मृत्यू को लाता है प्रहस्पति मुस्कुराया जो मैंने आपको बताया उसका आप प्रतिक्रिया करके उर्जा को मुख्त करती है तो साथ ही ये जारन करता नामक स्वतंत्र स्वच्छंद तत्व भी मुख्त होता है ये जारन करता विशाक्त भी होते हैं जब आप किसी फल को बाहर रखते हैं और वो खराब हो जाता है तो इसका कारण है कि उसका जारन हो च को ईड़जा में परिवर्टित करती है किन्तों साथ ही ये हमारे शरीर में जारान कर्तताओं की भी मुक्ति करती है जो हमारे अंदर प्रतिक्रिया करने लगता है हम अंदर से ही जंग रोधित हो जाते हैं अगनी देव भाला करें नन्दी आश्चरे में बोला वो परियाप्त भोजन संचत करता है यह आप कुछ दिनों से यह घूर नहीं करता है। यह बहुत है कि यह कुछ न कुछ इस हेयु रखा कर सके बिलकुल स्यमत हुआ ुदर्धार सरी ओर शरीर पर्याप्त प्राण वायू का भंडारान कुछ मिंटों से अधिक देर तक नहीं करता है जो हमें जीवित रखने के लिए सबसे अधिक महत्पूर्टत्व है इसका आर्थ समझना कठेन है इसकी एक मातर व्याक्या यहीं हो सकती है शरीर इस प्राण वायू की सुद्ध को विश्क के समान भी समझता है अता इसका भंडारान हानिकारक हो सकता है तो फिर भगवान ब्रह्मा ने क्या किया शिव ने पूछा बहुत शोद करने के पहशाद भगवान ब्रह्मा ने सुमरस का आविशकार किया जिसका पान करने पर ये जारन करतता से प्रतिक्रिया करता है उसे सोख लेता है और सुएद तथा मूतर के जरिये शरीर से बाहर निकाल देता है इस सोमरस के कारण शरीर में जारन करतता नहीं रह पाता है क्या इसी कारण जब सोमरस पीने के बाद पहली बार पसीना निकलता है तो वो विशाफ्त होता है हाँ सोमरस के पान के बाद जो सुएध बाहर निकलता है वो विशेश कर हानिकारक होता है इतना ही नहीं इस बात को भी याद रखे कि सोम्रस के पान के बाद स्वेद या मूत्र कई वर्षों तक विशाक्त रहता है अता इसे आपको अपने शरीर से बाहर तो निकालना है और साथ में ये भी सुनिशित करना है कि ये किसी अन्य पर प्रभाव ना करे अच्छा तो इसी काराण से मेलुहावासी स्वास्थ विज्ञान में आ सकता है हाँ इसी काराण से प्रतेग मेलुहावासी को दो वस्तों की सिक्षा शैश्वावस्था से ही दी जाती है जल इवं स्वास्थ विज्ञान जल उन सभी बहिस्त्रावियों का सबसे अच्छा सोक्तता है जो सोम्रा सरजन करता है और विश्का उत्सरजन करता है मेलुहावासियों को बताया जाता है कि आप बाल्टी भर भर कर जलका पान करें और जिन वस्तूओं को धोया जा सकता है उसे अवश्यद होएं मेलुहा वासी दिन में कम से कम दो बारसनान करते हैं प्रतेक अपमारजन एक विशेश कमरे में किया जाता है और विशाक्त एवं गंदे जलमल को जलमल निकासी ढगी हुई नालियों द्वारा सुरक्षिक ढंग से नगर के बाहर पहुचा दिया जाता है स्वास्त विग्यान का कड़ा मानक शिव मुस्कुराया क्योंकि उसे कश्मीर के पहले ही दिन इस बारे में आयरुवती के वे कड़े वचन याद आ गए थे उसने पूचा सोमरस का उतपादन कैसे होता है इसके उतपादन में बहुत कठिनाईयों का सामना करना पड़ता है इसके लिए धेर सारी आवशक सामग्रियों की आवशकता होती है जो सरलता से उबलग्द नहीं होती है उधारन के लिए संजीवनी वरक्ष इस सामराज में इस वरक्ष का रोपन वरहत इस्तर पर किया जाता है इसके उतपादन की प्रिक्रिया के परिणाम सरुप अत्यधिक ताप निकलता है इस प्रिक्रिया के दोरान हमें अत्यधिक जल की आवशकता होती है ताकि मिश्रण को यथावत रखा जा सके प्रक्रिया प्रारंब करने के पूर्व संजीवनी व्रक्ष की शाखाओं का सरस्वती नदी के जल के साथ मन्थन किया जाता है अन्य स्रोतों का जल इस प्रक्रिया में प्रभावी नहीं हो सकता वो जो विजित्र स्वर मुझे हमेशा सुनाई देता है क्या उसी मन्थन का है? ये वास्तों में उसी किद्वनी है हमारे पास विशाल का ए मन्थन उपकरण है जो इस परवत के आधार पर एक गुफा में स्थित है सरस्वती का जल एक जलिल प्रिक्रिया वाली नहरों की विवस्था से यहां लाया जाता है जल को एक अत्यधिक विशाल कुंड में संचित किया जाता है जिसे हम प्रेम भाव से सागर कहते हैं सागर? एक समुद्र? आप एक कुंड के पानी को इस नाम से पुकारते हैं? आशर चकिच शिव ने पूछा क्योंकि उसने इसके बारे में लोग कथा सुनी थी अनुचित भी नहीं है आचा तो ठीक है? मैं अवश्य ही इन सभी सुविधाओं को देखना पसंद करूँगा कल रात जब हम आये थे तो बहुत देर हो चुकी थी इसलिए मैंने अभी तक इस पहाड का बहुत कम ही इस्सा देखा है मध्यान भोजन के उपरांत मैं आपको दिखाने ले चलूगा ब्रहसपती ने कहा शिव उत्तर में धीमे से मुस्कुराया वो कुछ कहने ही वाला था लेकिन कनकला और नंदी को देखकर उसने स्वयम को रोक लिया ब्रहसपती ने उस हिचकी चाहट को देख लिया उसने महसूस किया कि शिव कुछ पूछना चाहते है किन्तों नंदी एवं कनकला की उपस्तिती में वो पूछ नहीं पा रहे है ब्रहसपती उनकी और मुड़ा और बोला मेरा विचार है कि शिव मुझसे कुछ पूछना चाहते है क्या मैं आप लोगों से बाहर प्रतिक्षा करने का अनुरोद कर सकता हूँ ये ब्रहसपती द्वारा आदर प्राप्ती की माप को दर्शाता था कि कनकला का तुरंती बाहर जाने के लिए खड़ी हो गई उसे नमस्ते किया और बाहर चली गई नंदी ने उसका अनुसराण किया ब्रहसपती एक मुस्कान के साथ शिव की और मुड़ा आप वो प्रिश्ण क्यों नहीं पूछते जिसे पूछने के लिए आप आए है अध्याय नो प्रेम और उसका परिडाम मैं उनकी सामने आपसे ये प्रिश्ण नहीं पूछना चाता था उनकी आस्था बहुत अधिक है एक वेंगेपूर्ण हजी के थाज शिव ने कहा वो ब्रहसपती को चाहने लगा था उसे ऐसे व्यक्तियों के साथ रहना अच्छा लगता था जो उसे अपने समक्ष समझते थे ब्रहसपती ने सहमती में सिरह लाया मैं समझ सकता हूं मित्र आप क्या पूछना चाते हैं मैं ही क्यों शिव ने पूछा क्यों इस सूम्रस ने मेरे उपर ऐसा प्रभाव डाला हो सकता है कि मेरा गला नीला हो लेकिन मुझे नहीं पता कि कैसे सूर्वंशयों का रक्षक बन सकता हूं समराड मुझ से कहते हैं कि मैं वो व्यक्ती हो जो प्रभुश्री राम के अधूरे कारे को पूरा करूंगा और चंद्रवंशयों का नाश करूंगा उन्होंने आप से ये कहा ब्रहसपती ने कहा उसकी आँखे आश्चर में खुली रह गई समराड कभी कभी उबाओ हो सकते हैं किंतो संचेप में कहूं तो जो उन्होंने कहा वो पूर्ण सत्य नहीं है पौराणी गाथा ये नहीं कहती कि निलकंट सूर्वंशयों की रक्षा करेंगे पौराणी गाथा दो बाते कहती है प्रथम निलकंट सब्त सिंदू से नहीं होंगे अर्दुतिये निलकंट बुराईयों के विनाशक होंगे मिल्गावासी ये मानते हैं कि इसका अर्थ है कि निलकंट चंदरवंशयों का विनाश करेंगे कि वे सच मुझ ही दुष्ट हैं किंतु चंदरवंशयों के विनाश करने का अर्थ ये नहीं की सूर्वंशयों की रक्षा हो जाएगी चंदरवंशयों के अलावा भी अनेक समस्याएं हैं जिनका हमें समधान करना है किस तरीके समस्याएं जैसे नागा लोग ऐसा प्रदीत हुआ कि ब्रहस्पती एक शण के लिए हिचकिचाया उसने सावधानी पूर्वक उत्तर दिया कई समस्याए हैं हम लोग उनके समाधान के लिए कठिन प्रयास कर रहे हैं किन्तु पुना उस प्रशन पर आते हैं आश्यर से भरे ब्रहस्पती ने का यह संभाव है इसका कार मात्र कालिक छहे एवं रोगों को रोकना है ना कि घावों को सही करना वो तो ठीक है लेकिन मेरे साथ ऐसा ही हुआ है ब्रहस्पती ने कुछ चण के लिए सोचा इसके लिए हमें प्रियोग करना होगा ताकि हम किसी निश्चित निश्कर्ष पर पहुँच सके यद्दे पी जितना मुझे ग्यान है उसके आधार पर इस समय के लिए मैं केवल इतनी ही व्याख्या कर सकता हूँ कि आप हिमालय के उस पार उचे इस्थल से आए हैं क्या मैं सही हूँ शिव ने सिर्ध हिला कर सहमती दी जब आप उचे परवतों की ओर जाते हैं तो हवा पतली होती जाती है ब्रहस्पती ने कहना जारी रखा था पतली हवा में प्राणवायू कम हो जाती है इसका अर्थ है कि आपका शरीर कम प्राणवायू में जीवित रहने का आदी था तथा जारान कर्तता से उसकी कम हानी होई थी अता जब सोमरस के प्रती जारान कर्तता का प्रभा हुआ तो उसका प्रभा आपके शरीर में कुछ अदिक हुआ होगा ये एक कारण हो सकता है शिव सहमत था लेकिन अगर ऐसा था तो मेरे समस्त कबीलों को ही ठंडा आयम नीला हो जाना चाहिए था केवल मैं ही क्यों ये बहुत ही उत्तम बिंदू है ब्रहस्पति ने वाना किन्तो एक बात बताईए क्या आपके कबीले वालों ने भी अपनी पूर्व इस्थिती एम शालिरिक इस्थितियों में परिवर्ता नर्भो किया है वास्तों में ये सही है तो संभव है कि कम हवा वाले प्रदेश में रहने का कारण इसमें कुछ न कुछ भूमी का अवश्य रखता है किन्तो आपके सभी कभीले वालों में नीला गला नहीं हुआ तो इस सपश्ट है कि पतली हवा वाला से धान संभवता एक आंशिक व्याक्या ही प्रसुत करता है हम इस पर और अधिक शोद कर सकते हैं मुझे विश्वास है कि इस नीले गले की कोई ना कोई व्याग्यानी क्र्याख्या अवश्य होगी शिव ने ब्रहस्पती को ध्यान से देखा क्योंकि उसने ब्रहस्पती के अंतिम कथन का आश्य समझते हुए पूछा आप नीलकंटी की पहुराणी कथम में विश्वास नहीं करते क्या मैं सही हूँ बराजपती ने थोड़ा असाहज रोप से मुस्कुराते हुए शिव को देखा वो शिव को पसंद करने लग गया था और वो शिव को ऐसी कोई बात नहीं कहना चाहता था जिससे उसका अनादर हो किन्तो वो असत्य भी नहीं बोल सकता था मैं विज्ञान में विश्वास करता हूँ ये सभी वस्तूओं के लिए एक समाधान एवं और और यदि ऐसा कुछ है जो चमतकार की तरहे का प्रतीत होता है तो उसकी मातर यहीं व्याख्या है कि उसके लिए अभी तक किसी व्यग्यानिक कारण की खोज नहीं हो पाई है तो फिर मेलुहावासी अपनी समस्याओं के लिए विज्ञान की शरण क्यों नहीं लेते इस बारे में मैं कुछ निश्चित नहीं कह सकता ब्रातती ने सोच के मुद्रा में कहा संभावता यह इसलिए कि विज्ञान शमतावान है कि तो ठंडे दिल का स्वामी है निलकंट से भिन वो आपके लिए आपकी समस्या का समधान नहीं करता है यह मातर ऐसे उपकरण प्रदान करता है जो आपके लिए संघर्ष के लिए आवश्यक हो संभावता इसलिए भी कि अपनी समस्याओं के स्वाम समधान ढूनने के तुल्डा में लोगों को यह मानना सरल प्रतीत होता है कि कोई आएगा जो उनकी समस्याओं का समधान कर देगा तो फिर आपको क्या लगता है मेलुहा में निलकंट को क्या भूमिका निभानी चाहिए ब्रहाजपती ने शिव को साहान भूती पूरवग देखा मैं सोचता हूँ कि एक सच्चे सूरिवन्शी को अपने असुरों से स्वयम संगर्श करना चाहिए ना कि किसी और पर इस बात के लिए दबाव डालना चाहिए कि वो उनकी समस्या का समधान करे एक सक्षे सूरिवन्शी का ये कर्तव्य है कि उसे स्वयम ही अपनी योगिता एवं शक्ति की सीमा तक कारे करना चाहिए नीलकंठ का आगमन केवल सूरिवन्शी के प्रयासों को दोगना कर देगा क्योंकि ये इसपश्ट है कि बुनाईयों का संगार निकट है शिवने सहमती में से लिलाया कि आप इस बात से चिंते थें कि आस्था के दबाओ के काराण आप एक उत्तरदाईत वे ले रहे हैं जो आप नहीं लेना चाहते और ये आपके लिए बहुत तनाव वाला होगा ब्रहासपती ने पूछा नहीं मेरी चिंता का विशे वो नहीं है शिवने उत्तर दिया ये एक बहुत ही सुन्दर सामराज है और मैं अवश्य इसकी मदद करना चाहता हूँ जितनी मैं कर सकता हूँ लेकिन तब क्या होगा जब आपके लोग जो मुझ पर अपनी सुरक्षा के लिए पूरी तरह से निर्भर हैं और वो सुरक्षा मैं नहीं कर सका इस समय में ये नहीं कह सकता कि मैं वो सब कर पाऊंगा जिनकी मुझसे आशा की जा रही है तो फिर मैं कैसे कह सकता हूँ ब्रहासपती मुस्कुराया उसकी अपनी नियमों की भाषा में कोई व्यक्ति यदि अपने वचन एवं कथन को गंभीरता से लेता है तो वो सम्मान की योग्य है आप एक भले व्यक्ति प्रतीत हो शिव आप संभवता आने वाले दिनों में बहुत दबाव का सामना करेंगे नीले गले के कारण एवं जो ये आस्था उत्पन्न करता है उसके कारण आपका निर्णे इस समस्त भूमी के लिए अत्यन्ती बड़े परिणाम वाला होगा याद रखिये एक व्यक्ति लोककथा का नायक है अत्वा नहीं उसका निर्णे इतिहास लेता है ना कि कोई भविश्य मानी शिव मुस्कुराया वो खुश था कि आखिरकार उसे एक ऐसा व्यक्ति मिल गया था जो उसकी विपिदा को समच सकता था और उससे भी महतपूर बात थी कि वो कुछ सुधाव देने के लिए भी सहमत था संद्या हुए बहुत समय बीच चुका था ब्रासपती के साथ पूरी दोपहर मंदार परवत की बहुत प्रसन्ने कर देने वाली यात्रा के बाद शिव अपने बिस्तर पर लेटा हुआ था एक कुस्तक पढ़ रहा था बगल की मेंस पर उसका समाप्त हो चुका चेलम रखा हुआ था असुरों के विरुद सचाई क्या युद्ध नामकुस्तक के कुछ पहलू उससे सोचने पर विवश कर रहे थे असुर लोग राक्षस थे और देवों के प्रती उनकी शारीरी घ्रणा के कारण उनका असुरों की तरह विवहार करना अपेक्षित था वियावसर पाते ही देवों के नगरों पर आकरमार करते थे ताकि देवों को बलात अपनी तरह से जीने के लिए बाद कर सके ये शिव के लिए आश्यरी का विशय नहीं था जो उसे अनापेक्षित था वो था कुछ देवों के ऐसे विभार जो विजय के अंधे अनुसरण में अनैतिक्ता की सीमा तक लांग गये थे बगवान रुद्र स्वयम विक्तिकात रूप से महान थे लेकिन ऐसा प्रतीत होता था कि व्रहत सचाई को देखते हुए उन्होंने देवों के अविवेक की उपेक्षा कर दी थी इस सोच के मद्ध में ही शिव ने विश्राम ग्रह के बाहर कुछ हलचल सुनी उसने प्रथम तलके छज्जे से बाहर देखा तो राजिसी काफिले का आगमन हो चुका था अरिश्टनेमी सैनिकों ने प्रवेश द्वार पर अभिवादन हेतु एक बहुत ही सलीकेदार पंक्ती बना ली थी दूर दूसरी बग्गी से कुछ लोग उतरते हुए प्रतीत हुए शिव ने मान लिया था कि वो राजिसी परिवार ही होगा आश्टरी इस बात गाथ की अरिश्टनेमी राजिसी परिवार के स्वागत में कोई अनावश्ये खरबड़ी नहीं दिखा रहे । उत्रा यहां ऐसा परतीत हुआ कि अरिश्टनेमी घबराहट में थे वरिष्ट अधिपती परवतेश्वर के पास भागा भागा गया और उसने मेलूहा के सैनिक तरीके से अभिवादन किया जूतों की एड़ी से खटाप के दुनी शरीर साफदान की मुद्रा में जकडा हुआ और दाहिने हाथ की मुट्टी को बांध कर तीवरता से बाएं सीने पर धरना इस अभिवादन के बाद अधिपती नीचे सेना के प्रधान सेना नायक के सम्मान में जुका उसके पीछे खड़े सैनिकों ने भी अपने अधिपती की मुद्रा को दोहराया परवतेश्वर ने इसके उत्तर में आपचारिक रूप से अपने सिर को थोड़ा जुकाते हुए अभिवादन किया वो आगे बढ़कर सैनिकों का नेरिक्षर करने लगा और अधिपती उसके दो कदम पीछे चल रहा था शिव की भावनाती की परवतेश्वर के लिए ये सम्मान मातर उसके पद के कारण नहीं था वो उस विक्ति के लिए था चुटचलेपन के साथ साथ परवतेश्वर एक बहादर युद्धा भी था एक सैनिक का सेना पती तभी एक विक्ति की भादी आदर पाता है जब उसके वचन सत्ते होते हैं शिव अरिश्टनेमी सैनिकों की आँखों में उस आदर की शक्ती देख रहा था जो अपने सेना लाय का ध्यान पाकर जुक रहे थे कुछ समय के बाद ही शिव ने अपने दौर पर हलकी खटकटाहट सुनी उसे यह जानने की आवशकता नहीं थी कि दौर के बाहर कौन हो सकता था एक गहरी सांस लेकर उसने दर्वादा खोल दिया जैसे ही दक्ष अंदर आने लगा तो उसके इस्थिर मुस्कुराहट अद्रश हो गई क्योंकि गांजी की अपरिचित गंद ने उसकी सुधी पर धावा बोल दिया कनकला जो समराट की दाई ओर थी वो भी पूरी तरह से हैरान परिशान दिखाई दी ये दुरगंद कैसी है दक्ष ने ब्रहसपती से पूछा जो उसके बाई और खड़ा था संभवता आपको प्रभू को कमरा बदल देना चाहिए आप इनको ऐसी अस्विधा में कैसे रख सकते हैं ब्रहसपती ने कहा ये एक ऐसी गंद है जो मेरे साथ ही आतरा करती है महराज ये मुझे पसंद है शिव ने कहा दक्ष चकित था उसके मुख ने इस विकरशन को चुपाने का कोई प्रियास नहीं किया लेकिन जिल्द ही वो अपने पुराने सवरूप में आ गया विग ने डालने के लिए शमा करें प्रभू, दक्ष ने कहा, उसके मुस्कराहट वापस लौट चुकी थी, मैंने सोचा कि मैं आपको सूचित कर दू कि मैं और मेरा परिवार विश्राम ग्रह में पहुच चुके हैं, ये तो आपका बड़पन है महराज, शिव ने आपचार तैयार हुआ जो उसके मन को चंचल करना था, आपका सुम्रस के बारे में क्या सोचना है प्रभू, क्या ये सचमें दिवों का पेया है, जी हां महराज, ये अवश्य ही चमतकारिक पेया प्रतीत होता है, ये हमारी सभिता का आधार है, दक्ष ने कहना जारी रखा था, जब एक बार आप हमारी इस धरती की यातरा पूर्ण करेंगे, तब आपको हमारे जीवन जीने के अच्छे धंग का ग्यान होगा, मुझे पूरा विश्वास है कि इसकी रख्षा करने के लिए आप अपने हिर्दय में कुछ न कुछ अवश्य प्राप्त करेंगे, महराज मैं त इसके बारे में मुझे कुछ निश्चित नहीं है, वो ये है कि मैं क्या कर पाऊंगा, आपकी सभिता अत्यधिक प्रगति कर चुकी है और मैं एक साधरान कभीले वाला हूँ, आस्था एक बहुत ही शक्तिशाली अस्त्र होता है प्रभू, दक्ष ने कहा, उसके हाथ निव अस्थिति का प्रभाव देखेंगे, तो आप अवश्य ही जान जाएंगी कि आप क्या कर सकते हैं, शिव ने दक्ष के बाल को जैसे विश्वास के विरुद्द विवात करना छोड़ दिया, ब्रहस्पति ने शिव को रहत पहुचाने से पूर्व उसे आँखों से संकेत कि महराज शिर्थ ठके हुए से प्रतीत होते हैं, आज उनके लिए बहुत लंबा दिन था, संभवता अब उन्हें आराम करना चाहिए, और हम कल पुना मिल सकते हैं, दक्ष मुस्कुराया, संभवता आप सही है ब्रहस्पति, आपको परशान करने के लिए मुझे छमा करें प जबाई और कनकला ब्रहस्पति आवं, परवतेश्वर थे, उसके दाही नहीं योडि एक खाली कुर्सी रखी हुई थी नीलकंट के लिए, सती ने सोचा, उसका खाली कुर्सी कीवगल बहुत रखार कर deberशा संदोश किया था, सती समस्ते वैवस्था का भार उठाया था, ऑ ले ली थी स्वात बढ़ाने वाले कुल्हडों या मिट्टी की प्यालियों की जगा चांदी के गिलासों ने ले ली थी उसने सोचा कि उसके पिता नाश्ते के दौरान मुलाकात के लिए कुछ अधिक ही आशानवित थे उसने देखा था कि वे उन कई तथा कथित नीलकंठे स से आस लगाए हुए थे वे सभी चमतकारिक व्यक्तिक कप्टी निकले थे उसने आशा की थी कि उसके पिता को एक बार फिर उसी निराशा का सामदा ना करना पड़े धिनोरा पीटने वाले ने शिव एम नंदी के आने की घोशना की जैसे ही दक्ष भक्तिभाव से प्रभु दक्ष ने मेज के चारों तरफ बैठे विक्तिकी और संकेत कर उनका परिचे देती हुए कहा कनकला ब्रहस्पती परवितेश्वर को तो आप जानते ही है वो दाहिनी और मेरी पतनी रानी वीरिनी है शिव नम्रता से मुस्कुराया जब उसने वीरिनी के आपचार राजकुमारी सती शिव ने जब अपने जीवन को अपनी और घूमते देखा तो एक बार की उसे लगा कि उसकी सांस रुख गई थी उसके दिल की धड़कन अत्यधिक तीवर गती से लयात्मक हो चुगी थी वो दावे के साथ कह सकता था कि उसे इस विश्व की सबसे अधि अधा जनक शांती च्हाई हुई थी सिवाए उस ध्वनी के जो सती के हाथ से एक बर पुना गिलास के छूटने से फर्श पर गूंज रही थी उस जहनाहट की ध्वनी ने कुछ पल के लिए सती की स्थिर दृष्टी में विग्ण डाला उसने अतिमानवी प्रयासों से अप अत्मा भी वही कर रही थी दक्ष ने उस हत्प्रभ हुए युगल जोड़े को आनंदातिरेक से देखा वो उस निर्देशक की भाती था जिसने अपने नाटक का प्रदर्शन उसी तरह का देखा था जैसे कि वो अपेक्षा कर रहा था नंदी शिव के पीछे खड़ा था जो सती के मुख के भाव को देख सकता था सहसा उसे सब कुछ स्पष्ट हो चुगा था निरतिका अभ्यास विकर्म सपर्श शुद्धी करण और प्रभु का विशाद यदि पी उसे आंशिक रोप से डर भी लग रहा था किन्तों उसने सोच लिया था कि उसे क्या करना था यदि प्रभु की यही इच्छा थी तो वो उनकी इस इच्छा की पूर्ती के लिए कुछ भी करेगा ब्राजपती ने उस युगल जोड़े को खाली निगाहों से गूरा वो अनपेक्षित परस्थिती से होने वाले परिणामों के बारे में गहरी सोच में था को थोड़ा भी ना चुपाते हुए आरुची से देखा जो कुछ हो रहा था वो अनुचित था अनैतिक और उससे भी अधिक अवैद प्रभु दक्षि ने अपनी दाई और पड़ी खाली कुरसी के और इशारा कर कहा कृप्य अपना स्थान ग्रहन करें और हम प्रारंब कर शिव ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी उसने दक्ष के शब्दों को सुना नहीं था वो उस जगत में था जहां मातर एक ही धोनी थी जो सती की गहरी सांसों के सामन जिससे पूर्ण संगीत से आ रही थी ये एक ऐसी धोनी थी जिस पर वो आनंद पूरवक अगले साथ जन्म करें प्रभू दक्ष ने कहा जी हां निसंदे महराज शर्मिंदगी से अपनी दृष्टी बचाते हुए शिव ने कहा जब शिव बैठ गया तो भोजन परोसा गया मेलोहा वासियों का या एक सुन्दर एवं साधारान विंजन था जो वो सुबह के नाश्टे में पसंद कर तया प्रभू दे रहे चावल एम कुछ दालो को उबाल कर उसे गाडी ढंग से घोंड दा जाता था इसके छोटे छोटे हिस्से केले के पतों में लपेटकर उसे बेलनाकार गोलाकार फलक में भाप से पकाया जा था एक हाध्द पदार्थ केले के पत्दे में लिपटा हु शिव से पूछा, जो अपनी सांसों में इच्छे द्रोप से कुछ शान दिला पाई थे, लगता तो ऐसा ही है, ठिठोली की हसी के साथ शिव ने उत्तर दिया, प्रभावित हुई, सती ने इस प्रशन का उत्तर अभिमान से उठू ही भौहों से दिया, उसका मुखोटा वाप समाप्त हो जाएगी, इसके बावजूद हमें यहां ब्रहस्पती के साथ समिक्षा करने के लिए दो दिन तक रुखना पड़ेगा, वीरिनी और सती को यहां रखने का कोई अर्थ नहीं है, क्योंकि अनावश्यक ही इतना समय उनके लिए उबाव होगा, धन निवाद ब्रहस्पती ने बनावटी हसी के साथ कहा, मंदार पर राजसी परिवार का जो विश्वास आपने दिखाया है, वो अत्यंती उत्साह वर्दक है, मेज पर बैठे सभी लोगों की हसी छूड़ गई, दक्ष ने भी अपनी विशाल हिर्दरता के भावों को दिखाते हुए ह आप जानते हैं मेरे कहने का ताथ परे क्या था ब्रहस्पती, दक्ष ने अपना सिर हिलाते हुए कहा, शिव के और मुड़कर उन्हों ने कहा, जो मुझे पता है प्रभू, आप कल प्राता देवगिरी के लिए प्रस्थान करने वाले हैं, मेरे विचार से ये अच्छा रह पहरा था कि उसे डरने की कोई आवशकता नहीं थे, उसने अपने 85 वर्ष एक विकर मिस्तरी के रूप में बिताए थे, और इन वर्षों में उसने नियमक और उलंगन कभी नहीं किया था, उसके पास इतना आत्मनियंत्रण था, कि वो जान सकती थी कि क्या सही था और क्या शिव के पास वैसी कोई सोच नहीं थी, उसने इस पश्ट रूप से प्रसंद होकर कहा, मेरे विचार से ये बहुत ही अच्छा सुझाव है महाराज, नंदी और मैं दोनों महारानियों के साथ देवगिरी तक एक साथ यात्रा कर सकते हैं, तो फिर ठीक है, दक्ष ने प्रक शित्र नियुक्ति हे तो तयारी में लगा हुआ है, साथ ही मंदार परवत पर जो दल है वो किसी भी परिस्थिती में हटाया नहीं जा सकता है, हमारे पास दो काफिलों के लिए परियाप्त सैनिक नहीं है, संभावता यदि हम सभी लोग एक साथ परसों ही आत्रा करें तो गरपे आप सारी विवस्था कर दें, परवतेश्वर आप रसनता से अपने विचारों में हो गया और शिव एवं सती पुना एक दूसरे से फुसपुसा कर बाते करने लगे, आप शुद्धी करण के लिए गए हैं ना, सती ने गंभीरता से पूछा, हाँ, शिव ने कहा, और वो उससे जोट नहीं बूलना चाहता था, लेकिन मेरा मानना है कि ये शुद्धी करण की अवधारना बिल्कुल ही वाहियात है, शिव ने फुसपुसा कर कहा, दरसल ये विकर्म की अवधारना ही पूरी तरह से गलत है, मेरा विचार है कि मिलूहा में कुछ चीजों में से ये एक चीज है जो उचित नहीं है और इसमें बदलाव लाना चाहिए, सती ने शिव को दरश्टी उठा कर देखा, उसका चेहरा भाव ही वेहीन था, शिव ने उसके आँखों में घूर कर देखा ताकि उसके मन में क्या चल रहा था उसे समझ सके, लेकिन उसे केवल खा का प्रारमता जब शिव वीरिनी सती और नंदी ने सो अरिष्ट नेमियों के साथ देवगिरी के लिए प्रस्थान किया था, दक्ष परवतेश्वर एमम कनकला विश्राम ग्रह के बाहर उन्हें विदा करने के लिए खड़े थे, ब्रहस्पती को किसी प्रियों के कारण महा जाना पड़ा था, सभी यात्रियों को एक ही बग्गी में बैठना पड़ा क्योंकि दिशा निर्देशों के निसार कोई काफिला जब समराठ को लेकर चलता था, तो चार बग्गियां प्रथक से रखना अनिवार था, चुकि राजिस्री सवारी पांच बग्गियों में आ दिया था, बग्गी के अंदर एक आराम दायक सेज पर बैठी हुई सती ने देखा कि शिव पुना अपना गुलूबंद गले पर लगाए हुए था, उसने पूछा, आप अपना गला हमेशे ढखकर क्यों रखते हैं, जब कोई ये मेरा नीला गला देखता है, तो वो कुछ अधिक ही ध्यान देने लगता है, और उससे मैं बहुत ही असुईधा जनक महसूस करता हूँ, शिव ने उत्तर दिया, कि तो आपको तो इसका अभ्यस्त होना पड़ेगा, ये नीला गला अद्रश नहीं हो जाएगा, सच है, लेकिन जब तक मैं अभ्यस्त नहीं हो जाता है ये गुलूबंद मिरा कवच है, शिव ने मुस्कुराहट के साथ उत्तर दिया, जैसे ही काफिले ने प्रिस्थान किया तो परवतेश्वर और कनकला दक्ष के पास गए, आपको उस विक्ति में इतनी आस्था क्यों है महराच, परवतेश्वर ने दक्ष से पूछा, उसने विक्ति को वो कारे दिया जाता है, जिसके लिए वो सक्षम हो, उसमें वो कारे करने की योगिता हो और वो हमारी विवस्था द्वारा प्रसिक्षित हो, हम युद्ध की इस्थिती में हैं परवतेश्वर, दक्ष ने उत्तर दिया, एक अगोशित युद्ध, किन्तो नियम काम नहीं कर रहे हैं, हमें चमतकार क्यावशकता है, किसी आकस्मिक लाप का पहला नियम है कि चमतकार तब ही संबभ होता है, जब राश्च्ट्री नियमों को भूल जाए और आस्था रखें, मेरी नील कंठ में आस्था है, और उसी प्रकार हमारे लोगों में भी, कि प्रवतेश्वर ने पूचा और आप वास्तों में चाहते हैं वो रक्षक केवल अपनी कामुक्ता के कारण हमारी साहता करने का निर्णले ये कामुक्ता नहीं है परवतेश्वर एवं कनकला दक्ष की पृतिक्रिया पर स्तब्ध होकर चुप हो गये आपको मैं किस प्रकार का पिता दिखाई देता हूं दक्ष ने कहा आपको लगता है कि मैं इस प्रकार अपनी पुत्री का प्रियोक करूंगा संभाव है कि वो प्रभु के संग सुविधा एवं प्रसनिता प्राप्त कर ले उसने पहले से ही बहुत दुख जहेल रखा है मैं उसे खुश देखना चा स्वद्वीप के निवासियों को हम हमारी जीवन शैली की सुविधाओं का लाप्रदान करें एक आम स्वद्वीप वासी इसके लिए हमारा आभारी रहेगा कि दुचंद्रवंशी शासक अपनी सारी शक्ति से और हर प्रकार से हमें रुकने का प्रियास करेंगे वे हमारा स सचमुच ये लगता है कि प्रभु हमारे साथ होंगे क्योंकि वे आपके पुत्री से प्रेम करते हैं कनक्ला ने पूछा आपने मुख्य बिंदू को नहीं समझा प्रभु को हमारे पक्ष में करने के आवश्यक्ता नहीं है दक्ष ने कहा वे तो पहले से ही हमारी ओर हैं हम एक महान सभ्यता हैं हम चाहे परिपूर्ण एवं सरवता आदर्श नहों किन्तों महान तो हैं ही इसे नहीं देखने वाला कोई अंधा ही होगा नीलकंट को हमारा नेत्रत्व करने के लिए मात्र स्वयम में विश्वास एवं प्रेड़ना के आवशकता है जब वे सती के प्रभावित करने की तीव्र इच्छा मुझे देखिए मैंने अपने पिता को प्रेम किया euka उनको प्रभावित करनेकी मेरे इक्छा आज भी मुझे कुछ करने के लिए प्रिरित निदन के बाद भी मैं कुछ ऐसा करना चाहता हूं कि उन्हें गर्व महसूस हो ये मुझे मेरे उस प्रारब्द के और प्रिरित कर रहा है जो एक समराठ होने के नाते समस्त भारतवर्ष में सूर्यमंशियों के जीवन के विश्युद ढगो को पुना इस्थाफित करें और जिम नीलकंट में ये इच्छा बलवती होगी कि सती उन पर गर् कनकला ने पूछा जैसे कि उसका पती सारा समय उसके साथ ही बिताए मुझे मेरी पुत्री के बारे में पता है दक्ष ने पूरे आत्मिश्वास से उत्तर दिया मुझे ये भी पता है कि उसे प्रभावित कैसे किया जा सकता है ये बहुत ही दिल्चस्प विचार है महराज क कि आपको पता नहीं है वैसे तो मेरे जीवन का सबसे शक्तिशाली संबल मेरी ये इच्छा है कि मेरी सास के उठने से पहले ही मैं घर से बाहर निकल जाओं दक्षयम कनकला दोनों ही जोर से ठाका लगाए परवतेश्वर को इसमें हसने वाली कोई बात नहीं लगी मुझे शम में मुस्कान लिए हुए दक्ष ने कहा एक इस्त्री के जीवन में सबसे अधिक शक्तिशाली संबल होता है सराहना प्रेम और सम्मान कनकला मुस्कुराई और उसने सहमती में सिरह लाया उसके समराट सचमुछी मानविये भावों को समझते हैं अध्याय दस फरदार व्यक् भगी को एक मिनट रोकने का अनुरोद किया उस परवत के उपकारों के लिए वीरिनी सती शिव और नंदी ने नीचे उतरकर खुटनों के बाल बैटकर चोटी सी पूजा की भैबीत कर देने वाले दाड़ी मूचों वाला पट्टी बंधा हुआ साट साल का विक्ति अरिश कर अधिपती को देखा और सहमती में सिर हिला कर खड़ी हो गई सती शिव और नंदी ने उनका अनुसरण किया यह वही है विश्व द्विम्न ने दूर्बीन को नीचे रखते हुए अपने स्वामी की और देखकर कहा पल्टन सुरक्षित दूरी पर काफिले से छुपी हु इवं पत्तियों का एक प्रभावी कवच था हां उस फंदार विक्ति ने कहा और उसने शिव के सुगठित मानसर शरीर पर निगाह जमा दी बिना दूर्बीन के भी उसको यह संदेह नहीं था कि यह वही विक्ति था जिसने ब्रह्मा के मंदिर में कुछ सप्ता पहले ही स्वामी उस पर नजर रखना यह वही आदमी है जिसने पिछला आकरमण विफल कर दिया था विश्वधियम्न कहना चाहता था कि पिछला प्रयास इसलिए विफल हुआ था क्योंकि वह अनियोजित था जाती चिन वहीन आदमी की उपस्थिती की भूमी का बहुत कम थी श्वधियम्न ने अपने विचारों को अपने पास ही रखने की बुद्धिमानी की संभावता आकरमण करने से पहले हम लोगों को इनका पीछा एक घंटे तक करना चाहिए स्वामी वह अरिश्टिनेमी की अतरित सहायता से सुरक्षित दूरी होगी हम लोग इसे जल्दी से समाप्त करके रानी को बता सकते हैं कि गुप्तिचर की सूचना सही थी नहीं जब तक वे मंदार परवत से आधा दिन की दूरी तक नहीं पहुँच जाते तब तक हम लोग कुछ घंटे और प्रतिक्षा करेंगे उनकी नई बग्यों में कुछ ऐसी व्यवस्था है कि वे आ और याद रखो मैं चाहता हूँ कि ये जल्द समाप्त हो जाए फरदार विक्ति ने आगे कहा हम जितना अधिक समय लेंगे उतने ही अधिक लोग घायल होंगे जी हाँ स्वामी मध्यान भोजन के लिए जब काफिला रुका तो आधी दूरी तै की जा चुकी थी और तीसरे प्रहर का प्रारंब हो चुका था यहाँ पर जंगल को काफी दूरी तक कार दिया गया था जिसके कारण अचानक आकरमण का अवसर नहीं था महरानी की नौकरानियों ने शेगरता से भोजन बाहर निकाला और उस खुले एवं साफ किये हुए इस थल के मद में उन्हें गर्म करना प्रारंब कर दिया राजिसी दल एवं शिव काफिले के प्रारंब में देवगिरी की दिशा में बैठे हुए थे भबरवे पीछे की और एक उची जगा पर खड़ा था और अपनी चील की दृष्टी से चारो और चौकरना होकर देख रहा था राजिसी दल के अलावा आधे अरिश्टने में की सैनिक भी भोजन करने के लिए बैठ गये थे जबकि शेष सावधानी से पहरे पर लगे थे शेव अपनी थाली में दूसरी बार भात लेने ही वाला था कि उसने सड़क से कुछ दूरी पर टहनी की चटकने की आवाज सुनी मद्य में ही रुकर उसने ध्यान से पुरा सुनने की कोशिश की अब कोई आवाज नहीं थी उसकी सहज बुद्धी ने कहा कि कोई आखेटक जीव होगा जिसे लगा होगा कि उससे गलती हो गई है तो वो शान्त हो गया हो शिव ने सती की और देखा, ये देखने के लिए कि उसने सुना है अत्वा नहीं वो भी सड़क की और ध्यान लगा कर देख रही थी एक हलकी सी चेर मराहट हुई जैसे ही टहनी के उपर से पाउं हटा और उस पर दबाव हलका हो गया केवल ध्यान लगाकर सुनने वालों के अलावा ये एक सामाने लोगों को पता चलने वाला नहीं था शिव ने ततकाल ही अपनी धाली रग दी उसने तलवार निकाली और धाल को पीठ पर लगा लिया भब्रवे ने शिव को देखा तो उसने भी अपनी तलवार निकाल लिया और साथ ही वो अपने सैनिकों को जल्दी जल्दी संकेत देने लगा कि वे भी वैसा ही करें सती और नंदी कुछी छण में युद्ध के लिए तयार थे और अपनी पारंपरी युद्ध शैले में आ चुके थे सती ने बीना मुड़े ही वीरिनी को फुस्पसा कर कहा माता जी किर्पया बग्गी में चली जाएए और बंद कर लीजे अपने साथ नौकरानियों को भी ले जाएए कि तो पहले अश्वों को बग्गी से अलग करवा लीजे हम लोग पीछे हटने वाले नहीं है और हम शत्रूओ दोरा आपका अपहरन भी नहीं चाहते तुमा जाओ सती वीरीनी ने आगरह किया और इसमध नौकरानियों ने बग्गी का द्वार खोल दिया नहीं मैं यहीं रुक रही हूँ कृपया शीगरता से जाएए हमारे पास संभवता आधिक समय नहीं है वीरीनी तेजी से बग्गी में चली गई नौकरानियों ने तुरंत अंदर जाकर उसका द्वार अंदर से बंद कर लिया कुछ दूरी पर भबरव्य ने धीमे स्वर में अपने सायक से कहा मुझे इनकी चाल का पता है मैंने इन कायरों को दक्ष्ण की सीमा पर देखा है ये एक आत्म घाती दस्ता पहले भेजेंगे और ऐसा प्रतीत करवाएंगे कि वे पीछे हट रहे हैं और उसके बाद दुबारा आक्रमन कर देंगे मैं हानियों के बारे में परवार नहीं करता हम लोग इनके दोगले लोगों का पीछा करेंगे और एक-एक को नश्ट कर देंगे ये लोग अरिष्टनेमी से भिरने आये हैं उन्हें इसकी कीमत चुकानी ही पड़ेगी इस मध्य शिव सती की ओर मुड़ा और सावधानी से खुसपसा कर बोला मेरा विचार है कि वे अवश्य ही किसी उच्ची लक्ष की इच्छा में होंगे राजसी परिवार से महतुपोर और कुछ नहीं हो सकता क्या आप सोचती हैं कि आपको बग्गी में प्रतीक्षा करनी चाहिए सती के आखे आश्चरे से शिव की और बर्ची की तरह उठी उसके मुख से हलका सा दर्द का भाव आने के बाद चमाकाई मैं संघर्ष करूँगी ये समझती क्यों नहीं है मैंने जो कहा वो पूरी तरह से तार्गिक है शत्रू के मुख्य लक्ष को प्राप्त करना कठिन बना दो तो वे युद्ध करने की इच्छा खो बैठते हैं शिव ने इन खयालों को अपने मन से निकाल दिया और सड़क पर ध्यान के इंद्रित करने लगा समूचे काफिले ने अपनी धमनियों को तनाव पूर्ण कर लिया था ताकि शत्रू को आगे बढ़ने की ध्वनी को ध्यान से सुन सके बिगहात लगा कर आकरमन होने की दिशा के लिए पूरी तरह से तयार थे अब उनके शत्रों की बारिती कि वे पहला करें जैसे ही उन्होंने सोचा कि ये जूटी शंका थी कि तभी नीचे की सड़क की और से शंक ध्वनी गुंजी मंदार परवत की उन शिव पूछे मुड़ा लेकिन वो आगे नहीं बढ़ा जो कोई भी ध्वनी कर रहा था वो बहुत तेजी से भागता आ रहा था शिव उसकुल अहल पूण ध्वनी को पहचान नहीं पाया हाला कि दक्षडी सीमा के अरिश्टने में को पता चल गया था कि वो क्या था ये ध्वनी नाग ध्वनी शंक की थी नागाओ के आकमर की घुशना के लिए ये बजाया गया था यद्दे भी भबरवी युद्ध करने के लिए अपने धैरे को रहा था तथा भी वो युद्ध संचालन के मान के प्रक्रिया को भूला नहीं था उसने एक सहायक को आग्या दी जो भाग कर बगई के पास गया उसने एक लाल रंग के बकसे को बाहर निकाला जो नीचे से बंद था उसने उस पर ठोकर मारी तो वो खुल गया उसके बाद उसने बगल में रखे एक बटन को दुबाया उस बकसे में से एक बेलनाकार चिमनी तरह की सनरशना लगवा 25 फीट सीधे उपर खड़ी हो गई उस चिमनी ने ये सुनिश्चित किया कि जो धुआ उसमें से निकले वो सगन जंगल में खोना जाए और देवगिरी एवा मंदार परवत के पहरे दारों द्वारा देख लिया जाए सैनिक ने एक आग लगी हुई लकड़ी से आग को उस बकसे में सबसे अंतिम खाचे में डाल दिया लाल रंग का धुआ चिमनी से निकलने लगा जो इस बात का प्रतीक था कि उच्चिस्तर का खत्रा था मदद छे घंटे दूर थी चार यदी जिधर से सहायता आने वाली थी वो सड़क पक्की थी भब्रव संखर्ष को अधिक देर चलने नहीं देना चाहता था वो चाहता था कि जब तक सहायता पहुँचे उससे पहले ही प्रतेग नागा और चंदरवन्शों का सफाया हो जाए उसके बाद मंदार परवत की ओर जाने वाली सड़क की ओर से आकरमण प्रारम हो गया चंदरवन्शों के एक छोटे दस सैनिकों के दल ने अरिश्टनेमियों पर धावा बोल दिया एक सैनिक नागा शंख पकड़े हुए था और जोर जोर से फूक रहा था उसमें से एक व्यक्ति ने अपना पूरा सिर एवं माथा कपड़े से ढख रखा था मात्र आख के लिए एक कटे हुए हिस्से को छोड़ कर वो नागा था शिव एक जगा इस्थिर रहा वो देख पा रहा था कि संघर्ष काफिले के अंत में तीवरता से चल रहा था चंद्रवंशी केवल दस थे अरिशनेमियों को मदद के आशकता नहीं थी उसने सती और नंदी को संकेत दिया कि वे जहां हैं वहीं रहे सती सहमत थी कि कि वो भी यही आशकर रही थी आकरमन चल बलवाला होने वाला था संघर्ष छोटा और उग्रथा चंद्रवंशी सैनिक कुरूरता पूरवक लड़े लेकिन वे संख्या में कम थे जैसी कि भबरवे ने आशकी थी बेच्छन भर में ही मुड़े और तेजी से भागने लगे उनका पीछा करो सभी को मा डालो भबरवे चिलाया अरिष्टनेमी अपने अधिपती के पीछे भागते हुए चंद्रवंशी का पीछा करने के उद्देश से भागे अधिकतर लोगों ने शिव के चिला कर कहने को नहीं सुना नहीं यहीं रुको उनका पीछा मत करो उस समय तक कुछ अरिष्टनेमी सेनिकों ने शिव को सुन लिया लेकिन अधिकतर सेनिक चंद्रवंशी के पीछे भागते चले गए सती नंदी और 25 सेनिकों के साथ शिव उस मैदान में छूड गया शिव देवगिरी की और जाने वली सडक की और भूमा उस दिशा में जिधर से टहनी के चटकने की आवाज आई थी वो दुबारा शेश बचे अरिष्टनेमी सेनिकों की और मुडा अपने पीछे की और संकेत देकर धैर एवम शानती से बोला असली आकरमण इधर से होने वाला है चार-चार की कसी हुई बनावट में उस दिशा की तैयारी की दशा में रहो हमें उनको लगवग पांस से दस मिनिट तक रोके रखना है बाकी के सेनिक तब तक वापस आ जाएंगे जब उन्हें मालूम पड़ेगा कि उधर कोई और चंदरवनशी संघर्ष करने के लिए नहीं है अरिशनेमियों ने शिव को देखा और सहमती में सिर्ह लाया वे युद्ध से कठोर बन चुके सेनिक थे उन्हें मातर एक सपष्ट बुद्धी वाला इवम शांत सेनापती चाहिए था जो जानता था कि उसे क्या करना चाहिए था इसके सिवा और कुछ नहीं विशीग रही उस बनावट में आ गए जो शिव ने बताई थी और प्रतिक्षा करने लगे उसके बाद असली आकरमण प्रारम हुआ चालीस चंद्रवंशी सैनिक फणदार विक्ति के नेतरत्व में पेडों के पीछे से प्रकट हुए में धीरे धीरे सूर्वंशी काफिले की और बढ़ रहे थे संख्या में कम होने के कारण अरिष्णे में शत्रों के निकट आने के प्रतिक्षा में स्थिर रहे राचकुमारी को हमें दे दो और हम यहां से चले जाएंगे उस फड़दार विक्ति ने कहा हमारा आवश्यक खून भाना नहीं चाहते हैं यह वही प्रह्मा मंदिर वाला जोकर है उसका पहनावा तो विचित्र है लेकिन वो लड़ाई अच्छी करता है हम भी रक्तपात नहीं चाते हैं शिव ने कहा शांती से चले जाओ और हम वचन देते हैं कि तुम लोगों को प्राणदान मिलेगा अरे जंगली गवार वो तो तुम हो जो मृत्यों के मुख में पहुचे हुए हो उस फरदार विक्ति ने कहा वो अपने स्वर के बज़ाए अपनी मुद्राओं से करोद दर्शा रहा था उसकी आवाज भायाना करोब से शांत रही थी शीब ने देखा कि भूरी पगड़ी पहने अधिकारी फरदार विक्ति को उतावले पन में देख रहा था पदस्तों में मतमेद मैं तो केवल एक चहरा देख रहा हूँ जो एक मुर्ख मुखोटा है और जो बहुत जल्द ही तुम्हारे दैनिये गले के नीचे लटका मिलेगा साथ ही अपने उस बिना दिमाग वाले सहायक से कहो कि वो अपनी सामरी की योजना को छोड़े नहीं फरदार विक्ति फिर भी शांत रहा उसने विश्व दिम्न की और देखा तक नहीं लानत है या आदमी तो कुछ अधी की सही निकला ये अंतिम चेतावनी है जंगली आदमी उस फरदार विक्ति ने पुना दोराया उसे इसी वक्त हमारे हावाले कर दो सती को अचानक ही खयाल आया तो वो बग्गी की और मुड़ी और उसने चीक कर कहा माता जी नया आपात कालिन शंक सामने के लोहे के जाल के पास है उसे अभी इसी समय बजाईए मदद के लिए एक तीवर आग्रह बग्गी से गौँच पड़ा भबरवे उसके सैनिकों को मदद के लिए बुला लिया गया था फरदार विक्ति ने मन ही मन बुरा भला कहा क्योंकि उसे एहसास हो चुका था कि उसके सुवसर को समाप्त कर दिया गया था उसके पास इस अभियान को पूरा करने के लिए बहुत कम समय बचा था बाकी के सुर्वन्शी जल्दी ही वापस आ जाएंगे आक्रमार अरिशनेमी अपनी अपनी जगों पर स्थिर बने रहे स्थिर बने रहो शिव ने कहा उनके लिए प्रतीक्षा करो तुम लोगों को बस कुछ समय बिताना है राजकुमारी को सुरक्षित रखो हमारे मित्र बहुत जल्द ही हमारे साथ होंगे जब चंद्रवंशी और करीब आ गये तो अचानक की सती ने उनके घेरे को तोड़ते हुए फरदार वाले व्यक्ति पर धावा बोल दिया सती के इस अचानक आक्रमार ने चंद्रवंशीों के आक्रमार को धेमा कर दिया अरिशनेमियों के लिए कोई विकल्प नहीं था उन्होंने चंद्रवंशी पर क्रूर बागों की तरह आकरमण कर दिया शिव ने तेजी से सती के दाहिनी और कदम बढ़ाया ताकि उस और कोई हमला ना होने पाई क्योंकि विश्व दिम्न आगे बढ़ता हुआ खतरनाग धंग से सती के निकटा चुका था विश्व दिम्न ने अपनी तलवार लहराई ताकि शिव को अपने रास्ते में ना आने दे ले लेकिन शिव इतनी तेजी से उस और गया कि विश्व दिम्न स्वयम ही असंतुलित हो गया शिव ने बड़ी आसानी से उसका वार बचाया और अपनी धाल से धकेल कर अपने साथियों के पास पहुँचा दिया इस मध्य नंदी सती के बाई और चला गया था ताकि जो चंदरबंशी उधर से आकरमण कर रहे थे उन्हें रोक सके इस मध्य सती उस फड़दार विक्ति पर तीवरता से आघात करती जा रही थी उस फड़दार विक्ति को देखकर ऐसा प्रतीत हो रहा था कि उसकी मंशा केवल अपनी रक्षा करने की थी ना कि प्रती उत्तर देने की वो उसे जीवित एवं बिना हानी पहुचाए ले जाना चाहता था शिव ने विश्वदम्न के कंधे ही आर पार एक बरवरता पुर्वा घाव लगाया क्योंकि उसने अपना कंधा खुला छोड़ दिया था मूँ बनाते हुए विश्वदम्न ने अपनी धाल को उठा कर शिव के दूसरे वार्स को बचा लिया उसी मुद्रा से विश्वदम्न ने अपने तलवार वाले हाथ को उठाते हुए शिव के धाड़ पर वार किया शिव ने तुरंथे अपनी धाल नीचे कर अपने को बचाने का प्रयास किया लेकिन वो उतनी तेजी से नहीं हो सका विश्वदिम्ने ने शिव के सीने पर चीरा लगाते हुए घाव लगा दिया पीछे हड़ते हुए एवं उचल कर दाहिनी उर जाते हुए शिव ने अपनी तलवार को तेजी से घोपने वाले तरीके से नीचे किया तो विश्विदम्ने ने फुर्ती से अपनी ढाल नीचे कर उसका वार बचा लिया लेकिन शिव की गैर पारम पर एक शैली ने उसे आवेवस्थित कर दिया वो लड़कडा कर पीछे हड़ गया और उसे महसूस हो गया था कि शिव अक्यन थी कुशल तरवार बास था ये बहुत ही लंबी एवं कठिन जुगलबंदी होने वाली थी नंदी ने एक चंदरवंशी सैनिक को मौत की घाट उतार दिया था क्योंकि उसने नियमों का उलंगन किया था और कमर के नीचे वार कर नंदी की जांग पर तीखा घाव लगा दिया था रक्त की धार के तेजी से बहने के बावजुन नंदी एक दूसरे सैनिक से भायानक युद्ध कर रहा था जिसने बाई और से उस पर धावा बोल दिया था चंदरवंशी ने अपने ढ़ाल को नंदी की घायल जांग पर जोर से दे मारा जिससे नंदी लड़कडा कर गिर पड़ा था चंदरवंशी ने सोचा कि अब तक तो उसका काम तमाम हो ही गया वो अपनी तलवार को दोनों हाथों से उठा कर उसे नीचे करने ही वाला था कि अचानक ही एक और वक्र रूप से घूमते हुए गिर गया जैसे कि किसी अत्यधिक बल ने उसे गिरा दिया हो जैसे ही वो गिरा तो दंदी ने देखा कि एक चाकू उस चंदरवन्शी की पीट में गहरा घूपा हुआ था उपर देखने पर उसने देखा कि शिव का भाया हाथ उस चाकू को फेकने के बाद बहुत ही मधुर ढंग से वकराकार होते हुए नीचे आ रहा था दाही ने हाथ से शिव ने विशुदम के करूर काटने वाले आगहात को बचाया जैसे ही नंदी किसी तरह से अपने पैरों पर खड़ा हुआ तो शिव ने पीछे से ढाल को पुना आगे कर लिया फरदार वेक्ति को पता था कि वो बहुत समय ले रहे थे बाकी बचे अरिश्टने वी बहुत जल्दी वापस आ जाने वारे थे उसने सती के सिर के पीछे जाने का प्रयतने किया ताकि वो उसे अचेत कर सके किन्तु वो बहुत सचेत एवं तीवर गती वाली थी वो बाई और जाकर अपने शुत्रू का सामना करने को तयार थी अपने अंगवस्त्रम में छुपे हुए चाकू को बाएं हाथ से निकाल कर उसने फरदार वेक्ति के विशालकाय उदर को काड़ते हुए चला दिया चाकू ने उसके लबादे को काड़ दिया लेकि नीचे पहने कवच के कारण उसका प्रभाव रुख गया इस समय हमारा पहला करतव है कि हम राजशाही परिवार की सुरक्षा सुनिश्चित करें जिस प्रकार उस विदेशी ने संघर्श किया था उसे देखकर भबरवे ने शिव को प्रशंसा भरी द्रिश्टे से देखा ना कि उसके नीले गले की कारण जिसके बारे में उसे पता भी नहीं था उसने नमरता से सहमती में सिर हिलाया ये उचित जान पड़ता है विदेशी भबरवे ने अरिश्टनेमी सैनिकों को एक कसे हुए घेरे की बनावट में विवस्थित किया और घायलों को उस घेरे के अंदर ले लिया मरत शरीरों को छुआ नहीं गया कम से कम तीन अरिश्टनेमी सैनिक मारे गए थे और चंदरवन्शियों के नौ सैनिकों के मरत शरीर उस खुली जगा में इधर उधर बिखरे पड़े थे अंतिम सैनिक ने अपने प्राण स्वयम ले लिया क्योंकि वो इतना अधिक घायल हो चुका था कि उसके वहां से भागने की संभावना नहीं थी अच्छा एदा की जीवन देने वाले के आगोश में चले जाएं ना कि शत्रों के हाथ पढ़कर गुपत योजना बनाएं भबरव ये ने सैनिकों को नीचे जुक कर रहने और ढालों को सामने करने का आदेश दिया ताकि तीरों से सुरक्षा हो सके और वे सहायता दल के प्रतीक्षा करने लगे हे इश्वर सती को अपने आगोश में सकती से लेते हुए चिंतित दक्ष ने रोते हुए कहा पाँच सो सैनिकों का राहत दल दूसरे प्रहर के चौथे घंटे में पहुँचा परवतेश्वर की जोखिम के चेतावनी के बाउजित दक्ष ब्रहस्पती और कनकला ने उस काफिरे के साथ चलने का मन बना लिया था सती को अपनी पकड़ से छोड़ते हुए दक्ष फुसफुसाया जब उसकी आँखों से आसू बह निकले तुम घायल नहीं हो कहो नहीं न मैं ठीक हूँ पिताजी सती ने संकोच से कहा बस कुछ खरोच वाले घाव हैं कुछ भी गंभीर नहीं है इसने बहुत ही बहादूरी से सामना किया वीरीनी ने गर्व से चमकते हुए मुक से कहा मेरे विचार से ये एक मा का पक्षपात है सती ने कहा उसका गंभीर सुभाव पुना वापस आ चुका था शिव के और मुड़ते हुँ उसने कहना जारी रखा वे तो शिव थे जिन्होंने आज हमारी रक्षा की है पिताजी इन्होंने चंद्रवंशों की योजना का अनुमान लगा लिया था और सभी छित्रे लोगों को निर्नायक समय पर इखटा किया था ये इन्ही के कारण हुआ कि हम उन्हें परास्त कर सके ओ, मुझे लगता है ये कुछ अधी की दयालू है शिव ने कहा, वो अंतता प्रभावित हो ही गई वो बिल्कुल क्रपालू नहीं है प्रभू प्रकट रूप से आभारी दक्ष ने कहा आपने अपना चापतकार अभी से प्रारंब कर दिया है हमने असल में एक आतंकी आकरमण का करारा उत्तर दिया है आप नहीं जानते ये हमारे लिए कितना महत पूर्ण है लेकिन ये आतंकी हमला नहीं था महराज शिव ने कहा, ये राजकुमारी के अपहरन का एक प्रयास था अपहरन? दक्ष ने पूछा वो फरदार व्यक्ति निश्चित रूप से राजकुमारी को जीवित एवं बिना हानी पहुचाए अपहरन कर ले जाना चाहता था कौन? कौन फरदार व्यक्ति? दक्ष ने चौकरना होकर चिल्दा कर कहा वो नागा था महराज शिव ने दक्ष के वातौनमाद वाली प्रतिक्रिया पर आश्चर करते हुए का मैंने उसे लड़ाई करते देखा है वो बहुत ही अच्छा योधा है वो अपनी चाल में थोड़ा धीमा आवश्य है लेकिन वो बहुत अच्छा लड़ा का है लेकिन जब सती से लड़ाई कर रहा था तो वो प्रयास कर रहा था कि उन्हें कोई नुकसान न पहुँचे दक्ष के चहरे से रंग पूरी तरहा से उतर गया वीरिनी ने एक अजीब चमत के साथ अपने पती की ओर देखा जिसमें भाय एवं गुसे का विचित्र मिश्रण था उनके चहरे के भावों ने शिव को असोविधा जनक बना दिया था जैसे कि वो परिवार के नेजी छड़ों में हस्तक शेप कर रहा हो पिता जी क्या आप ठीक है चिंतित सती ने पूछा दक्षि से कोई प्रतिक्रिया ना सुनकर शिव सती की और मुड़कर बोला संभवता उचित रहेगा कि आप अपने परिवार से अकेले में बात करें यदि आपको बुरा ना लगे तो मैं नंदी एवं अन्य सैनिकों को जाकर देखता हूँ कि उनकी स्थिति कैसी है परवतैश्वर अपने सैनिकों के मद्य भ्रमण कर रहा था वो गायलों का परिक्षण कर रहा था और ये सुनिशित कर रहा था कि उनकी देखभाल एवं उपचार ठीक तरह से हो भवरवे उसके दो कदम पीछे चल रहा था वो उस चंदरवंशी के पास गया जिससे शिव ने मारा था जब वो नंदी की जीवन रक्षा कर रहा था उसने भैसे गुर्रा कर पूछा इस विक्ति की पीठ में छूरा घोपा गया है जी हाँ स्वामी अपना सिर जुकाए भवरवे ने कहा किस ने किया ये किस ने हमारे युद्ध के पवित्र नियमों का उलंगन किया मेरे विचार से उस विदेशी ने स्वामी लेकिन मैंने सुना है कि वो एक अधिपती नंदी को बचाने का प्रयास कर रहा था जिस पर एक चंदरवंशी ने धावा बोल दिया था और वो चंदरवंशी स्वाहिम युद्ध के नियमों का पालन नहीं कर रहा था जिसने नंदी की कमर के नीचे वार किया था परवतेश्वर ने मुर्जाय चेहरे से भवरवे को देखा तो वो डर के मारे गिणगराने के भाव पर दर्शित करने लगा नियम मात्र नियम होते हैं उसने गुर्रा कर कहा यदि आपका शत्रू उनका पालन नहीं करे तब भी उसका अनुपालन किया जाता है जी हाँ स्वामी जाओ जाकर मृत वेक्तियों के अंतिम संसकार की विधिवत तैयारी करो चंदरवंशीयों की भी स्वामी आश्चर चकित भवरव्य ने पूछा लेकिन वे तो आतंकी है वे चाहे आतंकी हो प्रवदेश्वर गुरु आया लेकिन हम सूर्यवंशी है हम लोग प्रभु श्री राम के अनुआई है शत्रू के लिए भी एक उचित आचरान होता है जिसका हम अनुपालन करते हैं चंद्रवंशी भी उचित अंतिम संसकार के अधिकारी है क्या इस पष्ट है जी हाँ स्वामी तुम उस विदेशी को प्रभु की नाम से क्यों संबोधित करते हो नंदी की बगल में लेटी हुए एक घायल अरिशने मी सैनिक ने पूछा नंदी एवं अन्य घायलों के साथ लगोंक आदा गंटा विता कर शिव अभी अभी आया था यदि कोई उन घायलों को अब देखता तो विश्वास करना कठेन होता कि उन्होंने कुछ गंटे पहले ही एक युद्ध लड़ा था वे आनंद से एक दूसरे से बाते कर रहे थे कुछ लोग अपने मित्रों को इस बात पर खिचाई कर रहे थे कि जब संगर्श का प्रारम हुआ था तो वे कैसे प्रलूभब वस्तू के लिए भागे थे छत्रियों की भाषा मैं कहें तो मुर्ट्यों के मुख पर हसी ठुटोली करना ही उनके अदम में साहातेम वीरता का प्रतीक था क्योंकि वे मेरे प्रभू है नंदी ने सरल उत्तर दिया लेकिन वो तो विदेशी है एक जाती चिन विहीन विदेशी अरिशनेमी ने कहा इसमें संदे नहीं है कि वो एक बहादूर युद्धा है लेकिन मिलूहा में कई बहादूर युद्धा है उसके बारे में विशेश क्या है और वो राजसी परिवार के मर्द इतना समय क्योवितीत करता है मैं इसको उत्तर नहीं दे सकता मित्र तुम्हें पता चल जाएगा जब वो समय आएगा अरशनेमी नंदी के और परश्ट ने सूचक दृष्टी से देखा उसके बाद उसने सिर्ण हिलाया और मुस्कुराने लगा वो एक सैनिक था वो केवल जहां और इस समय की चिंता करता था व्यापक परश्ट ने उसके मन में अधिक समय तक घर नहीं बसाता था चाहे जो भी हो मेरे विचार से ये सही समय है कि मैं बता दू कि तुम्हें एक बहादूर विक्ती हो मित्र मैंने तुम्हें गायल अवस्था में लड़ते देखा है तुम्हात्म समरपड शब्द का आर्थ नहीं जानते हो वे एक दूसरे के लिए सुच्छा से जगत से लड़ाई करेंगे वे कभी समान इस्त्री से प्रेम नहीं करेंगे और वे हमेशा एक दूसरे से सच बोलेंगे चाहे कितना ही कड़वा क्यों ना हो सामराजे में अरिष्टनेमी सबसे अधिक आधर पाने वाले विशेश सैनिक थे अरिष्टनेमी किसी को भी भाता तभी बनाने को तयार होते थे जब वे उनकी श्रिणी का युद्धा हो नंदी को पता था कि वो अरिष्टनेमी का भाता नहीं बन सकता था दिलकारी मार कर हसते हुए अपनी नाग को सिकोड कर अरिश्नेमी ने कहा अरिश्नेमी की कंदे पर थपकी लगाते हुए नंदी ठाहा का मार कर हस पड़ा तुम्हारा नाम क्या है मित्र? नंदी ने पूछा कौस्तव अरिश्नेमी ने उत्तर दिया किसी दिन हम दोनों एक साथ मिलकर चंद्रवंशियों की सेना से युद्ध करेंगे मित्र और प्रभुश्री राम की कृपा से इन सभी दोगलों का नाश कर देंगे अगनी देव की सौगंध हम अवश्य करेंगे ये बहुती दिल्चस बात है कि आपने नागाओं के मन को कैसे पढ़ लिया ब्रहसपती ने शिव से कहा उस समय वो शिव के धड़ पर लगे गहरे घाओं को साफ होते और मरहम पट्टी होते देख रहा था शिव ने बल दे कर कहा था कि उसके घाओं को अपचार तभी किया जाए जब अन्य सैनिकों के घाओं के अपचार पूर्ण कर लिये जाए वैसे तो मैं इसकी व्याख्या नहीं कर सकता शिव ने कहा नागा लोग कैसे सोच रहे होंगे वो मुझे बहुत ही प्रकट लग रहा था मैं इसकी व्याख्या कर सकता हूँ क्या सच मैं? क्या? इसकी व्याख्या है कि आप सर्व शक्तिमा ना शब्द है जिसका उचारा नहीं किया जा सकता है ब्राजपती ने अपनी आँखे बड़ी बड़ी गोल गोल करते हुए एवं जादू करने के मुद्रा में एक प्राचीन जादूगर की तरह हाथ उठा कर कहा वो जोर्दार ठाहा का लगा कर हंस पड़े जिससे शिव का शरीर थोड़ा पीछे की और जुग गया सेना के वैदे ने शिव को कड़ी नजर से देखा तो उस पर वो थोड़ा शान्त हो गया और उसने घाओ की देखबाल समाप्त करने दी आईरुवेदिक मलहम लगाने के बाद और उसे औशदी नेम के पत्तों से ढखने के बाद वैदे ने सूती कपड़े से उसकी पट्टी कर दी इसे प्रतेग दूसरे दिन बदलना पड़ेगा विदेशी वैदे ने पट्टी की और संकेत करते हुए कहा देवगीरी में राजशाही वैदे आपके लिए ये कर देगा और एक सब्ता के लिए इसको जल से भीगने ना दे साथ ही सविदी में सोमरस ना ले क्योंकि आप पूरी तरह से इसनान नहीं कर पाएंगे ओ इने सोमरस की आवशकता नहीं है ब्रहसपती ने मस्खरी करते हुए कहा उसने इन पर जितना नुकसान पहुचाना था अब तक पहुचा दिया है शिव और ब्रहसपती बिना रुके फिर से ठाके लगाने लगे तो वैद गुसे में अपना सिर हिलाते हुए वहाँ से चलता बना किन्तु गंभीरता से ये पूछना है कि वे आक पर आकरमण क्यों करेंगे आपने किसी को कोई हानी भी नहीं पहुचाई है ब्रहसपती ने शान्त होते हुए कहा मैं नहीं समझता कि ये आकरमण मुझ पर था मेरा मानना है कि ये आकरमण सती के लिए किया गया था सती? सती क्यों? ये तो और भी विसमेकारी है संभावता ये विशेस रूप से सती के लिए भी नहीं था शिव ने कहा मेरा मानना है कि उनका निशाना राजशाही परिवार था प्राक्मिक निशाना संभावता समराठ थे चू की वे वहाँ नहीं थे तो दूती एक लक्ष के लिए गए अर्थात सती मेरा मानना है उनका मुख्य उद्देश शिथा कि वो किसी राजशाही वेक्ति का अपहरान करे और उसका इस्तेमाल अपने लाब के लिए करे ब्रहसपदी ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी वो चिंतित नजर आया अपने दोनों हाथों को एक दूसरे में जगड़ कर और अपने चेहरे के निकट लाकर उसने गहरी सोच में डूपकर दूर शूर्नि में देखा शिव ने अपनी थैली को टटोला और चिलम निकाल ले उसने सूखे गांजे को उसमें आसावधानी पूर्वक भरा ब्राजपती ने मुड़कर अपने मित्र को देखा और वो जो कर रहा था उससे अपरसन दिखा मैंने इससे पहले कभी नहीं खाशियो और संभावता कहना भी नहीं चाहिये था लेकिन वैसे चुकि आप सुतंतर वेक्ती हो लेकिन मैं आपको मित्र मानता हूँ और मेरा कर्टव है कि मैं आपको सच बताऊ मैंने कर्चप में मिश्र के व्यापारियों को गांजे लेने की आदत में देखा था ये आपके लिए अच्छा नहीं है ब्रहस्पती ने कहा आप गलत है मित्र दरासल ये इस दुनिया में सबसे अच्छी आदत है शिव ने बड़ी मुस्कान के साथ कहा आपको संभवता पता नहीं है शिव इसमें बहुत सारे हानीकारक प्रभाव होते हैं और सबसे अधिक ये आपको अपने अतीद के बारे में सोचने की छमता को कम कर आपकी यादाशत कोहानी पहुचाता है शिव का चेहरा अलाक्षणिक रूफ से गंभीर हो गया उसने ब्रहस्पती को एक मधुर मुसकान के साथ देखा और कहा इसी कारण से तो ये अच्छी आदत है जो इसका पान करता है उस मूर्ख को कभी भी अपने अतीद को भूलने का डर नहीं सताता है शिव ने चिलम को जलाया उसे गहरा कश लिया और बोलना जारी रखा वे नहीं भूलने से डरते हैं ब्रहसपती ने तीर वृता से शिव के मुख को देखा और इस सोच के साथ कि वो कितना बुरा आतीद होगा जिसने उसके मित्र को इस गांजे की लत्की और प्रेरित किया होगा पुस्तक के अध्याय पठन की यात्रा में साथ देने के लिए आप सभी का धन्यवार यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजे अपने मित्रों के साथ शेयर कीजे और चैनल को सब्सक्राइब कीजे अलविदा नमस्कार आप सभी का मोटिवेशन टू रीड में स्वागत है आज हम जिस पुस्तक का सास्वार पठन करने वाले हैं वो शिव रचनत्रई की पहली पुस्तक मेलूहा के मृत्युन्जय है शिव रचनत्रई की ये पहली पुस्तक शिव को एक साधारन मनश्य के रुप में प्रतिबादित करती है जिसके कर्म उसे देवों के देव महादेव में परिवर्तित कर देते हैं अपने प्रारब्द एवं कर्तव्यों की और खिच जाने वाले एवं साथ ही प्रेम से प्रेरित शिव क्या सूर्वन्शियों के प्रतिशोध में उनका नीत्रत्व करेंगे और बुराईयों का नाश कर पाएंगे आईए जानते हैं कि शिव क्या सचमुच ही महानायक है और क्या वे महानायक बनना भी चाहते हैं या नहीं शिव रचनात्रई की प्रथम पुस्तक मेलूहा के मृत्युंजे लेखक अमीश त्रिपाठी अनुवादक विश्वजीत सपन अध्याए ग्यारा नीलकंट प्रकाश में आते हैं आस्थाई च्छावनी में रात बिताने के बाद दूसरे दिन प्रता राजशाही काफिले ने देवीरी की यात्रा प्रारंब की उन परस्तितियों को देखते हुए रात में यात्रा करना सुरक्षित नहीं था नंदी समे अरिष्टी से घोडों से यात्रा करने का अवसर प्रदान किया था मृत तीन अरिष्टनेमियों के शोप में ब्रहसपती एवं कनखला सैनिक दल के साथ पैदल चल रहे थे परवतेश्वर भब्रव्या एवं दो अन्य सैनिक एक आस थाई बनाई गई लकडी की पालकी को उ पैद्यों ने हट किया कि वह इस स्थिती में नहीं था अपने सैनिकों की बहादूरी पर परवतेश्वर गर्व के साथ चल रहा था मेरे लड़कों ने जैसा कि वह उन्हें पुकारता था दिखा दिया था कि वह उस धातों के बने थे जो भगवान इंद्र की भटी में करेगा उसने चुपके से निर्णे लिया कि वह उन तीन म्रत सैनिकों के परिवार वालों को अगले तीन महीनों का अपना वेतन दे देगा यहां तक कि मैंने भी नहीं सोचा था कि वह इतना नीचे गिर सकते हैं दक्ष ने घ्रणा से कहा आराम से सो रहे शिव और सती वीरिनी ने पुस्तक पढ़ते पढ़ते सिर उठा कर देखा उसने अपनी आखे संकुचित करके अपने पती को देखा कौन महराज शिव ने मधोशी से पूछा दिलीप वो माना उता कि नाम पर एक रोग दक्ष ने अपनी ग्रणा को बिना चुपाए हुए कहा वीरिनी ल सुरक्षा प्रदान करने की मुद्रा में रखा सती ने सीर उठाकर अपनी मा की और मुस्तकान के संकेत के साथ देखा और अपने ठके हुए सिर को वीरिनी के कंधे पर रख दिया ये दिलीप कौन है महराज शिव ने पूछा वो स्वद्वीप का समराथ है दक्ष ने कहा चंद्रवंशियों के इस कपट पर समराथ के गुसे का फूटने को वो समझ रहा था और फिर उसका ये इस तर की वो इतना नीजे गिर सकता है कि इस घटिया हरकत में नागाओं का इस्तिमाल कर सकता है करोधित दक्ष ने कहा ये हमें बताता है कि इस चंद्रवंशी क्या गया था महाराज शिव ने धीमेस्वर में कहा ऐसा प्रतीत होता था कि वही नेता था हाला कि दक्ष अपने न्याय संगत क्रोध में इतना खोया हुआ था कि वह शिव के इशारे में भी खोजबीन कर रहा था संभवता वो नागा इस पल्टन का नेता रहा होगा प्रभू लेकिन वो अवश्य ही चंद्रवंश्यों के अधीन काम कर रहा होगा कोई नागा नेता नहीं हो सकता वे लोग शापित लोग हैं वे जन्म से ही अपंग और विद्रूप होते हैं उन्हें तरह तरह के रोग होते जो कि उन्हें उनके पूर्विजन्मों के पाप के कारण दंड स्वरूप मिलते हैं नागाओं को दूसरों को अपना चेहरा दिखाने में भी शर्मंदिगी महसूस होती है लेकिन उनके पास अत्यधिक शक्ति एवं निपूरता है उनकी उपस्थिती मेलुहा वासियों एवं अपनी आत्माओं को कितने गहरे पाप के दलदल में धकेल रहे हैं शिव सती और वीजिनी दक्षी की इस निंदा को निरंतर चुपी के साथ सुन रहे थे शिव की और मुरते हुए दक्षी ने कहना जारी रखा आप देख रहे हैं प्रभू कि हम कैसे कीड़ मकौडों के व खत्रे में हैं महराज मैं आपकी सहायता करने के लिए कुछ भी करूंगा शिव ने कहा लेकिन मैं सेना पती नहीं हूं मैं चंदरवन्शियों के विरुद सेना का नेत्रत्व नहीं कर सकता मैं तो एक साधारान कभीलाई नेता हूं एक ऐसा आदमी क्या अंतर ला सकता है कम स हमने आपके कारण आपकी तीक्ष्ण बुद्धी के कारण एक तरासद कारी आकरमन को विफल कर दिया कृपया मुझे आपके आगमन की घोशना करने दीजिये मैं किवल इतना ही चाहता हूं शिव ने दक्ष के उत्साही चहरे को कपकपी के साथ देखा वो सती एवं वीरिनी की आखों को भी अपने चहरे पर गड़ा हुआ महसूस कर रहा था विशेशकर सती की मैं स्वयम को किस उलजन में डाल रहा हूं ठीक है शिव ने आत्म समरपड करते हुए कहा दक्ष उठा मैं आपकी उपस्तिती की घोषना कल ही राजसभा में करूँगा उसके बाद आप तीन सफ्ता के बाद समस्त सामराज्य के भ्रमण के लिए प्रिस्थान कर सकते हैं मैं सवयम व्यत्तिकत रूप से सारी सुवयवस्थाएं सुनिक्षित करूँगा सेना का एक समूचा दल आ अंकट में डालने नहीं दूँगी वो मेरे साथ देवगीरी में ही रुक रही है वीरिनी नादानी मत करो दक्ष ने शांती से समझाते हुए कहा क्या तुम सच में ऐसा मानती हो कि जब प्रभू नीलकंट साथ में होंगे तो सती को कुछ हो सकता है जब वो प्रभू के साथ है तो सबसे अधिक सुरक्षित है नहीं वो नहीं जा रही है और ये मेरा अंतिम निर्णा है सती का हाथ पकड़ते हुए वीरिनी ने कठोर स्वर में आँखे तरेजर कहा वीरिनी की उपेक्षकर दक्ष शिव की और मुड़कर बोले आप चिंता ना करें प्रभू मैं सारी विवस्फा करवा दूँगा और वतैश्वर और सती भी आपके साथ यात्रा करेंगे आपको सती को कभी-कभी थोड़ा सयम में रखना होगा शिव ने तेवरी चड़ाई और सती ने भी दक्ष मिलनसारिता से मुस्कुरा कर बोला मेरी प्यारी पुत्री की प्रव्रति कभी कभी बहुत बहादूर बनने की है जैसा कि एक बार जब वो बच्ची ही थी तो एक व्रद इस तरी पर जंगली कुत्रों के दल ने आकरमण कर दिया था उसकी रक्षा के लिए वो अकेले ही हाथ में तलवार लिए कूद पड़ी थी अपने इस दर्द के लिए उसने लगभव अपने प्राणों की बली दे दी थी वो मेरे जीवन का सबसे बुरा दिन था मेरे विचार से उसी आवेग शीलता के कारण वीरिनी चिंते थे शिव ने सती को देखा लेकिन उसके चेहरे पर कोई भाव नहीं था यही कारण है कि दक्ष ने कहना जारी रखा मैं आपको सुझा दे रहा हूँ कि इस से सयम में रखना होगा उसके बाद कुछ भी समस्या नहीं होगी शिव ने पुना सती की तरफ देखा उसने सती के लिए अपने मन में प्रिशंसा की एक लहर के साथ अंतहीन प्रेम महसुस किया इसने वो कर दिया जो मैं नहीं कर सका था अगले दिन प्राता शिव ने पाया कि वो मेलुहा की राजशाही दरबार में दक्ष के बगल में बैठा हुआ था उस दरबार की भवेता ने उसे पूरी तरह से भौचक्का कर दिया था चुकि ये एक सारवजनिक इस्थल था इसलिए सामानेता हम मेलुहा की चुपी एवं कमतर शैली यहां कहीं नहीं दिखाई दे रही थी ये महान सारवजनिक इसनान घर के पास में ही बना हुआ था जहां वेदिका मान कि ये भट्टे की इटों से बनाई गई थी वही फर्ष समेथ पूरी सनरशना सागाउन की लकड़ी से बनी थी आसानी से नकाशी किये जाने वाला एवं गढ़ा जाने वाला फिर भी शक्तिशाली वेदिका पर बड़े ही पुष्ट लकड़ी के खंबे खाचों में सलीके से लगाए गए गए थे खंबो को अत्यतिक खर्चीले ढंग से दिवे वेक्तित्व के चित्रों से गढ़ा गया था जैसे अपसराएं, देवगड एवं रिशी, दिवे सुन्दर देवियां, ईश्वर और ग्यानी वेक्तित्व और भी अन्य एक विभूशित गड़ी हुई लकडी की च्छत थी जो सोने एवं चांदी से बने हुए चित्रों से सजी थी और वो खंबे के सबसे उपर मुकुट के समान सजी हुई थी पवित्र नीले एवं राजशाही लाल रंगों में रंगी पताकाएं छट से नीचे की और लड़की हुई थी दीवार पर प्रतेक ताखों पर प्रभुश्री राम के जीवन को दर्शाते हुए चित्र बने हुए थे लेकिन शिप को दर्बार के अधी सुन्दर स्थापत कला को निहारने का समय बहुत कम था दक्ष के भाशवर में उसकी आशाएं प्रकट हूंगी और जो उसे पूरी तरह से असुविधा जनक प्रतीत हो रही थी जैसा कि आप लोगों में से कई लोगों ने सुना होगा दक्ष ने घोशना की कल एक और आतंकी आकरमन हुआ था चंदरवन्शियों ने मंदार परवत से देवगिरी के मार्ग पर राजशाही परिवार को हानी पहुचाने का प्रियास किया था दर्वार को भै के भाव वाले कलरव ने भर दिया सब ही लोगों को जो प्रशन परिशान कर रहा था वो था कि चंदरवन्शियों ने मंदार परवत का मार्ग कैसे जान लिया था इसमद्ध शिव सुयम को इस बात की याद दिला रहा था कि यह आतंकी आकरमण नहीं था यह अपहरन का एक प्रियास था चंदरवन्शियों ने बहुत ही कपट से आकरमण की योजना बनाई थी दक्ष ने बड़बडाहट को अपनी दमदार आवास से मंद करते हुए कहा उस दरबार के निपड़ शिल्पकारों ने उसकी संद्शना इस प्रकार की थी कि राजशाही वेदिका से बोला गया स्वर समस्त दरबार में गुन जायमान हो लेकिन हमने उनको पराजित कर दिया दश्कों में पहली बार हमने उनके कायरता पूर्ण आतंकी आकरमण विफल करते हुए उन्हें पराजित किया है इस घोश्रा के साथ ही एक उल्लसित गरजना दरबार में उठती चलती गई उन्होंने इस से पहले चंदरवन्शियों का आमने सामने की लड़ाई में अवश्य परास्त किया था लेकिन इस भयानक आतंकी हमलों का प्रतियुत्तर आज से पहले उनके पास नहीं था इसका काराण ये था कि तरासदकारी असैनिक स्थलों पर हमला करते थे और जब तक सूरिवन्शी सैनिक पहुचते वे भाग चुके होते थे अपने हाथ उठाकर दरबारियों को शान्त रहने को कहते हुए दक्ष ने कहना जारी किया हमने उन्हें परास्त किया क्योंकि अंतता सत्य के जीत की घड़ी आ गई है हमने उन्हें परास्त किया क्योंकि हमारा नेतरत तात मनु के संदेश वहक ने किया हमने उन्हें परास्त किया क्योंकि न्याय की घड़ी आ चुकी है बड़ा हाथ तेज होती चली गई क्या नीलकंट अंतता आ ही गए है सब ने अफवाह सुनी थी लेकिन किसी ने उस पर विश्वास नहीं किया था पूर्व में भी कई बार जूटी कोशनाए हो चुकी थी दक्ष ने अपने हाथ उपर उठाए उसने प्रतीक्षा की ताकि लोगों की अग्रदर्ष्टी का माहौल पूरी तरह से तयार हो जाए लोग इस सच को सुनने की आस्प में हो जाए और उसके बाद उसने हर्श के साथ गरजना की हाँ ये अफवाह सत्य है हमारे रक्षक आ गए है नीलकंट आ गए है हमने अफवास सुनी थी प्रभू लेकिन हमने कभी विश्वास नहीं किया था कि वो सच है अब हमें किसी भी चीज़ से डरने की आवशक्ता नहीं है प्रभू आप बुराई के नश्ट होने में गिंती के दिन रह गये है आप कहां से आए हैं प्रभू कैलाश परवत से वो कहां है प्रभू मैं वहाँ के धार में क्यात्रा करना चाहता हूँ इन बार बार पूछे गए प्रश्णों और उन लोगों के इस अंधविश्वास ने शिव को हिला कर रख दिया जैसे ही उसे अफसर मिला उसने दक्ष से दर्बार से जाने का अन्रोद किया दर्बार में जो कुछ भी हुआ था उसको सोचते हुए कुछ समय बाद शिव अपने कमरे में आराम से बैठा हुआ था गुलू बंद पुना उसके गले पर आ चुका था पवित्र जील की क्रपा से क्या मैं इन लोगों की समस्याओं का समधान कर पाऊंगा आपने क्या कहा प्रभू नंदी ने पूछा जो कुछ दूरी पर धैरे से बैठा हुआ था तुम लोगों की आस्था मुझे चिंदित करती है शिव ने स्वर्थ तीवर करके कहा ताकि नंदी सुन सके यदि एक एक आदमी से लड़ना होता तो मैं तुम्हारे लोगों की रक्षा करने के लिए किसी से भी संगर्ष कर सकता लेकिन मैं कोई निता नहीं हूँ और निश्चित रूप से मैं बुरायों का विनाशक नहीं हूँ मुझे पूरा विश्वास है कि आप किसी के भी विरुध विजय प्राप्त करने में हमारा नीत्रत्व कर सकते हैं प्रभू देवगीरी आते समय आपने उन्हें मार्ग में पराजित किया था वो असली जीत नहीं थी शिव ने अस्विकार करते हुए कहा वो एक छोटी पर्टन थी जो प्राण लेलनी के लिए नहीं अपहरण के उद्देश से आई थी यदि हम सुव्य वस्थित और बड़ी सेना का सामना करते हैं जिसका उद्देश से प्राण हरान करना होगा तो पर्ष्थितिया भिन होगी मेरे विचार से ऐसा प्रतीत होता है कि मेलुहा कुछ विकट एवं निर्दाई शत्रों के विरुद खड़ा है तुम्हारे देश को एक विक्ति में विश्वास के अवश्थिता नहीं है ये उसका उत्तर नहीं है तुम्हारे लोगों को परिवर्तन शिल्द समय को अपनाना होगा हो सकता है कि तुम लोग अपने जीवन जीने के ढंग ये कारान इस बात से अन्भिग्यों की अपने रग्त पिपासु शत्रों का सामना कैसे करें एक नई विवस्था की अवशकता है मैं कोई भगवान नहीं हूँ जो किसी चमतकार से तुम्हारी समस्याओं का समधान कर देगा आप बिलकुल सही है प्रभू नंदी ने उस भागिशालिस सरल विक्ति के विश्वास के साथ कहा जिससे सोचों ने अधिक परिशान नहीं किया था एक नई विवस्था की अवशकता है और स्पष्ट है कि नहीं पता कि वो विवस्था क्या होनी चाहिए लेकिन मैं एक बात अवश्य समझता हूँ एक हजास साल पहले हमने ऐसी ही विपत्तियों का सामना किया था और प्रभु श्री राम आये थे और उन्होंने हमें अच्छे तरीके सिखाए मुझे पूरा विश्वास है कि उसी प्रकार आप हमारा नेतरतों उत्कृष्ट मार्क पर ले जाने में करेंगे मैं प्रभु श्री राम नहीं हूँ नंदी कैसे ये बेवकूफ मेरी तुलना प्रभु श्री राम से कर सकता है जो मर्यादा पुरुश्रत्तम थे एक आदर श्वेत्ती आप प्रभु श्री राम से भी बहताने प्रभु नंदी ने कहा ये बेवकूफी की बाते मत करो नंदी मैंने ऐसा किया ही क्या है जो मेरी तुलना प्रभु श्री राम से की जा सके बहतर की बात तो रहने ही दो किन्तु आप ऐसे काम करेंगे जो आपको उनसे बहतर सिद्ध करेगा प्रभु अब तुम बक्वास बंद करो शिव के सामराज भ्रमण की तयारें जोर शोर से चल रही थी फिर भी शिव को दोपहर में सती के निरत पाठ के लिए समय मिल रहा था उनके मद्ध एक शांतिपूर्ण मित्रता विक्सित होती जा रही थी लेकिन शिव इस बात से दुखी था कि जहां सती उसको आदर दे रही थी वही उसमें भावनाओ या भावों के प्रदर्शन में कोमलता नहीं आ रही थी इस भी शिव के कबीले को देवगीरी बुला लिया गया था जहां उन्हें रहने के लिए आरामदायक निवास और काम दिये गए थे लेकिन भावनाओ को गुणवालों के साथ नहीं रहना था उसे कहा गया था कि वो नेलकंट की यात्रा में उनके साथ रहे वीर भावनाओ तुमने ये नाम कपा लिया कश्मीर से प्रस्थान करने के बाद शिव ने पहली बार मिलने पर उनसे पूछा बड़ा ही बेकार कारण है भादर ने मुस्कुरा कर कहा जिसके पीछे का कूबर चमत्रकारी सोमरस की करपा से पूरी तरह से अद्रशे हो चुका था यहां की यात्रा करते समय मैंने काफिले के नेता को एक बाग के हमले से बचाया था उसने मेरे नाम से पहले एक वीर वेक्ति की उपाद्धी दी तुमने एक बाग कर सामना केले किया शिव ने इस पश्ट रूप से प्रभावित होकर पूछा भाद्र ने सहमती में सिर्ह लाया उसे ये कहना अजनबी सा लगा अरिवा तब तो सही में तुम वीर भाद्र कहलाने के हगदार हो हाँ सही है भाद्र मुस्कुराया उसके बाद अचानक गंभीर होकर उसने पूछा ये पागलपन भरी उपादियां भुराईयों का विनाशक क्या आपको ठीक लग रहा है आप इनके आग्रहों में केवल अपने अतीत के कारण नहीं जा रहा है न मैं इस समय प्रवाह के साथ जा रहा हूं मित्र कोई मुझे बता रहा है कि मेरी शंकाओं के बावजूद सही में इन लोगों की मदद कर सकता हूं ये मिलूहा वासी पूरी तरह से पागल है इसमें संदे नहीं है और ये भी सच है कि जो आस ये मुझे से लगाए बैठे हैं वे सभी मैं पूरी नहीं कर सकता लेकिन मुझे अवश्य महसूस होता है कि चाहे वो कितना भी छोटा क्यों ना हो यदि मैं कुछ भी अंतर ला सकता हूं तो मैं अपने अतीत पर संतोश व्यक्त कर सकता हूं यदि आप निश्चित हैं तो मैं भी हूं मैं आपके साथ कहीं भी जाऊंगा वीर भदर हसा और उसने शिव को आलिंगंद बद कर लिया आपकी बड़ी याद आई शिव मुझे भी दोपहर में बाग में मिलते हैं मेरे पास बहुत अच्छा गांजा है पका ब्रहसपती ने भी शिव के साथ यात्रा करने की अनुमती प्राप्त कर ली थी उसने विबरर दिया कि कुछ अलब्य रसायन के साथ मिसुपटामिया का जहाज बंदरगाह नगरी कर्चप आने वाला था उसके एक दल को उन पदार्थों की जाच करके उन्हें लाना ही था तो ये अच्छा रहेगा कि वे लोग भी शिव के साथ यात्रा कर ले और वो काम भी कर ले दक्ष ने कहा कि उसे इसमें कोई परिशानी नहीं थी यदि प्रभू को कोई आपती नहीं थी शिव ने उत्साहित होकर इस उजाओ को मान लिया था दरबार में निलकंट के बारे में घोशना के दिन से तीन सब्ता के बाद अंतता वो दिन आही गया जब शिव को समस्त सामराजी का भ्रमण प्रारम्ब करना था उस दिन प्राता ही दक्ष शिव के कमरे में आया आपने मुझे बुला लिया होता महराज नमस्ते कर शिव ने कहा आपको यहां आनी की आवशक्ता नहीं थी आपके कमरे में आना मेरे लिए खुशी की बात है प्रभू दक्ष शिव के अभिवादन को नीचे जुकर प्रतियुत्तर देते हुए मुस्कुराया मैंने सोचा कि मैं आपकी भेट उस वैद से करवा दू जो आपकी यातरा के दोरान आपके साथ भ्रमण करेगी पुकल रात ही कश्मीर से आई है दक्ष एक ओर हो गया ताकि उसके मार्ग तरशक वैद को कमरे में अंदर ला सके आयुर्वती शिव ने चकित होकर कहा तो उसका चेहरा खुशी से चमक उठा उसने एक सुंदर मुस्कान के साथ कहा आपको पुना देकर बहुत खुशी हो रही है खुशी तो मुझे हो रही है प्रभू आयुर्वती का मुख चमक उठा था जब वो शिव के पाउच होने के लिए जुकी शिव जल्दी से एक और हड़ गया और बोला मैंने आपसे पहले भी कहा था आयुर्वती आप जीवन दात्री है कृपया मेरे पाउच हो कर मुझे चरविंदा ना करे और आप निलकंठ है प्रभू बुराई के विनाशक आयुर्वती ने भक्तिभाव से कहा आप मुझे आशिरवात देनी की कृपा से कैसी वन्चित कर सकते हैं शिव ने विशाद में अपना सिर हिलाया और आयुर्वती को अपने पैर चुने दिये उसने बड़ी कोमलता से उसके सिर पर हात रखा और आशिरवात दिया कुछ घंटों के बाद शिव सती परवतेशवर ब्रहसपती आयुर्वती कृतिका नंदी और वीरभदर भ्रमण पर निकल पड़े उनके साथ 15 सैनिकों का एक दल 25 घरेलू नौकरानिया और 50 अन्य सहायक अनुचर उनकी सुरक्षा एवं सुविधा के लिए चल पड़े थे उनकी योजना ब्यास नदी पर इसित कोटद्वार नगर तक सड़क मार्ग से जाने की थी वहां से वे नौकाओं से बंदरगाह नगरी कर्चप तक जाने वाले थे उसके बाद वे पूर्व में लोथल नामक नगर जाएंगे उसके बाद वे अंत में उत्तर दिशा में सरस्वती के डेल्टा छेतर में जाकर नौकाओं द्वारा देवगिरी वापस लोट जाएंगे अध्याए बारा मेलूहा का ब्रहमन मनू कौन थे शिव ने पूछा मैंने उनके बारे में कई बार सुना है और उन्हें तात से क्यों सम्मोधित किया जाता है काफिला कई दिनों से देवगिरी से कोड़ द्वार जाने वाले मार्ग पर चल रहा था जिसके मद्य भाग में साथ बग्गियां थी जो ठीक वैसी ही थी जैसे कि मंदार परवत की यात्रा के दोरान प्रियुक्त की गई थी उनमें से पांच खाली थी शिव सती, ब्रहस्पदी और कृतिका दूसरी बग्गी में यात्रा कर रहे थे परवतेश्वर पांच भी बग्गी में आयूर्वती और अपने कुछ विश्वास पातर सेना पतियों के साथ था सेना नायक की उपस्तिती का अर्थ था कि प्रतेख नियम का कड़ाई से पालन होगा अता नंदी जिसका पद उसे बग्गी में चलने की अनुमती नहीं देता था वो अपने अश्वा रोहियों के दल के साथ एक अश्वा पर सवार था वीर भद्र को नंदी के दल में एक सैनिक की तरह शामिल कर लिया गया था अपने अधिपतियों के साथ पूरा का पूरा सैनिक दल मान की ये अगला भाग पिछला भाग एवं काफिले के दोनों बगलों से सुरक्षित कर चल रहा था ब्रहसपती एवं सती दोनों ही एक साथ शिव के प्रशने का उत्तर देने लगे समराट मनुएक दोनों नहीं बोलना छोड़ दिया कृपया आप बताईए ब्रहसपती जी सती ने कहा नहीं नहीं ब्रहसपती ने एक हलकी मुस्कान के साथ कहा आप क्यों नहीं एक अथा बताती है वो जानता था कि किसका स्वार नीलकंड सुनना पसंद करेंगे कभी नहीं ब्रहसपती जी मैं आपका इस्थान कैसे ले सकती हूँ ये तो पूर्टा अनुचित होगा कोई मेरे प्रशने का उत्तर देगा या फिर आप दोनों इस लंबे चलने वाले आप आप में ही लगे रहेंगे ठीक है ठीक है ब्रहसपती हसा अब फिर से नीले मत हो जाईए ये बहुत ही मस्खरी वाले बाते थी ब्रहसपती शिव मुस्कुराया इसे रखे रहें और आपको सौ सालों में शायद कोई ऐसा मिल जाए तो इस पर हस पड़े इस पर ब्रहसपती और शिव थाहा का मारकर हस पड़े तो सती इस अनुचित प्रकार के वारतालाब पर विस्मित थी किन्तो यदि आदर्णिया मुख्य वैग्यानिक सुविधा जानक प्रतीत हुए तो वो कुछ नहीं बोलेगी और उसके बाद भी वो शिव को कैसे फटकार सकती थी उसके हाथ नीतिके नियमों ने बांध रखे थे उन्होंने उसके जीवन की रक्षा की थी दो बार ऐसा है कि मनु समराट के तात होने के बारे में आप सही थे प्रहस्पती ने कहा उन्हें समस्त भारत वर्ष के लोगों द्वारा हमारी सभ्यता का जनक माना जाता है स्वद्वी पुआसियों के भी शिवने आविश्वास से पूछा आवश्य हमारा यही मानना है वैसे वर्तमान से साड़े आठ हजार वर्ष पहले समराट मनु हुए थे प्रकट रूप से वे दक्षन भारत के एक राज़कुमार थे नर्मदा नदी के उस पार की भूमी से लेकर जहां भूमी समाप्त हो जाती है और समुद्ध प्रारंब होता है वो भूमी है संगम तमिल संगम तमिल? हाँ संगम तमिल उस समय विश्व का सबसे धनी एवं शक्तिशाली सामराज था समराट मनु के वंशच पांडियों ने उस भूमी पर कई वंशो तक राज किया था हाला कि समराट मनु द्वारा छोड़े गए आंकडों से हमें पता चलता है कि उनके समय तक राजाओं ने अपनी पुरानी नीती सनहिता भूला दी थी भ्रष्ट आचरोणों में घिर के वे अपने अपार धन से खुशिया मनाने में व्यस्त रहते थे ना कि अपने कर्तव्यों एवं आध्यात्मिक जीवन के प्रती उसके बाद एक भयाना कापदा होई समुद्र बढ़ गया और उनकी समस्त सभेता नश्ट हो गई हे भगवान शिवन ने लगबख चिला कर कहा समराट मनु को ये पता था कि ऐसा दिन आने वाला था और वे इसके लिए पहले से ही तयार थे उनका मानना था कि उनका वो प्राचीन प्रदेश जिस अधोगती में घीरा पड़ा है उसे ईश्वर के प्रचंड कोप का भाजन बनना ही था उस विपता से बचने के लिए उन्होंने अपने अन्यवाईयों के एक दल के साथ जहाजों से उत्तर दिशा की और उची भूमी की और प्रस्थान किया उनकी पहली चावनी महरागर नामक स्थल पर स्थापित की गई जो वर्तमान मेलूहा के सुदूरीर पश्यमी परवतों का स्थल है नैतिक एवम उचित समाज की स्थापना की चाह में उन्होंने अपने राजकुमार के पहनावे को तिलांजली दे दी और पुजारी बन गये प्रतेइक वर्ष मानसून के समय बार एवम समुद्र की लहरे और अधिक शिक्तिशाली हो जाती थी किन्तु कई वर्षों बाद और तात मनू की प्राथना की भगती से ईश्वर का क्रोध मंद पढ़ने लगा और जल इसतर आगे बढ़ने से रुग गया हाला कि समुद्र अपने पूर्व इस्थान तक पीछे किसा कर कभी नहीं गया इसका ये अर्थ है कि सुदूर दक्षिन में कहीं अभी भी समुद्र प्राचीन संगम तमिल को डुबई हुए है हमारा ऐसा ही मानना है ब्रहस्पती ने उतर दिया जब समुद्र ने आगे बढ़ना रोग दिया तो तात्मनू और उनके लोग परवत से नीचे आ गए वो ये देखकर स्थब्ध रहे गए कि एक पतली सी धारा वाली सिंदू एक विशालकाएं नदी में परवर्दित हो चुकी थी कई अन्य छोटी छोटी धाराएं बड़ी हो चुकी थी और छे बड़ी नदियों का जन्म हो चुका था सिंदू, सरस्वती, यमुना, गंगा, सर्यू एवं ब्रहम पुत्र तात मनू ने कहा था कि नदियों ने इतने जलप्रवा के साथ बहना इसलिए प्रारंब कर दिया था क्योंकि ईश्वर के प्रचंड प्रकोप के कारण धर्दी का ताब बहुत बढ़ गया था तब बढ़ने के कारण हिमाले में बर्फ की सरीताएं एवां हिम नदियों ने पिघलना प्रारंब कर दिया था जो उस समय तक हिमाच वो नर्मदा है। जो हमारी दक्षिर की सीमा बनी। तात मनु ने अपनी संतती को नर्मदा से दक्षिर में जाने के लिए कड़ाई से मना किया था। इस नियम का पालन हम करते हैं और चंद्रबंशी भी। तो फिर तात मनु के अने नियम क्या है। वास्ताओं में उनके अनेक नियम है, वे सभी एक पुस्तक में सूजी बद्ध हैं, जिसका नाम है मनुस्म्रती, क्या आप उन समूचे लेख को सुनने की इच्छा रखते हैं, फुद प्रलोभग है, शिव मुस्कुराया, लेकिन मैं सोचता हूँ कि अभी रहने दे, आपकी कुछ दूरी पर चालिस लोग ब्यास नदी के साथ साथ शानती से पैदल चल रहे थे, दो में से एक आदमी अपने सिर पर बांस से बनी हुई एक प्रकार की घिरनाओ को लेकर चल रहा था, ये उस छेतर का बहुत ही सहच दुर्श था, वहां के इस्थानी निवासी बांस, बेत और रसी से वहनी प्रकार की घिरनाओ बनाते थे, जो एक विक्ती द्वारा आसानी से ले जाई जा सकती थी, ये देखने में गोल आकार की थी और कई बार गोल गोल घूम कर चलती थी, अता उसे घिरनाओ कहा जाता था, इसमें एक सामान नाओ की भाती एक सीरा नहीं ह रखी थी उससे थोड़ा आगे एक फरदार विक्ती चल रहा था उसका जुका हुआ सिर्फ सिक्ड़ी हुई आंक्या और बड़े ही सलीके से कदम बढ़ाने से प्रतीत हो रहा था कि वो किसी गहरी सोच में डूबा हुआ था उसकी सांस धौकनी की तरह चल रही थी उसने अप पास पहुचाएंगे तो हम नदी से बाहर हो जाएंगे ताकि हमरी पहचान नहोंने पाए हमें कर्चब दो महीने की भीतर पहुचना है कर्चब मेरे स्वामी विश्वदिम्रे ने आश्चरे से पूचा मुझे तो लग रहा था कि रानी के साथ हमरी गुपतु मुलाकात ल बारन का प्यास करना चाहेंगे उसे यह भी पता था कि काफीले के साथ चल रही उस विशालकाय सेना के रहते ऐसा प्यास दु नहीं होने वाला था श्रक्ता ने तत्काल वो किया जो उसे कहा गया था विश्वदिम्न और फरदार वेक्टी पल्टैन में सबसे पहले थे जो नदी में उतरे थे जब उसके आदमी नदी में नव रख रहे थे तब तक विश्वदिम्न नव खुए कर चल चुका था नदी में नीचे की और कुछ दूरी पर उस फरदार विक्तिनी देखा कि दो इस्त्रिया एक घिरनाओं पर लापरवाही से मटरगश्ती कर रही थी एक इस्त्री घिरनाओं के बगल से पानी लेकर दूसरे पर छिड़क रही थी और दूसरे उससे बचने का असफल प्यास कर रही थी कि वो भीग न जाए बच्चों की तरह हरकत वाले इस खेल के कारण उसकी नाओ खतरनाग धंग से हिल डुल रही थी फरदार विक्ती ने रेखा कि उन इस्त्रीयों ने ध्यान नहीं दिया था कि दूसरे किनारे से एक मगरमक्ष नदी में प्रवेश कर चुका था अपने लिए एक अच्छे भोजन के बारे में विचार कर वो मगरमच उन इस्त्रीयों की नौका की और तेजी से बढ़ने लगा अपने पीछे देखो उस भरदार विक्ती ने उन इस्त्रीयों की और चिला कर कहा और उसने विश्व दिमनी को इशारा किया कि वो नौका को उनिस्त्रियों के रिले चले उस दूरी से वे इस्त्रियां उनकी बात नहीं सुन सकी उन्होंने ये अवश्य देखा कि दो आदमी बांस की नौका को खेकर उनकी ओर आ रहे हैं उन्होंने देखा कि एक विक्ती लगभग दैत्याकार सिर से पाउं तक लबादे में ढखा हुआ था और इसका चेहरा भी नकाब से ढखा हुआ था वो आदमी उत्तेजना के साथ इशारे कर रहा था उन दोनों के पीछे एक बड़ी संख्या में सैनिक नदी में नौकाओं को खेकर चल रहे थे उन इस्तरियों के लिए इतनी चेतावनी बहुत थी ये सोचते हुए कि वे उनकी और गलत इरादे से आ रहे थे इस्तरियां तेजी से अपने पतवार चला कर उन से दूर मगरमक्ष की दिशा में जाने लगी नहीं फणदार वेक्ती चलाया उसने विशुदिम्न से पतवार च्हीन लिया और अपने ताकतवर हाथों से तेजी से बास की नाओ को खेने लगा वो अपनी और उन स्तरियों के मध्ध की दूरी को कम करने लगा लेकिन उतनी भी तेजी से नहीं उस मगरमक्ष ने निकटा कर उन स्तरियों की बास की नौका के नीचे गोता लगाया और उस बास की नौका पर हमला बोल दिया और अपने विशाल काय शरीर से उसे धका दे दिया जिसके कारण वो बास की नौका पलट गई और डूब गई वे इस्तरियों उचल कर ब्यास नदी में गिर गई वे अपने आपको नदी में बहने और डूबने से बचाने के लिए भैभीत होकर चिलाने लगी जोर से धका मारने के कारण वो मगरमच अपनी गती से काफी दूर निकल गया था वो मुड़ते हुए उन बेबस और संघर्श करती इस्तरियों के और बढ़ने लगा कुछ समय की देरी उन इस्तरियों के लिए भागशाली रही राहत वाली बास की नौका उनके और मगरमच के मध आ चुकी थी विश्वदुम्न की ओर मुड़ते हुए उस फरदार वेक्ती ने आदेश दिया इस्तरियों को बचाओ जब तक कि विश्वदुम्न कोई प्रतिक्रिया दिखा पाता उस फरदार वेक्ती ने अपने लबादे को एक और फेका और नदी में गोता लगा लिया दातों के मध्य चाकू दबाए वो अपनी और आते मगरमच की और तैरने लगा विश्वदुम्न ने एक इस्तरी को पकड़ कर बास की नौका पर डाल लिया जो अब तक अचेत हो चुकी थी दूसरी इस्तरी के और मुरते हुए उसने उनको धानस बदाया मैं जल्द ही वापस आता हूँ विश्वदुम्न नुड़ा और अत्तिक तेजी से किनारे की और बास की नौका को खेकर जाने लगा बीच में उसने पास आते सैनिकों से कहा जल्दी पतवार चलाओ स्वामी की जान खत्रे में है सैनिक ने पतवार चला कर बास की नौकाओ को उस ओर ले जाना प्रारंप कर दिया जहां फर्दार विक्ति नदी में कूदा था पानी के नीचे जो संगर्ष चल रहा था उससे नदी का पानी लाल रंका हो चुका था उन सैनिकों ने जल एवं समुद्र के देवता भगवान वरुन की मूग प्रातना की कि वो रक्त उनके स्वामी का ना हो उन में से एक सैनिक अपनी तलवार लेकर नदी में कूदने ही वाला था कि वो फंदार विक्ति जलस्तर पर उपर आया उसका पूरा शरीर रक्त से लाल था ये रक्त उस मगरमच का था वो उस दूसरी इस्तरी के और तेजी से ताकत लगा कर तैरने लगा जो लगबख अचेत हो चुकी थी सही समय पर पहुचकर उसने उस इस्तरी का सिर पानी से बाहर निकाल दिया इसी मध्ध दो चंदरवन्शी सैनिक अपनी बास की नौका से पानी में कोट पड़े स्वामी कृप्या आप नौका पर चले जाएं उनमें से एक ने कहा हम तैर कर किनारे आ जाएंगे पहले इस्तरी की मदद करो उस फरदार विक्ति ने कहा सैनिको ने उस अचेत इस्तरी को बास की नौका पर डाल दिया उसके बाद वो फरदार विक्ति साफधानी से उस बास की नौका पर चड़ा और किनारे की और ले जाने लगा जब तक फरदार विक्ति नदी के किनारे तक कहुचता विश्युदुम्न उस दूसरी इस्त्री की चेतना वापस लाने में सफल हो जुका था इस्त्री तेजी से घटि घटनाओ के कारण कुछ भी समझ नहीं पा रही थी क्या तुम ठीक हो? विश्युदुम्न ने उस इस्त्री से पूछा उत्तर में उस इस्त्री ने विशुदुम्न से हटकर दूर देखा और बहुत जोर से चिला बढ़ी विशुदुम्न भी पीछे मुड़ा नदी के किनारे पर फरदार विक्ती दूसरी इस्त्री के शिथर शरीर को बाहों में लिए आ रहा था उसके विशालकाय शरीर में उसके कपड़े चिपके हुए थे उस ना समझ इस्त्री ने देखा कि उस विक्ती के पूरे शरीर पर रख्त पड़ा था जिसे उसने अपनी मित्र इस्त्री का समझ लिया तुमने ये क्या किया राक्षस इस्त्री ने चिला कर कहा नागा ने अचानक सीर उपर उठा कर देखा उसकी आँखों में थोड़ा आश्चरे दिखाई दिया लेकिन उसने कुछ भी बोलने से स्वयम को रोका उसने साफधानी से उस दूसरी इस्तरी को भूमी पर लिटा दिया विशुद्मन के पास वाले स्थरी ने उसे भैसे देखा नागा वो जोर से चिलाई इससे पहले कि विशुद्मन कोई प्रतिक्रिया दिखाता वो इस्तरी उचल कर खड़ी हो गई भागते हुए चिलाने लगी सहायता करें सहायता करें एक नागा मेरी मित्र को खा रहा है नागा ने विशाद पूर्ण दृष्टी से उस भागते हुए इस्तरी को देखा उसने अपनी संतप्त आत्मा की खड़कियों को बंद कर दिया और अपना सिर हिलाया विश्यु दिव्ट्ब्नि इसमद्ध य मुड चुका था उसने अपनी स्वामी की आँखों में पहली बार आंसू देखे थे उसने ततकाल ही अपने आँखे नीचे कर ली लेकिन तब तक उसने अपने स्वामी की आँखों में दुखवा पीड़ा के भाओ देख लिये थे जो सामाने ता भावहीन रहते थे करोध से थर्थराते हुए विशुदिम्ने ने अपनी तलवार निकाल लिया और जिस स्थरी के उसने रक्षा की थी उस कृतगन इस्थरी को मारने के सौगंध लेने लगा नहीं विशुदिम्न नागा ने अपने नकाब वापस लगा कर आदेश दिया उसके एक सैनिक की और मुड़कर कहा इसे होश मिलाओ स्वामी विशुदिम्ने ने तर्क किया इसके मित्र दूसरे लोगों को लेकर आएगी इस स्थरी को इसके भाग के भरोसे छोड़कर हमें यहां से तटकाल निकल जाना चाहिए नहीं लेकिन स्वामी लोग बहुत जल्द ही आ सकते है हमें बचकर निकल जाना चाहिए तब तक नहीं जब तक इसे बचा नहीं लिया जाता नागा ने अपने सुभावता शांत स्वर में कहा नंदी एवं वीर भदर समेत राजशाही दल एक विश्राम ग्रह के आंगन में मध्यान भोजन करने के लिए बैठा हुआ था जहां वे अपनी यात्रा के दौरान रुके थे आदी सेना भी भोजन कर रही थी उन्हें उस उर्जा के आवशकता थी जिसके बल पर वे उस चिलचिलाती धूप में आगे की यात्रा कर सके परवतेश्वर वेक्तिकत रूप से भोजन की विवस्था का परिक्षन करने आया हुआ था वो सती की सुविधा के बारे में विशेश कर चिंतित था हाला कि उसने उनके साथ भोजन करने से मना कर दिया था वो अपने सैनिकों के साथ बाद में भोजन करने वाला था बाहरी घेरे के पहरे में शोरगूल ने शिव का ध्यान भंग कर दिया ब्राजपती नंदी और वीरभद्र को बैठे रहने का संकेत करते हुए वो इसकी खोजबीन करने के उद्देश से उठा परवतेश्वर ने भी कोला हाल सुन लिया था और उसकी ओर बढ़ गया था कृपिया उसकी रक्षा करें एक नागा उसे जीवित ही खा रहा है स्त्री रो रही थी मुझे छहमा करें अधिपती ने कहा क्योंकि मेरे पास कड़ी निर्देश है हमें इस विश्राम ग्रह के आसपास से किसी भी परिष्टिती में बाहर जाने के उनुमती नहीं है क्या बात है परवतेश्वर ने कहा आश्चर में मुड़ते हुए अधिपती ने अभिवादन किया और नीचे जुकर कहा स्वामी इस इस्त्री का कहना है कि नागा ने इसकी मित्र पर आक्रमर कर दिया है वो उसकी सहायता करने को कह रही है परवतेश्वर ने उस इस्त्री को गहरी दृष्टि से देखा उसकी चाह तो यही थी कि वो नागाओं के दल का पीछा करे और उन्हें निश्ट कर दे किन्तु उसके आदेश पूरी तरह सपष्ट थे उसे निलकंट और सती को कभी भी अकेला नहीं छोड़ना था उस पूरी सेना का उदेश उनकी सुरक्षा करना था किन्तु वो एक छत्रिय था वो किस प्रकार का छत्रिय होगा जो असाहाई की रक्षा के लिए लड़ाई भी न करें थोपे कहे प्रतिकबंद जो उस पर लगे हुए तो उससे कापते हुए वो कुछ कहने ही वाला था कि शिव वहां प्रकट हो गया क्या बात है शिव ने पूछा प्रभू अधिपती ने भोचक्का होकर कहा उसे विश्वास नहीं हो रहा था कि वो निलकंठ से वारतलाब कर रहा था इस इस्त्री का कहना है कि नागाउने इसकी मित्र पर आक्रमल कर दिया है हमें चिंता है कि कहीं ये कोई चाल ना हो हमने मंदार परवत की मार्ग पर चंदरवन्शियों की दूरी चाल के बारे में सुना है शिव ने अपने अंतरमन की बात सुनी पीछे जाओ उसकी सहायता करो एक ही जटके में अपनी तलवार निकाल कर उसने उस इस्तरी से कहा मुझे अपनी मित्र के पास ले चलो परवतेश्वर ने शिव को आदर से देखा वो थोड़ा था किंदू था आदर ही उसने भी ततकाल ही अपनी तलवार निकाल ली और अधिपती की और मुड़कर बोला अपनी पल्टन के साथ हमारे पीछे आओ सेना पती वक्र अचानक हमले की तैयारी के साथ पूरी सेना को चौकनने रहने के लिए कहो राचकुमारी को किसी भी हालत में सरक्षित रखना है शिवर प्रवतेश्वर उस इस्तरी के पीछे दोड़ पड़े जो उन्हें उस ओर लेकर जा रही थी वो वहाँ के स्थानिय महिला थी अधिपती तीस सैनिकों के दल के साथ उनके साथ चल पड़ा था लगबख एक घंटे की दोड़ के बाद वे अंत्रता नदी के किनारे उस इस्तर पर पहुँचे जहां मदहोशी की हालत में एक इस्तरी धर्टी पर बैठी हुई थी गहरी गहरी सास लेती हुई वो उस्तब्द होकर दूर किसी कालपनी दृष्टी को गहराई से देख रही थी उसके पूरी शरीर पर रख से लगा हुआ था किन्तु विचितर बात ये थी कि उसे कोई चोट नहीं लगी थी नदी से आते हुए और नदी के और जाते हुए बहुत सारे पधचे ने दिखाई दे रहे थे अधिपती ने संदेख की दृष्टी से उस स्त्री को देखा जो उन्हें वहां लेकर आई थी अपने सैनिकों की और मुड़ते हुए उसने आदेश दिया मुख्य सेननायक एवं नीलकंट के चारो और एक घेरा बना लो ये चाल भी हो सकती है वो जीवित ही खाई जा रही थी मैं सच कह रही हूँ इस्तरी ने चिला कर कहा जो अपनी मित्र को जीवित एवं बिना किसी हानी के देखने पर विस्मित थी नहीं ऐसा नहीं था शिव ने बड़ी शानती से कहा उसने नदी में तैरते हुए एक मगरमच के म्रत शरीर के और संकेत किया कवों का बाड़ा सा जहंड उसके म्रत शरीर पर बैठा था और एक दूसरे से लड़ाई करते हुए उसे नोच खसोट रहे थे उसने अभी कुछ देर पहले ही उस मगरमच से उसकी रक्षा की है वो जो कोई भी था उस पार चला गया है प्रभू अधिपती ने नदी के किनारे बहुत सारे पधचिन्यों को दिखाते हुए कहा एक नागा इस स्त्री की रक्षा करने के लिए अपने जान जोके में भला क्यों डालेगा शिव ने पूछा परवतेश्वर भी इस पर अचंबित हुआ परवतेश्वर भी इस पर अचंबित प्रतीत हुआ अब तक जो उन्होंने देखा था ये उन रखते पिपासू नागाओं के सुभाओं से ठीक विपरीद घटने वाली घटना थी प्रभू आदिपती ने शिव और परवतेश्वर दोनों को संबोधित करते हुए कहा स्तेरी सुरक्षित प्रतीत होती है और काफीले को कोड़ द्वार में मिलता हूँ आप लोग विश्राम ग्रहकित और प्रस्थान कर सकते हैं परवतेश्वर ने कहा अपने साथ चार सैनिकों को भी सुरक्षा की दर्ष्टी से ले जाओ शिव एवं परवतेश्वर दोनों ही वहां से चल पड़े उस अनोखी घड़ना पर दोनों ही विस्मित थे देर शाम को शिव ब्रहस्पती नंदी और वीरभद्र आग के पास गोल गीरे में शान्ती से बैठे हुए थे शिव ने मुड़कर सती के और देखा जो आयर्वती एम कृतिका के साथ विश्राम ग्रह के बरामदे में कुछ दूरी पर बैठी गंभीर चर्चा में तलीन थी परवतेश्वर पूर्व की भाती सैनिकों की विवस्था देख रहा था प्रकट रूप से वो आनंदित हुआ चैन के आवशक्ता को देखते हुए उसने अपने मित्र को देने से पहले थोड़ा और धुमरपान किया वीर्भद्र ने ब्रहस्थपती एवं नंदी को कश लेने का अग्रह किया किन्तु उन दोनों ने मना कर दिया ब्रहस्थपती ने शिव की और गहरी दृष्टी से देखा जो चुपके-चुपके सती को बार-बार देख रहा था वो मुस्कुराया और उसने सिरह लाया क्या? शिव ने पूछा क्योंकि उसने ब्रहस्थपती की मुदृरा को देख लिया था मैं आपकी आकांक्षा समझ रहा हूं मित्र रहस्पती ने फुसफुसा कर कहा किन्तो आप जिसकी आशा कर रहे हैं वो बहुत कठिन है लगभगा संभब जब वो इतनी मूलेवान है तो आसान तो नहीं ही होगी क्या हो सकती है बहस्पती मुस्कुराया और उसने शिव के हाथ पर थब की दी वीरभदर को पता था कि उसके मित्र को क्या चाहिए नरतेवम संगीत इसने उनकी मनोदशा को हमेशा ठीक किया है इस दैनिये देश में लोग गाते और नाचते नहीं है क्या वीरभदर सावधान नंदी ने कहा उसके बोलने का अंदाज अपने अधीनस्ते से दूसरा था पहली बात तो ये है कि ये देश दैनिये नहीं है विश्व में सबसे महान भूमी है वीरभदर ने मस्खरी के लहजे में अपने दोनों हाथों को एक दूसरे से जकड़ कर जूटी छमायाचना की दूसरी बात नंदी ने कहना जारी रखा हम तभी निरत्य करते हैं जब ऐसा कोई आवसर होता है जैसे होली या पर्व या फिर कोई सारवजनिक प्रदर्शन लेकिन निरत्य करने में सबसे अधिखुशी तभी होती है जब आप बिना किसी काराण के करते हैं अधिपती वीरभदर ने कहा मैं सहमत हूँ शिव ने कहा नंदी ततकाल चुप हो गया बिना किसी चेतावनी के वीरभदर ने अचानक ही अपने प्रदेश का एक लोग गीद गाना शुरू कर दिया शिव अपने मित्र को देख कर मुस्कुराया क्योंकि वो अपना सबसे पसंदीदा गीद गा रहा था गीद गाते हुए वीरभदर धीरे से उठा और उसने उतार चड़ाओ वाले उस दून पर नाचना भी शुरू कर दिया था थोड़ी ही देर में शिव भी उसके साथ नर्ते कर रहा था नर्त एवम गांजे के मिश्रण ने उसकी मनोदशा को पूरी तरह से परिवर्थित कर दिया था ब्रहसपती ने पहले शिव को चौक कर देखा और उसके बाद प्रसनता से उसने देखा कि उनके नर्ते में एक विशेश प्रकार की शेली थी एक ले मिश्रित छे चलन थे शिव ने हाथ आगे बढ़ा कर ब्रहसपती और नंदी को खड़ा कर दिया पहले तो वे परिक्षा के तौर पर नर्ते पद मिलाने के प्रयास में थे उसके बाद नर्ते नहीं करने की इच्छा वाला ब्रहसपती भी थी रखने लगा उनका समू आगे के चारो और एक गोल घेरे में जोर से गाते हुए नाच रहा था शिव अचानक ही उस समू के घेरे से छूट कर बाहर सती के पास गया और बोला मेरे साथ नर्ते कीजिए महचक की सती ने इनकार में सिर हिलाया अब आप ही जाईए जब गुरू जी और मेरे देखते समय आप नर्ते कर सकती है तो यहां क्यों नहीं वो ग्यान के लिए था सती ने कहा तो यदि आप किसी ग्यान के लिए नहीं नर्तिकरती है तो इसमें कुछ गलत है मैंने ऐसा नहीं कहा ठीक है आप अपने प्रकार से ही करें शिव ने जुन्जलाहट वाली मुद्रा में कहा आयुर्वती आप आईए चकित आयुर्वती नहीं जानती थी कि वो क्या प्रतिक्रिया दे इससे पहले कि वो कुछ कहने या करने का निर्णाय ले पाती शिव ने उसका हाथ पकड़ा और उसे घीरे में खीच लिया वीरभद्र ने इस मधिक ट्रतिका को भी लुबा लिया उस समूँ ने बहुत ही जोश पूर्ण धंग से नरतिकिया और खूब जोर जोर से गाना गया उस शान्त रात्री में ये बहुत ही अधिक शोर गुल था सती उट खड़ी हुई वो इस पश्ट रूप से छुब दो थी उसने शिव की पीट को तीखी दृष्टी से देखा और भाग कर विश्राम ग्रह में चली गई शिव का क्रोद और अधिक बढ़ गया जब उसने पीछे मुड कर देखा और बरामदे पर सती को नहीं पा सका लानत है उसका हरदा पीड़ा और प्रसनेता के एक विचितर मिश्राण में घुलने लगा उसने एक बर फिर बरामदे के और मुड कर देखा वहाँ कोई नहीं था उस परदे की पीछे कौन है शिव को वीरभदर ने निर्ते के दूसरे पद करने के लिए खीच लिया उसके बाद कुछ छड़ों के बाद ही शिव को अफसर मिला कि वो भरामदे की और दुबारा देख सके वो सती को देख पा रहा था परदे की पीछे उसके शरीर की रूप रेखा दिख रही थी जो केवल उसे ही दिख सकती थी केवल उसे अतिसुंदर आश्चर और खुशी से भरबोर शिव उचल उचल कर नरत करने लगा अपने अत्यंत उत्सा के साथ शिव को उसे प्रभावित करना ही था अध्याय तेरा अपवित्र का आशीश नीलकंठी के स्वागत में कोट दुआर अपने पूर्ण वैभाव में था दुर्ग की बाहरी दीवारों पर मशाले जली हुई थी जैसे दीवाली का तेवहार हूँ लाल एवं नीली पताकाएं दुर्ग की लंबी-लंबी दीवारों से लटकी हुई थी जिन पर सूरिवेंशियों का सूरे चमक रहा था नयाचार का उलंगन करते हुए कोटदुआर के राजपाल नीलकंठ का स्वागत करने विक्तिगत रूप से दुर्ग के बाहर प्रतीक्षा रत थे कोटदुआर के दर्बार में कुलीन वर्ग के लोगों के लिए आपचारिक रूप से नीलकंठ के प्रदर्शन के बाद दूसरे दिन एक सारजनिक सभा का आयोजन किया गया कोटदुआर की लगबख समस्त जनसंख्या अर्थात 65,000 लोग इसमें शामिल होने के लिए इकट्टे हुए थे उतनी बड़ी संख्या में लोगों को स्थान देने के लिए नगर की वेदिका के बाहर इस सभा का आयोजन किया गया था ताकि सभी लोगों को स्थान मिल सके शिफ द्वारा दिये गए एक भाशर ने कोटदार वासियों को यह दर्ण विश्वास दिला दिया था कि मेलूहा के संकट के दिन बहुत ही शीगर समाप्त होने वाले थे लोगों का उस पर जो आसाधरान विश्वास देखने को मिला था वो शिफ के लिए आशर जनक प्रक्टी करन था यदे भी वो अपने शब्दों के चैन में बहुत सावधान था उसने कहा था कि वो मेलूहा के लोगों की सहायता के लिए उससे जो भी संबभ हो सकेगा वो करेगा लेकिन जन्ता ने उसके अपने अपने अर्थ निकाल लिये थे शापित चंद्रवन्शियों का अंतता नाश होगा एक वेक्ती ने कहा हमें अब किसी चीज की चिंता करने के आवशक्ता नहीं है नीलकंट सब कुछ देख लेंगे एक इस्त्री ने कहा महाशर देने वाली वेदिका पर ब्रहस्पती एवं सती के साथ बैठा हुआ परवदेश्वर जन्ता की प्रिक्तिक्रिया पर अत्यधिक आपरसन था मुख्य वग्यानी की और मुरते हुए उसने कहा हमारा पूरा समाज नियम कानून पर आधारित है और हमसे किसी का अंध अनुसरण करना अपेक्षित नहीं है हमसे अपेक्षित है कि हम अपनी विपत्तियों का स्वयम ही समाधान करें और किसी एक व्यक्ति से चमतकार की उमीद न रखें इस व्यक्ति ने ऐसा क्या किया है जो इस अंधे विश्वास का पात्र है परवतेश्वर ब्रहस्पती ने नम्रता से कहा क्योंकि वो उसका बहुत आदर करता था मेरा सोचना है कि शिव एक भाला वेक्ती है वो इस बात का बहुत ध्यान रखता है कि वो कुछ अच्छा करें और क्या कुछ अच्छा करने का इरादा किसी अच्छे कर्म के दिशा में प्रथम कदम नहीं है पर वतेश्वर पूरी तरह से सहमत नहीं था नेलकंटे के पौरानी गाथा में कभी भी विश्वास नहीं करने वाले सेनानायक ने सोचा कि पृतेग पूरुष और मिस्त्री को प्रस्क्षन एमन तैयारी से अपने स्थान को हासिल करना होता है ना कि उसे वो चांदी की परात में मिल जाए क्योंकि उसका गला नीला हो हाँ वो सच हो सकता है कि इन्तु केवल इरादा ही पर्याप्त नहीं होता उसके साथ साथ छमता भी होनी चाहिए यहां हमें एक अपरसिक्षित व्यक्ति को एक स्थान पर रखते हैं और आशा करते हैं कि वो हमारा रक्षक है हमें इतना पता है कि वो पूरी तरह से तबाही की और ले जा सकता है हम आस्था पर काम कर रहे हैं ना कि तर्क या नियम उपर या फिर अनुभा उपर जब एक विक्ति पहाड के समान कठिन विपत्तियों के समक्ष खड़ा होता है तो कभी कभी उस विक्ति को थोड़ी बहुत आस्थाकी भी आवशकता होती है और चित्ते हमेशा काम नहीं करते हैं हमें भी चमतकार के विचलित हो गया जैसे ही वह नीचे उत्रा तो लोगों में उसके हाथ छूने की होड़ लग गई नंदी और वीरभद्र के नेत्रत्म में सैनिक उन्हें थामे हुए थे इस भीड में एक अंधा भी विक्ति था ऐसा प्रतीत हो रहा था कि संगामें में उसे चोटना लग ज सकता है उसे भी आने दो शिव ने कहा उसका पुत्र तेजी से अंदर गुसा और अपने पिता का हाथ थाम लिया वो अंधा विक्ति जो अचाना की खोया हुआ महसूस कर रहा था सहसा मुस्कुरा उठा उसे परिचित हाथ का सपर्ष मिल चुका था उसका पुत्र उसे प्रवाहित होने लगी बिना सोचे समझे ही वो जुका और उसने शिव के चरण सपर्ष करने का प्रयास किया उसका पुत्र विचलित होकर जोर से चिलाया और उसने उस विक्ति को पीछे की और खीच लिया पिता श्री पुत्र ने फटका रहा शिव इसके पुत्र के बोलन उन्हें नियंत्र नहीं रहा मुझे शमा करें प्रभू उस अंधे वेक्ति ने कहा उसकी आखों से आसू का प्रवाह नहीं रुक रहा था शमा किसलिए वे विकर्म हैं प्रभू पुत्र ने कहा तब से जब 20 वर्ष पहले बीमारी ने इन्हें अंधा बना दिया था इन्हे किसी के इस पर्ष को भी अपवित्र माना जाए किन्तु जो उसने करने का प्रहतनी किया था वो अनुचित था मुझे शमा करें प्रभू वो अंधा विक्ती बोल रहा था किन्तु आपके मेरे प्रती इस क्रोध को मेरे देश की रक्षा में रुकावट मत बनने दीजेगा हमारा देश सबसे महान है जिसे परमात्मा ने बनाया है दुष्ट चंद्रवंशियों से समाज की रक्षा करें हमारी रक्षा करें वो अंधा विक्ती पश्चतात की मुद्रा में हाथ जोड़े रोता जा रहा था शिव उसके इस बड़पन से हिल गया था वो अभी भी अपने देश इसको प्यार करता है जो उससे इतना अन्याए पूर्ण विवहार करता है क्यों? और तो और वो ये भी नहीं सोच रहा है कि उसके साथ अन्याए हो रहा है शिव की आँखों से आंसू चलाका है उसने महसूस किया कि वो ऐसे विक्ति को देख रहा है जिस पर भाग गयने निर्दैता की है मैं इस पकवास को रोकूंगा शिव ने आगे कदम बढ़ाया और जुग गया हैरान परेशान उस अन्धे विक्ति के पुत्र ने अविश्वास में देखा कि निलकंठ ने उसके विकर्म प्रता के चरणच हुए कुछ छन के लिए वो अन्धा विक्ति सागर में गोते लगा रहा था जब उसे ये बात समझ में आए कि देश भक्ति के लिए मैं युद्ध कर सको वो अन्धा विक्ति मूग बन चुका था अचंबे से उसके आँखों के आश्वास सूख गये थे वो गिरने ही वाला था कि शिव ने एक कदम आगे बढ़कर उसे थाम लिया नहीं तो अवश्य गिर गया होता उसके बाद उस अन्धे विक्ति को इतना कहने का बल मिला विजयी भाव शिव ने जब उससे छोड़ा तो पुतर ने अपने पिता के शितिल शरीर को पकड़ लिया शिव ने जो किया था उस घटना पर समूची भीड स्तब्ध होकर मूग बन गई थी विकर्ण की चूने की बात तो एक तरफ शिव ने तो उससे आशिरवाद भी मांगा था शिव मुणा तो उसने प्रवतेश्वर की क्रोद से भरे मुख को देखा शिव ने नियम का उलंगन किया था निरलजजटा और सार्जविनिक रूप से उससे तोड़ा था सती के स्वर के साथ आद्रश्य हो गई आपको अवश्य शुद्धी करण करवा लेना चाहिए उसने द्रश्टी उठाकर उनकी ओर देखा और सरलता से कहा नहीं आप कहना क्या चाहते हैं मेरे कहने का सीधा सार्थ है ना नहीं नको शिव ने श्मेरी एवं कोड़द्वार की लोग भाशाओं में नहीं के लिए प्रियोक्त होने वाले शब्दों के उच्चारण किये शिव ब्रहस्पति ने गंभीरता के साथ कहा ये मस्खरी की बात नहीं है मैं सती से सहमत हूँ राजिपाल भी आपकी सुरक्षा के बारे में चिंते थे और उन्होंने एक पंडित की भी विवास्था कर लिए विबाहर प्रतिक्षा कर रहे हैं आप अभी ये धर्माचार करवा लें लेकिन मैंने अभी कहा कि मैं नहीं करवाना चाहता शिव सती ने पुराने लहजे में आकर कहा मैं आपका अत्यधिक आदर करती हो आपकी वीर्ता आपकी बुद्धि आपकी प्रतिभा सब का आदर करती हो लेकिन आप नियमों से परे नहीं है आपने एक विकर्म को इस परश किया है आपको सुद्धिकरा करवाना ही होगा ये नियम है ठीक है यदि विदी ये क सुनिए ब्रहस्पति ने तर्क दिया शुद्धी करण नहीं करवाना आपके लिए हानिकारक हो सकता है आपको बड़े-बड़े कारे करने हैं आप भारतवर्ष के भविश्य के लिए महादपूर्ण है किवल हट के कारण आप सोयम को जोखिय में मढद डालिए यह हट नहीं ह पूरी निष्ठा से आप मुझे एक बात बताईए कि कैसे यह मुझे हानी पहुचाएगा यदि मैंने एक विकर्म विक्ति को छू दिया है जिसके लिए मैं यह कहना चाहता हूं कि वह अभी अपने सामराज जैसे प्यार करता है इसके बावजूद उसे इस तरह से अपमान करता है तो मैं स्वयम को धन्य समझूंगा आप यह क्या कर रहे हैं शिव सती ने पूछा आप किसी और के भागिदार क्यों बनेंगे पहली बात तो यह कि मैं इस बक्वास को नहीं मानता कि उसे उसके पूर जन्मे के पापों के कारण कोई दंड मिला है उसे एक बीमारी आपकर हम आपका भला चाहते हैं ब्रहसपति ने लगबख रोते हुए कहा देखो सती शिव ने कहा अब आप मत कहना कि आप भी इस बक्वास में विश्वास करती हैं यी बक्वास नहीं है देखिए कि आप नहीं चाहती कि बाते संगर्श करू समाज दौरा किए जाने वाल प्रतियुत्तर किया और उसके बाद आगे जोड़ा, वैसे ये सही भी है, ये आपके बारे में भी है, ये विकर्म के बारे में है, और जो वे अनुचित व्योहारों का सामना कर रहे हैं, जाती बहिश्क्रत की तरह जीवन जीने से मैं उनकी रक्षा करना चाता हूँ, मुझे है शिव, ब्रहस्पती ने सुझाव दिया, वहां मत जाएए, क्या इस विकर्म के संदर्ब में आप उससे सहमत है, अपने हिर्दे से इसका उतर दीजिए ब्रहस्पती, क्या आप नहीं सोचते कि ये अलुचित है, मैं उस बारे में बात नहीं कर रहा था, मैं सती के बारे म रहे जाएगा, वहां मत जाएए, मित्र, ब्रहस्पती ने पुना कहा, राजशाही नौकायन से नदी नगर कोटवार से काफिला निकला, उसके आगे और पीछे राजशाही नौकायन की भवेता एवं आकार वाले दो और नौकायन भी साथ साथ चले, ये मेलूहा की राजशी दल दूसरे नौकायन में था, इसके अतरिक्त पांच अतरिक्त छोटी तेजी से उधर उधर ले जाई जा सकने वाली नौकाएं राजशी काफिले के दोनों और चल रहे थी, वे राजशी नौकायनों की ही गती से दोनों ही और चल रहे थे ताकि घात लगाकर किय जाने वाले आक्रमर से सुरक्षा प्रदान की जा सके जब आनसून सक्रिय नहीं होता है प्रभू आयुर्वती ने कहा तो नदिया यात्रा के लिए सबसे सुगम मार्ग होती है यद्दे भी हमारे सामराचे में सभी मुख्य नगरों को जोड़ने वाली सडके हैं कि तुवे द्वार में उस दुर्भागिशाली दिवस पर जब शिव ने शुद्धी करान करवाने से मना कर दिया था तब से सती उससे नहीं बोली थी राजिसी नौकायान नदी पर इस्थित कई नगरों पर रुका हर जगे लगबग वैसे ही आयोजन हुए निलकंठ के आगमन पर प ब्रहसपती से पूछा वो बहुत दिनों तक अपने व्यकुल मन की आशान्ति पर चुप रहा था क्यों क्या आप जानते हैं कि मैं क्या बात कर रहा हूं ब्रहसपती शिव ने चिर्व में अपनी आखे संकुजित करते हुए कहा वो सचमुच में ही विश्वास करती है कि व उसके विवाह के दौरान हुआ था क्या सती का विवाह हुआ था हां ये लगभग नब्बे वर्ष पहले की बात है वो सामराज के कुलिन परिवार से एक राजनीतिक विवाह था उसके पती का नाम चंदन धुज था वो गर्वती हुई और मैका प्रसूती के ले गई वो मा उसी दिन इसके पती जो अपने बच्चे के सुरक्षित जन्म के लिए नर्मदा में पूजा करने के लिए गए थे वे दुरगटनावश दूब गए उस शापित दिन इसका जीवन नश्ट हो गया था शिव ने ब्रहस पती को घूरा वो इतना स्तब्द था कि कोई प्रतिक पूशित नहीं किया गया था ये तो उसके मृत बच्चा जन्ने के कारण किया गया था लेकिन वो तो किसी भी कारण से हो सकता है हो सकता है कि स्थानिये वैद्यों से कोई चूप हो गई हो यह मेलूहा में नहीं होता है शिव ब्रहस पती ने शांत भाव से कहा मृत शिशु इसे बदलना होगा, विकर्म की अवधारना अनुचित है, ब्रहसपति ने शिव को गहरी दृष्टी से देखा, आप एक विकर्म की रक्षा कर सकते हैं शिव, किन्तु आप उस इस्त्री की रक्षा कैसे कर सकते हैं जो रक्षित होना नहीं चाहती, वो सचमुझ में ही ऐसा व राजशाही इस्त्री थी जिसने म्रत शिशी को जन्म दिया था, उसका भाग के समराट के लिए शर्मिंदगी का सुरोत रहा है, उनके वंश के बारे में ये प्रश्न कहड़े करता है, ये उनके वंश के बारे में प्रश्न कैसे उठा सकता है, सती उनकी जन्म पुत्री नह कि कुलीन परिवारों को अपनी जर्म संत्ति रखने की अनुमती प्रदान कर दी गई थी कुछ नियमों में संशोधन किये जा सकते हैं यदि नब्य प्रतिशत ब्रहमर छत्री एम वैशे जो एक चैनित जाती वर्ग एवं मान किये व्यावसाई किस तर से उचे हो इस परिवर विदेश्वर के पितामाह ने जबसे नियम पारित हुआ है तब से उनके परिवार ने प्रतिग्या ले रखी है कि वे जन्म संत्ति नहीं रखेंगे पर विदेश्वर आज तक उस वचन का सम्मान करते हैं लेकिन यदि जन्म नियम को बदला जा सकता है शिव ने कुछ वि प्रभु श्री राम की सीक भी कहती है कि विकर्म के अउधारना उचित है के आप उसके उपर प्रष्ण चिन लगाना चाहते हैं शिव ने नदी की और देखने से पहले चुप होकर ध्यान से ब्रहस पति को देखा प्रभु श्रीराम के नियमों पर प्रष्ण उठाना कोई अनुचित बात नहीं है मित्र ब्रहस्पती ने कहा कई बार ऐसा हुआ था जब उन्होंने दूसरों के कारा और विबरन को देखकर नियम में बदलाव किये थे प्रश्ण ये है कि नियमों को परिवर्तित करने के पीछे कि मंशा क्या है क्या इसलिए कि आप सचमुच ही ऐसा मानते हैं कि नियम अनुचित है या फिर इसलिए कि आप सती की और आकरशित है और आप इसा सुविधा जनक नियम को हटाना चाहते हैं क्योंकि वो आपके मार्क में बादा है मैं सच मुझ ही मानता हूँ कि विकर्म नियम अनुचित है मैं इसे उस समय से महसूस कर रहा हूँ जब से मुझे इसके बारे में पता चला है उस से भी पहले जब मुझे पता चला कि सती विकर्म है किन्तु सती ऐसा नहीं मानती कि ये नियम अनुचित है लेकिन वो एक नेक स्त्री है वो इस प्रकार के आच्राण की पात्र नहीं है वो मात्र एक नेक स्त्री ही नहीं है मैं जितनी भी स्त्रियों से आज तक मिल पाया हूँ उनमें वो सर्वस्रेश्ट है वो सुन्दर है, सच्ची है, सीधी बात करने वाली है, वीर है और बुद्धिमान है, उसमें वो सब है जो एक पुरुष एक इस्तरी में देखना चाता है, किन्तु आप मातर एक विक्ती नहीं है, आप नीलकंट है शिव पीछे मुड़ा, और वो उस नौकायान की लोहे की छड़ की आण पर अपने हाथ रखकर सहारा लेकर खड़ा हो गया नदी के किनारे किनारे दूर उस सघन वन को शिव ने देखा, उनका नौकायान जल में हिचकोले लेता हुआ आगे बढ़ रहा था सुकून पहुचाने वाली शाम की मंद पवन शिव के लंबे बालों के गुच्छों को लहरा रही थी मैंने आप से पहले भी कहा था मित्र, रहसपती ने कहा इस दुर्भाग पूर नीले गले के कारण आप जो कोई भी निर्णे लेंगे उसके कई परिणाम होंगे आपको कुछ भी करने से पहले कई बार सोचना पड़ेगा देर रात हो चुकी थी राजशाही काफिला सिंधु नदी पर से सुतगेन गढ़ नामक नगर से चल पड़ा था निलकंठ को देखने पर सुतगेन गढ़ में भावनाए अवश्याम भावी रूप से उमर पड़ी थी अब जब भी निलकंठ दर्शन देते थे तो ये एक सामान ये नियम जैसा प्रतीत होता था उनकी सभिता के रक्षक अंतता आही गए थे हाला कि उनका रक्षक अपने ही निजी नर्क में था पिछले कई सपताहों से सती ने शिव से दूरी बनाय रखी थी वो अंदर ही अंदर तूट चुका था उसके पीड़ा और उदासी इतनी गहरी हो चुकी थी कि उसे माप पाना असंपव था काफिले का अगला पड़ाओ प्रसिध नगर मोहन जुदारो अत्वा मोहन की वेदिका पड़ था उस विशाल सिंधु नदी पर बसे उस नगर को महान राषनिक पंडित श्री मोहन को समर्पित किया गया था जो कई सहस्तराब्दियों पूर वहां निवास करते थे जब उसने मोहन जुदारों के लोगों से भेट कर ली तो शिव ने श्री मोहन के मंदिर पर भ्रमण करने की इच्छा प्रकट की वो मंदिर नगर के मुख वेदिका के बाहर सिंधु नदी के तट पर नीचे जाकर बना हुआ था राजपाल ने इच्छा जताई कि वे प्रभु नीलकंट को एक भव सवारी में वहां ले चलेंगे हाला कि शिव ने वहां अकेले ही जाने की हट की थी उसे प्रतीत हो रहा था कि वो मंदिर उसे खींच रहा था उसे बुला रहा था उसने ये भी अनुभव किया कि संभव है कि वहां उसके विपत्ती ग्रस्त हिर्दय का कोई ना कोई हल मिल जाएगा मंदिर बहुती साधरान था स्वयम श्री मोहन की तरह है एक छोटे साधरान निर्मार ने घोश्टा की थी कि ये किसी ग्यानी का जनमस्थल था उस मंदिर के महत्व का प्रमार मातर इस बात से पता चलता था कि उसके प्रांगर में चारो दिशाओं में विशालकाय द्वार बने हुए थे जैसा कि शिव ने निर्देशित किया था दंदी एवं वीर भद्र एक पल्टन समेथ बाहर प्रतिक्षा कर रहे थे शिव सुविधा प्रदान करने वाले गुलूबंद को अपने गले में लपेट कर सीड़ियों पर चढ़ने लगा उसे एक लंबे समय के बाद शान्ती की अनुभूती हुई थी उसने प्रवेश द्वार का घंटा बजाया और एक खंबे से सटकर बैठ गया उसके आँखे बंद थी और वो गहरे ध्यान में लीन था अचानक आश्यर जनक रूप से जाने पहचाने स्वर ने पूछा आप कैसे हैं मित्र? अध्याय 14 मोहन जोदारों का पंडित शिव ने अपनी आँखे खोली तो वो उस वेक्ति को निहारने लगा जो उस पंडित की प्रतिकरती जैसा जान पढ़ रहा था जो उसे ब्रह्मा मंदिर में मिला था और ऐसा प्रतीत हो रहा था कि उसी का दूसरा प्रतिरूप हो उसके भी वैसे ही श्वेत लंबे प्रवाह की तरह जूलती दाढ़ी और श्वेत घने बाल थे उसने केसरिया रंग की धोती और अंगवस्तरम पहन रखे थे उसका जुरीदार मुख एक प्रशान्त एवं स्वागतिय मुस्कान लिये हुए था यदि उसके लंबाई अधिक नहीं होती तो शिव सहवन में उसे वही पंडित समझ लेता जो उसे ब्रह्मा मंदिर में मिला था आप कैसे हैं मित्र बैठते हुए उस पंडित ने पूछा मैं ठीक हूँ पंडित जी शिव ने भारती शब्द जी का प्रियोक करते हुए कहा जो सम्मान देने के लिए प्रियोक्त होता है वो समझ नहीं पा रहा था कि ये हस्तक्षेप उसे अच्छा लग रहा था या नहीं उसे लगभग ऐसा ही प्रतीत हो रहा था कि उसे इस मंदिर में लाया गया था ताकि वो उस पंडित से भेट कर सके उसने पूछा क्या मेलूहा के सभी पंडित एक जैसे ही दिखते हैं वो व्यक्ति गर्माहड भरी मुस्कान के साथ बोला सभी पंडित नहीं मात्र हम और ये हम कौन हो सकते हैं पंडित जी जब आप अगली बार हम में से किसी भी एक से मिलते हैं तब हम आपको बता देंगे पंडित ने रहसमें ढंग से कहा ये हमारा वचन है अभी क्यों नहीं इस समय हमारी पहचान मात्पूर नहीं है पंडित मुस्कुरा कर बोला मात्पूर ये है कि आप किसी कारण से परिशान हैं क्या आप उस संबंध में कुछ बात करना चाते हैं शिव ने एक गहरी सांस ली उसकी सहज बुद्धी ने उससे कहा कि वो उस विक्ति पर भरोसा कर सकता था ये एक नियुक्त कार्य है जिसे कथी द्रूप से मुझे मेलुः के लिए पूरा करना है मुझे मालूम है यद्धे पि मैं निलकंट की भूमिका को मात्र एक नियुक्त कार्य कहकर नहीं टालूँगा वो इसे बहुत अधिक करता है शिव के गले की और संकेत करते हुए पंडित ने कहा सूती कपड़े के कुछ टुकड़े दैवी ये दीपती को छुपा नहीं सकते है शिव ने आतुरता भरी मुस्कान से देखा असल में मेलुः अवशी ही एक आदर्ष समाज प्रतीत होता है और मैं वो सब कुछ करना चाहता हूँ जो इसके संरक्षन के लिए आवश्यक है फिर समस्या क्या है समस्या ये है कि इस लगभग आदर्ष से समाज में मैंने पाया कि कुछ परंपराएं अत्यदीक अनुचित है और ये मिलुहा जिन आदर्षो को पाने के आकांक्षा रखता है वे उससे असंगत है आप किन परंपराओ के बारे में बात कर रहे हैं उधारन के लिए जिस प्रकार विकर्म के साथ वेभार किया जाता है ये अनुचित क्यों है कोई ये निश्चित होकर कैसे कह सकता है कि इन लोगों ने अपने पूर्व जन में पाप किये थे और उनके वर्तमान के कष्ट उनके परिणाम है ये मातर दुर्भाग्य हो सकता है या फिर प्रकारदी का अनियमित कर्म आप सही है ये हो सकता है किन्तु क्या आप सोचते हैं कि विकर्म का दुर्भाग्य मातर उसका व्यक्तिगत है क्या ऐसा नहीं है नहीं ऐसा नहीं है पंडित ने उसे समझाया ये पूरे समाज के लिए है विकर्म के दुर्भागे का सुईकरन मेलूहा की इस्थिरता का एक अनिवार्य हिस्सा है शिव ने अपनी तेउरी चढ़ाई हे नीलकंट किसी सफल समाज की क्या अवशक्ता होती है उसका लचीलापन एवं उसकी इस्थिरता आपको लचीलेपन की क्या अवशक्ता है क्योंकि प्रतेक विक्ति का अलग-अलग सपना होता है और उसी प्रकर अपनी अलग-अलग योगिता होती है एक युद्धा के पुत्र में एक महान व्यावसाई का गुण हो सकता है तब समाज को इतना लचीला होना चाहिए कि उस पुत्र को अपने पिता के व्यावसाई से प्रधक आजीवी का चुनने की अनुमती होनी चाहिए लचीलापन किसी समाज में परिवर्तन की अनुमती देता है ताकि उसके प्रतेक सदसे को अपने अंदर छुपे सच को बाहर निकालने का आउसर मिल सके और वो अपनी योगिता के अनुसार प्रगति कर सके और समाज में यती प्रतेक व्यक्ति अपने सच्चे सामर्थी को प्राप्त करता है मैं सहमत हूँ लेकिन इसका विकर्म से क्या लिना देना है मैं कुछी देर में आपके प्रश्न पर आऊंगा पहले थूड़ी देर के लिए मेरी बात सुन ले पंडित ने कहा यदि हम इस बात को मान ले कि लचीलापन एक सफल समाज की कुंजी है तो मैका विवस्था इस आच्रण को पूर्ण करने के लिए एक विवहारिक तरीका है किसी भी बालग को ये पता नहीं कि उसके जन्म देने वाले माता पिता का क्या विवसाय था वे इस बात के लिए स्वतंत्र हैं इस्थिर्टा के बारे में क्या है इस्थिर्टा एक विक्ति को चैन करने के अधिकार की सुतंत्रता देती है मित्र लोग अपने सपने को तभी पूरा कर सकते हैं जो वे ऐसे समाज में निवास करते हों जहां उत्तर जीविता के लिए प्रतिदिन का भै नहीं होता है बेना सुरक्षा एवं स्थिर्टा वाले समाज में कोई बुद्धी जीवी या व्यवसाई या कलाकार या बुद्धिमान नहीं होता है वेक्ति हमेशा ही लड़ाई या उडान के स्थिते में होता है वेक्त पशु से बढ़कर कुछ नहीं होता है फिर उसके पास वो असर ही कहा है कि विचारों को पलने दे सके अत्वा किसी के सपने को पूरा कर सके समाज बनाने की पूर्व समस्त मानव इसी प्रकार के थे सभ्यता बहुत ही सहजता से तूटने वाली होती है हमें मानवता को भूलाने के लिए और पशु बनने के लिए बस कुछ दशकों की अराजकता चाहिए होती है असल में हमारी मौलिक प्रक्रती अत्यधिक तीवरता से हम पर हावी होती है हम बड़ी सरलता से भूल सकते हैं मैं समझ सकता हूँ हमारी मात्र भूमी में कभीले वाले जहनवरों से बहतर नहीं थे वे तो एक अच्छा जीवन जीना भी नहीं चाहते थे वे नहीं जानते थे कि बहतर जीना संभव भी था नीलकंठ निरन्तर लड़ाई का यही शाप है यह हमें मानवियता के सबसे सुन्दर अंश को भूला देने को विवश करता है इसी कारण से समाज को इस्थिर रहना चाहिए ताकि हम एक दूसरे को ऐसी परस्थिति में ना ढगेल दें कि हमें उत्तर जीविता के लिए संघर्ष करना ठीक है लेकिन लोगों का सामर्थ प्राप्त करना अस्थिरता के उत्पन करेगा असल में ये लोगों को अपने जीवन में और अधी खुशी प्रदान करेगा और इसलिए समाज उत्रोतर इस्थिर ही बनता जाएगा सच है किन्तो आंशी ग्रूप से लोग तब प्रसन होते हैं जब वे बहतर जीवन की और परिवर्तित होते हैं किन्तो दो इस्थितियां हैं जिमने परिवर्तन भीशन गर्वड़ी की और ले जा सकता है सर्व प्रथम लोग जब दूसरों द्वारा किये गए परिवर्तनों का सामना करते हैं परिष्थितियां जो वे समझ नहीं सकते हैं यह उन्हें उसी प्रकार डराता है जैसे मृत्यू जब परिवर्तन बहुत तीवर्ता से घटित होता है तो वे विरोध करते हैं सच है दूसरे द्वारा बलपूर्वक किये गया परिवर्तन को सुईकार करना कठिन है और बहुत स्थिर भी रहने देती हैं साथ ही वे अपने नागरिकों को अपने सपनों का अनुसरान करने की स्वतंतरता की अनुमती भी देती हैं उन्होंने स्थिरता एवं लचीलेपन का एक आदर्श संतुलन बनाया था आपने एक दूसरी परिस्थिति के बारे मुल्लेख किया था दूसरी है जब लोग चाहते हुए भी परिवर्तर नहीं ला सकते हैं क्योंकि कारण उनके नियंतरण में नहीं रहते हैं। मान लीजिए कि एक बहुत ही बहतरीन युद्धा है जो अपने हाथों एवं आखों का तालमेल किसी बीमारी की कारण खो बैठता है। वो अभी भी योद्धा है किन्तु आसाधरार नहीं। वो समझता है कि उसके साथ अन्याय हुआ है और उसके लिए संभवता वो कुंठित भी होगा। तब वो या तो अपने वैदे या फिर समाज को इसके लिए दोशी ठहराएगा। ऐसे बहुत से असंतुष्ट विक्ति सम समाज के लिए एक नासूर बन सकते हैं जिससे समाज को खत्रा उत्पन होता है। शिव ने तेवरी चड़ाई उसे ये तर्क पसंद नहीं आया। किन्तु उसे भी पता था कि कुछ वर्ष पहले प्रकृतिवालों ने उसके चाचा जी के शांती प्रस्ताव को मानने से केव इसलिए मना कर दिया था कि उनका रोग ग्रस्त एम व्रद्ध मुखिय अपनी उस आकांग्शा को पूरा करना चाहता था कि वह ऐसा एक अपवादिक युद्धा था जिसने गुडवालों को पराजित किया था। उनका एकिकरत क्रोध अशान्तियुत परने कर सकता है। यह खुद को अपने भागे के भरोसे आत्मसमरपड कर देगा और समाज के उपर अपना गुस्ता नहीं निकालेगा। लेकिन मैं इस बात से सहमत नहीं हूँ कि विकर्म का बहिशकार एक अच्छी युक्ती है। यह और अधिक दबे हुए क्रोध का जन्म देगा। किन्तु उ जालन पालन सबकुछ शाशन द्वारा सहायता प्राप्त है। वे तब भी अपने परिवार वालों से हिल मिलकर रह सकते हैं। जहां भी ऐसा संभव है उन्हें अपनी व्यक्तिगत निपूरता प्राप्त करने के अरुमती होती है। वे स्वैम की सुरक्षा के लिए संघर् रखते थे या जो आम आदमी के लिए बहतर जीवन प्रदान करते थे। उनका नेत्रत्व ऐसे लोगों ने किया जो स्वैम अपने जीवन से बुरी तरह से असंतुष्ट थे। वे विकर्म के समान ही थे। और ऐसे विरोध समाज में उथर पुतल मचा देते थे। जिने प बात पर विश्वास नहीं कर पाया कि वो क्या सुन रहा था। जो तर्क उसके सामने प्रसुत किये गए थे उसे वे पूरी तरह से आसुईकार थे। मुझे छमा करें। लेकिन मुझे लगता है कि ये विवस्था पूरी तरह से अन्याय पोर्ण है। मैंने सुना है कि क्या विकर्म है। क्या इतनी बड़ी जनसंख्या हमेशा के लिए जाती बहिश्क्रत रहने वाली है। ये विवस्था परिवर्तन क्या पेक्षा करती है। आप इसे बदल सकते हैं। आप नीलकंट किन्तु याद रखिए कोई विवस्था सशत प्रतिशत आदर्श नहीं ह होती है। प्रभुश्री राम के समय में एक मंत्रा नामक किस्त्री ने कुछ ऐसी घटनाओं को जन्म दिया था जिसके परिणाम स्वरूप लाखो लोगों के प्राण चले गए थे। उसके शारीरिक विकारों के कारण उसने बहुत कष्ट जहले थे। और उसके बाद महरानी को प्रभावित करने की स्थिती में लाख खड़ा किया था और इस प्रकार वो समस्त सामराज को प्रभावित करने की स्थिती में आ गई थी। इसलिए भाग्य द्वारा एक विद्रूपित व्यक्ति के दुर्भागे ने आसाधरार नसनहार स्रजन किये थे। याम लोगों के लिए अच्छा नहीं है कि वो व्यक्ति एक विकर्म घोशित हो जाता है, कोई उत्तर आसान नहीं होता है। यह कहने के बावजूद भी मैं इतना कह सकता हूँ कि आप भी सही हो सकते हैं। हो सकता है कि विकर्म विक्तियों की जनसंख्या इतनी अधिक हो चली है कि वो चरम स्थिती में पहुच चुकी है जो समाज को उलटकर अविवस्था उत्पन्न कर सकती है क्या इस समस्य का निदान मेरे पास है नहीं हो सकता है आप कुछ निदान निकाल सकते हैं शिव ने अपने चेहरा घुमा लिया, उसका हरदे इस बात का विश्वास करता था कि विकर्म विवस्था अन्याय पूर्ण तथा अनुचित था, क्या आप सभी विकर्मों के लिए चिंते थे हैं नीलकंट, पंडित ने पूछा, या फिर मात्र एक के लिए, प्रभू वहां क्या कर रहे हैं, नंदी ने पूछा, वे बहुत समय ले रहे हैं, मुझे नहीं पता, वीर भदर ने कहा, मुझे केवल इतना पता है कि शिव यदी ये कहते हैं कि उन्हें कुछ करने के आवशकता है, तो मुझे स्वीकार है, तुम प्रभू का नाम लेकर क्यों पकारते हो, क्योंकि ये उनका नाम है नंदी इस सरल उत्तर पर मुस्कुराया और मुढ कर मंदिर के और देखने लगा मुझे ये बताव अधिपती वीरभदर नंदी के समीप आते हुए बोला क्या कृतिका की बोली लगी है बोली लगी हुई है मेरा मतलब है वीरभदर ने कहना जारी रखा क्या उस तक पहुचना नमुम्किन है पहुचना नमुम्किन तुम्हें पता है मैं क्या कहना चाहता हूँ वीरभदर ने सुन्दूरी लाल होते हुए कहा वो एक विधवा है नंदी ने कहा उसके पती का निधन 15 वर्ष पूर्व हो गया था ओ ये तो बहुत बुरा हुआ हाँ बहुत बुरा नंदी ने वीर्भदर के और मुस्कान से देखा लेगिन तुम्हारे प्रश्ण का उत्तर यही है कि उसकी बोली नहीं लगी हुई है देवी क्या मैं कुछ प्रात्मा कर सकती हूँ? कृतिका ने पूछा सती विश्राम ग्रह की खिड़की से मुड़ी और आश्चरे में भाव हैं उठा कर कृतिका को देख कर कहा क्या मैंने तुम्हें अपनी बात कहने से कभी मना किया है? एक सक्चा सूरिवन्शी हमेशा अपने मन की बात करता है ठीक है कृतिका ने कहा कभी ऐसा भी होता है जब सोयम का आत्म नियंतरा खोना उतना हानिकारक नहीं होता है कृतिका ने जल्दी से कहा इससे पहले कि उससे बोलने की हिम्मत पस्त हो जाए उनके निलकंट होने की बात को भूल जाएए देवी मातर एक व्यक्ति की तरह देखें जो आज तक मैंने जितने भी व्यक्ति देखे हैं वे सबसे अच्छे हैं वे बुद्धिमान, वीर, मस्खरी करने वाले दयालू और फिर वे उस भूमी की पुझा करते हैं जिस पर आपको गर्व है क्या ये सचमुच में ही इतना मुरा है सती ने कृतिका को गहरी चमक भरी दृष्टी से देखा वो नहीं जान सके कि कृतिका जो कहना चाह रही थी वो उस पर अधिक दुखी थी या फिर खुद की उन भावनाओं पर जो परकड़ रूपे से सपष्ट थी कृतिका ने कहना जारी रखा हो सकता है ये हो भी सकता है कि नियमों का उलंगन सुक्की और ले चलने वाला हो मैं एक सूर वन्शी हूँ सती ने कहा उसका सूर मद्धिम होता गया था नियमों के सहारे ही हम जीवन जीते हैं मुझे सुक्से क्या लेना देना इसके बारे में फिर कभी बात करने की हिम्मत मत जूटाना हाँ एक विशेश विकर्म है शीव ने सुविकार किया लेकिन ये कारा नहीं कि मैं विकर्म नियम को अनुचित मानता हूँ मैं जानता हूँ पंडित ने कहा किन्दु मैं ये भी जानता हूँ कि आप इस समय उस विशेश के साथ संबंध को लेकर परिशान है आप नहीं चाहते वो ऐसा सोचे कि आप मात्र उसे पाने के लिए नियमों में बदलाव करना चाहते है भले ही बदलाव कितने भी नया पोड़ क्यों न हो क्योंकि यदि सती को ये विश्वास हो जाता है तो आपके पास कभी भी नहीं आएगी आप उसका नाम कैसे जानते हैं शिव ने विसमित होकर पूछा हम बहुत कुछ जानते हैं मित्र मेरा पूरा जीवन उसके बिना अर्थीन है मैं जानता हूँ पंडित मुस्कुराया संभवता मैं आपकी साहता कर सकता हूँ शिव की भरकुटी तन गई ये अनपेक्षित था आप चाहते हैं कि वो भी आपके साथ प्रेम का आदान प्रदान करें लेकिन वो कैसे कर सकती है जब आप उसे समझते भी नहीं मुझे लगता है मैं उसे जानता हूँ मैं उसे प्रेम करता हूँ हाँ आप उसे प्रेम करते हैं किन्तु आप उसको जानते नहीं है, आप ये नहीं जानते कि वो क्या चाहती है, शिव चुप हो गया, वो जानता था कि पंडित सही था, वो सती के बारे में पूरी तरह से गफलत में था, वो क्या चाहती है उसके बारे में आप एक अनुमान लगा सकते हैं, पंडित ने कहना हैं विसूती धागों से बुनकर बनाए जाते हैं सही है हाँ शिव ने उत्तर दिया उसी प्रकार लेंदेन के व्यवहार भी एक प्रकार के धागें जिने बुनने पर एक समाज का निर्माण होता है यही संस्कृति है या फिर वो एक व्यक्ति के संदर्प में उसके चरित्र को बुनकर बनाता है शिव ने सहमती में सिरह लाया यदि आपको किसी वस्तर की मजबूती का पता करना है तो आप उसकी बुनाई की गुडवत्ता का परिक्षण करते हैं यदि आप किसी व्यक्ति के चरित्र या व्यवहार को समझना चाहते हैं तो उसके अंतह वयक्तिक व्यवहार को या उसके लेंदेन के व्यवहार को समीपता से देख सकते हैं ठीक है शिव ने पंडित के शब्दों को समझते हुए धीमे से कहा लेकिन ल निका लेंदेन करता है किन्तु ये पदार्थिये लेंदेन के वेवहार से प्रथक भी हो सकता है जैसे एक शत्रिय सत्ता में रहने के बदले किसी समाज को सुरक्षा प्रदान करता है शिव ने सहमती में से नहीं लाया लेंदेन का वेवहार तो कुछ लेने और देने से पश्ट है नहीं वो नहीं एक स्वरूप है सोचिए वो संभवता इतिहास में सबसे अधिक प्रतेश्चित विकर्म है उसके पास सत्ता और शक्ति है कि वो विरोध कर सके यदि वो चाहे तो उसमें अवश्य जोश है क्योंकि वो युद्ध करने से कभी भी पीछे नहीं हटत करती है साथ ही वो अधिकतर विकर्म की तरह नेपथि में नहीं जाती है और अपना जीवन अग्यातवास में नहीं जीती है वो नियमों का पालन करती है फिर भी वो करहती नहीं है और दूसरों से अपना दुखडा नहीं रोती है उसका जीवन उससे चाहे जितना भी अन्य याद रखें लेंदेन के वेवहार में कुछ देते हैं क्योंकि आप वापसी में कुछ पराप्थ करने की इक्षा रखते हैं उपने सामर्थे का प्रियोग भी करती हैं। ये एक वेक्ति अपने लेंदेन के वेवहार से समाज को इतना कुछ देता है, तो वापसी में वो क्या चाहता है। आदर सम्मान, शिव ने उत्तर दिया। बिल्कुल ठीक, पंडित का मुख्व दीप्तिमान हो उठा। और आप क्या सोचते हैं, कि आप क्या करते हैं जब आप वैसे वेक्ति को सनरक्षर देते हैं। अनादर, आप पोड़ता सही है। मैं जानता हूँ कि यह आपका प्राकरतिक स्वभाव है कि आप उसको संरक्षर देते हैं जो एक अच्छा वेक्ति है और जिसको उसकी आवशक्ता प्रतीत होती है किन्तो उस स्वभाव को सती के संबंद में आपको नियंतरित करना होगा उसका आदर कीजिए और वो अबाद रूप से आपके और खीची चली आएगी जो उसको प्रेम करते हैं उससे उसे बहुत कुछ प्राप्त होता है जो उसे नहीं प्राप्त होता है और जिसके लिए वो सबसे अधिक तरस्ती है वो है आदर शिव ने पंडित की और कृतिक गिता भरे भाव से देखा उसने उत्तर पा लिया था आदर दो सब्तहबाद नीलकंट का काफिला कर्चप नगर पहुचा जो सिंधु नदी के पश्चिम सागर से मिलन स्थर पर इस्थित था ये एक शांदार चमचमाता हुआ नगर था जो एक वेदिका पर बसाया गया था किन्तो अब उसका विस्तार अत्यधिक हो चुका था दुतिये वेदिका पचास वर्ष पूर्व निर्मित की गई थी जो प्रथम वेदिका से भी भाव एवं विशाल स्तर की थी दुतिये वेदिका पर कर्चप के उच्चवर्ग के लोग रहते थे छोटे कदवाले वैश्य राजपाल जूलेश्वर ने जो सुना था उसी परंपरा का अनुसरान करते हुए वो नगर के बाहर निलकंट को लेने आया हुआ था कर्चप एक लाख जनसंख्या वाला सीमानती व्यापारिक नगर था इसलिए दक्षी के पिता ब्रह्मनायक की यह दूर दृष्टी थी कि उन्होंने सौ वर्षो पूर्वी एक वैश्य को कर्चप का राजपाल नियुक्त कर दिया था जूलेश्वर ने अपने भागे पर सोने की कलाई चढ़ाते हुए उस नगर का शासन बहुत ही अच्छे ढंग से किया था और वो अब तक का सबसे बुद्धिमान एवं प्रभावशाली राजपाल माना जाता था कर्चप बहुत समय पहले ही लोथल को पीछे चोड़कर सामराज की पूर्वी छेतर में व्यापार की दृष्टी से मेलूहा का प्रमुक नगर बन चुका था जबकि मेसोपटामिया मेसोपटामिया एवं मिश्र के विदेशियों को इस उदार पंथी नगर में आनुकी अनुपती थी किन्तूस से आगे बिना इसपष्ट राजशाही अनुग्या पत्र के सामराज जिमें कहीं भी भ्रमण करने की अनुपती नहीं थी जूलेश्वर कर्चप में पहले ही दिन मार्गरक्षक बनकर निलकंठ को पश्चिम सागर में परेटन करवाने के लिए ले गया शिव ने कभी समुद्र नहीं देखा था और वो उस अथाह जलके विस्तार को देखकर मंत्रमुग दिथा उसने कई घंटे बंदरगाहा पर बिताए जहां जूलेश्वर ने विविन प्रकार के जहाजों एवं नौकाओं के निर्माण के बारे में गर्व के साथ बिवरण दिया ये कर्चप बंदरगाहा से सटा हुआ एक पोतकार खाना था ब्रहस्पती भी मेसुपटामिया की व्यापारियों से आयात किये हुए सामानों को परिक्षन करने उनके साथ गया था शाम के समय शिव के लिए राजकिय भोजन का आयोजन किया गया जुलेश्वर ने गर्व से घोशना की कि अगले दी निलकंडे के सम्मान में एक यग्य का आयोजन वरुण प्रभू और प्रसिदी यमज अश्वनी कुमारों के तत्वाधान में किया जाएगा यमज अश्वनी कुमार प्रख्यात जहाजी थे जिनोंने मेलुहा से मेसुपटामिया तक का समुद्री रास्ता तैग किया था और उसके आगे भी गये थे उनके मानशित्र उनके मार्ग दर्शन और कथाएं इन समुद्री लोगों के लिए प्रिर्णा एवं सीख के स्रोत थे भोजन के उपरांद शिवने उन कमरों का ब्रमण किया जहां सती एवं कृतिका को रखा गया था मैं सोच रहा था चूकि सती उसके साथ पूरी तरह से आपचारिक बन चुके थी अता शिवने अब भी बहुत सावधानी पूरवक कहा क्या आपकल यग्य के लिए आएंगी मुझे शमा करें प्रभु निलकंट सती ने शिष्टिता पूरवक कहा किन्तु मेरे लिए आयोज का एक अभ्यास कर सकते हैं मुझे ये भी याद नहीं है कि हमने कब आकरी बार एक साथ नलतिक किया था ये बहुत अच्छा रहेगा मुझे आपके निर्देश सुनने का उसर बहुत दिनों से प्राप्त नहीं हुआ है सती ने कहा शिवने सती पर आप्रसनता से सिरह लाया उनके संबंधों में पड़ी हुई इस ठंडग ने उसे संतप्त कर दिया जाने के लिए अभिवादन कर वो कमरे से बाहर निकल गया कृतिका ने अलक्षित रूप से अपना सिरह लाते हुए सती की और सरसरी निगाह से देखा अध्याए 15 अगनी से परीक्षन अपने रोईदार अंगरखे में सिम्टा हुआ और तीखे पत्थरों से बचने का प्रयत्न करता हुआ एक छोटा बालक धूल भरे भेडों के पदचिन्नों के पीछे तेजी से चल रहा था सगम नमी वाले वन ने रास्ते कातिकरमा डरावने ढंगसे कर रखा था उस बालों को पका विश्वास था कि यदि उसने अपनी चाल दह्मी की तो घनी जाडियों में खतरनाक एवं भीमकाए दैते उस पर जपट्टा मारने की ताक में बैठे हुए थे उसका गाओं वहां से बच कुछी घंटों की दूरी पर था सूरी परवरतों के पीछे तीवर गती से छुपता जा रहा था दैते को अंधिकार पसंद होता है उसके अधिक परिशान करने पर उसकी माता और दादी ने उसे कई बार बताया था किसी बड़े के साथ चलना उसे पसंद आया होता क्योंकि दैते बड़ों को तंग नहीं करते थे जैसे ही उसने एक विचितर ठंडी सांस लेने जैसी धोनी सुनी तो उसके हिर्दे के धड़कन एक बार थम सी गई पीछे की और से आकरमन की आशंका में उसने अपनी तलवार निकाल ली उसके दोस्तों ने जंगल के दैतेों के बारे में कई कहानिया सुनी थी विकायर कभी भी सामने से आकरमन नहीं करते थे उस दोनी की दिशार जानने के उदेश से वो बिना हीले डूले खड़ा हो गया उसमें बार बार दोहराय जाने वाला एक विशिष्ट ले था और वो असपष्ट रूप से परिशित प्रतीत हो रहा था उसने अनुभव किया जैसे उसने इसे पहले भी सुना था उस दोनी में अब एक पुरुश का भारी करहने वाला स्वर भी मिल चुका था ये दैत नहीं हो सकता था उस बालक ते अपने शरीर में उत्तेजना की जुरजुरी का नुभव किया उसने अपने दोस्तों से फुसपसाहट में खिल खिलाती हुई हसी के साथ इसके बारे में सुना था लेकिन उसने ये कारे कभी देखा नहीं था आज उसे अफसर था वो धीरे-धीरे जाडियों में सरकने लगा और उसके तलवार उसके बगल में जूल रही थी उस दोनी के सुरोत को पाने के लिए उसे बहुत दूर नहीं जाना पड़ा था वो एक छोटे से साख किये हुए स्थान से आ रही थी वो एक पेड़ के तने के पीछे छुप गया और उसने चुपके से जहां का वो एक यूगल थे वो बहुत जल्दी में लग रहे थे उन्होंने अपने कपड़े भी पूरी तरह से नहीं उता रहे थे वो आदमी अत्यधिक बालो वाला था लगबख भालू के जैसा उसकोंड से वो बाला को उसकी पीठी देख पा रहा था उसके सामने इस्त्री के सामने का दर्शित था वो आश्चर जनेक रूप से सुंदर थी उसके तरंगित केश, लंबे और उज्जुल थे आंशिक रूप से फटी हुई चोली के कारण अत्यधिक क्रूर रतिक्रिया से लाल रंग की धारी सहित उसके द्रण उरोज दिख रहे थे उसका लहेंगा फटा हुआ था और उसके उत्रिष्ट लंबे पाउँ प्रदर्शित हो रहे थे उस बालक की उतेजना अकलपनिय थी प्रतिक्षा कीजिए जब उसका अभिन मित्र भद्र इस अनुभाव को सुनेगा जब वो इस प्रदर्शन का आनंद ले रहा था तभी उसकी बेचैनी बढ़ी उसे कुछ गड़बर लगी वो आदमी आवेश की तीवर वेदना में था जबकि इस्तरी निश्क्रिय से लेटी होई थी उसका मुक बहुत सक्ती से बंद था वो अपने प्रेमी को उत्साहित करने वाले शब्दों की कानफोसी नहीं कर रही थी क्या उसके गालों पर हरशा तिरेक के आंसू ढलक रहे थे या उसके साथ बलात कर्म हो रहा था लेकिन यह कैसे हो सकता था उस आदमी का चाकू उस इस्तरी की पहुँच में रखा हुआ था वो उसे उठा कर उसको आहत कर सकती थी बालक ने सिर हिलाया उसने अपने अंतरमंद को शान्त करने का प्रयास किया चुप रहो मुझे देखने दो और उसके बाद वो छणाया जो उसे पूरे जीवन भर बार बार तंग करता रहा उस इस्तरी की आँखे अचानक उस पर गई सहायता कृप या सहायता करे वो चीखी चौकता हुआ वो बालक पीछे हटा उसकी तलवार गिर गई वो रोएदार दैते पीछे मुड़ा ये देखने के लिए कि इस तरी किसे पुकार रही थी बालक ने तेजी से अपनी तलवार उठाई और भाग खड़ा हुआ वो अपने शीत दंश वाले अंगूठे की पीड़ा की परभा किये बिना ही दोड़ता चला गया वो इस सोच से ही डरा हुआ था कि वो आदमी कहीं उसका पीछाना कर रहा हूँ वो इस आदमी की भारी सांसो को अब भी सुन पा रहा था बालक ने उचल कर भेडो के पदचिन्यों को पकड़ा और तेजी से अपनी गाउं की और भागा वो अब भी भारी सांसों को सुन रहा था वो हर छण उसके समी पाता जा रहा था बालक जटके से बाएं हटा एक पैर की धुरी बना कर घुमा और जोर से तलवार घुमाई वहाँ कोई भी नहीं था भारी सांसों के धुहनी नहीं थी मात्र एक धुनी थी एक मनोवी छिप्त इस्त्री की बारंबार तंग करने आग्रह वाले दोने सहायता करे, कृपया सहायता करे उस छोटे वालक ने मुड़ कर देखा, वो अबला इस्त्री पीछे लोटो उसकी सहायता करो उसके अंतरमन का स्वर रोया वो कुछ छण के लिए हिचके चाया, उसके बाद मुड़ा और अपने गाउं के और भाग गया नहीं, पीछे लोटो उसकी सहायता करो शिव पसीने से नहाया हुआ जाग उठा था उसका हरदय पागलों की तरह धंधं कर रहा था वो सौभाविक्ता पीछे मुड़ा वो उस भायानक दिन में किसी भी कीमत पर जाना चाहता था प्रैशित करने के लिए लेकिन कोई प्रैशित नहीं हो सकता था इस तरी का भाय भी चेहरा बारमार उसके सामने आ रहा था उसने अपनी आखें बंद कर ली लेकिन आप उस चेतर के लिए अपनी आखें कैसे बंद कर सकते हैं जो आपके मन में छापा हुआ हो उसने अपने घुटने को उपर की और मोड लिया और अपने सेर को उस पर टिका दिया उसके बाद उसने वही किया जो हमेशा करता था वो रोने लगा दुतिवे वेदिका की केंद्रिय चतुर्भुच पर यगी की वेदिका बनाई गई थी कर्चप के लिए ये मेलुहा का लक्षनिक साद्गी वाला कारे नहीं था सीमांत नगर ने उस चेतर को तड़क-बढ़क वाले रंगों में ऐसा सजाया था कि देखने वाले देखते ही रह जाएं वेदिका को चमकिले स्वर्णिम रंग में रंगा गया था रंगीन सजावट वाले फूलों से लदे खंबे शामियाना को खड़े के हुए थे सूरिवन्शी प्रतीक की चितरकारी वाली लाल एवं नीले रंगी की पताकाएं कई खंबों से गर्वित होकर जूल रही थी वहां का समस्त वातावरान सजावट और प्रदर्शन का था जूलेश्वर ने शिव का स्वागत वेदिका के मुख पर किया और उनका मारदर्शन करके उन्हें यगी की रस्म बाले स्थल पर बिठा दिया राजपाल के बार बर आगरा करने पर शिव ने अपना गुलूबंद यगी की आवधी तक के लिए निकाल दिया था परवतेश्वर और ब्रहस्पती निलकंट के दाहिनी और बैठे थे जबकि जूलेश्वर और आयुर्वती बाई और नंदी और वीर भदर को शिव के पीछे बैठने के लिए आमंत्रित किया गया था यद्दे पी ये परंपरागरत नहीं था कि तो निलकंट के अनुरोद पर जूलेश्वर ने इसके अनुमती दे दी थी जूलेश्वर एक सरवतर वासी सीमांत नगर का प्रशा सकता और उसका मानना था कि कारत तुरित गती से करने के लिए मिलुहा की कई कड़ी विधियों को थोड़ा लचीला किया जा सकता है उसकी इस प्रकार की उदारता ने कर्चप को विभी ने प्रकार के कुल एवं मन्शों तका जातियों के लोगों के लिए चुमबक बना दिया था और समान सेवाओं एवं विचारों के आदान प्रदान करने का मुख केंद्र बना दिया था शिव ने सती के छज्जे की ओर देखा जहां से दूर से वो केंद्रिय चत्रभुच दिख रहा था यद्य पी जब यग्य हो रहाता तो सती को विधिका पर आने की अनुमती नहीं थी तथा पी उसे एक निश्चित दूरी से अपने कर्म्रे से उसकी कारवाही को देखने की अनुमती थी उसकी बगल में खड़ी कृतिका के साथ महां की कारिवाही को देखते हुए छज्जे के परदे के पीछे खड़ी हुई सती को शिव ने देख लिया था यग्गे का प्रारंब करने से पहले रिवाश के अनुसार पंडित खड़ा हुआ और उसने आपचारिकता वश पूछा यदि किसी को इस यग्गे के संबंध में कोई आपत्ती है तो कृपया अभी बताईए आने था हमेशा के लिए शांती बनाये रखिये ये एक पारंपर एक प्रश्ण मातर था जिसका वास्ताव में कसी तरूप से कुछ उत्तर देना नहीं होता था इसलिए जब एक स्वर तीवर स्वर में गूंजा कि मुझे आपत्ती है तो एक सामोहिक उच्छवास गूंज उठा किसी को भी देख कर पहचानने की आवशकता नहीं थी कि वो स्वर कहां से आया था वो तारक था जो सामराज जी के अत्यधिक रूडिवादी उत्तर पश्चिम छितर का एक आपरवासी था जब से तारक कर्चा पाया था उसने इस पाप से अवनती शील नगर का नैतिक पुलिस बनने का बीड़ा उठा लिया था शीव ने अपनी गर्दन घुमा कर देखी कि किसने आपतिकी थी उसने देखा कि तारक उस पूजा की वेदिका के एक किनारे पर बैठा हुआ था जो सती के छज्जे के बहुत समीब थी जीवन भर लड़ाई जगड़े के कारण लगे चेहरे पर कटे के निशान वाला ये एक डैटाकार विक्ती था जिसका पेट बहुत बढ़ा था और थोड़ी बहुत मांसल बाहें भी थी उसका आकार बड़ा ही बेजोड था उसके बाजू बंद को देखें बिना ही ये इस पष्ट था कि तारक छत्री है था जिसने सेना के निशले पाइदान पर काम करके अपनी जीविका चलाई थी जूलेश्वर ने क्रोध में तारक को भूरा अब क्या है इस बार हमने सुनिश्चित किया है कि हमारी सजावट में चंद्रबंशियों के सफेद रंग न हो या फिर तुम ये सोचते हों कि जो जल यग्य के लिए लाया गया है वो वेदों के अनुसार सही तापमान का नहीं है भीड ने मूँ बिचकाया परवतेश्वर ने जूलेश्वर को तीवरता से देखा इससे पहले कि वो राजिपाल को वेदों का इस तरह संदर्ब के लिए बुरा भला कहता तारक बोल उठा विधी कहती है कि यग्य वेदिका पर किसी विकर्म को रहने के अनुमती नहीं होनी चाहिए हाँ जूलेश्वर ने कहा और यदि तुम्हें विकर्म घोशित नहीं किया गया है तो मैं नहीं सोचता कि विधी का उलंगन हो रहा है हाँ हो रहा है वहाँ एकटी भीड में आश्चर मिश्रित बड़ाहाट फैल गई जूलेश्वर ने अपने हाथ उठा कर लोगों को शांत करते हुए कहा यहाँ कोई विकर्म नहीं है तारक अब बैड़ जा राजकुमारी सती अपनी उपस्थिती से यग्य को अपवित्र करती है शिव और प्रवतेश्वर ने तीखी दृष्टी से तारक को देखा तारक के इस कतन से जूलेश्वर और वहाँ उपस्थित समस्त लोग इस्तब्द रह गए तारक जूलेश्वर ने कहा तुम कुछ अधिक ही बोल गए हो राजकुमारी सती यग्य के नियमों का पालन करती हुए विश्राम ग्रह में है वो यग्य की वेदिका पर उपस्थित नहीं है अब जाओ बैठ जाओ इससे पहले कि मैं तुम्हें कोड़े लगवाऊं अब किस अब राध के लिए मुझे कोड़े लगवाऊंगे राजिपाल तारक ने चिल्ला कर कहा विधी की रक्षा के लिए विरोध करना मेलुहा में अपराद नहीं है किन्तु विधी का उलंगर नहीं हुआ है हाँ हुआ है विधी के शब्दों को यदि आप देखें तो वो कहता है कि जब यग्य हो रहा हो तो कोई विकर्म उस वेदिका पर नहीं रह सकता ये यग्यनगर की दुतिय वेदिका पर हो रहा है उसी वेदिका पर उसके होने से राजकुमारी यग्य को अपवित्र कर रही है तारक तकनी की दिष्टी से सही था अधिकतर लोगों ने विधी का आर्थ इस प्रकार लिया था कि विकर्म को यग्य के आयोजन वाली वेदिका पर उपस्तित नहीं होना चाहिए और फिर मेलुहा के अन्य नगरों की भातिक कर्चब भी एक वेदिका पर निर्मित था तो यदि हम विधी का ये अर्थ लगाएं तो सती को समस्त दुतिय वेदिका पर कहीं भी नहीं होना चाहिए यग्य को विधी सम्मत रखने के लिए सती को या तो किसी और विदिका पर रहना चाहिए या फिर नगर के दुर्ग की दीवार के बाहर जूलेश्वर छण भर के लिए सक्ते में आ गया क्योंकि तारक की आपति से धानतिक रूप से उचित थी उसने दुर्बलता से शक्ति का परदर्शन किया अब बस भी करो तारक तुम कुछ अधिकी अंता विवेक्षिल बनने का प्रियास कर रहे हो मेरा विचार है कि ये इस पश्टी करण कुछ अधिक ही कड़ा है मैं सोचता हूँ कि नहीं श्री जूलेश्वर जी उस भीड में से एक तीवर स्वर गुंजाय मान हुआ सभी लोग उस ओर देखने लगे जिधर से वो स्वर आया था सती जो छज्जे पर बाहर आ चुके थी उसने कहना जारी रखा आपको मध्य में ही टोकने के लिए मेरी छमायाचना सुईकार करें राजिपाल सती ने एक आपचारिक नमस्ते के साथ कहा किन्तु तारक की विधी की विवेशना उचित है मैं बहुत बहुत शमा प्रार्थी हूँ कि मेरे कारण यग्य के अनुष्ठान में बिग्नोत पन हुआ मेरे अनुगामी और मैं नगर को अभी इसी समय छोड़ देते हैं हम तीसरे प्रहर के प्रारम में वापस आएंगे संभवता तब तक यग्य का अनुष्ठान समात्त हो चुका होगा शिव ने अपनी मुठी भीच ली वो बड़े पागलपन से तारक की गरदन वरोड़ना चाहता था लेकिन बड़े ही आतिमानवी प्रयास से उसने स्वयम पर नियंत्रान किया हुआ था कुछ ही मिंटों में सती कृतिका एवं अपनी नीजी अंग्रक्षकों के साथ विश्राम ग्रह से बाहर निकलाई शिव ने मुणकर नंदी और वीरभद्र को देखा जो उसका संकेत समझकर सती के साथ जाने के लिए उठ खड़े हुए मैं समझ गया कि शिव चाते हैं कि नगर के बाहर सती की सुरक्षा सनुश्चित हो ये बहुत ही घरणी थै कि आपको स्वयम इसका हैसास नहीं हुआ तारक ने तिरसकार से सती से कहा आप किस प्रकार की राजकुमारी हैं क्या आप अपनी विदियों का सम्मान करना नहीं जानती है सती ने तारक को देखा उसका मुख प्रशान्त था उसने विवाद में पढ़ना उचित नहीं समझा और अपने पहरे दारों द्वारा अश्वों को तयार करने की प्रतिक्षा करने लगी मुझे समझ में नहीं आता कि निलकंट के काफिले में एक विकर मिस्त्री यात्रा करके क्या कर रही है उस समस्त्र यात्रा को प्रदूशित कर रही है तारक ने चुड़ाते हुए कहा बहुत हो चुका शियों बीच में कूद पड़ा राजकुमारी सतिक गरिमा के साथ यहां जा रही है अपना आच्छेप इसी समय बंद कर दो नहीं मैं बंद नहीं करूँगा तारक ने चिल्ला कर कहा आप किस प्रकार के नेता हैं आप प्रभु श्री राम की विधियों को चुनोती दे रहे हैं तारक जूलेश्वर ने लगबग चीखते हुए कहा प्रभु नीलकंट को विधि को चुनोती देने का अधिकार है यदि तुम अपने जीवन की रक्षा करना चाहते हो तो उनके अधिकार को चुनोती देने का प्रयास मत करना मैं एक मेलुहा वासी हूँ तारक चिलाया कोई विधि को भंग करे तो उससे चुनोती देना मेरा अधिकार है एक धोबी एक तुछे कपड़े धोने वाले ने प्रभु श्री राम को चुनोती दी थी ये उनकी महानता थी कि उन्होंने उस वेक्ति की आपत्ती को सुईकार किया और अपनी पत्नी का परिताक कर दिया मैं निलकंठ से बल दे कर कहूंगा कि वे प्रभु श्री राम के उधारान से कुछ सीखें और निर्णयों को लेने में अपनी बुद्धी का प्रियोग करें बहुत हो गया तारक सती भड़ा कुठी तारक की टिपड़ी से समझत एकटी भीर स्थब्धों कर चुप हो गई किन्तु सती नहीं उसके अंदर कुछ तूट चुका था उसने बहुत समय से अनादर जहला था और उसने मर्यादित होकर सहन भी किया था किन्तु इस समय इस विक्ति ने शिव का अनादर किया था उसके शिव का उसने अंतता इस बात को मान लिया था मैं अगनी परिक्षा के अधिकार का आहवान करती हूं सती ने कहा वो पूर्ण ने अंतरण में थी हैरान देखने वाले अपने कानों पर विश्वास नहीं कर सके अगनी से परिक्षा ये बच से बत्तर होता जा रहा था अगनी परिक्षा के अंतरगत एक अनुचिर ढंग से हत हुए मन वाला उस उत्पीड़क को द्वंद युद के लिए ललकार सकता था ये अगनी परिक्षा कही जाती थी क्योंकि इसमें युद आग के एक घेरे के अंदर किया जाता था उस घेरे से बाहर निकलने का कोई अफसर नहीं होता था द्वंद युद कर्तताओं को तब तक लड़ते रहना होता था जब तक कि एक आत्म समर्पर ना कर दे अत्वाई की मृत्यों न हो जाए उन दिनों अगनी परिक्षा विरले ही हुआ करते थे और एक इस्त्री द्वारा इसका आहवान लगभग नहीं ही सुना गया था इसका कोई कारण नहीं बनता है देवी जूलेश्वर ने आगरह किया इस विशे के समान ही वो इस कलपना से भी भैभीत था कि राजकुमारी सती का वद उनके नगर में होने की आशंका थी वो विशाल तारक अवश्य ही उनका वद कर देगा समराट का प्रचन डिक्रोध अत्यंती भयानक होगा तारक की ओर मुड़ते हुए जूलेश्वर ने आदेश दिया तुम इस चुनोती को सुईकार नहीं करोगे और लोग मुझे कायर कहेंगे तुम अपनी बहादुरी सिद्ध करना चाहते हो परवतेश्वर ने पहली बार अपना मूँ खोला तुम मेरे साथ युद्ध करो मैं इस चुनोती में सती का सहायक रहूंगा हे पित्रतुल्य सहायक को न्युक्त करने का अदिकार मात्र मेरा है सती ने परवतेश्वर को पिता के समान संदर भीत करते हुए कहा और तारक की ओर मुड़ते हुए पुना कहा मैं किसी सहायक की न्युक्ती नहीं करती तुम मेरे साथ युद्ध करोगे ऐसा तुम कुछ भी नहीं करोगे तारक इस बर भ्रहस्पती ने आपत्ती की तारक तुम्हारे द्वंद युद्ध के मना करने का केवल इतना ही कारण हो सकता है कि तुम मरने से डरते हो शिव ने कहा सभी लोग नीलकंट की और मुढ गए सपस्ट था कि उनके शब्दों को सुनकर सभी इस्तब्द थे सती की और मुढ कर शिव ने कहना जारी रखा कर्चप के नागरी को मैंने राजकुमारी को युद्ध करते देखा है वो किसी को भी पराजित कर सकती है यहां तक कि देवताओं को भी सती ने घूर कर शिव को देखा अब वो पूरी तरह से इस्तब्द थी मैं ये चुनोती स्विकार करता हूँ तारक गुराया सती ने तारक की और सिर हिला कर उसकी चुनोती स्विकार कर ली और अपने श्वेत अश्व पर सवार हो गई उसके बाद एर लगा कर अश्व को चला कर वेदिका की किनारे तक गई उसने अपने अश्व को एक छण के लिए रोका और उसने एक बार पुना शिव की और मुड कर देखा वो उस पर मुस्कुराई मुडी और उसने अश्व को तेजी से भगा दिया वो तीसरे प्रहर का प्रारम बता जब शिव और ब्रहस्पदी चुपके से स्थानी व्यायाम ग्रह में तारक को अभ्यास करते देखने गए जहां वो दो साथियों के साथ अभ्यास कर रहा था उस दिन का यग्य एक तरास्दी ही था सब लोग इस विचार से बुद बन गए थे कि अगले दिन राजकुमारी का वद हो जाएगा कोई भी अनुष्ठान में प्रति भाग नहीं करना चाहता था किन्तो जब यग्य का आहवान कर दिया गया था तो उसका अनुष्ठान होना ही था अनिधा देवताओं के रुष्ट होने का अंदेशा था वो भीर वहाँ खड़ी अवश्चे थी किन्तो कोई अनुष्ठान से मन में उपस्थित नहीं था और ये एक दिस समाप्त हो गया था अपने सहकर्मी पर तारक का प्रसिद भयानक प्रहार देखकर ब्रहस्पती के आत्मा काप गई और तद्काल ही उसे इस निर्णे पर पहुँचा गई मैं अज़रावत ही इसका वद कर दूगा तो कल उनका वद नहीं होगा शिव चौकते हुए अविश्वास के साथ मुख्य वग्यानी की और मुड़े ब्रहस्पती आप ये क्या कह रहे हैं सती बहुत अच्छी है उनका ऐसे दुर्भाग से सामना नहीं हो सकता मैं उनके लिए अपना जीवन और अपनी प्रितश्था का बलिदान देने के लिए तयार हूँ लेकिन आप तो ब्रहमण हैं आप किसी की प्राण नहीं ले सकते ये मैं आपके लिए करूँगा ब्रहस्पती फुसफुसाया उसकी भावनाएं उसके निर्णे को आच्छादित कर रही थी आप उनको नहीं खोएंगे मित्र शीव ब्रहस्पती के निकट गया और उसे बाहों में भर लिया आप अपनी आत्मा को ब्रहष्ट ना करें मित्र मैं इतने बड़े बलिदान की योग्य नहीं हूँ ब्रहस्पती ने शीव को जकड़ा हुआ था एक कदम पीछे जाकर शीव ने फुसपुसा कर कहा देखा जाये तो आपके बलिदान के आवशक्ता होगी ही नहीं जिस प्रकार ये निश्चित है कि सूर्य पूर्व में ही उदित होगा उसी प्रकार ये निश्चित है कि कल सती तारक को पराजित करेगी तीसरे प्रहर के कुछ घंटों के बाद सती विश्राम ग्रह लोट आई थी वो अपने कमरे में नहीं गई बल्कि उसने नंदी और वीरभद्र को केंद्री आंगन में बुलवा भेजा उसने अपनी तलवार निकाली और उन दोनों के साथ अभ्यास प्रारंब कर दिया कुछ देर बाद प्रवतेश्वर वहां आया वो पूरी तरह से तूटा हुआ प्रतीत हो रहा था उसके मुख के भाव स्पश्ट्रूप से इस भाय को प्रदर्शित कर रहे थे कि वो सती से अंतिम बार बात करेगा सती ने अभ्यास बंद कर दिया अपनी तलवार म्यान में डाली और जुड़े हुए हाथों से आधर पूरवग नमस्ते करते हुए धीमे स्वर में बोली पित्र तुल्य परवतेश्वर सती के समी पाया उसका चहरा घवराया हुआ प्रतीत हो रहा था वो निश्ची तोर पर नहीं कह सकती थी किन्तु उसे ऐसा प्रतीत हुआ कि वे रोते रहे थे वो उनकी आत्म विश्वासी आंकों में आज से पहले कभी भी सांकेतिक रूप से भी आंसु नहीं देख पाई थी मेरी बच्ची परवतेश्वर बुद्बदाया मैं वही कर रही हूँ जो मुझे उचित लगा सत्ती ने कहा मैं खुश हो परवतेश्वर में कुछ भी बोल पाने के शक्ती नहीं बची थी कुछ छण के लिए उसने तारक के वद्ध के बारे में सोच भी लिया था किन्तु वो अवैधानिक होता उसी समय शिव और ब्रहस्पती भी वहाँ पहुचा शिव ने परवतेश्वर के चेहरे को देख लिया था ये पहली बार था जब उसने सेना नायक के चेहरे पर दुरुबलता के लक्षन देखे थे जबकि वो परवतेश्वर की अवस्था को अच्छी तरह समझ रहा था किन्तु उसका जो असर सती पर हो रहा था वो उसे अच्छा नहीं लगा मुझे शमा करे मैं देर से आया शिव ने आखे मटकाते हुए प्रसंद मुद्रा में कहा सभी लोग मुड कर उसे देखने लगे दरसल मैं और ब्रहसपती भगवान वरूर देव के मंदिर में तारक के लिए प्रातना करने गये थे शिव ने कहा उसकी आत्मत दूसरी दुनिया क्यात्रा करेगी उसके लिए हमने पूजा की ताकि वो आराम दायक रहे सती खिलखिला कर हस पड़ी और आंगर में सभी ने उसका अनुसरण किया भद्र तुम अभ्यास के लिए सही प्रतिदंदोई नहीं हो शिव ने कहा तुम तेजी से इधर उधर की चाल करते हो नंदी तुम राजकुमार एक साथ दूंदो युद करो अपनी फूर्ती पर नियंतरा रखो सती की और मुड कर शिव ने कहना जानी रखा मैंने तारा को अभ्यास करते देखा है उसके वार में अत्यधिक बल है किन्तो इन वारों के बल ने उसकी गती को धीमा कर दिया है उसकी शक्ती को उसकी दुर्बलता बनानी होगी अपनी फूर्ती को उसके चाल के वृत प्रियोक करना होगा उसके प्रतेक शब्द को समझते हुए सती ने सहमधी में सिरह लाया उसने नंदी के साथ अपना अभ्यास प्रारंब कर दिया नंदी की धीमी गती के तुलना में अत्यधिक फूर्ती से चलन करते हुए सती ऐसे वार करने में सफल हो रही थी जो किसी वेक्ती के लिए प्रान घा तक हो सकते थे अचानक ही शिव को एक उपाय सुझा तीवर्गती से चलन कर सकती है ये तो बहुत ही बड़ी आविचार है परवतेश्वर ने सहमत होते हुए कहा जबकि ब्रहस्पती ने सहमती में सिरह लाया सती ने ततकाल ही सहमती का संकेत दिया लगभभभ उसी समय विर्भदर दो चाकूओं को लेकर आप पहुचा उसने एक चाकू नंदी को दिया दूसरा सती को अभ्यास कीजे देवी एक प्रत्ताकार क्रीडा इस्थल के मधे में तारक एमम सती खड़े हुए थे ये कर्चप की मुख्य रंगभूमी नहीं थी जो अत्यधिक विशालकाय थी ये मुख्य रंगभूमी के बगल में संगीत समारोहो के लिए निर्मित थी जिसे कर्चप में आय मेसोपटामियों के आप्रवासी बहुत परसंद करते थे वो रंगभूमी लगभग उसी मापके थी जितनी की अगनी परिक्षक ले आवशक थी वो इतनी बड़ी भी नहीं थी कि एक विक्ति अपने प्रतिदुन्दी से अत्यधिक दूरी बना ले और इतनी छोटी भी नहीं थी कि भिरंत तुरं समाप्त हो जाए मैदान के चारों और लोगों के बैटने के लिए चबूतरे बने हुए थे जिस पर बीस हजार लोगों की भीड़ इस अद्भूत एवं अती महत्पून्द दंद युद्ध को देखने के लिए आई हुई थी जो कर्चप में पिछले 500 वर्षों में नहीं हुआ था प्रतेक विक्ति के होटों पर एक प्रातना थी तात मनु कोई चमतकार करे कि सती विजई हो जाए यदि ऐसा ना हो तो कम से कम वो जीवित रहे तारक और सती ने एक दूसरे को नमस्ते में अभिवादन किया और सम्मान के साल लड़ने की प्राचेन प्रतिक्या को दोराया उसके बाद क्रिणांगन के मुख्य चबूत्रे के शीष परिस्थ भगवान वरुण देव की प्रतिमा की जुकर प्रातना की ताकि जल एवं समुद्र की देवता का आशिरवात उन्हें प्राप्त हो भगवान वरुण देव की प्रतिमा के ठीक नीचे अपने आपचारिक आसन को जूलेश्वर ने शिव के लिए रक छोड़ा था राजपाल उनकी बाई और आयूर्वती और कृतिका के साथ बैठा हुआ था ब्रहस्पती और प्रवतेश्वर शिव के दाएं बैठे हुए थे नंदी और वीर भत्र अपने जाने पैचाने इस्थल पर शिव के ठीक पीछे थे इस द्वन्दु युद्ध के बारे में संदेश देने के लिए एक पच्छी संदेश वाहक समराण दक्ष के लिए कल ही भीज दिया गया था हाला कि इतना समय नहीं था कि उनके उत्तर के आपिक्षा की जा सके आखिरकार जूलेश्वर उठकर खड़ा हुआ वो अगनी परिक्षे से घवराया सा था किन्तु शांत प्रतीत हो रहा था रीती के अनुसार उसने मुठी बांद कर हाथ को अपने सीने से लगाया और अचानक ही गर्जना करते हुए बूला सत्य धर्म मान समस्ति क्रिणांगन में से सहमती के स्वर गूंजे सत्य धर्म मान तारक और सती ने भी पुन्रावरती की सत्य धर्म मान जूलेश्वर ने क्रिणांगन के रखवाले को सिर हिला कर संकेत दिया जिसने अनुष्ठानिक तेल की मशाल को प्रकाशित कर दिया उस मशाल ने अपनी आगों को बने हुए तेल के नाले में फैला दिया केंद्रिय मैदान का बाहरी हेरा आग से प्रचलित हो उठा परीक्षा के लिए आग का हेरा तयार हो चुका था जूलेश्वर ने शिव की और मुड़कर कहा प्रभू द्वन्द युध प्रारंब करने की अनुमती चाहता हूँ शिव ने आत्म विश्वास पूर्ण मुस्कान के साथ सती को देखा उसके बाद एक रिडांगन की और लोगों को संबोधित करते हुए तेज स्वर में घुशना की अगनिदेव की शुद्ध करने वाली अगनी में सती की हमेशा विजय होगी तारक और सती ने तुरंथ ही अपने अपने चाकू निकाल लिए तारक ने अपना चाकू अपने सामने एक बारंपरे योद्धा के समान पकड़ा हुआ था उसने वो रर्णीती अपनाई हुई थी जो उसकी शक्ती थी सामने की और चाकू रहने का अर्थ था कि सती जैसे ही उसके समीप आती वो उस पर वार कर सकता था वो अधिक हिल डूल नहीं रहा था और सती को अपने सामने चाल करने दे रहा था दूसरी और सती भिरंते के सभी ग्यात नेमों के विपरित अपना चाकू पीछे की और पकड़े हुई थी अपने प्रतदुन्दी से एक सुरक्षित दूरी रखते हुए वो चाकू को लगातार एक हाथ से दूसरे हाथ में अदल बदल रही थी उसका इरादा तारक को चक्रा देने का था कि आकरमण की दिशा क्या होगी उसे पता ना चले दूसरी और तारक सती की चाल को एक बाज की भाती देख रहा था उसने सती के दाहिने हाथ को जुकते हुए देखा चाकू उसके दाहिने हाथ में था आचानक ही सती उचल कर बाई योर चली गई तारक स्थिर रहा वो जानता था कि दाहिने हाथ में चाकू होते हुए बाई योर उचलना केवल एक पैत्रा भर था उसे दाहिने आना ही होगा यदि उसने अपने चाकू से वार करना था और वही हुआ सती अचानक ही तेज़ी से दाहिनी हो रहाई और उसने अपने हाथ को चाकू मारने की इस्थिती में उपर उठाया तारक इसके लिए पहले से ही तयार था उसने जल्दी से बाएं हाथ में चाकू बदला और बहुत एक क्रूरता पुर्वक उसने चाकू को हावा में लहराते हुए वार किया जिसके कारण सती के उपरी धर पर घाव लग गया वो घाव इतना गहरा नहीं था किन्तु ऐसा प्रतीत हुआ कि वो पीड़ा दायक था दर्शक दीरगा से एक सामुहिक आहा निकल पड़ी सती पीछे हड़ गई और उसने सुयम को संतुलित कर इधर उधर घूमना प्रारम्ब कर दिया वो चाकू को अपने पीछे लगई और उसे दोनों हाथों में लगतार बदलने लगी तारक ने अपनी तीखी दृष्टी उस पर रखी हुई थी चाकू उसके बाएं हाथ में था तारक ने अनमान लगा लिया कि वो दाहीनी और जाएगी जो उसने किया भी वो इस्तिर रहा वो प्रतिक्षा कर रहा था कि सती कब बाएं और जाकर वार करेगी उसने ऐसा हे किया और उच्छल कर बाएं और उसने वार किया तारक पहले से ही तयार था और उसने इतनी फूर्ती से अपना हाथ चलाया कि सती का हाथ हावा में रहा गया और उसने अपने दाहिने हाथ को भैंकर तीवरता से लहराते हुए चाकू से वार किया और सती के बाएक अंदे पर एक घहरा घाव कर दिया सती पीछे हड़ गई और भीड भै से कराह उठी कुछ लोगों ने अपनी आखें मुंद ली वे अब और देखने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहे थे अधिकतर लोग उगरता से पूजा आर्चना कर रहे थे जिदि यही करना ही था तो उसे सरलता से किया जाना चाहिए और इस प्रकार धीमे पीडा दायक तरीके से नहीं वे क्या कर रही है घबराए हुए ब्रहस्पति ने शिव को फुसपसा कर कहा वे क्यों आसावधानी से आक्रमन कर रही है शिव ने मूड़कर ब्रहस्पति के ओर देखा और प्रवतिश्वर का चेहरा भी प्रवतिश्वर के चेहरे पर आशे रहा था फिर भी प्रशल सा भरी मुस्कान थी वो ब्रहस्पति की तरह अंजान नहोकर समझ रहा था कि वहां क्या हो रहा था द्वंदु युद्ध की और दृष्टी गुमाते हुए शिवने धीमे सुरमे का वे जाल बिछा रही है मैदान के मद्ध में सती अभी भी चाकू को बाएं से दाएं और दाएं से बाएं हाथ में लगातार बदलती जा रही थी उसने दाहिनी और से बाएं और एक बनावटी चाल चली किन्तु इस बार उसने चाकू को हाथ में बदला नहीं उसने दाहिने हाथ को ढीला और आराम से रखते हुए उसने अपने बाएं हाथ से हरकत की तारक सती को सावधानी पूरवक देख रहा था वो इस आत्मिश्वास से भरा हुआ था कि वो धीरे धीरे उसके रखते को बहा कर उसे मृत्ती की गोद में सुला देगा उसने समझा कि चाकू उसके बाएं हाथ में था उसने उसके दाहिनी और जाने के प्रतिक्षा की उसके बाएं जो उसने बहुत ही तेजी से मूड कर किया उसके बाएं हाथ के आकरमण के पेक्षा में तारक ने दाहिने हाथ में चाकू को हावा में लहराते हुए वार किया सती बड़ी सफाई से निरती की मुद्रा के साथ पीछे हड़ गई इसे पहले कि आश्चरे से बहा तारक कुछ प्रतिक्रिया कर पाता सती उचल कर दाहिनी ओर गई और उसने अपने दाहिने हाथ को निर्दैता से तारक के सीने की और चला दिया चाकू तारक के फेफ़डों तक घुज गया उस घाता कवार ने तारक को आश्थिर कर दिया उसके मूँ से रक्त पिछकारी की महाती फूट पड़ा उसने चाकू गिरा दिया और लडखडाता हुआ पीछे हटा सती ने निर्दैता पूर्वक दबाव बनाये रखा और चाकू को और अंदर चाकू की मूर तक घुपती चली गए तारक लडखडा कर और पीछे गया और भूमी पर धड़ाम से गिर गया उसके शरीर में कोई हरकत नहीं थी समूचा क्रीडांगन समूचा क्रीडांगन इस्तब्द रहे गया सती के मुख पर देवी माता के क्रोध के भाव थे पच्चीस वर्षू से दबा हुआ क्रोध उस समय उसके मुख पर उभर कर आ चुका था उसने चाकू को घुमाते हुए बाहर निकालिया ताकि घाओ अतिधि घातक हो जाए तारक के मुख से रक्ती की धार बह निकली सती ने अपने दोनों हाथों से चाकू को उठाया उसे बस इतना ही करना था कि चाकू को तारक के हिरदय में भोग देना था और उसकी आत्मा उसके शरीर को छोड़कर निकल जाती तब ही अचानक उसके मुख का भाव पुनहा प्रशान्त हो गया लगभग वैसे ही जैसे किसी ने उसके शरीर से सारी रिडात्मक उर्जा को सोक लिया वो मुड़ी बुराईयों के विनाशक शिव सिन्हासन पर बैठे हुए एक मधर मुसकान से उसे देख रहे थे उसके बाद उसने तारक को देखा और धीमे से कहा मैं तुमें शमा करती हूँ पूरा का पूरा क्रिडांगन खुशी में ज्हूम उठा यदि वरूर दिवने भी इस द्वन्व युद्धी की पटकता लिखी होती तो वो भी इतना आदर्श नहीं होता इसमें वो सब कुछ था जो एक सूरिवन्शी को प्रिया था जब दबाओ में हो तो हट के साथ प्रतिरोध करना और विजय के बाद विशाल हिर देता सती ने अपना चाकू उठाया और चिला कर कहा जै श्री राम समति क्रिडांगन ने एक स्वर में दोराया जै श्री राम सती शिव के और मुड़ी और उसने एक बार और गरजना की जै श्री राम जै शिव के शिव के शब्द उसके गले में ही अटक गए यदि उनकी जै जैकार वो पूरी नहीं कर सका था तो भी प्रभू इस बार अनुचित नहीं मानेंगे शिव ने सती से दर्ष्टी हटाकर दूर देखा वो नहीं चाहता था कि जिसे वो प्रेम करता था वो उसके आसू देखे च्छाड़ भर में ही अपने उपर नियंतरण करके उसने एक दीपतिमान मुसकान से सती की और देखा सती निरंतर शिव को घूरती जा रही थी जो भावनाय उसके भीदर अब तक बहुत लंबे समय से सुसुप्त थी वे शिव की उस प्रशंसा भरी दृष्टी को देखकर बाहर निकलाई थी जब वो उन्हें सहन न कर सकी तो उसने अपनी आखे बंद कर लिए पुस्तक के अध्याय पठन की यात्रा में साथ देने के लिए आप सभी का धन्यवार यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए अपने मित्रों के साथ शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अलविता झाष मन कीजिए अध्याई सोला सूर्य एवं पृत्वी कर्चप में उस रात बिना किसी तैयारी के ही एक समारव का आयोजन किया गया उनकी राजकुमारी सुरक्षित थी असेहे तारक पराजित हुआ था कर्चप में बहुत से लोगों का यहां तक मानना था कि यदि उसकी अपनी माता भी वहां होती तो उस कठोर उबदेश्चक से घ्रणा करती उस उदार नगर में उसके समर्थक ना के बराबर थे किन्तो द्वंद युद्ध के नियम होते हैं इसलिए जब सती ने तारक को छहमा कर दिया तो ततकाल ही परा चिकित्सिकों ने भाग कर उसे उठाया और उसे अस्पताल ले कर गए शलिए चिकित्सिकों ने उसके प्राण बचाने के लिए 6 घंटों की कड़ी मेहनत की लोगों को निराश करते हुए उन्होंने उसके प्राण बचा लिये थे क्या आपने सूर्य और प्रित्वी की कविता के बारे में सुना है सती ने शिव से पूछा विराजिपाल के आलिशान महल में छज्जे पर खड़े थे जिबकि नीचे एक कुलाहल पूर्ण दावच चल रहे थी नहीं लेकिन अवश्य सुनना पसंद करूंगा एक सम्मोहक मुस्कान के साथ सती के निकट आते हुए शिव ने कहा प्रकट रूप से ऐसा माना जाता है कि पृत्वी कभी-कभी सूरी के समीप आने की संभावना के बारे में सूचती है सती ने कहा किन्तु वो ऐसा नहीं कर सकती ये बहुत मौलिक है क्योंकि सूरी की चमक इतनी तीव रहे कि यदि वो उसे अपने समीप लाती है तो वो विनाश कर देगी अब ये क्या कहना चाह रही है मैं नहीं मानता शिव ने कहा मेरा मानना है कि सूरी तभी जलता है जबकि पृत्वी के समीप रहती है यदि पृत्वी नहीं होती तो सूरी के अस्तित्व में रहने का कोई कारण भी नहीं होता सूरी केवल पृत्वी के लिए अस्तित्व में नहीं है वो सौर्य मंदल में प्रते ग्रह के लिए अस्तित्व में है क्या ये सूरी का चैन नहीं कि वो किसके लिए अस्तित्व में एक रहना चैनित करता है नहीं सदी ने शिव के और विशाद ग्रस्त होकर देखते हुए कहा जिस छण वो सूरे बन गया उसका जीवन बृत बहुत उचा हो गया वो अपने लिए अस्तित्वे में नहीं होता है वो व्रहत्तर अच्छाईयों के लिए सबके लिए अस्तित्वे में होता है उसकी जियोती सौर मिंडल के जीवन का अधार है और यदि पृत्वी को थोड़ा भी अपने उत्तरदायत्व का भान है तो उसे इस संतुलन को नश्ट करने के लिए कुछ भी प्यास नहीं करना चाहिए तो फिर वो सूरे क्या करे शिव ने पूचा उसकी पीड़ा और क्रोध उसके मुख से जला करा था वो अपने समस्त जीवन का अपवए जलते हुए कर दे एक दूरी से पृत्वी को मातर देखते हुए पृत्वी कहीं नहीं जा रही है सूरे और पृत्वी तब भी एक गर्म जोशी भरी मित्रता का आदान प्रतान कर सकते हैं किन्तो उससे अधिक कुछ भी नियमों के विरुद्ध है ये अन्य लोगों की रुचियों के विरुद्ध है शिव ने गुसे से सती से मुख मोड लिया उसने पवित्र जील से संत्वना पानी के लिए उत्तर दिशा में देखा उसे अपने अंदर शूनेता का अनुभा हो रहा था उसने आकाश की और उपर देखा देवताओं की और जिन पर उसका विश्वास नहीं था लानत है उसने अपने शक्तिशाली मुके से छज्जे की रक्षा के घेरे पर जोर से प्रहार किया जिसे कुछ हीटे जगह से उखड गई और वो वहां से तेजी से निकल गया नगर की दीवारों के बाहर जंगल में कुछ सैनिक प्रतिक्षा में लेटे हुए थे उससे थोड़ी दूर पर दो फरदार विक्ति एक पत्थर पर बैठे हुए थे उस पल्टन का अधिपति उन दोनों की बगल में सावधान की मुद्रा में अकड़ा हुआ सा खड़ा था वो इस बात पर विश्वास नहीं कर पा रहा था कि वो रानी के निकट खड़ा था इस सौभा किसे वो अत्यंत प्रसन था उन फरदार विक्तियों में से एक ने अपना हाथ उठा कर अधिपति को समी पाने का संकेत किया उस फरदार विक्ति की कलाई पर चमडे का कड़ा था जिस पर सरपाकार ओम बना हुआ था विश्वद्युम्न क्या तुम निश्चित हो कि ये वही जगा है जहां हम उनसे मिलने वाले हैं वो लगभग एक घंटे विलंब से हैं हाँ स्वामी विश्वद्युम्न ने थोड़ा घबरा कर कहा ये वही जगे है जहां उसने कहा था कि वो आएगा दूसरा फरदार विक्ति मुड़ा और एक प्रभावशाली स्वर बोला सुर्द जनाना था ऐसा सुर्द जिसका बिना किसी प्रशन के पालन किया जाता था वो विक्ति नागाओं की रानी से प्रतीक्षा करवाता है दूसरे फरदार विक्ति के और मुड़कर उसने कहना जारी रखा मेरा विश्वास है कि तुमने इस पर विस्तार से कारे किया होगा मैं आश्या करती हूँ कि इस घ्रणी छेतर में मेरा आना बेकार नहीं जाएगा दूसरे फरदार विक्ति ने अपने मानसल हाथों की मुद्रा से रानी को धहरे रखने का इशारा करते हुए का मुझे विश्वास है महरानी ये विक्ति सूरिवन्शियों को एक ऐसा जटका देने में महातुपूर्ण है कि वे उससे फिर कभी नहीं उबर पाएंगे पदा चला है राजकुमारी और एक विक्ति के मधिकल नगर में एक अगनी परीक्षा युद हुआ था विश्वदम्री ने राणी को प्रभावित करने के लिए अचाना के बाद छेर दी ताकि उन्हें लगी कि उसकी इस्थानी समाचारों पर तीक्षण द्रिश्टि रहती है मेरे पास उसकी पक्की जानकारी तो नहीं है मैं इतना ही आशा कर सकता हूँ कि उसमें हमारा विक्ती शामिल ना हो राणी फुर्ती से दूसरे फड़ार विक्ती के और मुडी फिर विश्वदम्री के और मुडी और बोली कृपया दूसरे सेनिकों के साथ प्रतीक्षा करें विशुदिम्रे ने महसूस कर लिया था कि उसने ऐसा कुछ कह दिया है जो उसे नहीं कहना चाहिए था और इससे पहले कि उसके स्वामी की गुसेयल आखियों से फटकार लगाए वो वहां से तेजी से चला गया इसी कराण से प्रसिक्षार्स शिवर में सिखाया जाता था कि एक अच्छा सिपाही तब तक मोने ही खोलता जब तक कि उससे कुछ पूछा नहीं जाए वो यहां है रानी ने अपने गुसे को छिपाय बिना पूछा दूसरे फरदार वेक्ति ने सहमती में सिरह लाया मुझे याद है कि मैंने तुमसे इस बारे में भूल जाने को कहा था रानी ने कड़ाई से कहा इस तलाश से कुछ भी हासिल होने वाला नहीं है क्या तुम्हें ऐसा लगता है कि तुम्हारे दौरा किये कैं मंदार परवत पर उस मूर्खता भरे आक्रमान से उन्हें संदे हुआ होगा कि उनके मद्ध में हमारा गुपतुचर है उस वेक्ति ने शमाय आचना से उनकी ओर देखा क्या तुम उनके लिए यहां आये थे नहीं महरानी उस वर्दार वेक्ति ने गंभीर एवं आदरपॉर्ण स्वर में कहा ये वो जगा है जहां उसने हमें मिलने के लिए बुलाया था रानी ने हाथ आगे बढ़ा कर उस वेक्ति कंधे पर थपकी दी ध्यान के अंदरित करो मेरे बच्चे रानी ने कोमलता से कहा यदि हम इसमें सफल हो जाते हैं तो ये हमारी बड़ी विजए होगी जैसा कि तुमने अभी कहा था कि हम उन्हें इतना बड़ा जटका देंगे कि उनके लिए उससे उबरना बहुत कठीन हो जाएगा उस वेक्ति ने सहमती में सिरह लाया और फिर भी रानी ने अपने हाथ खीच कर अपने लबादे के आश्रे में रखते हुए कहना जारी रखा तुम्हारी उसमें तलींता तुम्हारे निर्णेयों को आसामाने बना देती है क्या तुम जानते हो कि उसने एक इसपष्ट संदेश भेजा है कि उसे इसपष्ट नहीं किया जा सकता है अन्यता सौधा रद कर दिया जाएगा फरदार विक्ति ने रानी को आश्चर से देखा आपको कैसे मैं नागाओं की रानी हो मेरे बच्चे उसने बीज में ही टोक दिया मेरी शतरंज पर एक से अधिक प्यादे हैं फरदार विक्ति मंदार परवत पर अपने खराब प्रदर्शन पर रानी को शर्मिंदा होने वाली दृष्टी से देखता रहा रानी के एकले शब्दों ने उसकी शर्मिंदिगी और बढ़ा दी तुम आश्चर रिजने करोप से गलतियां कर रहे हो मेरे बच्चे तुम में सबसे महान नागा बनने की योगिता है इसका अपवय मत करो जी हां महारानी रानी तुड़ी निश्चिंत से प्रतीत हुई मेरा विचार है कि अब हम यहां अकेले हैं रानी ने कहा तुम मुझे मौसी बुला सकते हो वैसे भी मैं तुमारी मा की बहन हूँ निसंदे यह आप हैं उस फरदार विक्ति ने कहा तो उसकी मुस्कान उसकी आँखों तक पहुच चुकी थी आप जो भी कहें मौसी अगनी परीक्षा की घटना हुए दो सब्ता बीच चुके थे सती पर्याप्त रूप से इतनी भली चंगी हो गई थी कि वो काफिले के साथ अगले गंतव्य के लिए चल सकती थी शिव परवतेश्वर एवं ब्रहस्पति शिव के साथ उसके कमरे में बैठे हो गए थे तो हम सब सहमत हैं परवतेश्वर ने कहा एक सब्ता के अंदर हमारी यात्रा की सारी व्यवस्थाएं कर लूँगा उस समय तक सती पूरी तरह से ठीक हो चुकी होगी हाँ मेरे विचार से ये उजना उचित है शिव ने सहमती दी परवतेश्वर मैं बहुर आगे नहीं जाओंगा परवतेश्वर ने पूछा ऐसा है कि जो नए रसायन आने वाले थे वे आ गए है मैं सोच रहा था कि इन सामानों के साथ मैं मंदार परवत लौट जाओं और जितना शीगर हो सके प्रियोग प्रारंब कर दो यदि हम इस प्रियोग में सफल रहे तो सुमरस बनाने में जल की आवशक्ता में अत्यदी कमी आ सकती है शीव ने दुखी मुस्कान के साथ कहा आपकी बड़ी याद आएगी मित्र और मुझे आपकी ब्रहसपती ने कहा कि तो मैं देश छोड़ कर नहीं जा रहा हूँ जब आप यात्रा पूर्ण कर ले तो मंदार प्रवत पर आईए मैं आपको वहाँ जंगली वनों में लेकर जाऊँगा आपको बहुत अच्छा लगेगा हाँ शीव ने बनावटी हजी के साथ कहा संभवता आप अपनी कुछ वेग्यानिक दक्षता का प्रकटन करेंगे और इस नीले गले के लिए कोई विश्वस्नी लगने वाला कारण खोज लेंगे शीव और ब्रहस्पती दोनों ही ठाहा का मार कर हास पड़े परवतेश्वर उनके इस परिहास को समझ ना सका वो केवल उन्हें देखता रहा बस एक बात है ब्रहस्पती परवतेश्वर ने कहा मैं राजशाही यात्रा से अपने सैनिकों की संख्या कम नहीं कर सकता मैं राजपाल से बात करूँगा कि वे आपकी वापसी यात्रा के लिए कुछ सैनिकों का प्रवन्द कर दे धनिवाद परवतेश्वर किन्तु मुझे विश्वास है कि मैं सुरक्षित रहूँगा एक आतंकी मुझ में क्यों अपनी रुची दिखाएगा कल ही एक और आतंकी आकर्मन मुहन जोधारा से लगभग 50 किलोमेटर दूर हुआ है परवतेश्वर ने कहा पूरा का पूरा मंदिर नश्ट कर दिया गया है और सारे ब्राहमनों की हत्या कर दी गई है एक और? ये इस महीने में तीसरा आकर्मन है शिव ने क्रोधी दुकर कहा हाँ परवतेश्वर ने कहा वे साहसी होते जा रहे हैं और पूर्व की भाती वे वहाँ से भाग निकले जब तक की सहायता पहुचती जब तक सहायता पहुच पाती और उनसे सामना हो पाता शिव ने पनी मुठिया भीच ले उसे कोई उपाय नहीं सूज रहा था कि वो आतंकी आकरमण से कैसे निप्टे उनके लिए कोई तयारी करना भी कठिन था क्योंकि ये भी नहीं पता होता था कि वे आकरमण कहां करने वाले थे क्या चंदरवन्शियों के सामराज सूदीप पर आकरमण करना ही ये सब रोकने का एक मात रूपाय था शीव के अंतर मन में उठ रही हलचल को महसूस कर ब्रहस्पति चुप रहे गया वो जानता था कि इसका कोई सरल उत्तर नहीं था शीव को देखते हुए परवतेश्वर ने कहा मैं अपने लोगों को यात्रा की तैयारी का आदेश अभी दे दूँगा उसके बाद मैं आपसे रातरी भोज पर मिलूँगा मेरे विचार से सती भी हमारे साथ शामिल हो सकती है मैं नंदी और वीरभद्र के लिए संदेश भीजवा दूँगा वे भी हमारे साथ शामिल हो सकते है मैं जानता हूँ कि आपको उनका संग पसंद है परवतेश्वर के अलाकश्रिक विवहार एवं सोच पर शिव ने आश्चर से देखा धन्यवाद परवेतेश्वर ये आपने बड़ा अच्छा किया लेकिन मुझे पता चला है कि कृतिका नंदी और वीरभदर आज रात बासुरी वादन का आनंद लेने जा रहे हैं उस पागल वीरभदर ने तो कुछ गहने भी खरीद लिया है ताकि नंदी के साथ वो देशी गवार न दिखे परवतेश्वर मंधूरता से मुस्कुराया लेकिन मेरे लिए आपके साथ भोजन करना प्रसनदा की बात होगी शिव ने कहा धनिवाद परवतेश्वर ने उठते हुए कहा कुछ कदम चलने के बाद वो रुका और पीछे मुड़ा अपनी हिचकी चाहट पर विजय पाकर उसने धीमे से कहा शिव हाँ शिव उठ खड़ा हुआ मैंने आपसे पहले ये नहीं बताया परवतेश्वर असुविधा से बोल रहा था किन्तो मैं आपको अगनी परिक्षा में सती की सहायता करने के लिए धनिवाद ग्यापित करना चाहता हूँ आपकी जो इस पश्च सोच थी उसी की कारण विजय हुई है नहीं नहीं शिव ने कहा ये तो उसकी दक्षता थी निसंदेव वो थी परवतेश्वर ने कहा किन्तो आपने उसे आत्म विश्वास और रर्णी ती प्रदान की ताकि वो अपनी दक्षता प्रदर्शित कर सके यदि इस विश्व में कोई ऐसा विक्ती है जिसे मैं करतब्यों से अधिक भावनाओं के साथ देखता हूँ शिव का आत्र करने लगा था परवतेश्वर से सम्मान अरजित करना एक बड़ी यात्रा थी जिसे शिव ने मातर प्रारम्बे किया था सीना नायक पीछे मुड़ा और कमरे से बाहर निकल गया यह आदमी बुरा नहीं है प्रवतेश्वर के चले जाने के बाद कहा वो थोड़ा चिर्चिडाता अवश्य है परंदु वो सबसे इमानदार सूर्य वंशियों में से एक है वो प्रभु श्री राम का एक सच्चा अनुयाई है मेरी आशा है कि उसकी कुछ गुसे वाली बातें जो आपको वो कह जाता है वो आपको अधिक दुखी नहीं करती होंगे नहीं मुझे बुरा नहीं लगता है शिव ने कहा असल में मैं परवतेश्वर को बहुत श्रेष्ट मानता हूँ वो एक ऐसा वेक्ति है जिससे सम्मान अर्जित करना मेरा सौभाग्य है शिव की विशाल हरदयता के एक और उधारान को देखकर ब्रस्पति मुस्कुराया वो आगे जुका और बोला आप एक अच्छे वेक्ति हैं शिव शिव ने मुस्कुराहट के साथ उसे देखा जो आपने पिशली बार मुझसे पूछा था उसका उत्तर मैंने नहीं दिया था शिव ब्रस्पति ने कहना जारी रखा सच्चाई यही है कि मैं नीलकंट की पौराणी गाथा में विश्वास नहीं करता हूँ मैं अभी भी नहीं करता हूँ शिव ने और चौड़ी मुस्कान के साथ देखा किन्तो मैं आप में विश्वास करता हूँ यदि कोई एक ऐसा विक्ति है जो इस भूमी से रिलात्मक उर्जा को सोक कर नश्ट कर सकता है तो वो आप ही हो सकते हैं और मैं हर संभव आपकी साहता के लिए कुछ भी करूँगा चाहे वो किसी भी रूप में हो और मेरे करने लायक हो आप मेरे ऐसे भाई हैं जो मेरे पास कभी नहीं थे आपकी उपस्थिती की मेरी सारी आविशक्ताओं की पूर्थी कर देगी ये कहते हुए शिव ने अपने मित्र को आलिंगन बद कर लिया अपने अंतर मन में एक पुनर जागरत उर्जा के संचार को महसूस करते हुए ब्रहसपती ने भी शिव को गरम जोशी से जगर लिया उसने मन ही मन सौगंध ले कि वो अपने धे से कभी नहीं हटेगा चाहे कुछ भी हो जाए ये मात्र मेलूहा के लिए नहीं था ये शिव के लिए भी था उसके मित्र के लिए सती के अगनी परिक्षा के तीन सपताबाद कर्चप से काफिला निकला वही साथ बग्गियां एक पंक्ती में एक साथ यात्रा कर रही थी इस बार पांच नहीं छे बग्गिया दिखावटी थी शिव सती के साथ तीसरी बग्गी में था और परवतेश्वर एवं आयर्वती भी उसी में थे ये पहली बार था जब परवतेश्वर शिव के साथ एक ही बगी में यात्रा कर रहा था। वीरभद्र को नंदी की पल्टन में उसके साथ अश्वरोहन करने में अपार खुशी हो रहे थी। उनको कर्चप से निकल कर यात्रा करते हुए अभी कुछ ही दिन हुए थे कि जब उनके काफिले को रुख जाना पड़ा क्योंकि एक बड़ा काफिला विपरित दिशा से बड़ी शिक्रता से चला रहा था। परवतेश्वर जानकारी लेने के लिए बग्गी से बाहर निकला। सेनापती वक्र उसके पास आया और उसने परवतेश्वर को सैनिक अभिवादन किया। क्या बात है। स्वामी ये लोग कुझ गाओं के शरानार थी है। वक्र ने कहा। ये लोग एक आतंकी आकरमर से बचकर निकल रहे हैं। बचकर निकल रहे हैं। चकित परवतेश्वर ने पूछा। तुम ये कहना चाहते हो कि आकरमर अभी चल रहा है। ऐसा ही प्रतीत हो और आतंकी आकरमर चल रहा था। उसके बाद भी परवतेश्वर के हाथ बंधे होए थे। नीलकंठ एवं राजकुमारी की सुरक्षा के सिवाए उसे किसे अन्य लक्ष को सादने के अनुमती नहीं थी। ये क्या मुर्खता है। उसने मनही मन सूच कर कहा। मुझे दिये गए आदेश मेरे छत्री धर्म का पालन करने से रोक रहे हैं। क्या बाते परवतेश्वर। परवतेश्वर मुणत उसने देखा कि शिव ठीक उसके पीछे खड़ा था। इस मध्य सती और आयूर्वती भी बंगी से उतर रहे थे। इससे पहले कि परवतेश्वर को जुत अध्याय सत्रा कूंज का युद्ध वे लोग कहा हैं। परवतेश्वर ने पूछा। वे लोग मेरे गाउं में हैं स्वामी। भैबीद गाउं के प्रधान ने कहा। ये कुछी दूरी पर है। कोई 500 चंदरवंशी सैनिक नागाउं के नेतरत्व में है। उन्होंने हमें गाउं छोडने के लिए 30 मिनट का समय दिया था किन्तो मंदिर के ब्राहमण को रोक लिया गया है। परवतेश्वर ने अपने क्रोध को नियंतरित करते हुए अपनी मुठिया भीच ली। हमारे पंडित ये बहुत अच्छे वेकती हैं स्वामी। गाउं के प्रधान ने कह उसकी आँखों में आसू ढलक गए थे। वक्र ने उसे सांतोना देने के लिए अपना हाथ उसके कंधे पर रख दिया। गाउं प्रधान की मुद्रा उसे बहुत ही दैनी बना रही थी क्योंकि वो नहीं जानता था कि गाउं के पुजारी के साथ क्या अन होनी होने वाली हम अपने पंडित और अन्य ब्रहमणों के साथ मिलकर लड़ाई लड़ना चाहते थे। सुबकते हुए गाउं प्रधान ने कहा। वे इश्वर के आदमी हैं अस्तर श्रस्तर कैसे उठाया जाता है उन्हें तो ये भी नहीं पता वे इस गिरोह से कैसे युद्ध कर सकते है वक्रने गाउ प्रधान को बोलने दिया ताकि उसका क्रोध शांत हो जाए। किंतू पंडी जी ने हमें वहां से चले जाने का आदेश दे दिया। उन्होंने हमसे हमारी इस्तरियों और बच्चों के साथ भाग जाने के लिए कहा। उन्होंने कहा कि वे उस भागे का सामना करेंगे जो भागे भगवान ब्रह्मा ने उनके लिए लिखा था किन्तो यदि किसी की रक्षा हो सकती है तो उनकी रक्षा होनी चाहिए पर वतेश्वर का नाखोर उसकी तवचा में अंदर तक घुज गया चंदरवंशियों के इस प्रकार निहत्थों पर आक्रम्ल करने और छट्रियों से आमना सामना ना करने के बात सुनकर उसका चेहरा बदरंग हो उड़ा था वो अपने भागे पर कुपित हो रहा था कि वो एक ऐसी परस्थिती में था कि कोई कारवाही नहीं कर सकता था उसके मन का एक हिस्सा कहता था कि वो आदेशों को भूल जाए कि दो वो इस बात से बद्धा हुआ था कि नियम की अवहेलना ना करें ऐसी पागलपन को रोकना होगा परवतेश्वर ने सिर घुमा कर देखा कि ये ध्वनी किधर से आई थी जो उसकी सोच के मध्य में गुंजायमान हो गई थी शिव के मुख के भाव ने उसे सकते मिला दिया था निलकंट के मुख पर अत्यतिक क्रोध की ऐसी ज्वाला धदक रही थी कि एक बारगी देवगण भी सकते में आकर काम जाए हम लोग अच्छे लोग हैं शिव ने क्रोध में कहा हम भैभीत मुर्गियों के तरह नहीं हैं जो मुणकर भाग जाए उन्हा तंकियों का अपने प्राण बचाने के लिए भागना होगा उन्हें सूर्वन्शियों के प्रचन्ड क्रोध को महसूस करवाना होगा गाव प्रधान के पीछे खड़ा एक ग्राम वासी बोला किन्तु वे त्रासद कारी हैं हम उन्हें पराजित नहीं कर सकते पंडी जी को ये पता था इसी कारार से उन्होंने हमें वहाँ से निकल जाने का आदेश दिया था लेकिन हमारे पास डेर सहस्द्र सैनिक है शिव ने इस कायरता पूर्ण प्रदरशन पर जुन्जलाहट के साथ कहा और साथ में आप लोग पांस सौ और हैं हम उनसे एक से चार चार के संख्या में दिखे हम उन्हें मिट्टी में मिला सकते हैं हम उन्हें ऐसा सबक सिखाएंगे कि वे हमेशा याद रखेंगे गाउ प्रधान ने तर्क दिया किन्तु उनके पास नागा लोग हैं वे आमानवियर रक्त पिपासू हत्यारे हैं ऐसी बुरायों के विरुद हमारी क्या हस्ती हो सकती है शिव की सहज बुद्धी ने उसे अनुभव कराया कि अन्धविश्वास का सामना आस्था से ही किया जा सकता है वो बग्गी की सीड़ी पर चढ़ गया ताकि थोड़ी उचाई प्राप्त कर सके गाउवाले उसे घूर कर देख रहे थे उसने अपना गुलू बंद उतार दिया और एक और फेक दिया अब उसकी आवश्यक्ता नहीं रह गई थी मैं नीलकंट हूँ सभी सैनिकों ने बुराईयों के विनाशक को मंत्रमुग धो कर देखा वे लोग इस बात पर अत्यदिक प्रसन थे कि उन्होंने अपने प्रारब्ध को सचाई से ग्रहन कर लिया था गाउवालों को नीलकंट के आगमन का संग्यान नहीं था वे अपनी आखों के सामने पौराणे कथा को सच होते देख सतब्द रह गए थे मैं इन संतरासियों से युद्ध करने जा रहा हूँ शिव ने गरजना की मैं उन्हें दिखाने जा रहा हूँ कि हम अब उनसे भैबीत नहीं है जो पीड़ा हमें हो रही है उसी पीड़ा को मैं उन्हें महसूस करवाने जा रहा हूँ मैं उन्हें ये बताने जा रहा हूँ कि वे जो चाहे कर सकते हैं कर लें लेकिन मेलुखा को रौंदा नहीं जा सकता है वे लोग जो शिव के सामने खड़े थे उनकी रीड़ की हट्टियों को सीधी कर देने वाली और उनकी आत्माओं को प्रेरित कर देने वाली विशिद उर्जा उनमें संचारित हो गई थी कौन लोग मेरे साथ आ रहे हैं मैं आ रहा हूँ परवतेश्वर धदक उठा उसे महसूस हो रहा था कि शिव की उद्गोशना से उस पर लगे प्रतिबंध से मुक्ति मिल गई थी मैं भी सती ने कहा और उसके साथ नंदी वीर भद्र और वक्र ने स्वर मिलाया मैं भी वहां खड़े प्रतेग विक्ति का स्वर गूंचा अचानक ही भैभीत ग्रामिल सचाई की सेना में बदल गए सैनिकों ने अपनी तलवार निकाल ली ग्रामिलों ने अपने अपने हथियार पकड़ लिये थे जो भी उन्हें मिल सका कूंच की और कूच करो शिव ने एक अशुपर चढ़कर चिल्ला कर कहा और अपने घोड़े को एल लगा कर सबसे आगे सरपट भगा दिया प्रवतेश्वर और सती ने शिग्रता से गाड़ी से घोड़े खोले और शिव के पीछे सरपट दोड़ा दिये सूरिवंशियों ने आकरमन करने के उदेश्च से जोड़ से हल्ला करते हुए दोड़ लगा दी उस हल्ले की ध्वनी किसी भी नागा शंक की ध्वनी से अत्यधिक गरजना वाली थी जब वे कुँझ में आंधी की तरह पहुचे तो जिस आतंक का उन्हें अंदेशा था वही हुआ था चंदरवंशियों ने गाओं पर ध्यान केंद्रित ना करके उनके आधरने मंदिर को निशाना बनाया था ताकि सूरिवंशियों को अधिक से अधिक घाव लगा सके चंदरवंशियों के पास कोई अफसर नहीं था वे संख्या में कम तो थे ही पूरी तरह से आच्छादित भी थे फिर उन्होंने इस प्रकार के अचानक पलटवार की आशा भी नहीं की थी वे शीगर ही पराजित हो गए कुछ चंदरवंशी मैदान छोड़कर भागने लगे तो नागाओं ने उन्हें इखटा कर पुना संखर्श करने पर विवश कर दिया विप्रीत परस्थितियों को अपनी योर करते हुए वे असंभावित साहस के साथ सूरवंशियों पर तूर पड़े परवतेश्वर ऐसे लड़ रहा था जैसे कि उसमें दैवीय शक्ती हो शिव ने सेनानाय को कभी युद्ध करते नहीं देखा था वो उसकी दक्षता एवं वीरता को देखकर दंग रहे गया था शिव के समान परवतेश्वर भी इस बात को समझता था कि नागाओं को हराना ही उनकी विजय की महत्ता थी जब तक वे जीवित सूरवंशी भैवीद महसूस करते रहेंगे और चंदरवंशी इससे प्रिरित होते रहेंगे उसने एक नागा पर संकी आकरामकता से धावा बोल दिया नागा ने दक्षता से परवतेश्वर की वार को अपनी ढाल से बचा लिया अपनी तलवार को नीचे ले जाकर उसने परवतेश्वर के खुले कंदे पर वार करने का प्रयास किया वो इस बात को नहीं जानता था कि परवतेश्वर ने अपना बाया भाग जानबूच कर खुला छोड़ा था मगल में जूलते हुए परवतेश्वर ने वार को बचाते हुए अपनी धाल से एक चाकू निकाला जो उसकी धाल में सलगन था उसने नागा के दाहिने खुले कंदे पर निशाना लगा कर फेका उसकी चीख ने परवतेश्वर को बता दिया था कि चाकू कावी गहरा दसा हुआ था वो नागा करोध में गुराया किन्तु परवतेश्वर की चकित कर देने वाली प्रिशंसा के लिए उसने अपनी तलवार वाले हाथ को लहराया जिसमें चाकू घोपा हुआ था और संघर्ष करने लगा परवतेश्वर ने अपनी धाल नीचे करके उस नागा के अपेक्षा प्रत कमजोर वार को रोग दिया उसने अपनी तलवार को घोपनी की स्थिती में किया किन्तु उस नागा ने बहुत तेजी से उसे लक्षिचित कर दिया दिशा परिवरतन करके परवतेश्वर ने अपनी धाल से तेजी से उसके कंधे पर लगे चाकू पर मारा वो चाकू उस नागा के कंधे की हड़ी को तोड़ता हूँ अंदर घुज गया वो नागा पीडा में गुराया और लड़ खडाया यही आमंतरन परवतेश्वर को चाहिए था उसने अपनी तलवार को उपर से भोगनी की स्थिती में लाकर उसने नागा के हरदे में भोग दिया परवतेश्वर के इस प्राण घा तक बार से वो नागा जड़ हो गया परवतेश्वर ने तलवार को और गहरा घुसा कर उसके प्राण हर लिये वो नागा बिना किसी हरकत के पीछे धड़ाम से गिर गया परवतेश्वर भी नागाओं के चहरे को देखने का एक मिलूहावासी की तरह ही इच्छुक था उसने नीचे जुक कर नागा के नकाब को हटाया तो सामने एक भैबीत कर देने वाला चहरा था उसनागा की नाक मातर हड़ी की बनी हुई थी और वो बढ़कर पक्षी की चोंच की तरह की थी उसके कान बहुत विशाल थी जिबकि उसका मुग अथ्यदिक छोटा था वो मानव रूपी गुद्ध जैसा प्रतीत हो रहा था प्रवतेश्वर ने शीगरता से वो कहा जो प्रतेक सूर्यवंशी अपने योग की प्रतिदुन्दी को पराजित करने पर बोलता है हे विर्योध्धा उस जगत की तुम्हारी यातरा सकुशल हो एक कम हुआ था और चार का काम तमाम करना था प्रवतेश्वर ने उठते हुए सोचा कि तब ही उसने गलती सुधारी नहीं दो कम और तीन अभी बाकी है उसने देखा कि शीव ने उससे कुछी दोरे पर एक विशाल काए नागा को नश्ट कर दिया था शीव एवं परवतेश्वर दोनों ने एक दूसरे को देखा और सिरहला कर सहमत हुए शीव ने परवतेश्वर को उसके पीछे की और इशारा किया परवतेश्वर ने पीछे मुल कर देखा तो एक अतिकरूर नागा अकेले ही पांच सूर्वंशियों से युद्ध कर रहा था वो शीव के और मुणा और उसने सिरह हिला कर संकेत दिया उसके बाद परवतेश्वर उस चेंद की इह हुए नागा किया और बढ़ गया और उसी समय शीव भी दूसरे नागा किया और बढ़ गया था शिव उस संगर्ष के मैदान में फुर्ती से उस नागा की और बढ़ा जिसने उस समय एक सूरी बंशी सैनी को मारकर गिरा दिया था वो अपनी धाल को सामने रखते हुए उसके निकट पहुचा ताकि नागा के तलवार के वार से बचा जा सके इस बात को ध्यान में रखते हुए उसने एक चूची च्छांग लगाई उस नागा ने अपनी धाल को उपर उठा लिया ताकि वो शिव के वार से बच सके उसने सोचा था कि पारंपरिक शेली में उतनी उचाई से उस पर तलवार नीचे लाते हुए शिव उस पर वार करेगा लेकि शिव ने उसे पूरी तरह से चकित करते हुए उसकी ढाल को पूरे बल से तलवार से धक्का मारकर एक और हटाते हुए उस तलवार को एक और से चैटिज लहर के साथ चलाया और उस नागा के हाथ पर गहरा घाव लगा दिया वो नागा पीड़ा में गुराया और पीछे हड़ गया उसने अपनी धाल को सीधा किया और पुना उसे उचात उठाया उसने महसूस कर लिया था कि शिव उसे पहले के सूर्वनशी की तुलना में बहुत ही दुर्जे प्रतिद्वन्दी होने वारा था चुकि शिव उस निडर नागा से बड़ी कठोरता से तलीन होकर युद्ध कर रहा था आधा उसने कुछ दूरी पर खड़े एक दूसरे नागा को नहीं देखा था वो नागा इस बात को देख रहा था कि उसके आकरमण को धीरे धीरे दबाया जा रहा था बस मातर कुछ समय की बात थी कि नागाओं और चंदरवन्शियों को मैदान छोड़कर भागना पड़ सकता था उस नागा को नागाओं के इस पहले असफल आकरमण के अपयश का सामना करना पड़ सकता था और वो देख रहा था कि वो शिव से जिसने प्रती आकरमण का नेतरत्व किया था भविश्य के ऐसे लक्षियों की सफलता के लिए ऐसे आदमी को नश्ट करना आवश्यक था उस नागाओं ने अपने धनुश को सामने निकाल लिया कि उसका प्रयास विफल रहा क्योंकि शिव की ढाल पहले से ही तैयार थी वो अपनी तलवार को लगातार और गहरा दबाते हुए नागा के वारों से आर करता जा रहा था किस समय के बाद उस नागा की आत्मा ने आत्म समर्पड़ कर दिया वो पीछे सक गया और उसके शरीय से रक्त का बहाव तेज हो गया वो गिर गया शिव ने उस गिरे हुए नागा को विसमे से देखा ये लोग दुश्ट अवश्य है कि तुम निडर सैनिक है शिव ने बाई और मुड कर देखा तो परवदेश्वर ने भी उस नागा को मार कर गिरा दिया था जिससे वो भीड़ा था वो घूम कर अंतिम नागा को ढूरने का प्रयास कर रहा था तब ही उसे उस व्यक्ति की शोर मचाने वाली आवास सुनाई दी जिसे वो समस्त कारणों से परे प्रेम करता था शिव वदाहिनी और मुड़ा तो उसने देखा कि सती तेजी से उसकी और भागती चली आ रही थी उसने उसके पीछे देखा कि कहीं कोई उसका पीछा तो नहीं कर रहा था वहाँ कोई नहीं था उसने तेवरी चड़ाई इससे पहले कि वो कुछ प्रतिक्रिया दिखा पाता सती ने आगे की और छलांग रगा दिये उसकी छलांग का समय अत्यधी की सटीक था कुछ दूरी पर खड़े उस नागा ने अगनी बान चला दिया था ये नागाओं का एक प्रसिद्ध विश्युक्त बान था उस बान के अगर भाग पर लगा हुआ विश्पीडित के शरीर को अंदर से जला देता था और जिसे वो बान लगता था वो धीरे धीरे एक पीड़ का अंकलर नहीं किया था कि उसके मार्ग में औरोद भी आ सकता था सती ने अपने शरीर को हवा के मध्य में ही मोड लिया था जैसे ही उसने शिव के सामने च्हलांग लगाई वो बान सती के सीने में क्रूर बल के साथ प्रवेश कर गया जिससे उसका शरीर हवा में पीछे की और उचल गया वो जूलती हुई और अचल होकर शिव के बाई और गिर पड़ी शिव ने सतब्ध होकर सधी के आंधे पड़े हुए शरीर को देखा उसका हिर्दय विर्दीर हो गया बुराईयों के विनाशक ने प्रचंड क्रोध में गरजना की उसने उस नागा की और धा गती से एक और बाण निकाला और उसे धनुश पर लगा कर चला दिया शिव ने अपनी तलवार चला कर उसे एक और कर दिया नागा उस समय भैबीत हो गया जब उसने देखा कि शिव की गती में कोई अंतर नहीं पड़ा था और वो उसी तीवर गती से उसकी और भागता चल आ रहा था शिव ने तलवार भांचते हुए उस बाण को भी एक और कर दिया और अपनी गती को और बढ़ा दिया वो नागा अभी तीसरे बाण तक पहुचना ही चाहता था कि उससे देरी हो चुके थी उस समय तक शिव उस नागा के समीव आ चुका था उसने एक भैंकर ग प्रदय उसके शरीर को रक्त प्रदान ही कर रहा था जिस कारान वो रक्त उसके कटे धर से पिचकारी के समान बाहर निकल पड़ा था निलकंट के प्रती हिंसा की प्यास बुझी नहीं थी चीकते हुए शिव जुका और उस नागा के मृत शरीर को काटता चला गया जबकि उसके छोटे-छोटे टुकडे नहीं हो गए शिव के इस प्रचन्डिक रोधित मन के अंदर कोई कारान या कोई सब्वेदर शिलता प्रवेश नहीं कर सकती थी सिवा एक मधूर मंद स्वरिय घायल स्वर के जो उसके सिवा उस युद्ध के मैदान में किसी द्वारा सुनन योग भी नहीं था शिव वो पीछे मुड़त उसने देखा कि सती कुछ दूरी पर लेटी हुई थी उसका सिरत थोड़ा सा उठा हुआ था सती वो तेजी से सती की और भागा चिलाते हुए परवतेश्वर आयुरवती को बुलाओ सती गिर गई है आयुरवती ने सती को घा होते देख लिया था शंदरवंशी शीगरता से पीछे भाग रहे थे आयुरवती सती की और दोड़ी शिव की बास सुनकर परवतेश्वर भी उसकी और भागा शिव सबसे पहले उसके पास पहुँचा वो अचल थी किन्तु जीवित थी वो बहुत तेजी से सांस ले रही उसके मुख पर एक विच्टर मुस्कान थी अत्यन थी निर्मल वो बार बार मुख खोल रही थी जैसे कुछ बोलना चाह रही हो शीव से अपनी बाहों में भर लेना चाहता था किन्तु उसने अपने हाथों को एक दूसरे से जगड़े रखा वो बहुत कठिनाई से अपने सहायक इससे पूर भी उस जोपड़ी को साफ कर शले कर्म के उकरणों को लगा चुके थे बाहर ही प्रतिक्षा करें प्रभू आयुर्वती ने अपना हाथ उठा कर शिव से कहा शिव आयुर्वती के साथ जोपड़ी में जाना चाता था किन्तु परवतेश्वर ने उसके क मातर से ही शिव को पता चल चुका था कि परवतेश्वर सती के लिए उतना ही डरा हुआ था जितना कि वो स्वयम संभावता उससे भी अधिक जितना कि वो इससे पूर्व अगनी परिक्षा से डरा हुआ था अचाना कि उसके मन में एक सूँच उबरी वो मुड़ा और युद्बंदियों को पहरे में रखो वैद्यों को बुलाओ और चंदरवंशियों समेत सभी घायलों का उपचार करवाओ घायल चंदरवंशियों ने पहले ही विश्पान कर लिया है स्वामी वक्र ने कहा आप तो जानते ही हैं कि वे कभी जीवित पकड में नहीं आना चा प्रविदेश्वर ने कहना जारी रखा उसकी चेतनता उसके पीछे के घर में सती की हालत में उलज गई और वक्र ने प्रविदेश्वर के और देखा उसे अपने स्वामी की हिचकिचाहण पर आशरे हुआ उसने अपने स्वामी को इससे पूर्व कभी भी हिचकिचाते और मंदिर में कुछ संदेश वहा कबूतर जीवित होंगे एक लाल रंग का पत्र देवगीरी को भेजो सम्राट को उन्हें बताओ कि राजकुमारी सती गंभीर रूप से घायल है वक्र ने अविश्वास से उन्हें देखा उसे सती के बारे में कुछ भी पता नहीं था किन्त उसने बुद्धिमत्ता दिखाया और कुछ नहीं बोला सम्र्याट से बताना है कि प्रवतेश्वर ने कहना जाली रखा कि उसे अगनी बार लग गया है ये भगवान इंद्र अपने सदमे के संत्राज को नियंत्रित ना कर पाने की कारण वक्र ने बिना कुछ समझे बख द जिस पर सरपोवाला ओम बना हुआ हूँ जिससे शिवप भाण पहचानना चाहता था वह न्दीमनागा के पहुचा उसे के पास जिसने सती पर बानग चलाया था और जिसे शिवपने काटकर मार दिया था उसके दाइने हाथ को धूंडने से पहले उसके ध्रवـ को ग्रण यंत्रे दूप से सुबक्ती हुई जूपडी के प्रवेश द्वार की बगल में खड़ी थी। वीरभद्र उसे धीरे से पकड़े हुए सांतोना दे रहा था। मनो विछिप्त सा नंदी वीरभद्र की बगल में भावहीन मुद्रा में स्तब्द खड़ा था। परवतेश्व परवतेश्वर जूपडी के अंदर खड़े होकर अचेज सती को निहार रहे थे। किसी अन्य को अंदर आने की अनुमती नहीं थी। आयुर्वती ने इस पश्रूप से कहा था कि सती को किसी प्रकार के संक्रमण की जोखिम को बढ़ने नहीं दिना था। और आयुर्वती जैसे प्रभावशाली वैद से किसी की तर्क करने की हिमत नहीं हो सकती थी। मस्तरक और दुरूविनी को पहले ही अन्य वैद्यों की सहायता करने के लिए बाहर भेज दिया गया था। जो अन्य घायल सूरवंशी सैनिकों का उपचार कर रहे थे। शिव बिस्तर के दाहिन के प्रियोग से उस उकरन को विसंक्रमित या सुरक्षित नहीं बनाया जा सकता था। उस चिम्टे के बगल में वो दुर्वेवहारी बान नीम की पतियों में लिप्टा हुआ रखा हुआ था। जहां वो एक पूरे दिन के लिए रहने वाला था। उसके बाद उसे एक सू अलंगने तरीके से कहा जो वैद्यों को करना पड़ता है ताकि मनुगात परिस्थितियों में शक्ति प्राप्त कर सके। यह अच्छा नहीं दिख रहा है। अगनी बार के किसी प्राणाधर अंग को भेद जाने पर आज तक के इतिहास में कोई भी जीवित नहीं बचा जिससे एक के बाद एक अंग बेकार होते चले जाएंगे। शिव ने नीचे सती को देखा और उसके बाद उसने उपर के और निवेदित रूप से देखा। आहिरुवती ने अपने आसों पर लगाम लगाने के लिए अपना धैर यथावत बनाय रखने की कठिन कोशिश की वो अनियंतरित नहीं हो सकती थी। अगले कुछ गंटों में उसे कई लोगों के प्राण बचाने थे। वो स्यम को दुरबल होने नहीं देना चाहती थी। मुझे शमा करें प्रभू आहिरुवती ने कहा। किन्तु इसका कोई उपचार नहीं है। हम मातर ऐसी ओशदियां दे सकते हैं जिससे वे अपने प्राणांत सरलता से कर सकें। शिव ने क्रोधित दृष्टी से आहिरुवती को घुरा और गंभीर स्वर कहा। हम आशा नहीं छोड़ रहे हैं। क्या यह आपको इस पश्ट है। आहिरुवती ने नीचे भूमी को देखा। वो शिव से समधान नहीं है। अगनी बार से हुए जोर को आने से केवल कुछ समय तक ही रोका जा सकता है। कि तो हमेशा के लिए नहीं। यदि हम प्रयास करेंगे और जोर को नियंतरित करेंगे तो जब आशाधिया रोक दी जाएंगी तो वो जोर और भी तीवर एवं प्रचंड रखेंगे। शिव रोपड़ा था। यदि आवशक्ता पड़ी तो मैं जीवन भर उसकी बगल में बैठूंगा। जवर नहीं बढ़ेगा। शिव को आयरुवति कुछ कुछ कहना चाती थी किन्तों उसने सोचा ये उप्युक्त समय नहीं था और वो चुप रहे गई। व भी कहां। ये उनके जवर को कुछ घंटों तक नियंत्रित रखेगा। उसके बाद उसने प्रवतेशवर की और एक छन के लिए देखा जो पीछे खड़ा हुआ था। प्रवतेशवर जानता था कि जूर को नियंत्रित रखने का आर्था था कि सती की यातना को और अधिक नहीं आप ठीक नहीं है प्रभू आयुर्वती ने द्रड़ता से कहा आपकी घहरे हैं यदि उनमें कोई संक्रमन हो जाता है तो वो प्राण हारक बन सकता है शिव ने उत्तर नहीं दिया वो सती को यधावत नहीं हारता रहा और अपने हाथ की मुद्रा से मानने से मना कर दिय शिव आयुर्वती चिला पड़ी शिव ने उसकी ओर देखा तो वो बोली आप सती की सहायता नहीं कर सकते यदि आप स्वयम ही अस्तवस्त हो जाएंगे उसका ठोर वचन का इच्छी तसर हुआ हाला कि शिव अपने इस थल से हिला नहीं किन्तु उसने आयुर्वती को अप शिव ने घा को अपचार करने दिया उसके बाद आयुर्वती ने परवतेश्वर के घाओं पर मरहम पट्टी किया और जोपड़ी से बाहर निकल गई शिव ने जोपड़ी में प्रहर कंदील को देखा जबसे आयुर्वती ने बान बाहर निकारा था तब से तीन गंटे का समय बीच चुका था परवतेश्वर जोपड़ी से बाहर निकल कर दूसरे घायलों को देखने जा चुका था और उसे पढ़ा के विवस्था भी करनी थी क्योंकि काफिले को कौंज में कुछ और समय रुकना था ये परवतेश्वर का तरीखा था यदि वो किसी प्रतिक्या ले थी कि कषिन परस्थितियों से वो कभी भी नहीं भागेगा यहां तक कि जब वो कुछ भी नहीं कर सकने की स्थिति में हो तब भी वो सती की बगल से एक छड़ के लिए भी नहीं हटा था वो धैरे के साथ उसके बिस्तर के बगल में बैठा हुआ था उसके ठीक हो जाने के प्रतिक्षा कर रहा था वो आशा कर रहा था कि वो ठीक हो जाएगी उसके ठीक हो जाने के लिए वो प्रातना कर रहा था शिव एक बहुत कम धोनी ने शान तवातावरान का मौन तोड़ा शिव उसने सती के मुख की और देखा, उसके आँके थोड़ी खुली थी, उसके हाथ अधरश्यता में इधर उधर चले, उसने अपनी कुरसी उसके निकट खिसका ली, किन्तु सावधानी से ताकि इस पर्ष न हो, मुझे छमा कर दो, शिव रो पड़ा, मुझे तुम लोगों को इ निभाया है, शिव लगातार सती को अपनी पीड़ा पर काबू पाते हुए निहारता जा रहा था, सती ने अपनी आँखों को थोड़ा चोड़ा किया, वो चाहते थी कि जितना संबह हो सके, वो शिव को दरश्टी भर देख ले, क्योंकि उसे प्रतीत हो गया था, कि अब का अंतिम समय बहुत निकटा चुका था, आत्मा की अभिलाशाओं का अंतिम विनाशक मृत्यु है, अजी बात ये है कि ऐसे विजारों के समय ये विनश्टी करन आत्मा की प्रतेक अधिखार हिंता को चुनौती देने और स्वयम के भाव प्रकट करने का साहत प्रदान करत अपने लंबे समय से अस्विकरत सपनों के प्रकटन की भी चुनौती देता है, अब मेरा समय हो चला है शिव, सती ने धीमे सुर में कहा, किन्तु इससे पहले कि मैं सदा के लिए चली जाओ, मैं आपसे कहना चाहती हूँ, पिछले कुछ महीने मेरे लिए सबसे अधिक खु काश आप मेरे जीवन में पहले आए होते हैं, सती ने वो रहे से बाहर निकलने दिया, जिसे वो सुयम माने को तयार नहीं होती थी, मेरा जीवन पूरी तरह से भिन होता, शिव की आखे लगातार हट करके अपनी रिराशा के बांध तोड़कर फट पढ़ने को तयार थी, जिसे वो कठिंता से नियंत्रित करने का प्रयास कर रहा था, काश मैंने आपसे पहले ही कह दिया होता, सती वर बढ़ाई, क्योंकि ये जो पहली बार कहने जा रही हूँ, वो संभवता अंतिम बार ही होगा, शिव ने सती को देखा, उसको स्वर गले के अंदर ही बंद पढ हुआ था, सती ने शिव की आँखों में गहराई से देखते हुए अतिरिक मंद स्वर में कहा, मैं आपसे प्रीम करती हूँ, और बांध फट पड़ा, शिव के पीड़ा प्रद मुख से आसुओं का सहलाब उमर पड़ा, तुम ये शब्द फिर से दोहरा होगी, कम से कम हाथ शिव के हाथों में रख दिया, उसका हाथ ताप से जल रहा था, जुर ने अपना आकरमण प्रारंब कर दिया था, अध्याय अठारा, सती और अगनी बान, कुछ भी नहीं किया जा सकता है प्रभू, प्रकट रूप से असुविधा पूरवक आयुर्वती ने कहा, वो आप इस भूमी की सबसे अच्छी वैदे हैं, हमें बस इतना करना है कि जुर को तोड़ना है, इस जुर को तोड़ा नहीं जा सकता है, आयुर्वती ने कारण बताया, अगनी बान के विश का कोई उपचार नहीं है, जुर को नियंतरित रखकर हम केवल सती की यातना को ही ब उसके मुख पर मुसकान थी, जो अवश्यम भावी की सुईकरती के पश्चात ही आती है, मुझे कोई खेद नहीं है, मैंने आपको बता दिया है, जो मुझे बता देना चाहिए था, मैं संतुष्ट हूँ, मेरा समय आ गया है, अभी आस मत छोड़ो सती, शिवरो पड़ा, तुम अभी तक गई नहीं हो, हम लोग कोई ना कोई रास्ता निकाल लेंगे, मैं कोई ना कोई रास्ता निकाल लूँगा, बस मुझ पर भरोसा रखो, सती ने आत्म समरपड़ कर दिया, उसमें शक्ती नहीं बची थी, वो ये भी जानती थी कि शिव को उसकी मृत्यों के अपनी शांती भी चाहिए थी, और वो उसे तब तक नहीं मिलेगे, जब तक उसे ये महसूस नहीं हो जाए कि उसे बचाने के लिए उसने वो सारे प्रयास कर लिए, जो उसे करने चाहिए थे, मुझे अनुभव हो रहा है, किताब बढ़ रहा है, सती ने कहा, गृप्या अब वो आत्मसमरपन नहीं कर सकती थी, तब तो कभी भी नहीं जब शिव ने उससे कहा था कि अभी रुख जाओ, मुझे औशदी दीजी आईर्वती जी, सती ने दुबारा कहा, मुझे पता है मैं क्या कर रही हूँ, आईर्वती ने सती को औशदी दे दी, उसने सती की आ और अचाना कि उसके मन में विचार कौन था, उसका मन एक बारगी आशा की केरणों से ओत्परोथ हो गया, मैं जानता हूँ, शिव ने विसमयोगती की, हम उसे सोम्रस क्यों नहीं देते, उसका क्या प्रभा होगा प्रभू, चकित आयर्वती ने पूचा, सोम्रस मात्र जा आप जो नहीं जानती हैं, वो ये है कि सोम्रस ने मेरे शीत दंशवाले अंगुठे को पूरी तरह से उपचारित कर दिया था, जिसके साथ में जीवन भर रहता आया था, उसने मेरे जल से उखड़े कंधे को भी अच्छा कर दिया था, किया, प्रकट रूप से चकित परव परवतेश्वर ने कहा, ये संभव नहीं है, सोम्रस शारीरिक अयोग्यता को उपचार नहीं करता है, मेरे साथ इसने ऐसा किया है, किन्तु ये इसलिए भी हो सकता है कि आप विशेश हैं प्रभू, आयुर्वती ने कहा, आप नीलकंठ है, मैं आसमान से नहीं टपका हूँ आयुर्वती, मेरा शरीर उतना ही मानवी है जितना सती का, उतना ही जितना आपका, हमें प्रयास करना चाहिए, परवतेश्वर को इससे अधिक प्रमाल के अवशक्ता नहीं थी, वो तेजी से बाहर निकला तो देखा, वक्र तिपाई पर बैठा हुआ था, वक्र ततकाल ख अब हमें प्रतिक्षा करने के अलावा कुछ नहीं करना है प्रभू, सती के सोजाने के बाद आयुर्वती ने कहा, सोमरस उसे देदी आ गया था, सामाने से अधिक शक्तिशाली औशद मात्रा में, आयुर्वती ने परवतेश्वर से कहा, परवतेश्वर आप ठक गये हैं, अपने घावों को ठीक होने दीजिए, कृपिया जाकर सो जाएए, मुझे नींद की आवशक्ता नहीं है, परवतेश्वर ने हट पूरवक कहा, मैं अपने पहरेदारों के साथ घेरे की सुरक्षा के लिए जाता हूँ, आप शंद्रवंश्यों का विश्वास नहीं कर सकते वे रात्री में प्रति आकरमणे भी कर सकते हैं, निराश आयुर्वती ने परवतेश्वर को देखा, उसका मानना सही था कि छहत्रियों को दुसास उन्हें असंभव रोगी बनाता था, क्या आप सोईंगे प्रभू? आयुर्वती ने शिव के और मुडते हुए कहा, इस आ आयुर्वती ने कहना जारी रखा, यदि आप चाहें तो यहीं सो सकते हैं, ताकि आप सती पर दृष्टी रख सकें, धन्यवाद, लेकिन मैं सोने नहीं जा रहा हूँ, कुछ छड़ के लिए आयुर्वती को देखने के बाद सती के और मुड़कर शिव ने कहा, मैं यहीं ह जाये, गिदीज की स्थिती में कोई परिवर्टन आता है तो मैं आपको बुला लूँगा, आयुर्वती ने धियान से शिव को देखा, और उसके बाद धीमे सोर में कहा, जैसी आपकी इच्छा प्रभू, ठकी हुई आयुर्वती अपनी जोपड़ी की और चली गई, उसे इस्वास से दल को छोटे-छोटे दलों में विभक्त कर दिया गया था, ताकि वे अलग-अलग स्थलों में रातरी भर किसी भी आपात इस्थिती का सामना करने के लिए तयार हो सकें, मैं सैनिकों के साथ रहूंगा शिव, परवतेश्वर ने कहा, नंदी और वीरभदर मेर परवतेश्वर चुपी साथे बैठा हुआ था, उसके सैनिके एक निश्चित दूरी बना कर बैठे हुए थे, मैं जानते थे कि कब उनके स्वामी एकांत चाहते थे, परवतेश्वर सती की सोच में गुम हो चुका था, उसके जैसे वेक्तित्व को ईश्वर दोरा इतनी य उसे वो दिन याद आया, जब उसने निर्ने लिया था, कि ये वो बच्ची थी, जिसे अपनी इश्वर पुत्री के रूप में मानने में उसे गर्व होगा, वो दुर्भा के शाली दिन, जब पहली बार और मात्र एक बार, उसे अपनी प्रतिग्या पर खेद हुआ कि वो होने देगा, कौन ऐसा प्मूर्ख पिता होगा, जो सती जैसी संतान की इच्छा नहीं करेगा, सौ वर्षों से अधिक समय पहले की बात है, वो एक सुस्त मध्यान का समय था, सती गुरुकुल से अभी भी आई ही थी, एक बहुत ही छोटी सोलह वर्ष की आयू की थी, चुस करते थे, विचहत्रियों के युद्धाओं के तरीकों की ओर तनिक भी रुची लेने वाले नहीं थे, और नहीं उन्होंने कभी अपने पिता के उत्राधिकारी बनने का कोई संकेत ही दिया था, उस दिन देवगिरी से कुछ दूरी पर सरस्वती नदी के तड़ पर दक्ष और उनकी अरधांगिनियों को एकांतता प्रदान कर सके, सती वन में थोड़ी दूर भ्रमण करती हुई चली गई थी, नदी के तड़के समीब जहां से वो दिखाई देती रहे, आचानक उस चुपी में सती की चीख गुंज गई, दक्ष वीरिनी और परवतेश्वय ने च प्रवासी महिला थे, इसे संभवता ये पता नहीं था कि जंगली जनवरों से अपनी सुरक्षा के लिए बिना तलवार के लिए नदी के तड़के और नहीं जाना चाहिए, आवश्य उन जंगली कुत्तों ने उस सती पर आकरमन कर दिया होगा, वो कुत्तों का दल बहुत बड़ा था, जो एक गरजना करने वाले सिंग को भी पराजित कर सकते थे, दक्ष आपत संकेत देखकर जीखा, तलवार निकाल कर वो अपनी पुत्री को बचाने के लिए नदी की और दौर पड़े, परवतेश्वर दक्ष के पीछे दौर पड़ा, उसकी तलवार युद् कुत्तों से लड़ने लग गई जो एक साथ उस पर आकरमड कर पैठे थे, सैने दक्षता ना होने पर भी दक्ष ने आकरमकता से संगर्श किया क्योंकि संतान की रक्षा के लिए पिता में अपने आप एक शक्ती आ जाती है, कि दौर जानवर इस बात को तुरंदी समझ छे कुत्ते एक साथ उन पर जबट पड़े, दक्ष ने तलवार से एक करूर चुभाने वाला प्रहार उस कुत्ते पर किया जो सबसे आगे था, यहीं चुग हो गई, हालाकि दक्ष ने कुत्ते को मार कर गिरा दिया कि दौस की तलवार उस मरत जानवर की शरीर में गहरे ध नहसकर अटक गई, यहीं चोटा सा आफसर वें दूसरे कुत्ते चाहते थे, एक कुत्ते ने बगल से निर्दैता पुरवक आक्रमन किया और अपने जबड़े में दक्ष के दाएं हाथ के अगले भाग को पकड़ लिया, दक्ष पीड़ा में तीवरता से चीक पड़े किन् उन्होंने तलवार नहीं चोड़ी और अपने हाथ को चुड़ाने का भर सा क्यत्न करने लगे, एक अन्य कुत्ते ने दक्ष की बाएं पाउं को काट खाया, उसके पाउं को कुछ मांस तक को उसके जबड़े में निकल गाया था, राजकुमार को संकट में देखकर प्रवत प्रवतेश्वर ने तुरंत ही अपना आपात कालिन शंक बजा दिया, पारगमन ग्रह पर उसकी ये ध्वनी पहुच गई, सैनिक एमम सास सदल कुछ ही मिन्टों में उसके पास होगा, पर वतेश्वर ने अपना अगवस्तरम दक्षी की जांक पर कसकर बान दिया, ताकि रक्त का बेना कुछ कम हो सके, उसके बाद उसने घायल इस्तरी को राजशाही दल के समीब रख दिया, पिता श्री क्या ठीक ह अपने पिता का हाथ अपने हाथ में रखकर सती ने धीमे से पूछा, मुझे छोड़ो सती, दक्ष ने चिला कर कहा, तुम क्या सोचती हो, तुम क्या कर रही थी, हमेशा ही लाड़ प्यार करने वाले अपने पिता की उस हिंसक प्रतिक्रिया को देखकर सती चुप रहे गई किसने तुमको नायक बनने के लिए कहा था दक्ष ने गुस्ते में कुल बुलाते हुए डाटा यदि तुमको कुछ हो जाता तो मैं क्या करता मैं कहा जाता और तुमने किस के लिए अपने प्राल संकट में डाले थे उस इस्त्री के जीवन की रक्षा से क्या अंतर पड़ जाएगा उस डान टपड से विक्षित होकर सती निरंतर नीचे की और देख रही थी वो प्रिशंसा की आशा कर रही थी पारगमन ग्रह के सैनी के इमम स्वास्ति कारे करता तब तक वहां पहुँच चुके थे उन्होंने दतकाल ही प्रभावी ढंग से दक्षि के बहते हुए रखते पर नियंतर पालिया परवतेश्वर एमम स्वास्ति के हलके फुल के घावों को मरहम पट्टी लगा कर वे दक्षि को रोगी ले जाने वाली पालकी में रखकर चल पड़े उनके घावों को राजिसी वैद को देखना आवश्यक था जब सती ने देखा कि उसके पिता को ले जाया जा रहा था तो वो जड़वत खड़ी रह गई थी ये सोचते हुए कि उसके क्रते ने कितनी हानी पहुचा दी थी वो संकट में पड़ी एक इस्त्री की रक्षा करने का प्रयास कर रही थी क्या ये प्रभुश्री राम की प्रात्मिक सिक्षा नहीं थी कि सबलगा करताव है कि वो नेर्बल की रक्षा करे तब ही उसे अपने कंधे पर एक कोमल स्पर्ष का अनुभा हुआ वो मुडी तो सामने परवतेश्वर थे उसके पिता के संजीदा अंगरक्षक आश्रे जनक रोप से उनके मुख पर कभी कभी आने वाली एक मधूर मुस्कान थी मुझे तुम पर गर्व है मेरी बच्ची परवतेश्वर ने धीमे स्वर में कहा तुम प्रभु श्री राम की सची शिश्या हो सती की आँखों से सहता अश्रुधारा बह निकली उसने तुरंत ही दूसरी ओर देखा सोयम पर नियंतरान करने में थोड़ा समय लेते हुए उसने सिर उठा कर एक ठकी हुई मुसकान के साथ उस विक्ति को देखा जिसे वो पित्र तुले पुकारते हुए पढ़ने और बढ़ने वाली थी एक जटके के साथ वो वर्तमान में आ गया जब परवतेश्वर ने एक पच्छी का स्वर सुना उसने घेरे के चारों और दृष्टे दोड़ाई उसकी आँखे इस पुरातन याद से भीगी हुई थी उसने अपने दोनों हाथ जोड़कर प्रातना के मुद्रा में हुस्पसा कर कहा वो आपकी सची शिश्या है प्रमुश्री राम उसकी रक्षा करे शिप को समय का पता नहीं था जिसे वो पितरतुल ने पुकारते हुए पलने और बढ़ने वाली थी उसने कोमलता से सहमती में सिर हिलाया था एक जटके के साथ वो अर्तमान में आ गया जब प्रबतेश्वर ने एक पच्छी का स्वर सुना उसने घेरे की चारों और दृष्टी दोड़ाई उसकी आँखे इस पुरातन याद से भीगी हुई थी उसने अपने दोनों हाथ जोड़कर प्रातना के मुद्रा में फुस्फुसा कर कहा वो आपकी सच्ची शिश्या है प्रबुश्री राम उसकी रक्षा करे शिब को समय का कुछ पता नहीं था जब बहुत से लोगों की जीवन पर संकट के बादल मन्रा रहे थे तो इस पश्ट था कि एक छोटे से कारप्रहर कंदील को सही समय के लिए तयार करने के लिए किसी को भी न्यूक्त नहीं किया गया था ख्रिकी से बाहर देखने पर वो देख पा रहा था कि प्राता काल आने का पूर्व संकेत हो जुका था शिव के घाव जल रहे थे उसे आराम क्या शकता थी कि तो वो आसानी से आत्म समरपड करने वाला नहीं था वो सती के बिस्तर की बगल में शान्ती से बैठा हुआ था वो किसी प्रकार की धोनी नहीं देने होना चाता था जो सती के विश्राम में कोई विगन डाले सती ने उसका हाथ कसकर पकड़ा हुआ था उसके अत्यधिक जोर भरे बदन से निकलती जलन के ताप के बाद भी शिव ने अपना हाथ धटाया नहीं था उस अत्यधिक ताप के कारण उसकी हथेली पसीने से तर थी उसने प्रेम पूरवक सती को देखा और अत्यधि दबे स्वर में फुसपुसा कर कहा या तो तुम मेरे साथ रहो या फिर मैं भी तुम्हारे साथ ही इस दुनिया को छोड़ दूगा ये वी कलप अब तुम्हारा है तभी अचानक ही उसने थोड़ा सा जटका अनुभव किया उसने नीचे देखा तो सती का हाथ थोड़ा खिसका जिसकी कारण उनके जुड़े हुए हाथों के मद्द से पसीना नीचे बह निकला ये कहना असंभव था कि पसीना कहां से आया था ये सती का है या मेरा शिव ने ततकाल ही अपने दूसरे हाथ से सती के माथे को सपर्ष किया वो अब और अधिक ताप से जल रहा था किन्त उसकी कनपटी पर पसीने की छोटी छोटी मणियों यसी बूंदे आनी प्रारंब हो गई थी शिव के मन में प्रसनता की एक बोच्छार ने उसके सिर से पाउता कि एक सिरहन सिला दी भगवान ब्रह्म देव की कृपा से आयरुमती ने विश्मे के साथ धीमे स्वर में कहा मैंने अपनी जीवन में इस प्रकार की घटना कभी नहीं देखी है वो सती के बिस्तर की बगल में खड़ी थी अब की तक सोई हुई सती पसीने से तर होती जा रहे थी उसके कपड़े और बिस्तर गीले हो चुके थे परवतेश्वर उसके बगल में खड़ा था उसका मुक आशा की चमक लिए हुए था अगनिबार का जुवर कभी नहीं चूटता है स्तब्द आयरुवती ने कहना जारी रखा ये चमतकार है शिव ने स्विर उठा कर उपर देखा उसका जहरा प्रसंदता से ऐसा दमक रहा था जैसे वो अपने अस्तितु में होने के कारण से उबर चुका था पवित्र जील सोमरस पर क्रपा रखे है परवतेश्वर ने देखा कि सती का हाथ शिव के हाथ में जकड़ा हुआ था किन्तो उसने कुछ कहा नहीं उस छण के आनंद ने अंतता उसे उसकी सहज प्रतिक्रिया वाले मन को रोकने में सफलता पाई जो उसे उस भूमी के नियमों के अनुसार अस्विकार तत्य पर उबलने पर विवश कर देता था प्रभू, हमें शीग्रता से इन्हें एसनान करवाना होगा आयर्वती ने मर्धूरता से कहा सुएद को आवश्यक रूप से हटाना होगा हाला कि ये देखते हुए कि उनके घाव में पानी ना जाए मेरी परिचारिकाओं को ये काम करना होगा शीव ने सिर उठा कर आयर्वती को देखा और सिर हिलाया वो कुछ भी समझा नहीं और उसे समझने के आवश्यक्ता भी नहीं थी आयर्वती एक निपुण वैदे थी हाँ तो प्रभू आयर्वती ने कहा इसका अर्थ है कि आपको कमरे से बाहर जाना पड़ेगा निसंदे शीव ने कहा जैसे ही वो खड़ा होकर जाने को हुआ तो आयर्वती ने कहा प्रभू आपके हाथों को भी अच्छी तरह से धोने के आवशक्ता होगी शीव ने नीचे सती के पसीने को देखा उसके बाद उसने आयर्वती को देखा और सहमती में सिर हिला कर कहा मैं अभी तत्काल ही ऐसा करूँगा ये चमतकार है सती अगनिवार से आश्त तक कोई भी बच नहीं पाया है आयर्वती ने दीप्तिमान मुख से कहा मैं सच कहूंगी मैंने तो आशा ही छोड़ दी थी ये तो प्रभू की आस्ता है जिसने आपको जीवित रखा सती नय धोई हुए कपड़े को पहने बिस्तर पर लेटी हुई थी उसके चेहरे पर चिर परिशित मुस्कान थी एक नया बिस्तर लगाया गया था जिसमें धुली हुई एवं विसंक्रमित चादरे बिछी थी सोम्रस द्वारा उत्सर जित सभी प्रकार के विशैले सुएदों के अंश तक मिटा दिये गये थे अरे नहीं संकोच से भरे शिव ने कहा मैंने कुछ नहीं किया ये तो सती के लड़ने की छमता ने उसे बचा लिया है नहीं शिव ये आप थे मैं नहीं सती ने शिव के हाथ को यतावत पकड़े हुए कहा अब उसकी पकड़ में कोई संकोच नहीं था आपने मेरी कई बार और कई स्तर पर रक्षा की है मैं नहीं जानती कि आपके इन रिणों को चुकाने का प्रारंभ भी कर पाऊंगी या रही ये दुबारा ना कहकर कि तुम्हे कुछ चुकाना भी है सती की मुस्कान और खेल उठी और उसने शिव की हतेली को और कसकर पकड़ लिया प्रवतेश्वर ने उन दोनों को निराश होकर देखा अब वो इनके इस प्रकार खूले प्रेम प्रसंग के प्रदर्शन को देखकर आपरसंद था ठीक है फिर आयुर्वती ने अपने हाथों से ताली बजा कर कहा जैसे ही उस कथांश के समाप थोने का संकेत दे रही हो वैसे तो मेरी इच्छा है कि आप लोगों के मद्दे बैटकर धेर सारी बाते करो किन्तो मुझे बहुत काम करने है क्या काम? शिव ने ठीठोली करते हुए का आप एक अद्भुत वैदे हैं आपके पस आशाधरान सहायक दल है मुझे पता है कि प्रतेग घायल विक्ति को बचाया जा चुका है अब इसके बाद आपके लिए और कुछ काम नहीं बचता कार्य है प्रभु आईरवती ने एक मुस्कान के साथ कहा मुझे इसे भी आकड़ों में भरना है कि कैसे सोमरस अगनिबार का उपचार कर सकता है देवगरी पहुशने पर मैं स्वास्त परिश्यत में इसके बारे में प्रिस्तुति करण दूँगी ये एक बड़ा समजार है हमें सोमरस के उपचार करने वाले गुणों पर शोध करना चाहिए बहुत सारे काम है जो मुझे करने है शिव प्रेम पूर्वक आयरवती को देख कर मुस्कुराया सती ने धीमे स्वर में कहा धन्यवाद आयरवती जी साहस्त्र लुगों की तरह मेरा जीवन आप पर उधार रहा आपको कुछ करने के आशकता नहीं है सती मैंने मातर अपना कर्तव ये निभाया है उसके बाद आयरवती ने जुक कर आपचारे एक रूप से नमस्ते किया और कमरे से बाहर चली गई ऐसा है कि मुझे परवतेश्वर आजरमी ढंग से बढ़ बढ़ाया और कमरे से बाहर चला गया परवतेश्वर को ये देख कर राश्चरे हुआ कि आयरवती बाहर उसकी प्रतिक्षा कर रही थी वो पहरोदारों से एक सुरक्षित दूरी पर खड़ी हुई थी वो जो भी बात करना चाहती थी वो नहीं चाहती थी कि कोई और सुन सके क्या बात है आयरवती परवतेश्वर ने पूछा मैं जानती हूँ आपको क्या चिंता सतारी है परवतेश्वर आयरवती ने कहा तो फिर आप कैसे सहन कर सकती है और देख सकती है मैं नहीं मानता कि ये सही है मैं जानता हूँ कि कुछ भी कहने के लिए ये उचित समय नहीं है किन्तु जब उप्योक्त समय होगा मैं इस विश्य को अवश्य उठाऊंगा नहीं आपको ऐसा नहीं करना चाहिए आप ऐसा कैसे कह सकती है परवतेश्यों ने ऐसे पूछा जैसे उसे गहरा सत्मा लगा हो आप एक ऐसे परिवार से आती हैं जहां विद्रों के समय एक भी स्वधर्म त्यागी ब्रामर नहीं था प्रभु श्री राम ने बल देकर कहा था कि नियम का कड़ाई से पालन करना चाहिए उन्होंने बार-बार ये प्रदर्शिन किया था कि वे भी नियमों से परे नहीं थे शिविक अच्छे व्यक्ति हैं किन्तु वे नियम से परे नहीं हो सकते हैं असल में कोई भी नियमों से परे नहीं हो सकता अन्यता हमारा समाज ही नश्ठ हो जाएगा आपको तो सबसे पहले ये जानना चाहिए मैं मात्र ये जानती हूँ आयरुवती ने द्रण निचाई होकर कहा यदि नील कंठी से उचित समझते हैं तो ये उचित है परवतेश्वर ने आयरुवती को ऐसे देखा जैसे उसे पहचानता नहीं हो जिस इस्त्री ने आज तक समस्त नियमों का अनुसराण बिना किसी अपवाद से किया था वो ये इस्त्री नहीं हो सकती थी परवतेश्वर शिव का आदर करने लगा था किन्तो वो आदर संदेह रहित आस्था में नहीं परिवर्तिस हो सकता था वो इस बात पर विश्वास नहीं करता था कि शिव वो व्यक्ति था जो प्रभुश्री राम के अधूरे कारियों को पूरा करेगा पर विदेश्वर की दृष्टी में मातर प्रभुश्री राम ही उस असीम आग्या पालंता के अधिकारी थे और कोई नहीं वैसे भी आयर्वती ने कहा मुझे जाना है मुझे एक सिधान्त के बारे में चिंतन करना है वास्तों में शिव ने पूछा मिलोहा में ये आवश्यक नहीं कि समराट का सबसे बड़ा बेटा ही उसका अत्रदिकारी बनेगा हाँ सती ने उत्तर दिया जब तक कि सभी घायल चलने की आवस्ता तक भले जंगेना हो जाए लोथल की यात्रा रद कर दी गई थी शिव और प्रवदैश्वन ने निर्ने लिया था कि जैसे ही सब घायल अच्छे हो जाएं तो यही अच्छा रहेगा कि वे अब देवगिरी वापस लौट चलें सती ने हलके से करवट बदली ताकि उसकी पीठ में होती पीड़ा को थोड़ा आराम मिल सके किन्तो उसने शिव के हाथ खोई अथावत पकड़े रखा था शिव जुखा और उसने सती के मुख पर आए बालो के एक गुच्छे को हटा दिया वो प्रेम पूरवक मुस्कुराई और उसने कहना जारी रखा ऐसा है कि लगबग 250 साल पहले तक मेलूहा में राजाओं की संतान उनकी पैदाईश नहीं होती थी बलकि मैं का विवस्था से आते थे अथा उस समय उनकी सबसे बड़ी संतान के बारे में जानने का प्रश्णी नहीं उड़ता था हम मातर इतना जानते थे कि वो उनका पहला दत्तक पुत्र था बात बिल्कुल सही है किन्तु इसके अत्रिक्त ये भी आवश्यक नहीं था कि प्रथम दत्तक पुत्र ही उत्तरादिकारी बनेगा इस्थिरता वेम शानती के लिए ये एक और नियम था जो प्रभुश्री राम ने स्थापित किया था आप देख सकते हैं कि पुराने युग में कई राजशाही परिवार हुआ करते थे जो छोटे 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 राजियों पर शासन किया करते थे ठीक है शिव सती की बात पर जितना ध्यान दे रहा था उतना ही उसके गालों में पढ़ रहे सम्मोहित कर देने वाले गड़े पर भी दे रहा था ये राजा संभवता हमेशा ही युद्धिरत रहा करते होंगे ताकि कोई एक सम्मराण बन जाये चाहे वो कितने ही कम समय के लिए क्यों न हो सती प्रभु श्री राम के पूर्व राजाओं की मुर्खता पर सिर हिलाते में मुस्कुरा कर बोली वैसी ये लगभख हर जगा ही है शिव ने अपने देश में होने वाले निरंतर युद्धों को याद करते हुए कहा राजाओं के मद्य आधिपत्य के लिए किये गए युद्धों ने अनीक अनावश्यक और विर्थ के युद्ध करवाए जिनमें आम नागरिकों को सबसे अधिक कष्ट उठाना पड़ा था सती ने कहना जारी रखा प्रभुष्री राम ने अनुभव किया कि राजाओं के आहम की तुर्ष्टी के लिए आम नागरिकों का कष्ट जेलना अनावश्यक और मुर्खता पूर था उन्होंने एक चत्रियों में से किसी एक को समराट चैनित करती थी जो सेनापती या उससे उच्च पदस्त हो इस निर्णे का विरोध नहीं किया जा सकता था और भंग भी नहीं किया सकता था मैंने पहले भी कहा था और मैं पुना कह रहा हूं शिव ने बड़ी मुसकान के साथ कहा प्रभ पराजतों पूरों सम्राट के सबसे बड़े कुट्र हैं। वे चायनित हुए थे। उसी प्रकार जैसे मेलूहां में अन्य सम्राट चुने जाते थे। वास्तों में देखा जाये तो मेलूहां के इतिहास में यह पहली बार हुआ था। जब शासन करने वाले सम्राट के पुत्र को समराज चैनित किया गया था लेकिन तुम्हारे दादा जी ने तुम्हारे पिता जी को चैनित होने में सहायता की थी मैं इस बारे में निश्चित रुप से नहीं बता सकती मैं जानती हूँ कि मेरे दादा जी मेरे पिता को समराज बनते देखना पसंद करते थे किन्तु मैं ये भी जानती हूँ कि वे एक महान रेखती थे जो मेलुहा के नियमों का पालन करते थे और उन्होंने खुले रूप में ऐसा नहीं किया होगा एक महान रिशी भ्रगु हुआ करते थे सामराज में हर जगा सम्मानिय है उन्होंने मेरे पिता के चैन में बहुत सहायता की थी कोमलता से अपने हाथ सती के मुख पर फिरते हुए शिव मस्कुराया सती ने आखे बंद कर ली उसके शरीर में उस इस पर्ष से आनंद प्रदायक सम्वीदना उभरी उसका हाथ सती के मुख से उतर कर उसके बदन से उतरता हुआ पुना सती के हाथ पर आकर थम गया उसने सती के हाथों को हलके से दबाया दक्ष और रिशी भ्रगु के संबंदों के बारे में शिव और प्रष ने पूछने ही वाला था कि तभी अचानक दौर खुला गरी बच्ची सती के बिस्तर पर जुकते हुए दक्ष ने गहरी सांस छोड़ी वीरिनी दक्ष के पास में जुकी और उसने भी प्रेम पूरवक अपनी पुत्री के मुख पर हाथ फेरा वो रो रही थी कनखला दौर पर ही रह गई थी उसने शिव को एक आपचारिक नमस्ते किया शिव ने उसके नमस्ते का उत्तर एक दीप्तिमान मुस्कान के साथ दिया परवतेश्वर एव मायुर्वती कनखला के साथ खड़े होकर प्रतिक्षा कर रहे थे तिराजशाही परिवार को उनके नीजी छड़ों में एकांत प्रदान करना चाहते थे नंदी वीरभद्र और कृतिका उनके पीछे खड़े थे एक सहायक राजशाही दमपती के लिए दो कुरसियां ले आया उसने उन्हें बिस्तर के बगल में लगाया और तच्छणी बाहर चला गया दक्ष वीरिनी और कनखला दो हजार सैनिकों के साथ उसी समय देवगरी से निकल पड़े थे जैसे ही उन्हें ये समचार प्राप्त हुआ कि सती गायला वस्था में थी उन्होंने सरस्वती नदी को पार कर दिनरात लगातार चलते हुए कौँच की आतरा की थी मैं ठीक हूं पिता श्री सती ने अपनी माता के हाथ को नम्रता से पकड़ कर कहा अपनी माता की और मुड कर उसने कहना जारी रखा सच में कहती हूं मैं बहुत अच्छा महसूस कर रही हूं मुझे एक सप्ता और समय दीजे और मैं आपके लिए निर्ते का प्रदरशिन करूंगी शिव सती की बास सुनकर मुस्कुराया दक्ष एमम वीरिनी की एक दुरबल हंसी फूट पड़ी अपने पिता की और देखते हुए सती ने कहा मुझे शमा करें पिता श्री मैंने आपके लिए बहुत विपत्ती खड़ी कर दी है मैं जानती हूं कि कई महत्पूर काम पड़े हैं और आपको यहां आना पड़ा विपत्ती दक्ष ने पूचा मेरी बच्ची तुम मेरा जीवन हो तुम मेरी खुशी का स्रोत हो और इस समय तुम कलपना भी नहीं कर सकती कि मुझे तुम पर कितना गर्व है वीरिनी ने जुक कर सती के लिलाट को चूम लिया मुझे आप सब पर गर्व है दक्ष ने मुढकर परवतेश्वर एम आयुर्वती की और देखते हुए कहना जारी रखा गर्व इस बात पर भी कि आप लोगों ने प्रभू का साथ उसकार में दिया जो हमें करना ही था हमने वास्तों में एक तरासद आक्रमन को पराजित किया है आप इसकी कलपना भी नहीं कर सकते कि इस गटना ने समस्त सामराज में कितनी उत्तेजना भर दी है दक्ष आराम पहुचाने वाले धंग से सती के हाथों पर थपकी देते हुए और शिप की और मुड़ गया धन्यवाद प्रभू हमारे लिए संखर्ष करने का बहुत बहुत धन्यवाद हमें पता है कि हमने सही वेक्ती पर आस्ता किया शिप कुछ बोल नहीं पाया वो असाहजता में मुस्कराया और दक्ष की आस्ता को मानते हुए सहमती में सिरह लाया और शिष्टा पूरवक नमच्ते किया अईरुवती के और मुड़ते हुए दक्ष ने पूछा अब ये कैसी है मुझे बताया गया है कि आप पूरता स्वस्त हो जाने वाली है जी हां महराज आईरुवती ने कहा एक सब्ता के अंदर ये चलने लगेंगी और तीन सब्ता में इस घाओ की याद के नाम पर मातर नि हुआ जैसे वो इस प्रशंसा की अधिकार नहीं ना होने पर बुरी शक्तियों से बचने का प्रयास कर रही हो बहुत से वैदे मुझसे बहतर हैं किन्तु इस प्रकरण में ये चमतकार प्रभु निलकंट खथा मेरा नहीं प्रकट रूप से असाहज शिव की और च्छडब इन ही का विचार था कि इने सोमरस दिया जाए दक्ष ने कृतकिता भरी मुसकान के साथ शिव की और मुड़कर कहा मुझे आपको एक और बात के लिए धनिवात करना है प्रभू मेरी पुत्री मेरी आत्मा का एक अंग है मैं उसके बीना जी नहीं सकता था अरे नहीं नहीं मैंने कुछ नहीं किया है शिव ने संकोज से कहा ये तो आयरुवती थी जिन्होंने उसका उपचार किया ये और कुछ नहीं आपका बड़पन बोल रहा है प्रभू दक्ष ने कहा आप सच में नीलकंठ के लायक हैं असल में आप महादेव के लायक हैं हका बका हुए शिव आहरता नहीं देते थे नहीं महाराच आप मेरे लिए बहुत उचा बोल रहे हैं मैं महादेव नहीं हूँ आप ही महादेव हैं प्रभू कनकला और आयरुवती ने लगब एक साथ कहा परवतेश्वर देखता रहा था वो चुप था चुकि शिव स्वयम को महादेव कहलवा पसंद नहीं कर रहा था इसलिए इस विशे को और आगे ना बढ़ाते हुए दक्ष सती की और मुड कर बोला यह मुझे समझ नहीं आ रहा है कि तुमने प्रभू के सामने बान का वार सहने के लिए छलांग क्यों लगए तुम्हें तो पौराणी गाताओं पर विश्वास नहीं था तुम्हें निलकंठ में आस्ता कभी नहीं थी जितनी मुझे है तब तुमने प्रभू के लिए अपने जीवन को जोखिम में क्यों डाला सती ने कुछ नहीं कहा उसने असुविधा से नीचे की और देखा वो असाहज एवं असुगम महसूस कर रही थी दक्ष ने दूसरी और शीव की और आपचारिक नमस्ती की मुद्रा में हाद जोड़ कर गया चेकित शीव ने उठकर अपने सिर को थोड़ा जुका कर दक्ष के नमस्ते का उसी प्रकार आपचारिक रुप से हाद जोड़ कर उतर दिया प्रभू संभवता ये पहली बार हुआ है जब यहां मैं अपनी ओर से ही प्रारंब करूँगा शीव अपनी तियोरी चढ़ा कर दक्ष के और गहरी द्रश्टी से देखा मैं आपसे जूट नहीं बोलूँगा प्रभू दक्ष ने कहना जाली रखा नियम के अनुसार मेरी पुत्री विकर्म है क्योंकि उसने एक मिरत के कर्मों की कारण भी हो सकता है कि दो हमारे सामराज जी का यह नियम है कि माता पिता दोनों को यह दोशी माना जाए मेरी पुत्री को इस नियम के अनुसार ही विकर्म के श्रड़ी में रख दिया गया था शीव ने दक्ष की और देखा कि दोसके मुक का भाव इस पश्ट बता रहा था कि वो सोचता था कि विकर्म नियम अनुचित था ऐसा माना जाता है कि विकर्म विक्ती बुरे भागे के वाहक होते हैं दक्ष ने कहना जारी रखा इसलिए यदि वो विवाह करती है तो वो अपने बुरे भागे से अपने पती को आच्छादित करेगी और संभा अपनी संतती को भी वीरीनी ने अपने पती को अगम में ढंग से देखा मैं अपनी पुत्री को जानता हूँ प्रभू दक्ष ने कहना जारी रखा मैंने उसे कभी भी कोई भी गलती करते नहीं देखा है जहां थक कि वो किसी के बारे में गलत सोच भी नहीं सकती है वो एक बहुत अच्छी इस्त्री है मेरी विचार में जो नियम इसकी भर्थसना करता है वो अनुचित है किन्तो मैं मात्र समराथ हूँ मैं नियम को बदल नहीं सकता परवतेश्वर ने क्रोध में आखे तरेर कर दक्ष को देखा वो दुखी था कि उसने एक ऐसे समराथ के साथ काम किया जो विधी को इतनी निक्रिश्टता से देखता था ये मेरे हरदय को कुचल कर रख देता है कि मैं अपनी पुत्री को एक खुशी का जीवन नहीं दे सकता जिसकी वो पात रहे दक्ष ने सुबक्ते हुए का उसके जैसी भली आत्मवाली के साथ होने वाले प्रतिदिन के अपमान से मैं उसके रक्षा नहीं कर सकता मैं क्या कर सकता हूँ मातर आप से सहायता की उम्मीद रख सकता हूँ सती ने अपने पिता को प्रेम भरी आँखों से देखा आप नीलकंट हैं दक्ष ने कहना जारी रखा असल में आप उससे अधिक ही हैं मैं सचमुझ जो एश्वास करता हूँ कि आप महादेव हैं ये बात अलग है कि आप ये कहलाना पसंद नहीं करते हैं आप नियमों से परें आप नियम में परिवर्टन कर सकते हैं यदि आप चाहें तो आप उसका अधिरोहां कर सकते हैं व्याकुल पर्वतेश्वर ने दक्ष को कुरुद दुश्टी से देखा कैसे एक समराठ नियमों के प्रती इतना उपिक्षा पूर्ड हो सकता था हाथ उसके हाथ में देने को तैयार होने वाले थे समस्त भावनाय श्रीव के बदन में एक लहर की भाती दौर पड़ी उसके मुख़र भाव विभोर कर देने वाली प्रसंदता जलक रही थी उसने बोलने का प्रयास किया कि उसका गला भरा हुआ था वो नीचे जुका उसने सती का हाथ बहुत ही कोमलता से अपने हाथ में उठा लिया उसे अपने होठों तक लाकर उसे अत्यंती प्रेम पूरवक चूम लिया उसने दक्ष को देखा और अत्यन्थी धीमे स्वर में कहा मैं इसे आप से दूर नहीं होने दूँगा कभी भी नहीं पूरी तरह से भोचकी हुई सती ने शिव को गहराई से देखा पिछले सप्ता उसने प्रेम करने का दुसाहास किया था लेकिन उसने कभी भी आशा रखने का दुसाहास नहीं किया था और आज उसका कभी ना पूरा होने वाला सपना पूरा होने वाला था वो उसकी पत्नी बनने वाली थी अत्यधिक प्रसंद दक्ष ने शिव को कसकर आलिंगन बद्ध कर लिया और धीमे स्वर में बोला प्रभू वीरिनी अन्यंत्रे ढंग से सुबक रही थी सती के साथ उसके समस्त जीवन में किये अन्याय को सही कर दिया गया था उसने दक्षियोर देखा जैसे वो उसे छमा कर देने के लिए इच्छुपती आयर्वती और कनक्ला ने कमरे में प्रवेश के और समराठ महरानी शिव और सती को बधाई दी नंदी कृतिका और वीर्भतर ने सुना तो वो एक खुशी से उचल पड़े थे परवतेश्वर अपनी जगा पर जडवत खड़ा था वो प्रभु शिर्राम के तरीकों के इस अनादर से छुद था अन्दता शिव ने स्वयम पर नियंतरन पा लिया अच्छी तरह से सती का हाथ थाम कर उसने दक्ष किया और देखा और कहा लेकिन महराज मेरी एक शर्थ है जी हाँ प्रभू विकर्म नियंग इसमें परिवर्तन के आशक्ता नहीं है प्रभू दक्ष ने कहा यदि आप मेरी पुत्री से विवाह का नियंग लेते हैं तो नियंग आपको रोक नहीं सकता है फिर भी शिव ने कहा इस विधी को बदलने के आशक्ता है निसंदी इसकी आवशकता है प्रभू दीप्तिमान दक्ष ने कहा कनकला के और मुड कर उसने कहना जारी रखा ये बताते हुए कि अब से कोई राजशाही इस्त्री जो मृत्ष शिश्य को जन्म देती है वो विकर्णम की श्रेणी में नहीं रखी जाएगी ये गोशना तयार कीजिए जो निलकंठ द्वारा हस्ताक्षरित होगी नहीं महराज शिव ने टोक कर कहा मेरा ये मतलब नहीं था मैं चाहता हूँ कि समस्त विकर्म विधी को ही समाप्त कर दिया जाना चाहिए अपसे कोई भी विकर्म नहीं होगा बुरा भाग किसी पर भी अगात कर सकता है इसके लिए उसके पूर जन्म को दोशी ठहराना मुर्खता है परवतेश्वर ने शिव को आश्चरे से देखा यद्देपी वो प्रभु श्री राम के विधियों में एक अल्प विराम का परिवर्तन भी पसंद नहीं करता था फिर भी प्रभु श्री राम के मौलिक सिधानत का शिव द्वारा पालन करने को उसने प्रशंसनी अमाना विधी सब पर लागू होनी चाहिए समान रूप से एवं उचित रूप से बिना अपवाद के हाला कि दक्ष ने शिव को सदमे से घूरा ये असंभावित था अन्य मेलूहा वासियों की भाती वो भी विकर्म को लेकर अंद विश्वासी था उसकी अपरसनेता विकर्म विधी को लेकर नहीं थी बलकि मातर इसलिए थी कि उसकी पुत्री को श्रणी में रखा गया था कि दो वो शीगरी समल गया और बोला मिसंदेप रभू घुष्वा में कहा जाएगा कि समस्त विकर्म विधी को समाप्त किया जाता है एक बार जब आप उस पर हसाक्षर कर देंगे तो वो विधी बन जाएगा मेरी पुत्री के खुशी के दिन फिर से आने वाले हैं दक्ष ने अत्यंत प्रफुलित होते हुए कहा और कनकला की और मुड कर बोला जब हम देवगिरी पहुचा है तो मैं वहाँ एक भव आयोजन करना चाहता हूँ ऐसा विवाह जैसा कि समस्त विश्व ने इस से पहले कभी नहीं देखा होगा आज तक का सबसे सुन्दर विवाह इस सामराज के सबसे अच्छे आयोज़कों को बुलवाईए खर्च में कोई कमी मत छोड़िये दक्ष ने शिव की और उसकी सहमती की आशा में देखा शिव ने सती की और उसकी प्रसनता भरी मुस्कान और उसकी गालों में पड़े छोटे छोटे अथी सुन्दर गंडों की प्रिशनसा करते हुए देखा उसके बाद वो दक्ष की और मुड़कर बोला मैं केवल इतना ही चाहता हूँ माराज कि मैं सती से विवाह करना चाहता हूँ मैं इसी में खुश हूँ कि यदि आप सभी लोग ब्रहस्पती और मेरे गुड़ वाले लोग वहाँ उपस्थित रहते हैं तो मुझे इससे कोई अंतर नहीं पड़ता कि वो एक साधारान समारो हो अथ्वा अत्यंत भाव्या आति सुन्दक दक्ष अत्यंत प्रफुलित था अध्याय उन्निस प्रेम संपादित हुआ तीन सब्ता के बाद जब राजशाही काफिला देवगिरी पहुँचा तो वहां उत्सव का वातरवरान दिखाई दे रहा था कनकला पहले ही पहुँच चुकी थी और उसने ये सुनिश्चित कर दिया था उस सहस्तराब्दी के सबसे अधिक प्रतिक्शारत विवाह की समस्त तयारिया कर ली जाएं उसकी व्यवस्थाएं हर बार की भाती इस बार भी तुर्टहीन थी विभिन प्रकार के वैवाहिक अनुष्ठान एवं समारों साथ दिनों तक चलने वाले थे और प्रते एक दिन प्रचुर मातरा में अनिक प्रकार के आयोजनों की वैवस्थाएं कर दी गई थी सामाने तह सूर वंशियों के सैयमी मानकों के विपरेत नगर को अतिव्यई ढंग से सजाया गया था उनके सैयमी भूरे बाहरी आवरणों पर उत्सव का चटक रंग चाड़ा हुआ था सड़क पर नीले रंग के नए खपरेल लगा दिये गए थे इस धूमधाम की दावत में नगर के सभी भूजना लैयों में प्रशासन की और से सहायता प्रात निशलक भूजन की ववस्ता की गई थी सामराज्य के पैसे सभी मकानों को इस प्रकार रंगा गया था जैसे एक दिन पहले ही नगर के स्थापना हुई हो बड़ी शीगरता से सरस्वती नदी के दूर वाले छोर से एक बड़ी नहर खोदी गई थी जहां से नदी की एक धारा को मोड़ दिया गया था जैसे ही पानी उस नहर में प्रवेश कर रहा था तो वहां पर विशालकाय च्छनी लगाई गई थी जिसमें लाल रंग मिला हुआ था और जहां से उस नहर का पानी वापस नदी में मिल रहा था तो वहां पर भी एक च्छनी लगाई गई थी ताकि स्वच्छ पानी नदी में पुना वापस प्रवेश कर सके उस नहर को एक विशालकाय स्वास्तिक का आकार दिया गया था जो एक प्राचीन प्रतीक चिन्ह था जिसका शाद्धी कर्थ होता था जो शुब से संबंधित हो एक सुखत भागे उन तीन वेदिकाओं से कोई भी मेलुहावासी पवित्र सरस्वती के प्रवास निर्मित सुर्वंशी राजशाही लाल रंग से सज्जित उस विशालकाय आदरपूर्ण स्वास्तिक को सम्मान पूर्वक देख सकता था तीन वेदिकाओं के लिए सुरक्षा के दृष्टिकोर्ण से कलदार पुलो पर बनाये गए कुछ कटीले खंबो को हटा दिया गया था राज़दानी में आने वाले सभी अधितियों के स्वागत करने के लिए उनके स्थान पर वहां अत्यधिक विशाल रंगोल्या बनाई गई थी जो मीलो दूर से दिखाई दे रही थी कनकला सभी कटीले खंबो को हटाना चाहती थी किंतु परवतेश्वर ने सुरक्षा कारणों से ऐसा नहीं करने दिया था समस्त सामराज जिसे कुलीन परिवारों को इस उत्सवों में प्रतिभाग करने के लिए आमंत्रित किया गया था इस अती महत्पूर्ण अवसर पर राजिपाल से लेकर विग्यानिक तक सेनेपतियों से लेकर कलाकारों तक और यहां तक कि सन्यासियों के भी सभी उच्छ पदस्थ लोगों ने देवगिरी आंगमन किया था मेसुपटामिया और मिश्र जैसे प्रमुब देशों की राजदूतों को मेलूहा की राजधानी में आने का आफवादिक असर प्रदान किया गया था राजदूतों को जो ये विशेश सम्मान दिया गया था उसे जूलेश्वर ने बड़ी चतुरता से भविश्य में होने वाले अत्रिक्त व्यापार के लिए भुना लिया था ब्रहस्पती मंदार परवत से बड़ी ठाट बाट से अपने संगी साथियों के साथ आया हुआ था मंदार परवतवर मातर धाचा नुमा अरिश्णे मी सैनिको के दल को उसकी सुरक्षा के लिए छोड़ा गया था ये तिहास में पहली बार हुआ था जब मंदार परवतवर साथ दिनों तो कोई शोध कारिक्रम नहीं होने वाला था पहले दो दिन पूजाएं इंद्र देव अगनी देव हितु आयोजित की गई ये भारत वर्ष के लोगों के लिए प्रमुख भगवान थे और किसी भी आयोजन से पूर्व उनके आशिरवात प्राप्त किये जाते थे और ऐसा आयोजन जो सहस्तराप्दी का विवा हो तो ऐसे महात्रपूर्ण छड़ों में उनकी स्विक्रती आवश्यक थी हाला कि वो विशेष्ट पूजा उनके युद्धा बन जाने के कारण आयोजित की गई थी दक्ष ने एक सुवक्ता की भाती इसके कारणों के विवरन दिये मेलुहा वासी निलकंठ एवम राजकुमारी के विवा का किवल उत्सव ही नहीं मना रहे थे बलकि वे उन तुछ तरासद कारियों की कौंज में पराजाय का भी उत्सव मना रहे थे उसके अनसार कौंज की गौंज स्वधी पासियों के हरदयों में गहराई से गुझाय मान होगी सुर्वन्षियों का प्रतिशोद प्रारम हो चुका था उस पूजा के बाद शिव एवम सती के विवा का आपचारिक अनुष्ठान हुआ यद्देपी अभी अनुष्ठान एवम समारोह चल ही रहते लेकिन शिव ने अपनी जान चुड़ाई और सती को साथ लेकर वहां से निकल आया था पवित्र जील की सोगंद शिव ने अपने निजी कमरे के द्वार को बंद करते हुए आश्यरे में कहा ये तो अभी पहला दिन है क्या प्रते एक दिन इतना ही लंबा होने वाला है ऐसा नहीं प्रतीत होता है कि इससे आपको कोई अंतर पढ़ने वाला है आपकी जब इच्छा हुई आप महां से निकल आए सती ने छिरखानी करते हुए कहा मुझे उन समारोहों से कुछ भी लेने देना नहीं है अपनी रस्म वाली पकड़ी को निकाल कर एक और फेकते हुए शिव ने गुरा कर कहा बारी सासे लेते हुए उसकी और बढ़ते हुए उसने सती को उगुरता से घुरा हाँ निसंदे एक नाटकी मुद्रा के सास सती ने उपहास किया नीलकंट को ये निर्णे लेने का अधिकार है कि क्या सही है और क्या सही नहीं है नीलकंट जो चाहते हैं वो कर सकते हैं हाँ वो कर सकता है सती ने शरारत भरी ठिठोली की और भाग कर बिस्तर की दूसरी ओर चली गई अपने अंगवस्तरम फेकते वे शिव उसे पकड़ने के लिए तेजी से उसकी ओर लपटा हाँ वो कर सकता है याद रखना मैंने तुम्हें क्या कहने के लिए कहा था नंदी ने फुसफुसा कर वीरभद्र को कहा चिंता मत करो प्रभू अवश्य अनुमति देंगे क्या सती द्वारा उठाये जाने वाले नेंद से बोजिल आंखो वाले शिव ने पूछा उठे शिव सती ने कोमलता से धीमे स्वर में कहा उसकी लटे शिव के चेहरे पर गिरी हुई थी जो उसके गालों से छेड़ खानी कर रही थी सावधानी से सती ने धीमे से कहा क्योंकि शिव ने ललक के साथ सती को देखा नंदी, कृतिका और वीरभत्र बाहर प्रतिक्षा कर रहे हैं यह कुछ महतुपूर बात करना चाहते हैं शिव गुर्राया और द्वार के पास चल कर गया उसने तीखी दृष्टे से उन तीनों को देखा और पूछा क्या है नंदी, क्या कोई ऐसी सुन्दर वस्तु तुमारे जीवन में नहीं है जिसे तुम मुझे परिशान करने के बज़ाए इस समय परिशान कर सको आपके जैसा कोई नहीं है प्रभू नंदी ने बहुत नीचे जुकते हुए शालीन नमस्ते के साथ कहा नंदी, अब तुम ये मूर्खता बंद कर दो, वरना जीवन भर कुवारे ही रह जाओगे शिव ने शरारत की, सबी लोग ठाहा का मार कर हास पड़े लेकिन प्रतिका अपने काम के बारे में चिंतित रही वैसे तुम लोग क्या बात करना चाहते हो? शिव ने पूछा, नंदी ने वीरभद्र को जोर से कुनी मारी शिव वीरभद्र के और मुड़ा उसने प्रशन सूचक दृष्टी से देखा भद्र, भद्र, कबसे तुम्हें मुझे बात करने के लिए इतने लोगों की साहता क्या शक्ता पढ़ने लगी? शिव ने पूछा, शिव वीरभद्र घवराहाट में भुर्मुनाया हाँ, ऐसा है, ये ऐसा क्या है? असल में देखिए, मैं देख रहा हूं भद्र शिव, शिव वो पहले से ही घवराया हुआ है, उसे और मत सताहिए सती ने कहा, उसके बाद विरभद्र के और मुणकरश ने कहना जारी रखा विरभद्र, निडर हो कर कहो, तुमने कुछ कलत नहीं किया है शिव, विरभद्र भीरुता से फुस-फुसाया, उसके गाल चुकंदर की तरह लाल थे मुझे अनुमती चाहिए, अनुमती दी जाती है शिव को अब तक हसी आ चुके थे, तुम्हें जिसके लिए भी चाहिए असल में मैं सोच रहा हूँ कि विवाह कर लो, आती उत्तम विचार है शिव ने कहा, बस तुम्हें अब ये करना है कि किसी एक अंधी इस्त्री को तुमसे विवाह करने के लिए मनाना है असल में मैंने पहले से ही एक इस्त्री ढोंडी है विर्भदर ने हिम्मत जुटा कर कहा, इससे पहले कि उसकी हिम्मत पस्त हो जाए और वो अंधी नहीं है अंधी नहीं है शिव की बहुएं शरारत पूर तरीके से गुलाई में उठी जैसे उसे विश्वास ही ना हुआ हो तब तो वो आवशी एक मूर किस्त्री है जो अपने अगले साथ जन्मों के लिए एक ऐसे विक्ति के साथ बंधना चाहती जो किसी वीरभद्र ने टक्टकी लगा कर शर्मिंदिगी पश्चाताप एवं ना समझ पाने वाले भाव से एक बड़े ही विजित्र ढंग से शिव को देखा मैंने तुम्हें पहले भी काता भद्र शिव ने कहा हमारे कबीले में बहुत सारी रस्में हैं जिन्हें मैं पसंद नही करता हूं उनमें से जो पहली है वो यह है कि कबीले के मुख्या को अपने कबीले वालों के लिए दुल्हन अनमोदित करनी होती हैं तुम्हें याद नहीं है हम बच्पन में इस मुर्खता भरी परंपरा का कितना मजा कुड़ाय करते थे वीरभद्र ने शिव को एक बर भाव विभोर होकर उसे देखा और नंदी ने फिर उसे कोहनी वारी कृतिका ने वीरभद्र को देखा उसने एक बहुत ही गहरी सांस छोड़ी जैसे बौड़ी कठिनाई से निकल आई हो वो सती की और मुड़ी उसने मन ही मन कहा धन्यवाद शिव कृतिका की और चलकर गया और उसने गर्म जोशी से उसे आलिंगन बद कर लिया चकित कृतिका एक छण के लिए पीछे हटी फिर निलकंठी की गर्म जोशी ने उसके सूर्य बंशी आरक्षन पर विजय प्राप्त कर ली उसने शिव को कसकर पकर लिया कबीले में स्वागत है शिव ने फुसफुसा क स्वागतर कहा हम लोग काफी पाओल किस्म के लोगग हैं लेकिन दिल से हम अच्छे लोगए लेकिन आपको कैजसे पता लगा वीरभद्र बोला मैंने आप से पहले कभी नहीं बताय कि मैं से प्यार करता हूं मैं अंधा नहीं हूं भद्र शीव मुस्कुराया धन्यवाद क इच्छे हटा और बोला मुझे हमेशा से भद्र की चिंता थी वो एक अच्छा भरोसे मंद वेक्ती है लेकिन इस्त्रियों की विशे में थोड़ा सरल मनका है मैं चिंतित था कि उसका वैवाहिक जीवन पता नहीं किस प्रकार का होगा लेकिन अब चिंता करने की कोई आवशक हैं मैं स्वयम को महादेव नहीं कहलवाना चाहता कृतिका तुम जानती हो कि मैं मेलुहा से उतना ही प्रेम करता हूं जितना सती से मैं वो सब कुछ करूंगा जो मुझसे संभा हो सकेगा भद्र की और मुड़कर शिवने आग गया दे अब उल्लू के पठ्ठे इधर आ वी शिवने बनावटी गुसे में कहा जब हम अगला चिलम एक साथ पेंगे तब तुम्हें उत्तर देना होगा कि कैसे तुमने एक इस्तरी से प्यार करने का दुसाहर इतने समय तक किया और अपने सबसे अच्छे मित्र से बताया तक नहीं सभी लोग ठहा का मारकर हास पड़े क्या एक अच्छे गांजे की खेप इसकी भरपाई कर लेगी फीरभदर ने मुस्कुरा कर कहा हाँ ठीक है मैं सोचूंगा क्या वे ठकी हुई सी नहीं लगती है आईरवती ने चिंतित रुप से सती की और देखते हुए कहा सती अभी अभी एक पूजा की वेदिका से उठी थी क्योंकि उसे एवम उसकी माता जी को इस विशेश अनुष्ठान से मुक्ति दे दे गई थी ये मातर वर्यम स्वसुर के लिए था पंडित पूजा के तयाजी कर रहे थे जो कुछ ही छड़ों में प्रारम होने वाली थी बात सही है देखा नहीं आपने आज लगबग 6 देखा नहीं आपने आज लगबग 6 दिनों से लगबातार समारों एवम पूजा हो रहे हैं कनकला ने कहा यद्देपी रस्म है जिसे एक राजशाही विवाहा के लिए संपन करना ही पड़ता है फिर भी मैं समझती हूं कि इसमें ठकान तो होती ही होगी अरे नहीं अरे नह कहूंगा कि इसका 6 दिन की पूजें कोई सम्बंध है व्रहस पती ने कहा नहीं कनकला ने पूजा नहीं नहीं, ब्रहस्पती ने शरार्ती धंग से उपतर दिया, मेरी विचार से इसका गहरा सम्मन्द पांच रातों से है, क्या? आहिर्वती ने चिला कर कहा, जब उसे ब्रहस्पती की शब्दों का अर्थ प्रकट हुआ, तो उसके बात उसके मुख पर एक गहरी लालिमा दौर लेकिन जब उसने पैठे हुए ब्रामडों की वरिष्टता देखी, तो अपनी खिजलाहट को पी गया और अपनी तयारी में जुड़ गया, हाला कि प्रवतेश्वर को ऐसा कोई अनुताप नहीं था, मुझे विश्वास नहीं हो रहा है कि इस तरह की बाचीत मुझे सहन कर पड़ रही है, वो उठकर उस जमाव के सबसे पीछे चला गया, इसने कनखला और आयरुवती को भी हसने पर विवश्ट कर दिया, उसी समय एक वरिष्ट पंडित ने मुड़कर संकेत दिया कि अनुष्ठान होने वाला था, जिसके कारण वे तुरंत ही चुप हो गया, पं कर रहे थे, और मात्र सती के बारे में ही, किसी भी एक निस्पक्ष पर वेक्षक को यह निर्णाय लेना बहुत कठिन था, कि आखिर उन लोनों में से कौन राजकुमारी को अधिक प्रेम करता था, पंडित निश्लोकों के पाठ के मध्य में थोड़ा समय लिया, तो ये शि जाती चिन्ध वाले बाजूबंद पर पड़ी, उस पर वने पशु को देकर शिव भौचक का रह गया, लेकिन उसकी सहज बुद्धी ने उसे कुछ भी कहने से रोग दिया, इस मध्य दक्ष ने भी मुड़कर शिव के इस अवलोकन को देख लिया था, ये मेरी पसंद नह नहीं थे, मेरे पिता जी ने मेरे लिए चैन किया था, दक्ष ने एक इस नहीं मुसकान के साथ कहा, जब वो अपने हाथों से घी साफ कर रहा था, उसके सवर में तनिक भी उलज़ा नहीं था, ये कोई बहुत ही समीपता से देखता है, तो वो उसकी आँखों में तनिक ये हाथ में पहना जाता है ताकि सभी लोग देख सकें और मुझे वर्गी करत कर सकें, लेकिन आप अपने चैनित जाती वर्ग से कहीं अधिक स्रेष्ट हैं, शिम ने नम्रता से कहा, आप उसे बहुत अधिक महान हैं जो ये बाजू बंद प्रतिरूपण कर रहा है, हाँ, दक्ष मुस्कुराया, मैंने सचमुच ही उन वर्द को दिखा दिया है, है ना, निलकंठ ने उनके शासनकाल में प्रकट होना नहीं चुना, वे मेरे शासनकाल में आये, तरासदकारी उनके शासनकाल में पराजित नहीं हुए, वे मेरे शासनकाल में पराजित हुए, और च चिन्ह एक साथगी पूर्ण बकरी को प्रतिबिंबित कर रहा था जो छत्रियों में सबसे नीची श्रणी का चैनित वर्ग था असल में कुछ लोग इस बकरी के चैनित जाती वर्गों को इतना निक्रिष्ट मानते थे कि उसे धारान करने वाले को पूर्ण छत्रिय भी नहीं मानते थे पंडित के मौखिक संकेत को सुनकर शिव पुनह पवित्र अगनी की और मुड़ गया कल्ची से और घी लेकर उसने अगनी में डालते हुए उच्चारण किया स्वाहा संदे के समय अपने नीजी कमरे में एका समराट ब्रह्मनायक और तुम्हारे पिताजी के मंद किस प्रकार के संबंद थे शिव ने पूछा सती ने शिव के लहराते हुए केश्यों से खेलना बंद कर दिया उसने गहरी सास ली और बहुती धीमे स्वर में कहा कभी कबार वो तनावपून होता था इन दोनों के चरि पराहट के साथ घोटना की प्रमुफ घ्यानिक ब्रहसपती जीं आये हैं और वे आपसे मिलना चाहते हैं वे हट कर रहे हैं कि उन्हें आज ही रातरी में ह 결वाश करना भूछत पसंद हैं मित्र ब्रहसपती ने कहा इतनी रात में आपको कश्ट देने के लिए छमा प्रार्थी हो आपको मुझसे छमा मांगने की कोई आवशकता नहीं है मित्र शिव ने उत्तर दिया नमस्ते ब्रहस्पती जी सदी ने प्रमुक वैज्ञानी के चरण सपर्ष करने के लिए जुक कर कहा अखंड सौभा ब्रहस्पती ने सदी को पारंपरिक ढंगे से आशिरवात देते हुए कहा जिसका आर्थ होता है कि उसके पती हमेशा जीवित रहे और उसके पास रहे अच्छा तो शिव ने ब्रहस्पती से पूछा ऐसी कौन सी महत्पूर बात है जिसने इतनी रात गए आपको अपने बि लाते हुए का हम सूर्वशी अनुष्ठानों को बहुत पसंद करते हैं कि दू हर हालत पे मैं आपसे विक्तिकर दूप मिलकर बाते करना चाहता था क्योंकि कल पराता है मुझे मंदार परवत के लिए प्रस्थान करना है क्या आप इंच्छे दिनों तक जीवित रह गए औ महिनों से तैयारिया चल रही है मैं सोपटामिया से प्राप्त पदार तैयार कर लिया गया है हम सोमरस की स्थिर्टा का परिक्षन कम जल के साथ करना चाहते हैं मुझे जाना होगा ताकि मैं सुनिश्चित कर सकूं कि प्रियोक समय से प्रारंब हो सके मेरे अन्यवेग्यानि यहीं रहेंगे जो आपके साथ होंगे ठीक है शिव ने वेंगपूर्ण वारी में कहा मुझे इस जगत में हर वस्तु के लिए उनके हमेशा दिये जाने वाले सिध्धानतों से बहुत प्यार है ब्राजपती हसा और बोला मुझे सचमुच ही जाना पड़ेगा शिव किन्त जिसे वो अपना ब्राजपता समझने लगा वो आगे बढ़ा और उसने शिव को कसकर बाहों में भर लिया शिव को थोड़ा आश्चर भी हुआ क्योंकि ये वो था जो ब्रहसपती को आलिंगन बद किया करता था और ब्रहसपती मातर उसका प्रतियोत्तिर दिया करते थे व मैं आपको वहां कभी नहीं ले जाओंगा मित्र शिव ने हलकी मुसकान के साथ उत्तर दिया वो सोच रहा था कि वो सयम भी कभी वहां की यातरा का उच्छुक नहीं था जो असुरों का निवास था बात आलो ब्रहसपती ने शिव की और गर्म जोशी से देखा और मुसकरा हुआ है तहन्यवाद ब्रहसपती जी अध्याए 20 मंदार पर आक्रमन आप कैसे हमित्र ही क्या हो रहा है मैं यहां क्या कर रहा हूं बहुत चक्के हुए शिव ने पूछा उसने स्वयम को मेरू के ब्रह्मा मंदिर में बैठा हुआ पाया उसके सामने वो पंडित बैठा हु गया था जैसे ही आपको नीद आई पंडित ने उत्तर दिया ये एक सपना है मैं अवशी शापित होंगा लानत है आप इतनी अभधर बाते क्यों करते हैं पंडित ने तेवरी चड़ाई मैं तभी अभधर बोलता हूँ जब परिस्थितियां वैसी होती है शिव ने बनाव बुद्ध चरित्र को दर्शाता है ये दर्शाता है कि आप में अपने मन की बात कहने की शक्ती में निश्था है पंडित ने सिरह लाते हुए ठाका लगाया चाहे जो भी हो शिव ने कहना जारी रखा चुकि आप यहां है आप यह क्यों नहीं बताते कि आप लोगों को क्य पुकारा जाता है मुझे ये वचन दिया गया था जब कभी मैं अगली बार आप दोनों में से किसी से भी मिलूंगा तो मुझे बताया जाएगा किंतो आप हम में से किसी एक से नहीं मिले हैं ये एक सपना है मैं आपको किवल वहीं बता सकता हूँ जो आप पहले से जानते ह या फिर कुछ ऐसा जो आपके संचेतन में पूर्व से ही अस्तित्व में है जिसे आपने जानने के अब तक इच्छा नहीं की है तो यह सब इसकी लिए है आप मेरी उस बात को जानने में सहायता करने बैठे हैं जो मुझे पहले से ही पता है हाँ पंडित ने कहा उसकी मुस्क प्रसंगों को अधिक सरलता से समझने में सहायक भी होती है ज्यान का प्रसंग हाँ सभी ग्यान का एक प्रसंग होता है जब तक कि आप उसके प्रसंग को नहीं जानेंगे आप संभवता उसका आश्य नहीं समझ पाएंगे और मैं उस पत्ते के रंग के बारे में बात कर वो सब कुछ जान जाओंगा जो मुझे जानना चाहिए अवश्य तो फिर पवित्र जील की सौगंद शिव ने कराह कर कहा उस पत्ते के बारे में ही बाते करते हैं बिल्कुल ठीक है पंडित हसा बताइए उस पत्ते का रंग क्या है रंग उसका रंग हरा है क्या है क्या नहीं है आप क्यों सोचते हैं कि वो आपको हरा प्रतीत होता है क्योंकि वो हरा है शिव को हंसी आ गई नहीं मैं वो पूछने का प्रयास नहीं कर रहा था ब्रहस्पति के वैग्यानिकों से आपकी इस बारे में बातचीत हुई थी कि आँखे कैसे देखती हैं कि आपसे नहीं हुई थी और वह हां हुई थी शिव ने अपने लिलाट पर हल्की थपकी देते हुए कहा उस वस्तु पर प्रकाश की किरने ग की थी श्वेत किरने कुछ नहीं बलकि सात रंगों का संगम है इसी कारार से इंद्र धुनुष सात रंगों का बना होता है क्योंकि वो तब बनता है जब वर्शा की बूंदे सूर की किरनों को छित्रा देती हैं बिल्कुल सही आप इन दो सिध्धानतों को एक साथ ध्यान म ऐसा होता है कि वो बैगनी नीले आसमानी पीले नरंगे और लाल रंगों को सोक लेता है वो हरे रंगों को नहीं सोकता है उसके बाद वो मिरी आँखों में परावर्तित होता है इसलिए मैं पत्ते को हरा देखता हूं यह थार्थता पंडित का मुख दमग उठा तो उस पत किंसे तर्क की प्रस्थूती को देखकर 3 जिस प्रसंग या दृष्टरी कोड से आप देख रहे हैं वह उस प्रकार के विचार का गठन करता है जिस विशेश संच को आप देखते हैं शिव दीरे से उस पत्ते की और मुडा, उसका तेजस्वी हरारंग सुहावनी सूरी की किरुणाओं से चमक रहा था क्या आपकी आखे एक अन्य सचाई को देखने में सक्षम है? पंडित ने पूछा शिव निरंदर पत्ते को घूर रहा था किस ऐसा उसने अपना स्वरूप रुपांतरित करना प्रारंब कर दिया ऐसा प्रतीत हो रहा था कि पत्ते का रंग गहरे हरे रंग से विलीन होता हुआ हलके हरे रंग में और लगातार हलके रंग में पिखलता जा रहा था धीरे धीरे उसने स्वयम को भूरे रंग के एक भेद में रुपांतरित कर लिया बहुत चक्के हुए शिव ने उसे उसी प्रकार देखना जारी रखा था तो वो भूरा रंग भी पिखलने लगा और तब तक रंगहीन होता गया जब तक कि वो पारदर्शी नहीं हो गया अब उसका मातर धाचे का आकार ही किसी तरह से दिख पा रहा था ऐसा प्रतीत हो रहा था कि श्वेत एवं काले दो रंगों की अनिक वक्र रेखाएं उस पत्ते के धाचे से अंदर बहार हो रही थी लगबग ऐसा प्रतीत हो रहा था कि वो पत्ता और कुछ नहीं मातर एक वाहक था जिससे काली एवं श्वेत वक्र रेखाएं अपनी सनातन यात्रा के मार्ग में एक अस्थाई पड़ाव के रूप में प्रियुक्त कर रही थी शिव को ये एहसास होने में थोड़ा समय लगा कि उस पत्ते के आसपास के पत्ते भी धाचों में रुपांतरित हो गए थे जिव ही शिव ने ध्यान देकर देखा तो समस्त वरक्ष एक धाचे में रुपांतरित हो चुका था और काली एवं श्वेत वक्र रेखाएं उसमें से तैरत हुए अंदर एवं बाहर अत्यदिक सरलता एवं सुगमता से आ जा रही थी उसने इस विराट द्रफशी को पूरी तरह से अपने अंदर समाहित करने की दृष्टी से अपना सिर मोड़ा पेड़ पर बैठी गिलहरी से लेकर मंदिर के खंभो तक सभी पदार्त अपने स्वेम के धाचे में रुपांतरित हो चुके थे वो काली एवं शुएत वक्र रेखाएं उनमें से होकर अंदर बाहर कर रही थी इसकी व्याख्या पूछने की इच्छा से वो पंडित की और मुड़ा तो भोचका रहे गया क्योंकि वो पंडित भी अपने पूर्व स्वरूप के धाचे में रुपांतरित हो चुका था शुएत रंग की वक्र रेखाएं अत्यधी प्रबलता से बाहर की और निकल रही थी विचितर बात ही थी कि उसमें काली रेखाएं नहीं थी अरे ये क्या? शिव के शब्द मुह में ही रहे गये क्योंकि पंडित का धाचा उसकी और संकेत कर रहा था आप स्वयम को देखे करमसाथी पंडित ने सुझाव दिया शिव ने स्वयम को देखा मैं अवश्य शापित होंगा उसका अपना शरीर भी पूर्णता पारदर्शी होकर धाचे में रूपांतरित हो चुका था काली वक्र रेखाओं की प्रचंड धारा अत्यधिक तीवरगती से उसमें समाहित हो रही थी उसने उन रेखाओं को बहुत ध्यान से देखा तो उसने देखा कि वी रेखाओं नहीं थी असल में वे बहुत छोटी छोटी तरंगे थी जो अत्यधिक काले रंग की थी वे तरंगे इतनी छोटी छोटी थी कि thoड़ी सी दूरी से भी रेखाओं की भाती प्रतीत हो रही थी शिव के धाचे वाले शरीर के निकट शुएत तरंगों की कोई जहलक भी नहीं थी ये क्या हो रहा है शुएत तरंगे धनात्बक उरझाए है और काली रिणात्मक पंडित के धाचे ने कहा ये दोनों ही महतुपूर्ण है और उनमें संतुलन आवश्यक है यदि वे इस संतुलन से निकल आएं तो प्रलय हो जाएगा शिव ने हैरानी से पंडित के और देखा तो फिर कोई धनात्मा कूर्जा मेरे आसपास क्यों नहीं है और आपके आसपास रिडात्मा कूर्जा क्योंकि हम एक दूसरे को संतुलित करते हैं विश्नु की भूमिका धनात्मा कूर्जा को संचारित करना है पंडित ने कहा श्वेत रेखाएं जो धारा प्रवाह धंग से निकल रही है उसके बोलते समय थोड़ी लहरा रही थी और महादेव की भूमिका रिडात्मक्ता को सोख लेने की है अनुसंधान कीजे रिडात्मकूर्जा के लिए अनुसंधान कीजे और आप महादेव के प्रारब्द को संप करते हैं क्योंकि आप अपना कर्म करते हैं और मात्र उसके बाद ही जब आप इस पर विश्वास करते हैं कि आप महादेव हैं अन्य क्या सोचते हैं इससे कोई अंतर नहीं पड़ता असल में यह आपके विश्वास के संबंद में आप विश्वास करेंगे कि आप महादेव तो आप महादेव बन जाएंगे शिव की भ्रकुटी तन गई विश्वास कीजिए पंडित ने पुना कहा धणाम उस वातावरण में एक धमाकी की प्रतिधोनी गुंजाय मान हुई शिव ने छितिच की और अपनी आखें मोड़ी यह विस्फोट जैसा प्रतित होता है पंड पंडित के उस धाचे को देखा वो निश्चे नहीं कर पा रहा था कि स्वर कहां से आ रहा था आपको संभवता जाना चाहिए पंडित के उस अध्रश्य स्वर ने कहा शिव नींद से बोजिल आखो वाले शिव ने देखा कि सती चिंतित होकर उसे घूर रही थी उस पर देवी अस्तर क्या है पूरी तरह से भौचक की हुई सती ने उतेजना से कहा देवी आयू कि तो भगवान रुद्र ने सभी देवी अस्तरों को नश्ट कर दिया था अब वो किसी के पास नहीं है शिव पूरी तरह से चौकन्न हो चुका था उसकी युद्धि के सहज बुद् हो चुकी थी तो उसने द्वार को धक्का मार कर खोलने दिया तमन और उसके आठ पहरेदार तलवार निकाल कर किसी भी आक्रमर से अपने निलकंट की सुरक्षा हेतु तयार थे प्रभू आप अंदर ही प्रतिक्षा करें तमन ने कहा हम आक्रमर कारियों को यहीं रोक उने कदमों की आहट सुनाई दी जो गलियारे से उनकी और तीवर गती से आ रही थी शिव ने अपनी तलवार निकाल ली उसने अपने कानों पर दबाव डालकर संकट का आंकलन किया चार पैरों की आहट राजशाही गलियारे के आकरमर में मातर दो वेक थी इसका कोई उसे चलने नहीं दे रहा था तलवारे नीची कर लो सैनिको अचानक शिव ने कहा वे मित्र हैं नंदी और वीरभदर अपने तलवारे लिये हुए एक कोने से तेजी से दोड़ते हुए चले आ रहे थे क्या ठीक है प्रभू नंदी ने प्रशनसा पॉर्ण धंग से बिना ह आपते हुए पूछा हाँ हम सभी सुरक्षित हैं क्या तुम लोगों ने किसी आक्रमण का सामना किया नहीं वीरभदर ने आंखें तरेर कर उत्तर दिया यह आखिर हो क्या रहा है मैं नहीं जानता शिव ने कहा लेकिन हम आवश्य पता करेंगे कृतिका कहा है सती ने सभी लोग दो की कतार में हो जाए अपनी ढाले उपर उठा कर स्वयम को आण में रखो सती मेरे बगल में नंदी मध में तपन वीरभदर सबसे पीछे और कोई रोशनी मत करो हम राश्ता जानते हैं हमारे शत्रों नहीं वो पल्टन अत्यदी गती इवं गोपनियाता से इस चीख नहीं कोई आतंक नहीं कोई भैभीत होते हुए पैरो की आहट नहीं इस पात की कोई टकरहाट नहीं कुछ नहीं या तो तरासदकारियों ने अभी तक अपना आकरमार प्रारंब नहीं किया था या फिर शिव को देरी हो गई थी और आकरमार समाप्त हो चुका था देखा कि उसके पहरेदार तनाओ के मुद्रा में युद्ध के लिए खड़े हुए थे समराट कहा है शिव ने पूचा वे भीतर हैं कट वे भीतर हैं प्रभू राजशाही पहरे के अधिपती ने निलकंट के आकार को पहचान कर कहा हम लोग प्रथम विस्पोर्ट के बात से कि उनके आकरमन की प्रितिक्षा कर रहे हैं मुझे नहीं पता आधिपती शिव ने उत्तर दिया यहीं स्थिर बने रहिए और द्वार को बाधित रखिये तमंद तुम अपने आदमियों के साथ इनकी सहायता करो और चकनने रहो शिव ने समराट के कमने का द्वार खोला मह जहाव है कि आप और सती तब तक यहीं रहें जब तक यह नहीं पता लग जाता कि क्या हो रहा है संभावता याप के लिए अच्छा रहेगा कि आप यहीं रहें हम आपके उपर किसी भी प्रकार के आने वाली हानी का जोखिम नहीं उठा सकते हैं मैं बाहर जाकर प्रवतेश्वर की सहायता करता हूं यदि त्रासद कारियों का आक्रमण चल रहा है तो हमें पूरी शक्ति की आवशक्ता होगी आपको जाने की आवशक्ता नहीं है प्रभू यह देवगिरी है हमारे सेनिक उन सब को मार गिराएंगे जिन्होंने राजधानी पर आक्रमण करने की मुर्कता की है इसे पूर्व की शिव प्रतिक्रिया दे पाता दौर पर एक तीवर आगरही खट-खटा हट हुई महराज प्रवेश करने की अनुमती चाहता हूं परवतेश्वर दक्ष ने सोचा ऐसे समय में भी नयाचार का पालन कर रहा है आज आईए गडगड़ भरे स्वर में दक्ष ने कहा जियो ही परवतेश्वर ने प्रवेश किया दक्ष ने विश्फोट के तरीके से कहा इंद्रदेव के नाम पर ये बताओ सेना नाय कि ये कैसे हो सकता है देवगिरी पर आकरमण वे कैसे ऐसा दुस्ता हस कर सकते हैं महराज शिव ने महराज को समराट के साथ उसका धैर भी तूटने की कगार पर था मेरे प्रहरियों ने मंदार परवत की ओर से अत्यधिक धूएं की गुबार रुटते देखे हैं मेरा मानना है कि उस पर आकरमण हुआ है मैंने पहले ही मेरे सैनिक दस्ते एवं उपस्थित अरेश्टनेमियों को तैय उसके अत्यधिक भै को दर्शा रही थी वो दक्ष की ओर मुडा महराज दक्ष हक्का बक्का होकर चुप रहे गया था या फिर उसके चहरे पर अत्यधिक रोध चड़ा हुआ था परवतेश्वर उस धीमी रोश्नी में तैय नहीं कर पा रहा था प्रहरियों मशाल जलाओ देवगिरी पर कोई आख्रमा नहीं हुआ है परवतेश्वर ने आगया दी। जिवी मशाल ने अपनी चमक फैलाई परवतेश्वर ने पुना कहा किया आपके अनुमती है महराज दक्ष ने सहमती में सिरह लाया परवतेश्वर ने सतमे में लग रहे है hoş जिप को देखकर मैं उन्हें ढून निकालूंगा शिव परवतेश्वर ने शांद पना दी मुझे पूरा विश्वास से कि बेजीवित है मैं उन्हें ढून निकालूंगा मैं आपके साथ आ रहा हूँ शिव ने कहा और मैं भी सती ने कहा क्या दक्ष ने पूछा प्रकाश उसके संतप्त शाही कक्ष से निकलने को हुए तो सती ने अपने पिता के पाऊं छुने को जुकी दक्ष इतना इस्तब्द था कि वो आशिरवात देली की विस्थिती में नहीं था और सती अपने पती से बहुत पीछे रहना नहीं चाहती थी वो शीगर मुडी और उसने अपनी माता जी के पाऊंच हुए आईश्मान भव वीरिनी ने कहा सती ने इस असंगत आशिरवात पर तेयोरी चड़ाई इश्वर तुम्हें लंबी आयू प्रतान करे वो युद्ध करने जा रही थी वो विजय चाहती थी ना कि लंबी आयू लेकिन तर्क करने का समय नहीं था सती मुडी और तीवर्था से शीव के पीछे दौर पड़ी नंदी और वीरभद्र भी उसके समीपी थे पुस्तक के अध्याय पठन की यात्रा में साथ देने के लिए आप सभी का धन्यवार यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए अपने मित्रों के साथ शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अलविदा अध्याय 21 युद्ध की तयारी प्रथम विस्फोट के एक गंटे के भीतर विस्फोट को की ध्वनी समाप्त हो गई थी इस घटना को अभी बहुत समय नहीं बीता था कि शिव परवतेश्वर सती नंदी और वीर भद्र 1500 अश्वा रोही सेना दल के साथ मंदार परवत के मार्ग पर निकल चुके थे ब्रहस्पति के वैग्यानिक भी उस सेना दल के साथ अश्वोपर अपने नेता के जीवन की चिंता के साथ सवार थे वे तेजी से चल रहे थे और उन्हें आशा थी कि वे उस परवत की यात्रा आठ घंटे से कम समय में तै कर लेंगे वो दितिये पहर का अंतिम समय था जब सूर्य सीधे सिर पर चमक रहा था उनका सेना दल सडक के अंतिम मोण से मुण गया था जहां वन्छेतर समाप्त हो चुका था और परवत दिखाई देने लगा था जहो ही उनकी द्रिष्टी उस परवत पर पड़ी जो सामराजे का हिरदय था तो उसे देखकर एक अतिक कुर्द पुकार उठी मंदार को निर्दयता पूरवक नश्ट कर दिया गया था परवत के मध्य में एक विशालकाई जो आला मुखी दिखाई दे रहा था वो इस प्रकार प्रतीत हो रहा था कि जैसे एक अतियंत विशालकाई असुर ने अपने वरहत हाथों से परवत के प्रमुख भाग कल्ची डाल कर बाहर के और निकाल दिया था विज्ञान का अतियतिक विशाल भवन विध्वन्स हो चुका था और उसके आवशेश नीचे के मैदान में बिखरे पड़े थे वो विशालकाई मत्हानी अब भी मन्थन कर रहा था उसकी भायानक ध्वनी उस डरावने द्रशिकों और भी विक्राल बना रहा था प्रासपती शिव ने गरजना करते हुए अपने घोड़े को एर लगा कर तेजी से परवत के मार्ग पर दोड़ा दिया था जहां आश्चर जनक रूप से वो मार्ग अब भी उसी प्रकार पका खाड़ा था प्रतिक्षा करें शिव परवतेश्वर ने पुकारा ये उनकी चाल भी हो सकती है किसी भी जोखिम से अंजान शिव ने घोड़े को उस पत पर परवत के उजड़े हुए हिरदय के मध्य सरपड दोड़ा दिया परवतेश्वर एवं सती के नेतरत्व में वो सीनादल नीलकंठ के साथ होने के लिए तेजी से दौड़ पड़ा वे उपर पहुँचे तो एक भायानाक द्रिश्य उनके सामने था उस भवन के कुछ हिस्से नीउपर तूट कर जूट कर जूल रहे थे कुछ हिस्से अभी भी दहक रहे थे उस बारम बार के विस फोटो द्वारा जगा जगा से कटे हुए आसानी से ना पहचाने योग एवं जुलसे हुए शरीर के टुकड़े हर जगा जगा बिखरे हुए थे यहां तक कि म्रतकों को भी पहचानना असंभाव था शिव लड़ खड़ा कर घोड़े से उतर गया उसके चेहरे पर आशा की किरण नहीं बची थी ऐसे प्राण घा तक आकरमन में शायद ही कोई बचा होगा ब्रहस पती कैसे इन तरास्तकारियों को देवी अस्तर प्राप्त हुए उत्तेजित परवतेश्वर ने कहा उसके अंदर प्रतिशोत की ज्वाला धदक रही थी सैनिकों को आदेश दिया गया कि शरीर के समस्त तुकडों को इखटा करें और एक प्रथक चिता जला कर उन मुनत आत्माओं की दूसरी यात्रा में सहायता करने के लिए उनकी अंतेश्टी कर दे जो मारे गए थे उनकी सूची बनाई जा रही थी उस सूची में पहला नाम था मेलूहा के प्रमुखवेग्यानिक सूरवन्शी ब्रहमर राज हंस जाती वर्ग चैनित ब्रहस्पती खा अन्य नामों में अधिकतर अरिश्टनेमियों के नाम थे जिनें मंदार की सुरक्षा का भार सौपा गया था एक धांडस वाली बात ये थी कि म्रतकों की संख्या बहुत कम थी क्योंकि अधिकतर मंदार निवासी निलकंट के विवाह के उत्सों में प्रतिभाग करने के लिए देवगीरी में उपस थिते उस सूची को कश्मीर के सन्यासियों को भीजा जा रहा था जिनके आध्यात्मिक बलो की शक्तियां सरवुत्तम मानी जाती थी यदि उन सन्यासियों को इन मिलत आत्माओं के लिए पूजा करने के लिए मनाया जाता था तो यह आशा की जा सकती थी कि इस जन्म की भायानक मिलत तो उनके अगले जन्मों को दूशित नहीं करेगी ये सोमरस भी हो सकता है सीननायक एक अन्य विश्वसनी ये लगने वाला कारान देते हुए ब्रहस्पती के सहायकों के वरहों को वैग्यानिक पाड़िनी ने कहा शिव ने पाड़िनी के शब्दों को सुनकर उपर की वर देखा ये सोमरस ने किया कैसे अविश्वास के साथ सती ने पूचा उत्पादन के समय सोमरस बहुत ही आस्थिर होता है पाड़िनी ने कहना जारी रखा उसे सरस्वती के जल के प्रचुर मात्रा में प्रियोग से स्थिर रखा जाता है हमारी पर्योजनाओं में एक प्रमुग पर्योजना ये थी कि हमें ये पता लगाना था कि क्या हम आवशकता से कम जल का प्रियोग कर उसे स्थिर रख सकते हैं हत्वा नहीं वर्तमान में प्रियोग में लाने वाले जल की मात्रा से बहुत ही कम मात्रा में शिव को याद आया कि ब्रहस्पती इस तरह की बाते कह रहा था वो जुक कर पाणनी को ध्यान से सुनने लगा ये एक स्वपने सद्रश पर योजना थी उन्हीं पाणनी को वाकि पूरा करने में कठिनाई हो गई अपनी आखें बंद कर दी ताकि वो भायानक छड निकल जाए अपने उपर नियंतरण के एक जहलक पाकर उसने कहना प्रारंब किया वो ब्रहस्पती जी की एक स्वपने सद्रश पर योजना थी वे वापस आ गये थे ताकि आज से प्रारंब होने वाले शोध की समस्त तैयारी पूरी की जा सके वे नहीं चाहते थे कि हम अंतिम दिन के उत्सव को ना देख सके अतावे अकेले ही आ गये थे पर वतेश्वर इस्तब्द रहा था आपके कहने का अर्थ है कि ये एक दुरगटना भी हो सकती है हाँ पाड़नी ने उत्तर दिया हम सबको पता था कि ये परीक्षन जोखिम भरा था संभावता इसी कारण ब्रहस्पती जी ने इसे अकेले ही प्रारंब करने का निर्ना लिया होगा इस असंभावित सूचना को सुनकर समस्त कक्षी खामोश हो गया पाड़नी अपने निजी नर्क में चला गया इन सद्मा प्रदाय घटनाओं से इस तब्द परवतेश्वरे के द्रिश्टी दूर शूनने में चली गई सतिने शिप का हाथ थामे हुए उसे घूर कर गहरी चिंता से देखा कि वे अपने मित्र की मृत्यों पर किस प्रकार महसूस कर रहे थे और संभव है कि वो मात्र एक अर्थें दुर्खटना हो प्रथम प्रहर के पहले घंटे में बहुत समय बीच चुका था ये निर्ने लिया गया कि सीना दल उस दोहस्त परवत के नीचे एक पढ़ाव स्थापित करेंगे वे दूसरे दिन वहां से तभी प्रस्थान करेंगे जब मृत आत्माओं के लिए सभी अनुष्ठान पूरे कर लिये जाएंगे दो सभारों को मंदार के समाचार के साथ देवगिरी भीजा जा चुका था परवतेशुर एवं सती एक परवत की किनारे बैटकर धीमे स्वर में बाचीत कर रहे थे परवत की तलहटी में ब्रहमण वैग्यानिकों के संस्क्रश श्लोकों के पाठ की भुनबुनाहट उपर के और प्रवाहित होकर अतिंद्रिय मनुभावों के वातावरान उत्पस्थित कर रहा था नंदी एवं वीरभद्र थोड़ी दूर पर सावधान की मुद्रा में खड़े होकर अपने सिनानायक एवं सती को देख रहे थे शिव विचारों में डूबा हुआ मंदार के आवशेशों के मद्ध घूम रहा था ब्रहस्पती के पहचान योगे किसी भाग को ना पाकर उसके हिर्दे में टीस उट रहे थी मंदार में सभी लोग ना पहचाने जाने की स्थिती तक नश्ट किये जा चुके थे वो अधीरता से अपने मित्र का कोई संकेत पाना चाहता था कुछ ऐसी वस्तु जिसे वो हमेशा अपने पास रख सके ऐसा कुछ जिससे वो लिपट सके कुछ ऐसा जो वर्षो तक उसकी पीड़ा में रहने वाली उसकी संतप्त आत्मा को सांत्वना दे सके वो घोंगे की चाल से चल रहा था उसकी आँके भूमी का सूप्ष में परिक्षन कर रही थी वे अचानक एक वस्तु पर आकर ठहर गई जिसे वो भली भाती पहचानता था वो धीरे से नीचे उसे उठाने के लिए जुका वो चमड़े का कड़ा था उसके किनारे जुल से हुए थे उसके पीछे का खोसने वाला हिस्ता जला हुआ था उस भयानक विसफोर्ट के ताप ने उसके अधिकतर स्थलों को जला कर भूरे से काला कर दिया था हाला कि उसके केंदर में कड़ाई की हुई बुनावट आश्यर जनक धंग से दाग रही थी शिव ने उसे अपनी आखों के समी पला कर देखा अस्त होते सूरी की रख्तिम किर्णों ने उस ओम के प्रतीक चिन्न में चमक भर दी थी उसोम के ओपर एवं नीचे के दो वक्र भागो के मिलन स्थल पर दो सर्पों के मुख जुड़े हुए थे तीसरा वक्र पूर की और निकल कर अंत में सर्प के मुख से समाप्त हो रहा था और उसके दूई शाखित जिहुआ डराने जैसी बाहर निकले हुई थी ये वही था उसने ब्रहसपती की हत्या की शिव ने तेजी से इधर उधर दृष्टी घुमाई अब वो करम वीच्छन कर रहा था उसका उदेशी था कि वो उसकड़े के मालिक को अथवा उसके शरीर के किसी अंग को खोज ले लेकिन वहां ऐसा कुछ भी नहीं था उसके आने वाले साथ जन्मों तक उसका चिन रहेगा वो नागा और उसकी समस्त सेना को पूंटह विनष्ट कर देगा चोटे चोटे टुकडों में काट कर शिव शिव निरंतर आने वाली इस पुकार ने उसे खीच कर वर्तमान के सच में लाकर खड़ा कर दिया सती उसके सामने प्रेम से उसके हाथ सपर्ष करती हुई खड़ी थी पर वतेशर उसके सामने परिशान सा खड़ा था नंदी और वीरभधर उसकी दूसरी और खड़े थे इसे छोड़ दिजे शिव सती ने कोमल्ता से दोहाए ये आपके हाथों को जुल सा रहा है शिफ ने अपनी हतेली खोल दी, नंदी ने ततकाल जुकर उनके हाथ से कड़े को ले लिया और तच्छन ही उसने गहरी पीडा में चिला कर उस कड़े को नीचे गिरा दिया क्योंकि उसने उसके हाथ को जला दिया था प्रभू ने इसे कैसे इतनी देर से पकड़ा हुआ था शिफ ततकाल ही जुका और उसने कंगन उठा लिया इस बार साफधानी से उसकी उंगलियां कम जुनसे हुए उस हिस्से को पकड़े हुए थी जिस हिस्से में ओम का प्रतीक चिन्न बना हुआ था वो परवतेश्वर के और मुड़ा और उसने कहा ये दुरघटना नहीं थी क्या चौकते वे परवतेश्वर ने पूछा क्या आपको पूरा विश्वास है सती ने पूछा शिव ने सती के और देखा और उस कड़े को उठा दिया सर्पोवाला उम इस पश्ट दिखाई दे रहा था सती ने गहरी सांस छोड़ी परवतेश्वर नंदी और वीरभद्र ततकाल ही उस कड़े को देखने के लिए समीब चले गए नागा नंदी फसफसाया वो कमीना जिसने मेरू में सती पराकर मण किया था शिव ने गुर्राकर का वही नागा जिसने मंदार परवत से वापस जाते समय हम लोगों पर हमला किया था ये वही कमीना है उससे इसकी कीमत चुकानी पढ़ेगी शिव वीरभद्र ने कहा परवतेश्वर के और मुड़कर शिव ने कहा परवतेश्वर के और मुड़कर शिव ने कहा परवतेश्वर ने सहमती में सिर्ह लाया मिलूह का युद्ध परिशत शान्ती से बैठा हुआ था वे बंदार में शहीद होने वालों के सम्मान में पांच मिनट का मौन धाराण कर रहे थे परवतेश्वर और उसके 25 सेनपती समराड दक्ष की दाहिनी और बैठे हुए थे दक्ष के बाई और निलकंठ का नखला के नेतरत में प्रशासनिक ब्राहमार एवं 15 प्रांतों के राजिपाल बैठे हुए थे परिशक का निर्ने दिया जा चुका है प्रश्णी ये है कि हम कब आकरमण करें दक्ष ने कारेवाही प्रारंब करते हुए कहा अधिक से अधिक हमें एक महीने का समय लगेगा जब हम युद्ध के लिए प्रयान करेंगे महाराज परवतेश्वर ने कहा आप तो जानते ही है कि मेलुहा एवं स्वधीप के मध कोई सडक मार्ग नहीं है हमारी सेना को सगन एवं अभेद्धी रिंगलों से होकर गुजरना होगा इस प्रकार यदि हम एक महीने में भी प्रयान करते हैं तो अस्वधीप में हम तीन महीने से पहले नहीं पहुच सकते इसलिए समय ही इसका सार है तो फिर तैयारी प्रारम्ब कर दी जाए महराज कनखला ने छट्रियों के युद्ध की पुकार में ब्रामणों के तरके के स्वर को जोड़ते हुए कहा क्या मैं दूसरा उपाई सुझा सकती हूँ दूसरा उपाई चकित दक्ष ने पूछा क्रपया मुझे गलत मत समझिये कनखला ने कहा मैं मंदार की घटना पर संपूर्ण सामराजी के क्रोध को समझती हूँ किन्तु हम अपराद करताओं से प्रतिशोद लेना चाते हैं ना कि समझती स्वधीव वासियों से क्या हम इसका प्रियास कर सकते हैं कि इससे पहले की युदी की तलवारे उठे पहले हमारा काम चूरी से चल जाए जिस मार्ग का आप सुझाव दे रही हैं वो कायरों वाला है कनखला परवतेश्वन ने कहा नहीं परवतेश्वन मैं ऐसा कुछ सुझाव नहीं दे रही कि हम कायरों की भाती बैठे रहे और कुछ ना करें कनखला ने विरम्रता से कहा मैं ऐसे उपाय का सुझाव दे रही हूँ जिसे संभव है कि हम अपने सैनिकों के एवं अन्य निर्दोशों के लहु बहाय बिना ही अपना प्रतिश्रोत पूरा कर सकते हैं मेरे सैनिक सामराज के लिए रक्त बहाने को तैयार हैं प्रधान मंतरी महोदया मैं जानती हूँ कि वे तैयार हैं कनखला ने सैयम रखते हुए कहा और मैं ये भी जानती हूँ कि आप भी मेलूहा के लिए अपना रक्त बहाने के लिए तैयार बैठे हैं परंतु मेरे कहने का अर्थ ये है कि हम सम्राइड दिलीब के पास अपना दूद भेज सकते हैं। इस अनुरोध के साथ कि वे अपराधियों को हमारे सुपूर्ध कर दें। जिन्हों ने इस आक्रमण का अपराध किया है। हमेजे इतावनी भी दे सकते हैं कि यदि वे ऐसा नहीं करते हैं तो हम अपनी पूरी शक्ति के साथ आक्रमण कर देंगे उसकी आँखे अधीरता में तरेर रही थी परवतेश्वर ने कहा उससे अनुरोध करें और वो क्यों सुनेगा दशकों से स्वधीप वासी अपनी अधम गतिविधिया करके हमसे बचते रहे हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि हमें युद्ध करने की आउकात नहीं है और यदि हम मंदार परवत जैसे उपद्रवी कारी के बाद भी इस छोटी छूरी वाली युक्ति की बात करेंगे तो उन्हें पूरा विश्वास हो जाएगा कि वे कभी भी हम पर आकरमल कर सकते हैं और हम उनका प्रतियुत्तर नहीं देंगे मैं इससे असहमत हो परवतेश्वर कनक्ला ने कहा उन्होंने त्रासद कारियों से आकरमल कराए क्योंकि वे डरते हैं इस बाद से डरते हैं कि वे हमसे आमना सामना कर मुकाबला नहीं कर सकते हैं वे डरते हैं कि हमारी श्रिस्टर तकनीकी मैं के वल उस विचार से सहमत हो कर कह रही हूं जो प्रभु शीव नित कहा था जब यहां आये थे उनसे लड़ने के पुर्व क्या हम उनसे बाचीत नहीं कर सकते हैं ये एक ऐसा आफसर है जिससे संभव है कि वे इस बात को स्विकार कर ले कि उनके समाज में कुछ ऐसे वर्ग हैं जो तरासिदी फैलाते हैं यदि वे उन्हें हमारे सुपूर्द कर देते हैं मैं नहीं मानता कि शिव अब उस तरह सोचते हैं परवतेश्वर ने निलकंट के ओर इशारा करते हुए कहा वे भी प्रतिशोद लेना चाहते हैं शिव चुप बैठा हुआ था उसका मुख भाव विहीन था केवल उसके आँखों में एक अजीव चमक थी जो उसके अंदर छुपे गुस्से को दिखा रही थी प्रभू कनखला ने अपने हाथ जोड़कर नमस्ते करते हुए शिव के ओर देखकर कहा मुझे आशा है कम से कम आप मेरी बात अवश्य समझेंगे जो मैं कह रही हूँ यहां तक के बेदी ब्रहस्पती भी होते तो यही चाहते कि जब तक यह संभव है तब तक हिंसा से दूर ही रहा जाए जिस प्रकार प्रचंड अगनी पर मुसलाधार वर्षा का असर होता है ठीक उसी प्रकार इस अंतिम वाके ने शिव पर असर किया था वो कनखला के और मुड़ा और उसने उसकी आँखों में गहराई से देखा उसके बाद उसने दक्ष के और मुड़कर कहा महरास संभवता जो कनखला कह रही है वो सही है संभवता हम उने प्रायशित करने का आउसर देने के लिए एक दूद को स्वधी भेज सकते हैं यदि हम निर्देशों की हत्या से बच सकते हैं तो इससे मात्र हमारा ही भला होगा हाला कि मेरा सुझाओ है कि इसके बाद भी हम युद्ध की तैयारी प्रारंब अवश्य कर दें असल में हमें इस संभावना के लिए तैयार रहना चाहिए कि यदि चंदरवन्शी हमारे प्रस्ताव को अस्विकार करते हैं तो हम पूर से ही तैयार रहें महादेव ने वचन बोल दिये हैं दक्ष ने कहा मैं प्रस्तावित करता हूँ कि यही युद्ध परिशत का निर्णा है जो इसके पक्ष में हैं वे अपने हाथ उपर करें उस कख्ष में सारे हाथ उपर उड़ गए साचा बना दिया गया था शान्ती का एक प्रियास किया जाएगा यदि वो सफल नहीं होता है तो में लुहावासे युद्ध छेड़ देंगे मैं एक बार पुना असफल रहा भद्र शिव रो पड़ा जिसको आविशकता हो मैं उसकी सुरक्षा नहीं कर सकता शिव अपने महल के आंगन के निजी छेत्र में वीरभद्र के पास बैठा हुआ था आत्यधिक चिंतित सती ने वीरभद्र को आमंत्रित किया था ताकि शोग संतप्त शिव को वापस वर्तमान की सचाई में लाया जा सके शिव ने एक आवरा रोड लिया था वो बोल नहीं रहे थे रो नहीं रहे थे सती ने आशा की थी कि जहां वो असफल रही पीड़ा कुछ अधी की मरमस परशी थी शिव ने अरुची से नथुने फुला कर चिलम को एक और फेक दिया जियो हुई इसके आँखों में आस्वों की बार आई तो उसने आसमान की और देखा और सगंद ली मैं आपके लिए प्रतिशोद लूँगा मेरे भाई चाहे वो मेरा अंतिम कारे ही क्यों नहो चाहे मुझे बचे हुए जीवन का हर छण इसमें बिताना पड़े चाहे मुझे बार बार इस जगत में आना पड़े मैं आपके लिए प्रतिशोद लूँगा चिंतित मुख से वीरभदर ने सती के और मुणकर देखा जो कुछ दूरी पर बैठी हुई थी सती उठकर खड़ी हो गई और उनकी और चलने लगी वशिव के पास आई और उनकी संतप्त आत्मा को स्वांत्वाना देने के वो देशे से अपने ठके हुए सिर को उनके वक्षस्तल पर रखकर उनसे लिपट गई सती को तब आश्चर हुआ जब शिव ने पूर्व की भाती अपने बाहें उठा को उसे जकड़ा नहीं वो बिना हिले डुले बैठे रहे रुक रुक कर गहरी सांसे लेते रहे प्रभू चकित वक्र ने सावधान होते हुए पुकार कर कहा वैसा ही 24 अन्य सेना पतियों ने भी किया सम्मान देने के लिए क्योंकि युद्ध की रणीती बनाने वाले कक्ष में निलकंट के आगमन की घोशना हो चुकी थी परवतेश्वर धीरे से उठ खड़ा हुआ बहुत ही साहनुभूत ही पूर्वक बोला क्योंकि उसे पता था कि शेव अभी भी ब्रहस्पती की उस भयानक हत्या की पीड़ा का उनुभाव कर रहा था आप कैसे हैं शेव? मैं ठीक हो दन्यवाद हम लोग युद्ध की रणीत पर विचार विमर्ष कर रहे थे मैं जानता हूँ शिव ने कहा मैं सोच रहा था कि मैं भी इसमें शामिल हो जाओ निसंदे परवतेश्वर ने अपनी कुर्सी को एक और करते हुए कहा सबसे महातुपूर समस्या जो हमारे सामने है परवतेश्वर ने शिव को उस समय तक की उजना के बारे में बताने का प्रयास करते हुए कहा वो है मेलूहा और स्वधीप के मध्य परिवहन संपर्क कोई संपर्क नहीं है क्या ये सही है? बिल्कुल सही है परवतेश्व ने उत्तर दिया चंदरवन्शों ने सौ वर्ष पहले हमारे हाथों पराजित होने के बाद ये अंग भंग करने की रणीती अपनाई थी उन्होंने मेलूहा और स्वधीप के मध्य अस्तितु में रही समस्त आधारभूत संरचनाओ को नश्ट कर दिया था उन्होंने अपने सीमांत के नगरों की जनसंख्या भी कम कर दी थी और उन्हें अंदर की और बसा दिया था कोई ऐसी नदी नहीं है जो हमारे छेतर से उनके छेतर तक जाती है संचेप में हम ये कह सकते हैं कि हमारे पास वर्तमान में ऐसा कोई तरीका नहीं बचा है जिससे कि हम अपने विशालका और श्रेष्टी तर तकनीक के वाले युद्धिके यंद्रों को स्वादीप की सीमाओं तक लेकर जा सकते हैं यहीं उनका भी उद्धेश रहा होगा शिव ने कहा आपकी स्रेश्टिता आपकी तकनीक है उनकी स्रेश्टिता उनकी संख्या है उन्होंने आपकी शक्ति को निश्फल कर दिया है यह थार्थता और यदि हमारे युद्ध के यंद्र इस योजना से निकाल दिये जाते हैं तो हमारे एक लाग सैनिक उनके दस लाग सैनिकों से ज भग एक लाग की ही होंगी शेश अंशकालिक अनियुमित सैनिक होंगे जैसे की छोटे व्यापारी कारीगर क्रशक और अन्य ऐसे लोग जिनका अधिक प्रभाव ना हो जिन्हें जबरन भर्ति किया गया है और तोब गोलों के लिए चारे की तरह प्रियोग मिलाया जाता है य श्षिव ने परवतेश्वर की और सहमति में सिर हिलाते हुए पूछा क्या हम अंपने यंत्रों के पुर्जे खोल कर स्वधीव की सीमा में ले जाकर मचत्र नहीं कर सकते हैं हां हम कर सकते हैं पर जींत्रों के साथ ही हो सकता है हम् kurit हैं निबरे नहीं कर कर चाता є लूझ कथ्रों एवं दहेकते हुए आग के गोलों को एक किलोमेटर की दूरी तक फिंग सकता है यदि इसका प्रियोग प्रभावी ढंग से किया जाता है तो यह दुश्मन की सेना को अत्यधिक दूरबल एवं लगभभ नश्ट कर देती है ताकि उसके बाद अश्वरोही एवं पै दे दे युद्ध की उस विभीशिका के तौरान सेना अकसर उन पर से अपना नेंत्रन खो बैठती है असल में पिछले युद्ध में स्वधीप वासियों को उनके हाथियों नहीं सनहार की और अगरसर कर दिया था क्या सच मुछ में शिव ने पूचा हाँ परवतेश्वय ने उतर दिया महावत के उपर गोला बारी एवं युद्ध के नंगारों से अत्यधिक शोर मचाने की हमारी योजना काम कर गई थी चंद्रवंशियों के हाथ ही घबरा गए और वे विध्वन्स करते हुए विशेश कर अंशकालिक सैनिकों की पंक्तियों को तोड़ते होगा जो उनके अंशकालिक सैनिकों को पूरी तरह से नरम कर दे ताकि संख्या की जेश्टिता को निश्फल किया जा सके परवतेश्वर ने सहमत होकर सेरह लाया शीवने खड़की से बाहर दूर अपनी दृष्टी दोड़ाई जहां प्राता कालीन रूखी हवा पत्तों म को प्रयोग क्यों नहीं करते बाण चकीत होकर प्रवतेश्वर ने पूछा धनुरविद्या अधिकतर कुलीन छत्रियों के मद्ध द्वंद युद्ध करने वाली युद्ध कला थी हाला कि अब ये मात्र कुलीन छत्रियों के लिए एक प्रदर्शन की कलावन कर रहे गई क्योंकि एक दूसरे से दुन्दु युद्ध मात्र समान चैनित जाती वर्गे के छत्रियों में ही हो सकता था धनुरधर को अपनी आशाधरान दक्षिता के कारण अत्यधिक समान प्राप्त था किन्तु वे युद्ध में निरनायक नहीं थे एक समय था जब धनुशे में बा लोगी प्रभाविता अत्यधिक कम हो गई यह उनकी संख्यात्मक्ष रिष्टता को कैसे कम कर सकता है प्रभू वक्रे ने कहा यहां तक कि सबसे दक्ष धनुशधारी को भी कम से कम पांस सेकंड लक्ष सादने बाढ़ को चलाने और शत्र को मारने में लग जाता है हमारे प दुर्द युद्य में अवश्री परियाप्त नहीं हो सकता है मैं बाढ़ों को एक के सामने एक के चला कर युद्य करने की बात नहीं कर रहा हूं शिव ने कहा मैं कह रहा हूं कि इनका प्रियोग शत्रू को नरम करने में जन संखार के अस्त्र के रूप में किया जा सकता है अपने सुनने वालों के ना समझ पाने वाले भावों पर बिना ध्यान दिया शीर ने कहना जारी रखा मुझे इसकी व्यक्या करने दीजे मान लीजे हम निचले चैनित जाती वर्ग के छत्रियों के धनुषधारियों का एक दल तयार करते हैं किन्तुन के लक्ष अच्छे नहीं होंगे वक्रनिकाब इससे कोई अंतर नहीं पड़ता है मान लीजे कि हमारे पास 5000 ऐसे ध्रुजधारी हैं मान लीजे कि हम उन्हें इस प्रकार पर सिक्षित करते हैं कि वे मातर मार कर सकने वाली दूरी सही कर लेते हैं मान लीजे कि उनका काम चंदरवंशियों की सेना की और बिना लक्ष के बान छोड़ने का मात्र है। यदि उन्हें लक्ष साधने की आशकता नहीं है तो वे और भी अधिक्गती से बान छोड़ने में सक्षम हो जाएंगे। संभवता प्रतेक एक दो सेकंड में एक बान प्रवतेश्वर ने अपनी आखे संकुचित कर ली क्योंकि इस विचार के महत्ता का अनुमान उसे हो गया था। बाकी की सेनापती अभी भी अपने विचारों को समझ की स्थिती में लाने के प्रयास में थे। इस बारे में सोचि भी लगबग वही होगा जैसे पिछले युद्व में हाथियों का हुआ था अति उत्तम वक्र उत्तेजना से उचल पड़ा और संभवता प्रवतेश्वर ने कहा यदि लक्ष से कोई अंतर नहीं पड़ता है तो हम उन्हें इस प्रकार प्रसिक्षित कर सकते हैं कि वे और मोटे हो सकते हैं लगबग भाले की तरह प्रवतेश्वर ने कहना जारी रखा इतने शक्तिशाली की चमड़े और लकड़ी के बने ढालों को भी छेट सकें मात्र वही सैनिक इससे सुरश्चित रह सकेंगे जो उनकी नियमित सेना के सैनिक होंगे और इनके पास लोहे की आप क्या बात करना चाहते हैं शिव परवतेश्वर ने धातु विज्ञान के कारखाने में प्रवेश करते हुए पूछा शिव के अनुरोध के अनुसार उसके साथ वक्र और प्रसंजीद भी थे वक्र बड़े अन्मने ढंग से धुनुषधारी दल को छोड़ कर आया था जिसे वो पिछले एक सब्ता से प्रसिक्षन दे रहा था हाला कि वो निलकंट के एक और अतिसंदर विजार को सुनने का उत्सुप था उसे निराशा नहीं हुए मैं सोच रहा था शिव ने कहा हमें अभी भी दीवारों को धुहस्त कर सकने वाले उस यंत्र के समान ही कोई एक यंत्र चाहिए जो उनकी सेना के केंदर को तोड़ सके वो केंदर जहां उनके सेनानायक अपने नियमित सैनिकों को रखेंगे जब तक वे होते हैं हमारी विजए निश्चित नहीं कही जा सकती है बिल्कुल सही परवतेश्वर ने कहा और हमें इस बात को मान कर चलना होगा कि ये सैनिक इतने अनुशासित होंगे कि वे अपनी बनावट से विलग नहीं होंगे चाहे बाड़ों की कितनी भी वर्षा हो जाए बिल्कुल सही शिव ने कहा और हम उस ध्वस्त करने वाले यंत्र को नहीं ले जा सकते हैं नहीं हम नहीं लेज़ा वक्ते हैं प्रमू वक्र ने कहा यदि हम ऐसी दिवार को दोस्त करने वाले मानवी जिंत्र का निर्मार करें तो कैसा रहेगा बताईए परवदेश्वर अब धीरे धीरे ध्यान से बात सुनने लगा था मान लीज़े हम हर और से बीस आदमियों की संख्या वाली एक वर्गाकार संरचना बनाएं शिव ने कहा मान लीज़े कि इन में से प्रतेग वेक्ति अपनी धाल से अपने शरीर के बाएं आधे हिस्से की आढ़ ले और आधे हिस्से से अपनी बाएं और खड़े सैनिक के दाहिने हिस्से से आढ़ परदान करे ये उन धालों के मद्ध से भाले को आगे की और चलाने में सहायता कर सबसे अधिक शक्तिशाली एवं अनुबवी सैनिको को सामने रखेंगे ताकि हमारे कच्छुए का नेत्र तो सुध्रार रहे प्रसंजेत ने कहा नहीं परवतेश्वर ने कहा सबसे अनुभवी सैनिकों को पीछे और बगल में रखना होगा ताकि नव युवा सैनिक यदि घबरा जाते हैं तो भी हमारा ये वर्ग किसी भी हालत में तूटकर बिखरे नहीं ये पूरी की पूरी बनावड तभी प्रभावी होगी जब पूरा का पूरा दल हमेशा एक जुट रहता है बिल्कुल सही शिव ने परवतेश्वर की इस परक पर मुस्कान के साथ कहा और यदि वे एक सामान भाले के स्थान पर इसे लेकर चले तो शिव ने एक अस्त्र उपर उठा कर दिखाया जिसकी रूप रेखा उसने बनाई थी और सेना के धातु विज्यान कारखाने के दल ने जिससे तयार किया था परवतेश्वर उसकी साधरन जलक पर ही आश्चर में पढ़ गया था उसका आकार भाले की तरह का ही था किन्तो उसके मुख को चोड़ा कर दिया गया था उस चोड़े मुख से दो और भाले उसकी बाईं और दाईं और जोड दिये गया थे शत्रुपर इससे वार करने का अर्थ था कि एक शत्रुपर एक साथ तीन भालों से वार करना ये तो अत्यन्ती सुन्दर है शिव परवतेश्वर ने आश्चर से कहा आप इसे क्या पुकारते हैं मैं इसे त्रिशूल कहता हूँ प्रसंजीत प्रवतेश्वर ने कहा तुम इस सैने दल को स्थापित करने के प्रभारी हो मैं चाहता हूँ जब हम प्रयान करें तब कच्छुआ संरचना वाले कम से कब बांच दल तयार होने चाहिए मैं इसके लिए तुम्हें दो हजार सैनी प्रदान करता हूँ ये काम हो जाएगा सिना नायक प्रसंजीत ने सैनिक अभिवादन के साथ कहा प्रवतेश्वर ने शिव को आदर से टक्टकी लगा कर देखा वो सोच रहा था कि शिव की राय वास्तों में अगबत थी और इस तर्थी के बावजूद कि वो व्यक्तिगत पीडा में था ऐसे विचारों के साथ कारे करना सचमुछी प्रशंस नहीं था आने लोग जो शिव के बारे में ऐसा कहते हैं संभावता वे सही हो संभावता यही वो व्यक्ति प्रभू श्री राम के अधूरे कारियों को पूरा करेगा परवतेश्वर ने आशा की कि शिव उसे गलत सिद्ध नहीं करेगा शिव राजशाही सभाकक्ष में दक्ष एवं परवतेश्वर के साथ बैठा हुआ था दो प्रसिद अरिष्टिनेमी सेनापती विद्यून माली एवं माया श्रेनी कुछ दूरी पर बैठे हुए थे एक मानसल एवं कभी गरवीला होने वाला वेक्ति शिव के समक्ष खड़ा था उसके हाथ जुड़े हुए थे वो आग्रय कर रहा था मुझे एक आफसर दीजे प्रभू द्रपकु ने कहा यदि नियमों में परिवर्तन कर दिया गया है तो हम युद्ध क्यों नहीं कर सकते द्रपकु वही वेक्ति था जिसके अंधे पिता ने कोड़ दौर में शिव को आशिरवात दिया था जब एक बीमारी ने उसके पिता को अंधा कर दिया था और उसकी पत्नी और होने वाले बच्चे के प्राण हरान कर लिया थे उससे पहले वो मेलुहाग की सीना में सीना पती था उसे अपने पिता के साथ ही विकर्म घोशित कर दिया गया था पहरी बाद तुमारे पिता कैसे हैं शिव ने पूछा वे अच्छे हैं प्रभू यदि मैं इस धर्म युद्ध में आपका सयोग नहीं कर पाऊंगा तो मेरे पिता मेरा परित्याग कर देंगे शिव नम्रता से मुस्कराया वो भी विश्वास करने लगा था कि ये धर्म यु भी नहीं कर सकता मेरे सामराजी के सम्मान में ऐसा प्रतीत हो रहा था कि शिव अभी पूरी तरह से निश्चिंद रही था वो इस वारतालाप से दूसरों के असुविधा को मैसूस कर रहा था उसे देख लिया था कि विकर्म विदी समाथ हो जाने के बाद भी जब द्रपक किया जा चुका है मैं उन सब को इखटा कर सकता हूं हम लोग अपने सामराजी के लिए मरने को इच्छु के मधीर हैं मैं नहीं चाहता कि तुम मेलुहा के लिए मृत्य को प्राप्त हो हेवीर द्रपकु शिव ने कहा द्रपकु का चहरत अत्काल ही उतर गया उसने सोचा कि वो कोट द्वार अपने घर वापस जाने ही वाला था हाला कि शिव ने कहना जारी रखा मुझे ये अच्छा लगेगा यदि तुम मेलुहा के लिए मारे जाते हो द्रपकु इस सिर उठा कर देखा अपने सैने दल की स्थापना करो शिव ने कहा दक्ष के और मुड कर उसने निजी वया मशाला में धुनुश वद्या का नियमत अभ्यास करने के लिए जोटे हुए थे विद्यू माया श्रिनिक ने उसे प्रेम से शांत रहने के लिए कहना चाहा मुझे विद्यु मत कहो माया तुम जानते हो कि ये गलत है सामान नित21 जित्वाले माया श्रिनिक ने सिर्ह लाकर सहमती प्रकट की और अपने क्रोधी मित्र की कुंठा को बाहर निकलने दिया यदि मैं युद्ध में मारा जाता हूं तो मैं अपने पूरवजों का सामना कैसे करूंगा विद्यून माली ने पूछा मैं उन्हें क्या उत्तर दे पाऊंगा यदि वे कर्म है यह उसे दुर्बर बना गएता है प्रभु शिव ने आग्या दे दी है कि अब कोई भी विकर्म नहीं रहे गया है मुझे नहीं लगता कि निलकंठ सही में असत्य से सत्य को जानते हैं विद्यू माय श्रिनिक चिलना पड़ा विद्यून माली इस अचानक के प्रको पर सहम गया यह दिनील कंठ कहते हैं कि यह उचित है माय श्रिनिक ने कहना जाई रखा तो यह उचित ही है अध्याए 22 बुराईयों का सामराज्य यह सैनिक बनावट है जो मेरे विचार से युद्ध के लिए आदर्श है परवतेश्वर ने कहा वक्र एवं परवतेश्वर सेना नायक के नीजी कक्ष में बैठे हुए थे जिस बनावट की तैयारी की गई थी वो धनुष के आकार जैसी थी एक बहुत ही व्रहद अर्ध व्रतिये आकार में सैनिकों को क्रमबद किया जाएगा धीमे सैने दलों जैसे कचुए को इसके केंद्र में रखा जाएगा ब ने था वे धनुष के दोनों चोरों से सुरक्षा प्रदान करते रहेंगे धनुष की बनावट अपेक्षा कर छोटी सेना के लिए आदर्श थे यह शक्तिका त्याक कि यह बिना हिल अचीलापन प्रदान करती थी यह बिल्कुल ही आदर्श है प्रभू वक्र ने कहा इसके अभीमत है प्रभू मैं बाएक किनारे से सका नेत्रत व करंगा प्रवतईश्वर ने कहा और तुम दाहीने किनारे से इसी से उपर की और देखा कि तो चुप रहा परवतेश्वर को ऐसा प्रतीत हुआ कि उसे इसका विवरन देनी की आवश्चक्ता थी और इसलिए उसने कहना प्रारंब किया इसमें कोई संदे नहीं है कि वेक अच्छे एवं योग वेक्ति हैं किन्तु उनके मन में जो सरवोच लाओ इस युद्व में नहीं लगाएंगे वक्र के आखें नीचे जुकी हुई थी वह नहीं चाहता था कि सेना नायक उसकी आखों को पढ़ ले जिसमें इस बात से असाहमती इसपश्ट दिख रही थी सच तो यह है कि परवतेश्वर ने कहा हम यह युद्व उन पर नही कि इतना इस पश्ट था उसे सेना नायक स्विकार करने के लिए क्यों तयार नहीं थे क्या वे प्रभु श्री राम में इतने अरुन रखते थे कि वे इस बात पर रिशास करने को तयार नहीं थे कि कोई अन्य मुक्तिदातर धर्ती पर आ पहुचे थे क्या वे सचमुच इस हैं वे इस बात का जोकिम नहीं ले सकते कि सती पुनेफ़ शोक्संतंत हो उन्हें ऐसा करना भी नहीं चाहिए उनसे इस प्रकार की मांग करना हमारी लिए अनुचित थे वक्र ने सो तोच की आशा कर रहा था उसकी भी यही इच्छा थी कि शिव स्वयम महादेव बनकर चंदरवन्शियों पर विजय प्राप्त करने में उनका नेद्रत्व करेंगे हाला कि प्रवतेश्वर ने अपने जीवन के लंबे अनुभाव से जान लिया था कि कई लोगों ने वंशियों से युद्ध करने से मना कर दिया तो उसके पास कोई आपात योजना ना हो युद्ध परिशत शांती से बैठा हुआ था जब दक्ष उस पत्र को पढ़ रहा था जो स्वधीप से आया था सम्राड दिलीप के दरबार से दक्ष के प्रतिकिया ने सब को पहले ही बता दिया था कि उस पत्र में क्या लिखा होना चाहिए था दक्ष ने अपने आखें बंद कर ली उसका मुख क्रोध से बिगड़ गया था उसकी मुठी भीची हुई थी उसने वो पत्र कनकला को दिया और विंग्यात्पाक मुसकान के साथ कहा पढ़िए इतने तेज स्व प्रिवन्शी राजा मिलूहा के रक्षक तिरपया मंदार परवत पर कायरता पूर्ण आक्रमण पर मेरी संवेदनाएं स्विकार कीजिए शांतिप्री इब्राहमणों पर इस प्रकार के संवेदना वहीन आक्रमण करने की कड़े से कड़े शब्दों में निंदा की जानी हम इस बात पर सदमे में हैं कि भारत परश का कोई निवासी इस निचले इस तरका कारे करेगा इसी कारण आश्चर एवं दुख के साथ मैं ये आपका पत्र पढ़ रहा हूँ मैं आपको भरोसा दिलाना चाहता हूँ कि मेरा अत्वा मेरे नियंतरण में किसी का इस कपटपूर्ण आकरमण से कोई नियना देना नहीं है इसलिए मुझे आपको खेद के साथ सूचित करना पढ़ रहा है कि ऐसा कोई विक्ति नहीं है जिसे हम आपके सुपूर्द कर सकते हैं मुझे आशा है कि आप इस पत्र की निश्कपटता को समझेंगे और कोई निर्णे उतावले पन में नहीं लेंगे जिसका परिणाम आपके लिए खेद जनक होगा मैं भरोसर दिलाना चाहता हूँ कि इस उपद्रव की वेचना में हम हमारे समराजी का पूरा समर्थन देंगे करपया हमें अवश्य बताईए कि हम किस प्रकार इन अपराधियों को नियाए दिलाने में आपकी साहता कर सकते हैं कनकला ने स्वयम को नियंतरित करने के लिए गहरी सास ली विशिश ट्रूप से चिंद्रवंशियों के इस दो मोही बात पर क्रोध उसके चेहरे को धो रहा था जो उसके पूर्प के कथन पर खेद प्रकट कर रहा था यह समराड दिलीब दोरा वेक्तिकत रूप से हस्ताक्षर किया है कनकला ने पत्र के पाठ को पूरा करते हुए कहा समराड दिलीब नहीं कुरुद दक्ष गुराया बुराईयों के सामराज्य का त्रासदकारी दिलीब युद्ध परिशत से एकी कृत स्वर गुंजाय मान हुआ दक्ष ने भ्रकटी तने हुए शिव को देखा जिसने सहमती में अतिसूक्षमता से सिरहलाया युद्ध है दक्ष ने गर्जना की हम दो सबता हमें प्रायान करेंगे वो कड़ा जीवित हो उठा था वो शिव को बोना बना कर फोल कर एक बहुत बड़े आकार का बन चुका था उसके किनारे अतिधिक विशाल जौलाओं में निगले जा चुके थे विशाल का एस सर्प जिसने ओम को सुरूप प्रदान किया हुआ था पे एक दूसरे से प्रथक होकर सरकते हुए शिव की और बढ़ रहे थे जो मध्य में था उसने अपने बाएं वाले सर्प को सिर हिला कर फुफखार कर कहा इसने तुम्हारे भाई को निगल लिया और ये दूसरा बहुत शीग रही तुम्हारी पतनी को निगलेगा बाएं और दाएं वाले सर्पों ने भायावह तरीके से फुफखार लगाई शि शिव के चेतावनी को माने बिना ही सर्प कहना जारी रखा मैं तो स्वैम की रक्षा कर रहा हूं मैं अपनी रक्षा तुम्हारे लिए कर रहा हूं शिव ने एक आसाहय निरबल क्रोध से उसको देखा मैं तुम्हें निगल जाऊंगा उस सर्प ने अपना मूँ खोलकर उसे को पूरा निगल जाने के लिए तैयार होते हुए कहा शिव के आखे आचाना के खुल गई वो पसीने से तर था उसने अपने आसपास देखा उसे कुछ इस पश्चे दिखाई नहीं दे रहा था कुछ अंदकार ही था उसने सती को ढूरना चाहा ये देखने के लिए कि वो सु सुराइद गती से उट बैठा उसका हरदय सर्द था उसने लगभग ये सोच लिया था कि वो सर्प उसकी स्वापने से निकलकर यथार्त में रूपांतरित हो चुका था शिव उसकी और देखते हुए सती ने कहा वो बिस्तर के एक किनारे पर बैठी हुए थी जिस छोटे स सती शिव ने पूछा उसकी आँखे उस धीमी रोश्णी में विवस्थित होने के प्रयत्न में थी उसने उस अपरादी कड़े को अपने छोटे थेले में सरका दिया जिसे वो हाथ में कसकर पकड़े हुए था मैंने इसे कब बाहर निकाला शिव सती ने कहा पिछले दो सब कर अपने पती को अनवश्चक परिशान करें विशेश कर जब वे अपने जीवन के सबसे बुरे समय का सामना कर रहे थे किन्तो बहुत देर हो चुकी थी उन्हें यह समचार उसी से मिलना चाहिए ना कि किसी और से ऐसे समाचार सैनी खेमों में अधिक समय तक छुपे नहीं रह सकते हैं थे मुझे आपसे कुछ कहना है हाँ शिव ने कहा यद्देपी उसका स्वपन अभी भी उसे खटक रहा था क्या बात है मुझे नहीं लगता कि मैं युद में लड़ाई कर पाऊंगी क्या क्यों विसम वन में पहुच गई थी वे पहले से ही शत्रू के छेत्र में थे अब वापस लोड़ना संभव नहीं था सती ये तुम्हारे जैसा व्यवहार नहीं है शिव शर्मिंदा होती हुई सती ने कहा ऐसे संभाशन अति संकोची सूर्यवन्शियों के लिए हमेशा से कठिन रहे है मेरे पास इसका कारण है कारण शिव ने पूचा क्या जैसे बिजली की कड़क के सामने सब कुछ इस पश्ट हो जाता है ठीक उसी प्रकार अचानक ही शिव को इसका कारण समझ में आ गया हे भगवान क्या तुम सच कह रही हो हाँ सती ने शर्म से लाल होते हुए कहा पवित शिव ने चिला कर सती को बाहों में भर कर गोल गोल घुमा दिया बहुत लंबे समय के बाद मैंने इतना सुंदर समझार सुना है सती मधूरता से मुस्कुराई और उसने शिव के ठके हुए लेकिन ताकतफ़र कंधे पर अपना सिर रख दिया हम लोग अपनी पुत्री का न लेकिन ऐसा ही हुआ था वो मुस्कुराई आप जानते हैं कि वो पुत्र भी हो सकता है ना शिव मुस्कुराया वो पुत्री ही होगी मैं उसकी सारी आज़ते बिगार दूँगा सती दिल खोल कर हसी शिव ने भी उसका उतना ही साथ दिया पिछले दो महिनों में ये पहली प्रफुलित कर देने वाली हसी थी उसने सती को आलिंगन बद कर लिया उसे लगा कि उसके शरीर से रिडात्म कूर जाये निकलती चली जा रही हो मैं तुमसे बहुत प्रेम करता हूं सती मैं भी उतना ही प्रेम करती हूं सती ने हलके स्वर में कहा शिव उस तंबू का आव महीने से स्वधीब की और प्रयान करते समय वो सती के अच्छे स्वास्तिक के बारे में आयुर्वती से लगतार पूच्टाच करता रहा था सूरवशी बड़ी वीरता पुरवक लगभक तीन महीने से चल रहे थे उनका मार्ग आशा से अधिक चुनौती भरा था उस जंगल प्रयान के पश्चात अंतता सूर्वशी सेना को उनके मार्ग तर्शकों ने चंद्रवशी सेना के समक्षिला खड़ा कर दिया था चंद्रवशी सेना एक व्यापक मैदानी भाग पर डिगरा डाले हुए थी जिसका नाम था धर्मखेत उनका चुनाव चाला की भरा था एक अत्यधिक बड़े एवं सुवेवस्थित मैदान के कारण उन्हें अपी 10 लाग की संख्या वाली ताकतवर सेना के लिए प्रतेक युक्ति लगाने का अवसर मिल रहा था उनके संख्या वाचक स्रेश्चता की इस युद्ध में अहम भोमिका रहेगी सूर्वशीयों की सेन से रक्षा योगी घाटी की और प्रस्थान कर दिया जो धर्म खेत के बहुत निकट थी शिव ने उपर खुले आसमान की और देखा एक बाज राजशाही खेमे के ऊपर चक्र लगाता हुआ उड़ रहा था जबकि पांच कबूतर नीचे बिना डरे होए उड़ रहे थे य कि दि उसके गुड कभीले का ओजह वहां होता तो वह अवश्य कहता कि यह युद्ध करने के लिए अच्छा समय नहीं था क्योंकि कबूतरों के लिए इस पश्रूप से अद्रिष्ट अनुकूल परिस्थितियां थी इसके बारे में मत सूचो वैसे भी यह सब बक्वास की बाते हैं प्राता कालिन शुद्ध वायू को अपने अंदर घहरा खीशते हुए उसने समराट के तंबू के और द्रिष्टी दोड़ाई तो देखा नंदी उसकी ओर ही चलता हुआ रहा था क्या बात है नंदी मैं आपके तंबू के और ही आ रहा था प्रभू समराट ने आ प्रभू को कुछ दूरी पर बैठे हुए थे यह तो त्रासदी है दक्ष ने कहा महराज शिव ने पूछा प्रभू मुझे प्रसनता है कि आप यहां पधारे हम एक पूर्ण त्रासदी का सामना कर रहे हैं ऐसे शब्दों का प्रयोग हम नहीं करें तो अच्छा है महराज शिव ने कहा और प्रवतेश्वर के और मुड़ कर पूछा इसका अर्थ है कि आपका संधे सही निकला हां प्रवतेश्वर ने कहा हमारे गुप्तचर अभी अभी कुछ ही मिनट पहले पहुचे हैं चंदरवन्शियों के युद्ध के लिए तयार नहीं होने का कारण था उ पूर्व की खड़ी चड़ाई वाले परवत की और से हमारी और मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि उनकी मंशा उत्तर की और से पचास किलो मेटर की दूरी से हमारी घाटी में प्रोवेश करने की है जैसा कि परवतेश्वर ने निर्देश दिया था क्या तुम अपने साथ मानचित्र कार को लेकर आया हो वीरभद्र ने सहमती में सेरह लाया उसके बाद उसने उसका क्षि में मध में जाकर मांचित्र को बिचा दिया शिव और परवतेश्वर उसके ऊपर जुक कर उसका निरिक्षन करने लगे अपनी उंगलियों से संकेत देते हुए वीरभदर ने कहा इस ओर से शिव ने सहसा कुछ कहना प्रारंब किया जैसे कि उसे सूरिवन्षी खेमे के सुदूर उत्तर में रक्षा योग्य स्थल उसमांचित्र पर बिल गया था उसने प्रवतेश्वर को देखा सेना नायक को भी वही विजार उबरा था कितने वेक्ति आप सोचते हैं प्रवतेश्वर कहना कठिन है ये कठिन होगा कि तो दर्रा रक्षा योग के प्रतीत होता है फिर भी एक अच्छी संख्या के सैनिक दल के आवशक्ता होगी कम से कम 30,000 लेकिन हम इतने आदमियों को छोड़ नहीं सकते मेरा निश्चित विचार है कि शंदरवन्शियों के मुखे सेना से दक्षल की ओर से भी युद्धकल ही प्रारम होगा उनके लिए युद्ध करने का सबसे उप्यूद्ध की समय वहीं होगा प्रवतेश्वर ने कठोरता से सिर हिला कर सहमती परकट की उसने सोचा कि मेलुहा वासियों को पीछे हटना होगा और किसी अन्य अनुकूल परिस्थितियों वाले स्थर की ओर जाकर लड़ना होगा मैं सोचता हूँ कि 5000 सानिक इस काम को कर लेंगे प्रभू शिव और परवतेश्वर ने नहीं देखा था कि द्रपकु मेज की और बढ़कर आ जुका था वो उस दर्रे का परिक्षा कर रहा था जिसे शिव ने अभी अभी संकेत कर दिखाया था इधर देखिए द्रपकु ने कहना जारी रखा तो शीव और प्रवतेश्वर ने गहरी द्रश्टे से मांचित्र को देखा आगे बढ़ता हुआ परवत बड़ी तीवरिता से संकुचित होता गया है जो आर पार पचास मीटर से अधिक नहीं होगा इसे कोई मतलब नहीं है कि कितनी बड़ी सेना है क्योंकि प्रतेख धावा उस दर्रे में कुछ सो आदमियों से अधिक कर नहीं किया जा सकता है लेकिन द्रपकु एक लग सेनिको वाली सेना से एक आकरमण के बाद दूसरा आकरमण लगतार किया जा सकता है और खड़ी चड़ाई वाली पहाडियों के होने से आप प्रच्छे पास तक अभी प्रियोग नहीं कर सकते विजय लगबग असंभव है ये जीत के बारे में नहीं है द्रपकु ने कहा ये तो उन्हें एक दिन तक रोके रखने की बात है ताकि हमारी मुख इसे ना युद्ध कर सके मैं इसे करना चाहता हूँ प्रवतेश्वर ने कहा नहीं प्रभू वक्र ने कहा आपके अवशक्ता मुख्य आकर्मन के लिए है शिव ने प्रवतेश्वर के और देखा मुझे भी यहीं रहने के आवशक्ता है मैं भी इसे पार नहीं कर सकता अपना सीर हिलाते वे शिव ने कहा प्रवतेश्वर ने शिव को देखा उसके मुख पर मोह भंग होने वाले एक बड़े आकार वाला लेक स्पष्ट दिख रह था फिर भी उसे आशाते कि शिव उसे गलत सिद्ध करेगा कि तो अपर वतेश्वर को यह स्पष्ट प्रतीत हो रहा था कि अव्लोकन वेदिका जो दक्ष के लिए बनी थी शिव भी उसी पर बैट पर युद्ध होते हुए देखेगा मुझे ये सम्मान दीजे प्रभू द्रपकु ने कहा द्रपकु माय श्रेनिक ने हलके स्वर में कहा उसने वो नहीं कहा था जिस सभी लोग जानते थे मादर पांच हजार सैनिकों के साथ चंदरवंशी सैनिक चुकडी के साथ उत्तर में युद्ध करना आत्महत्या करने जैसी बात थी द्रपकु शिव ने कह मैं नहीं जानता कि यदि मैं जानता हूँ प्रभू दरपकु ने मध्य में ही टोक दिया यही मेरा प्रारद्ध है मैं उन्हें एक दिन के लिए रोग दूँगा यदि इंद्रदेव मेरी सहायता करते हैं तो मैं दो दिन भी प्रयास कर सकता हूँ उस समय तक हमें विजे दिला दीजे ग्रभू दक्ष ने अचानक ही टोक कर कहा अती सुंदर दरपकु आप वहां प्रस्थान करने के लिए तत्काल तैयारी प्रारम कर दीजे दरपकु ने बड़ी जोशीले धंग से अभिवादन किया इसे पहले कि कोई दूसरा कुछ विचार बताता वो तेजी से बहार निकल गया एक घंटे से ही कम समय में विकर्म सैनेदल खेमा छोड़कर उत्तर दिशा के और प्रस्थान करने को तयार हो चुकी थी सूरिय आकाश में उपर चड़ाया था और पूरा का पूरा खेमा जाग रहा था वे लोग सैनेखों को अपने लक्ष के और बढ़ते देख रहे थे सभी लोगों को पता था कि विकर्म को घंगोर कठेनाईऑ का सामना करना था वे जानते थे कि उन सैनिकों में से किसी को भी जीवित देखना असंभव ही था किन्तु जब वे सैनिक आगे बढ़ रहे थे तो उनमें हिचकिचाहट या डर कोई लेश मातर भी संकेत दिखाई नहीं दे रहा था सारा का सारा सूरिवन्शी खेमा एक शांतिमय विसमय में था सभी के मन में एक ही विजार गुंजाय मान हो रहा था ये विकर मितने तेजस्वी कैसे हो सकते हैं इन्हें तो कथित रूप से दुर्बल होना चाहिए था द्रपको सबसे आगे नितरत्व कर रहा था उसका सुन्दर चहरा युद के रंगों से पुता हुआ था अपने कवच के ऊपर उसने केसरिया रंग का अंगवस्तरम पहन रखा था ये रंग परमात्मा का था ये रंग अंतिम यात्रा के लिए पहना जाता था उसने वापस आने की आशा नहीं की थी वो अचानक ही रुका क्योंकि विद्धुमाली जपटा मार कर उसके सामने खड़ा हो गया द्रपकु ने तेउरी चड़ा ली इससे पहले कि कोई प्रतिक्रिया दिखा पाता विद्धुमाली ने अपना चाकू निकाल लिया द्रपकु उसके हाथ की उर्जपटा लेकिन विद्धुमाली उससे तेज निकला उसने अपने अंगुठे पर चीरा लगा दिया और उसे उठा कर द्रपकु के ललाट पर लगा दिया प्राचीन काल के समय रही महान भाता युद्धा की परंपरा की भाती विद्धुमाली ने अपने अंगूठे का रक्त द्रपकु के ललाट पर लगा दिया इस महत्ता को दर्शाते हुए कि उसका रक्त द्रपकु की रक्षा करेगा आप मुझसे बहतर हैं द्रपकु विद्युमाली ने धीमे स्वर में कहा द्रपकु चुपचाप खड़ा रहे गया विद्युमाली के इस अलाक्षनक विवहार पर चकित था अपनी मुठी बांदे हातों को उपर उठा कर विद्युमाली ने गरजना की उन्हें नर्क में पहुचा दो विकर्म सूरिवन्शियों ने बार बार दोहराते हुए अंतरनात किया द्रपकु और उसके सैनिकों ने पूरे सूरिवन्शियों खेमे की और द्रिश्टी घुमाकर उनके लिए उठ रहे उस सम्मान को देखा जिससे उन्हें बहुत लंबे समय से वंचित रहना पड़ा था बहुत ही लंबे समय से उन्हें नरक में पहुचा दो विकर्म द्रपकु ने सहमती में सेर हिलाया और आगे बढ़ गया इससे पहले कि उसकी भावनाय उस छड़ को नश्ट कर देती उन्हें नरक में पहुचा दो विकर्म वो अलाच्षणिक तरीके से उस साल अपेक्षा करत्म गर्म प्राता काल था चंदरवंशी टुकडी उत्तर दर्रे के पास पुछली रातरी मेलुहा के सैनिक टुकडी के पास आश्चरचकित रहे गई थी उन्होंने ततकाल ही आक्रमण कर दिया था मुख्य सूर्यवंशी सेना को समय प्रदान करते हुए विकरमों ने उन्हें रात भर रोक दिया था मुख्य युद्ध का यही दिन था शिव तैयार था सती आरती की थालिस से शिव की आरती उतारते हुए दीप्तिमान लग रही थी साथ बार आरती उतारने के बाद वो रुकी उसने थोड़ा सिंदूर अपने अंगूठे में लिया और शिव के ललाट पर उसका तिलक लगा कर कहा विजई होकर आईएगा या फिर कभी ना आईए शिव ने अपनी भौहों को उपर उठा कर मूँ बनाया युद्ध पर भेजने के लिए ये कौन सा तरीका है क्या नहीं ये तो मैं जानता हूँ सती को बाहों में लेते हुए मुस्कान के साथ शिव ने कहा ये युद्ध में प्रस्थान करने से पूर्व पूरवन्शियों ये युद्ध में प्रस्थान करने से पूर्व सूर्यवंशियों का लाच्छनी तरीका है है ना सती ने शिव को देखा उसकी आखें नम थी दशकों तक सूर्यवंशिय प्रसिक्षन को शिव के लिए उसका प्रेम आच्छादित कर रहा था सुरक्षित और भले चंगे वापस आईये मैं अवश्चे लोटाऊंगा प्रिये शिव ने धीमे सोर में कहा तुम इतनी आसानी से मुझसे चुटकारा नहीं पा सकती सती की दुरबल मुस्कान थी मैं प्रतिक्षा करूंगी सती अपने पाओ के पंजे पर खड़ी हो गई और उसने हलके से शिव के माथे को चुम लिया शिव ने भी उसे चुमा और इससे पहले कि उसका हरदय उसके मन को अनिथा सोचने पर विवश्च करे तेजी से मुड गया तंबू के आवरण को उठाते हुए वो तंबू से बाहर निकल गया उसने दृष्टी उठा कर आगाश की ओर देखा कि कहीं कोई पूर्व सूचना देने वाले शकुन अप्शकुन का संकेत मौजूद हो वहां कुछ नहीं था सब कुछ अच्छा प्रतीत हो रहा था दूर से साफ सुत्री लेबद बारंबरता से युद्ध के नगाड़े की ध्वनी के सासा संस्कृत के श्लोकों की गूंज उस रूखी ठंडी हवा में बहती जा रही थी ये विशेष्ट सूरिवन्शी रश्म शिव को अजीब प्रतीत हुई थी किन्तों ब्राहमणों में कुछ बात तो अवश्य थी क्योंकि ये एक विशेष प्रकार की पूजा थी इंद्र देव एवं अगनी देव के आहवान के लिए जो भी उन नंगाडों एवं श्लोकों को एक सास सुन रहा था उसमें एक उत्तेजित योद्धा का उत्सा भरता जा रहा था इनकी थाप एवं तीवरता और शीगरता से बजने लगेगी जब युद्ध शिड़ चुका होगा वो मुड़ा और दक्षे के तंबू की ओर चल पड़ा प्रणाम महराज शिव ने तंबू का आवरान हटा कर प्रवेश करते हुए कहा जहां परवतेश्वर युद्ध की योजना समराट को बता रहे थे नमस्ते परवतेश्वर परवतेश्वर मुस्कुराया और उसने अपने हाथ जोड़ लिया द्रपकु का क्या समचार है परवतेश्वर शिव ने पूछा जो अंतिम सूचना मैंने सुनी थे वो तीन घंटे पहले की थी विकर्म का युद्धु चल रहा है द्रपकु अभी भी उन्हें रोके हुए है उसने हमें अमूली समय प्रदान किया है प्रभु श्री राम उस स्कुराया द्रपकु का समचार स्वागत योग्य है लेकिन ये प्रश्ण चतुरुत प्रहर में और भी समिचीन होगा महराज मैं नेच्चित रूप से कह सकता हूं कि उत्तर यहीं रहेगा प्रभु आज के चतुरुत प्रहर तक सम्राड दिलीफ हमारे सामने खड़ा होग हमें मातर आकरमण करना है हमारी विजय निश्चित है मेरे विचार से चंदरवंश्य को पराजित करने में नीले गले के अलावा भी हमें बहुत कुछ करना होगा महराज शिव ने और बड़ी मुस्कान के साथ कहा हमें अपने शत्र को कम नहीं आकना चाहिए हम उन्हें कम नहीं आक रहें प्रभू किन्तु मैं आपको कम आकने की भी भूल नहीं कर सकता शिव ने आत्म समर्पड कर दिया उसने को समय पहले ही इस बात को जान लिया था कि दक्ष के संदेह रही द्रण विश्वास के विरुद्ध तरकों को जीतना असंभव था कदाचित मुझे अ हमारे देखने के लिए एक अवलोकन वेदिका का निर्मान किया है अवलोकन वेदिका हैरान शिव ने पूछा हां क्यों नहीं हम लोग वहां से युद्ध का द्रश्य देखते हैं वहां से अब बहतर इस्तिती में होकर युद्ध के लिए निर्देश दे सकेंगे शिव ने कसाईयों द्वारा किया जाने वाला कार है नीलकंठ द्वारा नहीं चिंतित दक्ष ने कहा आपको चंद्रबंशियों के रक्त से अपने हाथ दूशित करने के आवशक्ता नहीं है पर वतेश्वर उस नागा को बंदी बना कर आपके चर्णों में रख देगा आप उससे ऐसा प्रतिशोद ले सकते हैं कि उसकी पूरी की पूरी जाती युगो युगो तक आपके न्याय से भैखाती रहेगी ये मेरे प्रतिशोद के बारे में नहीं है महराज ये मेलुहा के प्रतिशोद के बारे में है ये सोचना मेरे लिए चुद्र बात होगी कि ये समस्त युद म मात्र मेरे लड़ा गया यह युद्ध अच्छाई और बुराई के मद्ध है ऐसा युद्ध जिसमें एक विक्ति को किसी एक पक्ष के साथ होकर लड़ना होगा धर्म युद्ध में कोई दर्शक नहीं होता यह पवित्र युद्ध है परवतेश्वर ने शिव को गौर से दे परवतेश्वर का हर्दय उस असीम आननद से सराभोर हो गया जिसे एक विद्या संपन सूरιवंशी अनुआ कर सकता था ऐसे विक्ति को पाने का आनंद जिसे प्रेरित हुआ जा सकता था ऐसे विक्ति को पाने का आनंद जो सोयम प्रभु श्री राम के बोल बोलने का पात्र था चिंतित दक्ष शिव के समय पा गया उसने अनुभव किया कि यदि उसे निलकंट को इस उजड़ता से रोकना था तो उनके मन की बात उन्हें बतानी पड़ेगी उसने धीमे से कहा प्रभु आप मेरी पुत्री के पती है यदि आपको कुछ हो जाता है तो वो एक ही जीवन में दूसरी बार शोक संतप्त हो जाएगी मैं ये उसके साथ ऐसा नहीं होने दे सकता कुछ नहीं होगा शिवने धीमे से कहा और सती तो सहस्तर मृत्य उमर जाएगी यदि वो देखेगी कि उसका पती धर्मयुद नहीं लड़ रहा है वो मेरे लिए अपना आदर खो बैठेगी यदि वो गर्वती नहीं होती तो वो अगर कुछ हो गया तो प्रभू तो फिर इसको याद किया जाएगा कि वो एक अच्छे कारे के लिए हुआ था सती को मुझ पर गर्व होगा दक्ष शिव को लगातार घूरता जा रहा था उसका मुख एक संतप्त दुख का एक छाया चित्र बन चुका था मुझे शमा करे म आपने घोडे की और चल पड़ा तो उसने प्रवटेश्वर का गरज वला स्वर सुना रभू शिव चलता रहा प्रभू प्रवलटेश्वर ने बल लगाकर आग रही होकर पुकार शिव चलते-चलते अचानक रोग गया वह मुझी शमा करे प्रवतेश्वर मुझी लगा क नहीं प्रवू प्रवतेश्वर ने शिव के समीप पहुच कर कहा मैं आपको ही पुकार रहा था अब उसकी तेयोरी और भी चड़ गई थी क्या बात है वीर सेना नायक प्रवतेश्वर तनकर सैनी के तरह साउधान के मुद्रा में खड़ा हो गया उसने शिव से एक निश्चित दूरी बना ली थी वो उस पवित्र भूमी पर नहीं खड़ा हो सकता था जिसने महादेव को पालने में जूला रखा था जैसे कि वो आधी नींद में हो प्रवतेश प्रवतेश्वर को लगतार गहरी दृष्टी से देखता जा रहा था उसके मुपर एक अजीब आश्चर मिश्रत अजनबी पन था शिव प्रवतेश्वर का बहुत आदर करता था आताव उसके इस प्रकार के खुले मूर्तिकरण से असुविधा जनक महसूस कर रहा था यह है कि यदि हमारी योजनाए सही है तो मैं आशा करता हूं कि हमें बहुत अधिक रक्त बहानी की आवश्यक्ता नहीं पढ़ने वाली है अध्याए 23 धर्म युद्ध पवित्र जिद्ध सूर्वंशी धनुष के आकार में विवस्थित हो चुके थे शक्तिशाली किंतु अत्यधिक लचीले हाल ही में स्थापित किया गया कच्छवा सैने दल मध में रखा गया था हलके शस्त्रो वाली पैदल सेनाओं से दोनों किनारे बनाए गये थे और अश्वा रोही दल दोनों किनारों पर सीमा बने हुए थे पिछली रातरी बिन मौसम की बरसात की कारण प्रतों को छोड़ दिया गया था पहियों के कीचड़ में फस जाने का जोकिम वे नहीं उठा सकते थे नए प्रसिक्षित धनुषधारियों का सैन दल पीछे की और रखा गया था बड़ी दक्षिता से उनकी पीट को आराम देने वाले आसन बनाए गये थे जिसके उपर व चंदरवंशी पैदल सेना के पीछे थे इसलेवे चंदरवंशियों की दृष्टी से पूरी तरह से छिपे हुए थे एक मानिकी आकरामक बनावट में चंदरवंशियों ने अपनी सेना को अपनी शक्ति के रुसार व्यवस्थित कर रखा था उनकी विशाल पैदल सेना 5000 सै मुहों की पंक्तिया थी जो अपना काम समाप्त करने के लिए तयार बैठे थे संख्या की दृष्टी से इस प्रकार की बनावट कम सेना पर सीधा आक्रमण करने के लिए सटीक थी जिससे आक्रमण को बहुत अधिक शक्ति एवं द्रणता मिलती कि इसके साथ ही ये बहुत ही ठोस बनावट थी जिसमें अल्लाचीला पर नहीं था दलों के मध्य थोड़ी जगहा रखी गई थी ताकि ये दियावशक्ता पड़े तो अश्वारोही दल धावा बोल सके सूरिवशी बनावट को देखते हुए च पराचेन युद्ध नियम पुस्तक को मूर्द रूप दे दिया था और उसके एक एक प्रष्ट का निष्ठा पूर्वक पालन किया था ये एक आदर्श तरीका होता यदि उनके शत्रों ने भी मानकिये युक्तियों का पालन किया होता दुर्भाग इसे वह एक तिबतिय क कबीले के मुख्या के विरुद युद्ध कर रहे थे जिसके नव प्रवर्तनों ने सूरेवंशी आक्रमण को पूरी तरह से रुपांत्रित कर दिया था युद्ध के मुख्य मैदान के किनारे एक चोटी पहाड़ी की और जियों ही शिव का घोड़ा पहुचा तो कोड़ी के जथे ईश्वर की पुकार से युद्ध का घोशनात करने लगें इंद्रदेव की जय अग्री देव की जय शक्ती देवी की वरुर्देव की जय जय पवन देव की ये पुकार छण भर में ही भुला दी गई जब सैनिकों ने देखा कि एक श्वेत अतिसंदर कर दिया हो वो गरजना इतनी विशाल थी कि बादलों में घर बनाने वारे देवताओं को भी बाहर निकलकर नीचे घट रही घटनाओं को देखने के लिए विवश कर दिया वक्र तीवरता से शिव के पास पहुँच गया जैसे ही उसने देखा कि शिव उसकी ओर आ रहे थ इस से पहले कि शिव उसके पास पहुंचते प्रवतेशवर भी तेजी से घोड़े से उतर गया और वक्र के समीप पहुच गया प्रभु दाए कर रहे हैं वक्र को उसके पैरों पर खड़ा करके शिव ने उसे आलिंगन बद कर लिया मैं आपका मित्र हूं ना की प्रभू विस्मित वक्र पीछे हड़ गया उसकी आत्मा धनात्मक उर्जा की धारा प्रवाधार के प्रवेश को स्विकार करने में असमर्थ थी उसने बु महादेव महादेव शिव एक ही वक्राकार चाल में कूदगर अपने अश्व पर चड़ गया उस चड़ी को उपर उठाते हुए उसने सूरिवंशी पंक्ति के साथ साथ एक और से दूसरी और तक घोड़े को दोड़ाया सूरिवंशी गरजना तीवर अतितीवर होती चली महादेव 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 सूरिवंशीयों शिव ने अपने हाथ उठाकर गरजना की मिलो हावासियों मुझे सुनो अपने अस्तित्य धारी इश्वर की बास सुनने के लिए सेना पूरी तरह से शान्त हो गई महादेव कौन है शिव ने दहार लगाई सभी भाव विभो होकर सुनने वालों किस्तिती में आ गए वे एक एक शब्दों को ध्यान से सुन रहे थे क्या वो एक उदास भरी उचाई पर बैठता है और विर्थ में ही देखता है जबकि साधार लोग वो करते हैं जो उसका कारे है नहीं कुछ सेनिक शब्द रहित प्रातना कर रहे थे क क्या वो सुस्ति से आशिरवात प्रदान करता है जबकि अन्य लोग सच्चाई के लिए युद्ध करते हैं क्या उदासींता से चुपचात देखता रहता है और मृत को गिंता रहता है जबकि जीवत व्यक्ति बुराई को नश्ट करने के लिए बलिदान देता है नहीं उस काईयों को नश्ट करने के लिए युद्ध का प्रारंब करता है सेना निस्तब्द खड़ी थी क्योंकि वो धनात्मा कूर्जा का अनुभाव कर रही थी मैं एक महादेव हूं शिवने गर्जना की सूर्वेंशियों द्वारा एक प्रतनिदी करने वाला गलगलाहर पाला श मैं अपने समख्ष एक लाख महादेवों को देख रहा हूं मैं देख रहा हूं कि एक लाख व्यक्ति बुराई से लड़ने के लिए तयार है और मैं देख रहा हूं कि एक लाख व्यक्ति बुराई को नश्ट करने की च्छमता रखते हैं सूरिवन्शों ने हैरानी से अपने निलकंट को देखा कि कि उनके शब्द उनके मन में घुसकर व्याप्त हो गए थे उनकी ऐसी हिम्मत नहीं बची थे कि भी प्रश्ण कर सकें क्या हम इश्वर हैं शिव के पास उत्तर था हर एक महादेव है मेलूहावासि विस्मित से ख़ड़े थे प्रतेग वो व्यक्ति जो वहा था हो महादेव था हर हर महादेव शिव ने गरजना की मिलुहा वास्यों की दहाल गुजी हम सभी महादेव हैं विशिद मौली कूर्जा प्रतेक सूरिवंशियों की नसों में दोड़ गई वे भगवान थे अब इसका कोई आर्थ नहीं था कि चंद्रवंशी संख्या में एक के मुकाबले दस अधिक थे वे भगवान थे यदि चंद्रवंशी एक के मुकाबले सो भी होते तो भी वीरे सूरिवंशियों की ही होनी थी वे भगवान थे हर हर महादेव सूरिवंशी सेना ने पुकार लगाई हर हर महादेव शिव ने चिल्ला कर कहा हम सभी भगवान हैं भगवान अपने लक्ष के कारे पर हैं अपनी तलवार बाहर निकालते हुए उसने अपने घोड़े की लगाम खीच ली अपने दोनों पिछले पैरों पर उठते हुए वो युद्धाश्व रूप से उग्रहिन लाया और बड़ी सफाई से घूमकर चंद्रबंशों को मुख महादेव बुरायों के लंबी अवधिया समाप्त हो जाएगी हर हर महादेव जब सेना भगवान के समान गर्जना कर रही थी जो कि वे थे शिव ने अपने अश्व को एल लगाकर प्रवतेश्वर के और रुख किया जो नंदी वीरभदर और वक्र से हिरा हुआ था उसके बाद उसने अपने अश्व को मोड़कर ध्वज वाहग को आग्या दी धनुदर ध्वज वाहग ने संकीत अत्मक ध्वज को उठा दिया वो लाल रंग का था जिस पर काले रंग से उगरूप से बिजली कड़कने वारा चिन्ध बना हुआ था सभी ध्वज वाहग को अर्ध व्रत्ताकार बनावाट में रखा गया था ताकि वे अधिक से अधिक चंद्रबंशी सेना को लक्ष बना सके जैसे ही आसमान बाडों के आवरण में छुप गया तो पांच हदार धनुदरों ने चंद्रबंशियों के उपर मृत्य की वर्षा कर दी अब हागे का निर्दई नसनहार जो प्रथम असंखे जनसमोहों के दलों पर हुआ था तो कुछ ही मिंटों में उनकी पंक्तिया तूटनी प्रारंब हो गई प्रथम सेना के दलों में मरने वालों एवं घायलों की संख्या इतनी विक्रालती कि वे अपने स्थान पर अडिग नहीं रह करण की पर्वतेशवर ने सेहिला कर अपने धोजबाको को संकेत दिया जिन्हों ने संदेश का प्रसाराण आगे कर दिया धनूर्धरों ने कुछ चन के लिए बाणों को चलाना बंद कर दिया पहियों को दाहिनी और घूमाकर उन्होंने अपने पैरों वाले धनुष के आ के दलों पर बाणों की वर्षा ने दूसरी पंक्ति के दलों को चुड़ायल की भाती डरा दिया इस मद्द शिव ने देखा कि चंद्रवशी अश्वरोही दल आकरमण करने वाली इस्थिती में आ चुका था वो परवतेश्वर की ओर मुड़ा औरस ने कहा सेना नायक उनकी अश्ववाहीनी आगे बढ़ रही है वे हमें तितर बितर करके धनुदरों पर आकरमण करने का प्रयास करेंगे हमारी अश्ववाहीनी को उन्हें मैदान के मध्य में ही रोग देना होगा जैसी की प्रभू किया परवतेश्वर ने कहा मैंने चंद्रवश्यों की इस चाल क को बहुत अधिक आगे नहीं निकलना है अन्यता हमारे ही बाण उन्हें घायल कर सकते हैं और उन्हें पीछे भी नहीं भागना है उन्हें मध्य में एक इस्थान पर डटे रहना है कम से कम अभी और पांच मिन्टों तक मैं आपसे सहमत हो हमारे धर्लुदरों को इतने और स चंद्रवंशियों प्रती आक्रमणों को रोकने के लिए बिजली की कड़ा की तेज गती से गरजना करते हुए आगे बढ़ गये इस मध्य चंद्रवंशियों की दूसरी पंक्ति के दलों में गडबड़ी और भी बढ़ चुकी थी क्योंकि निर्दई एवं कुरूड क्योंकि वे इस निश्ट्र संगार से बचने का प्रयात्न करने लगे थे और लंबी दूरी की मारक छमता प्रभू परवतेश्यों ने शिव की और देखकर कहा जैसे ही वो उनकी मूब भाशा समद चुका हो शिव ने सहमती में सिरह लाया इस मद्य युद्धिभूमी के प पराजय लगभग निश्ची थी वे अत्यधिक क्रोध की उनमतता से संगर्श कर रहे थे जैसे घायल शेर हो तलवारे मांस एवं हड्डियों को काट रही थी भाले बल्लम कवचों को छिद्रियुक्त बना रहे थे सैनिक अपने कटे हुए अंगों के बावजूद युद् चाहते थे जो धनरुधरों को सुरक्षा प्रदान किये हुए थी कि दुद्रभाग सेवे सूर्यवंशियों के दो सबसे भीशन सेनापतियों के विरुद्ध युद्ध कर रहे थे माया श्रेनिक और विद्युन माली ने अत्यधिक उगरता से युद्ध किया और उस विश और वीरता से डटे होए थे अब उनकी ढाले इतनी शक्तिशाली नहीं रहे गई थी कि बाणों को रोग सके तो उन्होंने मिरत सैनिकों के शरील को ढाल बनाना प्रारंब कर दिया था लेकिन विपंक्ति में डटे रहे थे क्या अब हम इसे बंद करके आकर्मन कर दें मागों को भी नश्ट कर सकते हैं यदि उनकी भी पंक्ति में भगदर मजती है तो समझे कि उनके वक्ष स्थल में घवराहट के लहर फैल जाएगी आप बिल्कुल सही है प्रवतेश्वर ऐसा ही करते हैं इस मंद्य पश्च्यमी सीमा पर चंद्रवंशियों ने अपने आश जाकर पुना मिल गए तो विद्दिम माली ने अपनी टुकडी को धरुष के खिनारे वाले स्थान पर पुना लाकर खड़ा कर दिया चंद्रवंशियों का सामना कर रहे थे थोड़ा कठिन तत्व के बने होए थे आठीदी घानी पहुशने के बाद भी विए कठोड़ता स संघर्ष कर रहे थे और पीछे हटने से इंकार कर रहे थे माय श्रिनिक एवं उसके दल ने शत्रूओं को रुकने के लिए घमासान युद्ध किया था अचानक ही बाड़ों की वर्षा रुख गई धरुद्धरों को रुख जाने का संकेत दिया जा चुका था अब जबकि कि उनका लक्ष बिना उनके हस्तक्षेप के ही पूरा हो चुका था तो चंद्रवंशी सेना पती ने अपने अश्वरों ही दल को पीछे हट जाने का आदेश दे दिया उधर माय श्रिनिक ने भी अपने दल को पीछे हट कर पुना अपने मौलिक स्थान पर लाकर खड़ा कर दिया क्योंकि उसे महसूस हो गया था कि युद्ध का मुख्या आकरमण अब कुछ ही छड़ों में प्रारंब होने वाला था सेना नायक क्या हम प्रारंब कर सकते हैं शिव ने बाएं भाग की और सिरह लाकर पूछा जैसी प्रभू की इच्छा परवतेश्वर ने उत्तर मैं जीत जाओंगा प्रभू चलिए देखते हैं शिव मुस्कुराया उसके आंके ठीटोली करने वाली मुद्रा में संकुचित होएं परवतेश्वर अक्तिधिक पूर्ती से अपने आश्व पर सवार हुआ और नेत्रत्व करने के लिए चल पड़ा शिव अपने अनुगा होगा बुरायों का आज ही सर्वनाश होगा हर हर महादेव जो ही शेंक ध्वनी ने सूरिवंशी आक्रमाण की गोशना की तो सैनिकों ने अपने तीवर स्वरों को गुंजाय मान कर दिया कानफ़ो शोर मचाते हुए पैदल सेना ने चंद्रवंशियों के और आक्रमाण करन देते हुए इस मध्य तीसरी एवं चौथी पंक्ती के बचे हुए साहस्ती चंद्रवंशी सेनिक टेजी से एक पंक्ती बनाने के प्रयत में जूटे थे ताकि सूरिवंशियों के घाता का आक्रमाण का सामना कर सके लेकिन अंगिनत मृतिकों के शरीरों के युद के मैदान में होने की कारण वे पारंपरिक चातुरंग बनावट में नहीं आ पा रहा है थे जो उन्हें चैति चलन के अनुमती प्रदान कर पाता और इससे पहले की सूरिवंशी सेना उन पर आक्रमन करती वेक पतली पंक्ती में एक साथ भीड की तरह ही घट्टे हो पाए किनारों पर हल्की पैदल सेना अपने किनारे वाली सेना से धीमें होकर पीछे थी क्योंकि कछुवे के दलों की घदी अबाद रूप से चलने वाली कछुवा टुकुडियों ने चंधर्वंशीों के मद्धी हिस्से को च्षित निभेने कर दिया चंधर्वंशीयों के सबस अक्रमन के कारण ही किषिनारवेख भाग बिखर गया और शूरीवेश्यव внутласти के अधर के उग्रारों रूप ऑपने भाक निंतरत्व कर रहा था हुए असामने आने वाले सभी संदर्वेश्यू की पूरी तरह से नश्च कर रहा है उसे तब आश्र हो बिखाkaa कि शत्रों की पंक्ति छीड होने लग गई थी उसने अपने से आगे बढ़कर आक्रमण करने दिया और स्वायम को उची उठाकर आसपास हरोर दृष्टी दवडाई ताकि जान सके कि कहां क्या हो रहा था यह देकर स्थब्द रह गया कि चंदरवंशी पंक्ति जो उसका विर और सूरी वंशीयों पर विद्वन्शकारी प्रलैल आ सकते हैं मेरू हवासियों शिव ने गर्जना की मेरे पीछे आओ शिव के ध्वज बाहक ने अपनी जंडी उची कर दी सैनिकों ने शिव का अनुसरार किया निलकंठे ने उन चंदरवंशीयों के उपर बगल से धाव बुल दिया जो कश्मा टुकडियों पर बगल से आकरमन कर रहे थे एक और से तुर और दूसरी और से शिव के आकरमने चंदरवंशीयों के साहस को अंत्रह तोड़ कर रग दिया जो कुस समय पूर्व एक विशाल का चंदरवंशी सेना थी वह अब कहीं कहीं पर एगाध व विलक्षा और प्रकटी करण सती अपने तंबू से तेजी से बाहर आ गई उसके पिछे क्रतिका और आयुर्वती थी थोड़ा धीरी चलिये सती आयुर्वती ने दोड़कर चलते हुए उनके पास पहुचते हुए कहा इस प्रकार कि आपकी इस्थिती में सती ने खीस के सा आयुर्वती को देखा लेकिन उसने अपनी चाल कम नहीं की वो तेजी से राजशाही तंबू की और बढ़ती चली जा रही थी वहाशिव और प्रवतेश्वर विजय की घुषणा के बात बहुत चुके थे उसे ये सूचना मिली थी नंदी और वीर्भदर प्रवेश गया है कि किसी को भी अंदर प्रवेश ना करने दिया जाए क्यों आश्यर चकित आयुर्वती ने पूचा मैं नहीं जानता देवी मुझे शमा करें कोई बात नहीं आयुर्वती ने कहा आप तो केवल अपना कर्तव कर रहे हैं विर्भादर ने कृतिका की ओर देखकर कहा म इस बात समझ में नहीं आ रही है सती चकेत थी कि परवतेश्वर शिव को प्रभू कहकर संबोधित कर रहे थे किन्तों शिव को सुरक्षित देखने की खुशी ने उसकी इस सोच को एक और कर दिया शिव सती शिव उसकी और मुड़कर भूद शिव उसकी और मुड़ते हो सती जड़वात हो गई थी क्योंकि जब उन्होंने सती को देखा तो वे मुस्कुराय नहीं थे उनके मुख पर विजय मुस्कान नहीं थी उन्होंने अपने घाओ पर मरहम पट्टी भी नहीं करवा रखी थे क्या बात है सती ने पूछा शिव ने सती को गहरी दृष्टी स देखा उसके मुख के भावों ने सती को विश्लित कर दिया वो परवतेश्वर की और मुड़ी उसने कुछ चड़ के लिए एक जबरन मुस्कान वाली मुद्रा की इस प्रकार की मुस्कान उनके मुख पर तभी आती थी जब वे किसी बुरे समाचार से उसे बैचाना चाहत आपने सूरिवंशियों को अब तक की सबसे महान विजय दिलाई है चंदरवंशियों को ये घंगोर पराजे मेरे दादाजी द्वारा देने वाली पराजे से भिस्रेश्ट है आपको तो गर्व होना चाहिए मैंने चंदरवंशियों के साथ किसी नागा को नहीं देखा शिव ने कहा नागा लोग वहां नहीं थे सती ने पूछा ये तो समझ के बाहर है हाँ शिव ने कहा उसके आखे कुछ पूरवा भास के संकेत दे रही थी यदि वे चंदरवंशियों के साथ इतने हिले मिले दूरह प्रियोग में लाया जा रहा था तो उनकी दक्षता युद्ध में उनके लिए और भी उपयोगी छोती लेकिन वे कहते हो सकता है उनके मध्य धरार हो गई हो सती ने कहा मैं ऐसा नहीं मानता प्रभतेश्वर ने कहा युद्ध ही उन दोनों सती चौक कर पीछे हड़ गई, उनकी इस आसामाने उगरता से वो विस्मित रहे गई, वे ऐसे तो ना थे, इस मद शिव को अनुभाव हो चुका था कि उसने क्या कर दिया था, उसने तुरन थी अपने रक्त से सने हाथ से सती का हाथ थाम कर कहा, मुझे छमा कर दो सती, असल म गले लगाया, शिव के मुख से पीड़ा के कारण हलकी सिसकारी निकल गई, उसके घाव पीड़ा दे रहे थे, दक्ष ने तदकाल उन्हें छोड़कर एक अदम पीछे ले लिया, मुझे शमा करे प्रभू, अपने सहाय के और मुड़कर दक्ष ने कहा, आयरुवदी बाहर क्यों है, उन्हें अंदर बुलाओ, उन्हें प्रभू के घावो पर मरहम पटी लगाने दो, नहीं रुको, शिव ने उस सहाय को कहा, मैंने ही कहा था कि कोई मुझे तंग ना करे, बात में भी घावो का उपचार किया जा सकता है, शिव ने दक्ष के और मुड़कर कहा, महा को धनेवाद ग्यापित करना चाहता था, हमने वो किया है, जो मेरे पिता भी नहीं कर सके थे, ये एक पूर्ण विजय है, इसे पहले कि दक्ष उनका ध्यान पुना अपनी और खीच पाता, शिव एमुम परवतेश्वर ने कुछ पल के लिए दूसरे को देखा, जब हम यह बात कर रहे हैं, तो समराण दिलीप को यहां लाया जा सकता है, दक्ष ने कहा, क्या? परवतेश्वर ने आश्चर इसे पूछा, किन्तो हमने तो अभी कुछ समय पहले ही सैनिकों को उनके खेमे में भीजा था, वो इतनी श्रीगरता से उसे बंदी नहीं बना पाया होंगे नहीं परवतेश्वर, दक्ष ने कहा, मैंने अपने नीजी पहरादारों को बहुत पहले ही भेज दिया था, अवलोकन विदिका से हम देख सकते थे कि जब तक प्रभू और आपने तीसरा आक्रमन किया था, तब तक चंदरबंशी पराजित हो चुके थे, एक दूरी से जो आत्मसमरपड की शर्तों के बारे में विचार रिमर्श नहीं कर लेना चाहिए, हम क्या प्रस्ताव रखेंगे, प्रस्ताव? दक्ष ने पूछा, उसकी आखे विजय के परम आनंद से जिल मिला रही थी, सच्चाई से कहें तो ये देखते हुए कि उसकी कैसी घंगोर परा चंसा करती रहेंगी, इससे पहले कि चकित शिव पूछ पाता कि दक्ष ने अपने मन में क्या सोच रखा था, राजशाहिद हिंडूरा पीटने वाले ने दिलीप के उस तंबू के बाहर उपस्तिती की घोशना कर दी, उसके साथ राजजय भिशेक हुआ, उसका राजकुम तो सती वहां से बाहर जाने को हुई, शिव ने हाथ बढ़ा कर उसका हाथ पकड़ लिया, वो मुड़ी और उसने शिव की आवशक्ता को समझ लिया, उसके बाद वो शिव के पीछे रखी कुरसी पर जाकर बैठ गई, दक्ष ने उसके बात पकार कर कहा, उसे अंदर आने शिव बुराई के मुख को देखने के लिए व्याकुल था, नागाओ के अनुफस्तिती के बारे में संधे होने के बावजुद वो सचमुची ऐसा मान रहा था, कि उसने सच्चाई से एक न्याय संगत युद्ध किया है, उसने सोचा कि चंदरवन्शियों के उस दुष्ट राजा के पराजित मुख को देखने पर ही पूर्ण विजय होगी, दिलीप अंदर आया, शिव चकित होकर सीधा हो गया, जैसी उसने आशा की थी दिलीप वैसा कदाप ही नहीं था, वो देखने में एक व्रध व्यक्ति जैसा था, जो द्रश मेलूहा में सोम्रस के कारण व लिरले ही देखने को मिलता था, वरध होने पर भी दिलीप का वैक्तित सुन्दर था, वो मध्यम कदका और थोड़े मांसर शरीक के साथ उसकी तचा काले रंग की थी, मिलूहा वासियों के साथगी भरे पहनावे की तुलना में उसका पहनावा मौलिक रूप से भिन्न था, एक चमकदार गुलावीध होती, चमकदार बैगनी रंग का अंग वस्तरम और प्रचूर मातरा में सुरन आभूशर उसके अधिकतर अंगों में पहने होने के कारण उसे आकरशक बना रहे थे, उसके चेहरे से प्रतीत हो रहा था कि उसने जीवन को बहुत ही आमोद प्रमो भी दे रखा था, अभिशिक्त राजकुमार भागिरत कहा है, दक्ष ने पूचा, मैंने उसे बाहर प्रतिक्षा करने के लिए कहा है, क्योंकि वो थोड़ा क्रोधी स्वभाव का है, दिलीप ने कहा, वो केवल दक्ष को देख रहा था, और किसी अन्नी की उपस्तिती मानन अपने से इंकार कर रहा था, उसने आगे कहा, क्या आप मिलुहा वासियों में अपने अतिती को बैटने के लिए कुरसी देनी की रस्म नहीं है, आप अतिती नहीं है समराड दिलीप, दक्ष ने कहा, आप बंदी है, हाँ हाँ मुझे पता है, आप मस्करी पसंद नहीं करते गया, दिलीप ने वेंग्यात्मक धंग से कहा, तो फिर इस बार आप लोग हम से क्या चाते हैं, दक्ष ने दिलीप को प्रश्चि सूचक दिश्टी से घुरा, आप लोगों ने सौ साल पहले ही यमुना का जल चोरी कर लिया है, दिलीप ने कहना जारी रखा, अब और क्या चाते हैं, शिव ने आश्चर से दक्ष के दूर मुड कर देखा, हमने यमुना का जल चुराया नहीं है, दक्ष क्रोध से चिलाया, वो हमारा था और हमने वापस ले लिया था, हाँ जो भी हो, दिलीप अपने हाथों को लहरा कर इस बात को वहीं समाप्त करता हुआ बोला, इस बार आपकी क्या मांगे हैं, जिस प्रकार वारतालब चल रहा था, उस पर शिव अचंबित था, उन लोगों ने अभी अभी इस दुष्ट विक्ति को पराजित किया था, उसे पश्चतापी होना चाहिए था, लेकिन वो दूसरों को नीचा दिखाने वाला वेवहार कर रहा था और दंभी था, दक्ष न दिलीब को अपनी आखें बड़ी करके और मधुर मुस्कान के साथ देखते हुए कहा, मैं कुछ लेना नहीं चाहता बलकि आपको कुछ देना चाहता हूं, दिलीब ने सावधानी पूरवक अपनी भौहों को उपर उठा कर पुछा, हम आप में सुधार लाएंगे, दिलीब ने खीकी वाली हसी से पूचा, हम में सुधार? हाँ, मेरे सेना नायक परवतेश्वर अब आपके सुधीब पर हमारी राज प्रतिनिदी के तोर पर शासंग करेंगे, आप नाम मातर के समराठ होंगे, परवतेश्वर ये आएगा, ऐसा प्रतित हुआ कि दिलीब को अपनी हसी रोकने में बहुत कठिनाई हो रही थी, क्या आप सच मुझ में ही ये सोचते हैं कि आपके सीधे साधे लोग स्वधीब पर साशन कर सकते हैं, मेरे लोग आस्थिर हैं, वे आपके देशों को कभी नहीं सुनेंगे, सच मुझ में, वो कहां से आता है, मुझे परकाशित कीजिए, दक्ष ने शिव के और जुक कर कहा, देखिए हमारे साथ कौन बैठते हैं, दिलीब दक्ष के दाहिने मुड़ा और उसने अविश्वासी होकर पूछा, ये कौन है, इंद्रदेव के नाम पर इसमी क्या विश नीला कंठ प्रदीप्त हो रहा था, अचानक दिलीब की वो अहंकारी मुस्कान अद्रश हो गई, वो सदमे में प्रतीत हुआ, उसने कुछ कहने का प्रयास किया, लेकि शब्द उसके मुख से बाहर नहीं आ रहे था, हाँ, हे भरष्ट चंदरवन्शी, दक्ष ने अवग् अबता से उसकी पीट में जूरा गोपा था, वेहाथ उसके प्रीव प्रिताशरी का हो, बढ़ती हुई शंकाओं से शिव का हर्दय अशांत था, ये बैठक इस प्रकार से होनी निरधारत नहीं थी, दक्ष ने धंकी भरे स्वर में बोलना जाली रखा, नीलकंठ ने प्रत यत कर लिया था कि वो कह सके, आप जो कहें, इससे पहले कि दक्ष अपने गरजन वाले स्वर में कुछ और कह पाता, दिलीप मुड़ा और लडख़ाते हुए तंबू के आबरन के और चल पड़ा था, बाहर निकलने से पहले वो शिव को इबर पुना देखने के पीछे मु लिवान थे, परवतेश्वर के और मुड़कर उसने कहा, परवतेश्वर दिलीप तूटा हुआ है, आपको स्वधी पासियों को नियंतर करने में और उन्हें हमारी जैसे जीवनशैली के और लाने में कठिनाई नहीं होगी, हम लोग इतिहास में सकारे के लिए जाने जाए शीव इन बातों पर ध्यान नहीं दे रहा था, उसका परिशान हर्दे उचित उत्तरों की खोच कर रहा था, एक संगर्ष चुकुछ घंटों पहले तक न्याय संगत प्रतीत हो रहा था, अचानक ही वो गलत प्रतीत हो रहा था, वो आसहाय सा सती के और मुड़ा, सती ने ध आप इस सम्मान की योग्य है प्रभू, आपने इस सुहावने दिन के लिए हमारा नेतरत्व किया है, इस समय ये वारतलाप शिव को उतना महातपूर नहीं प्रतीत हो रहा था, उसके पास इतनी उर्जा नहीं बची थी कि वो कोई उत्ता सोच सके, उसने खोई-खोई-खो परवड़ी फैल जाए, कल प्राता काल ही हमें आयोध्या पर नियंतर करने के लिए प्रस्थान करना होगा, शिव के और नमस्ते करने के बाद दक्ष मुड़कर जाने को हुआ तो उसने परवतेश्वर से पूछा, परवतेश्वर आप नहीं चल रहे हैं, परवतेश्वर शिव की ओर देखा, तो उसके चहरे पर चिंता की रिखाएं उभर आई, परवतेश्वर दक्ष ने दोहराया, एक छड़ सती को देखता हुआ, परवतेश्वर मुड़कर चला गया, सती आगे बढ़ी शिव के चहरे को कोमलता से थामे होए, शिव के आँखे अत्यधिक ठ लगाने की और अग्रसर था, अचानक वो बहुत उचे स्वर में चिलाया, नंदी, नंदी तकाल अंदरा पहुचा, नंदी, क्या तो मैं गुलूबंद ला सकते हो, गुलूबंद प्रभू, नंदी ने पोचा, हाँ, कि तो क्यों प्रभू, क्योंकि मुझे चाहिए, शिव उचे स्वर में चिलाया, नंदी अपने प्रभू के इस हिंस प्रकार के उत्तर से सब धोकर तेजी से बाहर भागा, सदी और आयुर्वती ने आश्चर में शिव को देखा, इससे पहले कि वो कुछ कह पाते, शिव अचानक ही गिर पड़ा, अचेत, वो तीवर गती से दौ शान्ती को भंग कर गई, सहायता, मेरी सहायता करें, वो रुख गया, नहीं, इस बार नहीं भागेगा, वो उस राक्षत से लड़ाई करेगा, वो महादेव था, ये उसका कर्तव्य था, शिव धीरे से पीछे मुड़ा, उसकी तलवार निकली हुई थी, उसकी ढाल उसके ह मैं से पहुच जाओंगा, मैं इस बार उसे निराश नहीं करूँगा, मेरा रक्त मेरे पापो को धो डालेंगे, उसने उस अंतिम जाडियों के जुर्मट से उपर छलांग लगाई, काटो ने उसके शरीर के मांस को एक लोभी की तरह काट कर रख दिया था, किंदु वो जिहान केंदरन को तोड़ डाला था, उसने अपनी ढाल को धीमे से नीचे किया, बहुत धीमे से, हे प्रभू, पीड़ा में उसकी चीख निकल गई, इस तरी भूमी पर व्यथित पड़ी हुई थी, एक छोटी से तलवार उसके वक्षिस्तल में गड़ी हुई थी, वो छो पुरवक चीखा, और एक जटके से उड़ बैठा, क्या हुआ शिव, सती ने चिंदित होकर पूछा, जपटकर उसके हाथ को पकड़ते हुए, शिव ने विसमे से कक्ष में चारोड देखा, चिंदित परवतेश्वर एवं आहिर्वती भी खड़े हो गए, और बोल पड़ लोगों पर भी इसका प्रभाव पड़ा है, शिव ने धीरे धीरे जब अपना मांसिक संतुलन पाया तो वो अपने बिस्तर से उठकर खड़ा हो गया, सती ने उसकी सहायता करने का प्रयास किया, किन्तु उसने स्वयम ही उठने का हट किया, उसका गला अत्यंत ही दुखध मैं आसमान को देख लिया था, हाँ, चिंतित आयर्वती ने कहा, लगभग 36 घंटे, 36 घंटे, चेकित शिव के मुख एक चीख निकल पड़ी, और वो एक आरामदाय कुरसी पर लगभग गिर सा गया, उसने एक दरावने आकार के विक्ति को पीछे की और बैठे हुए देख उसकी आखे पटियों से बंधी हुई थी, और उसके अंगच्छे दन किया हुआ, बाया हाथ रसी के साहरे लटका हुआ था, धिहान से देखने पर शिव आश्चर में बोल पड़ा, द्रपकु, जी हाँ प्रभू, द्रपकु ने सैनिक अभिवादन करने के लिए उठने का प्रयास करते हुए कहा, हे भगवान द्रपकु, तुम्हें देकर बहुत ही अच्छा लग रहा है, क्रपया बैठे रहो, आपको देखना स्वरगी अनभूती है प्रभू, तुम्हारी और युद्ध कैसा रहा, मैंने अपने बहुत से लोगों को खो दिया प्रभू, बहुत धनेवाद प्रभू, सती अपने पती के बालों में हाथ फेरते हुए खड़ी थी, क्या आप निश्चित रूप से बैठना चाहते हैं शिव, आप कुछ दिर के लिए लेट सकते हैं, मैंने उस अंजानी मुद्रा में कुछ अधिक ही आराम कर लिया है सती, शिव ने शरारत भरी मुस्कान के साथ कहा, परवतेश्वर दरपकु और आयर्वती के मूँ से हलकी हसी फूट पड़ी, सती को हसी नहीं आई, वो शिव को अत्यधिक ध्यान पूर्वक देख रही थी, वे कुछ अधिकी प्रियास कर रहे थे, वे भूलने का प्रत्न कर रहे थे, वे सामराज ने अनुभव किये कि परस्थितियों को देखते हुए स्वधीब को बिना शासक के अधिक दिनों तक रखना उचित नहीं होगा, उन्होंने इसे महातपूर्ण समझा कि समराठ दिलीब को बंदी बनाये हुए सूरिवन्शी सेना को समस्त सामराज में विर्मना करा करना चाहिए, ताकि स्वधी पासियों को पता हो और वे इस नए विधान को सुईकार कर लें, तो फिर हम लोग आयोध्या नहीं जा रहे हैं, हम लोग जाएंगे प्रभू, आयरुवती ने कहा, कुछ दिनों के बाद, जब आप पूरी तरह से स्वस्त और पूर्व की भात कि एक सदस्य को पीछे छोड़ दिया है, ताकि बंदी साथ में रहने पर हमारी अपेक्षक्रत छोटे सैने दल पर स्वधी पासि भूल कर भी आकरमार ना करें, तो इसका अर्थ है कि हमारे खेमें में समराण दिलीप के परिवार का सदस्य भी है, जी हाँ प्रभू, परव परवतेश्वर ने तीवर आँखों से आयर्वती को देखा, क्या हुआ, शिव ने पुना पूछा, इतना कुछ भी महतपूर नहीं है प्रभू, परवतेश्वर ने विचित्र तरह संकोच पूर्टा से कहा, वो ऐसा है कि वो कुछ अधी की दमदार है, तो फिर ठीक है, मै उसके रास्ते में कभी ना पड़ो, शिव ने मुस्कुराते हुए कहा, ये मारग सही प्रतीत होता है, परवतेश्वर ने मांचित्र पर संकीत करते हुए कहा, पिछले पाश दिविसों में शिव और विशाक्त होने वाले सभी सैनिक भले चंगे हो चुके थे, आयोध्या क के बारे में सोचने का कोई अर्थ नहीं है, मैं निच्चित तोर पर कह सकता हूँ कि वो उस बैठक के दौरा नाटक कर रहा था, चिंदरवंशी बुरे लोग हैं, बेकिसी भी प्रकार का दोखा देने में माहिर है, हमारा युद्ध नियाय संगत था, हम लोग कल प्राता प नंदिर को अच्छी तरह से रखा भी हैत्वा नहीं, अपनी ग्रणा में उसे नश्ट ना कर दिया हो, उनकी ये बादचीत एक अत्यंती उच्च इस तरिये शोरगुल से बाधित हो गई, परवतेश्वर ने गुस्से में अपनी तेवरी चढ़ा कर पूछा, वहां बाहर क कहो कि वह अपने तंबू में प्रतीक्षा करें, परवतेश्वर ने गुर्रा कर कहा, मैं कुछ ही मिंटों में उनसे मिलता हूँ, मैं प्रतीक्षा नहीं कर सकती सिनना नायक, आवरण के पीछे से एक शक्तिशाली स्त्री का स्वर उपरा, शिव ने परवतेश्वर को संकेत कि उन्हें आने दिया जाए, परवतेश्वर ने आवराण के ओर मुण कर कहा, नंदी, वीरभद्र उन्हें अंदर लेकर आओ, किन्तो अस्त्र शस्त्र आदी के लिए उनका परिक्षान कर लेना, कुल्सी छड़ों में नंदी एवं वीरभद्र के साथ आनंद मही ने शिव की भौएं उपर उड़ गई, वो अपने पिता से अधिक लंबी थी, और ध्यान भंग करने वालियों की तरह सुंदर थी, अखरोट के गहरे रंग वाला उसका सुरूप उसके शरीर का संपूरक था, जो प्रचूर मात्रा में कामुक किन्तु स्वस्त था, उसकी हिर्णी ज भौती को संकट पूर्ण तरीके से कमर में बहुत नीचे की और बांधा हुआ था, और जो घुटनों से कई इंच ऊपर तक ही थी, जबकि उसे पीड़ा युक्त तरीके से अपने कमनी नितंबों पर कसकर लपेटा हुआ था, वो लंगोर से कुछ ही लंबी थी, जो मेलुह वासी पुरुष अनुष्ठानिक स्नान के समय पहना करते थे, उसकी चोली कुछ-कुछ उसी प्रकार के कपड़े के टुकड़े से बनी हुई थी, जो मेलुहा वासी इस त्रियों दौरा पहनी जाते थी, किन्तो अपबाद रूफ वो उपर से उसके विशाल उरोजों को आ करते हुए आनंदमई ने धावा बोला, विसमित नंदी एवं सती ने दृष्टी कड़ा कर उसको देखा, जबकि शिव एवं वीरभद्र के मुख पर एक आश्चरि मिश्चित मुस्तकान थी, परवतेश्वर ने हलका सा सिर्ह लाया, आप कैसे हैं परवतेश्वर? आनंद परवतेश्वर ने तीखे स्वर में पूछा, हम लोग एक महातवपूर्ण बैठक में हैं, जिसकी मुझे अपिलाश्चा है कि आप उसे सच में पूरा करेंगे सेना नायक? आनंदमई ने निस्वास छोड़ते हुए कहा, परवतेश्वर शर्म से और भिलाल हो गया, राज परवतेश्वर ने नंदी की और मुणकर आश्चर में देखा, नंदी ने तुरंत अपना मुझ खोला, प्रभू इन्हें मातर एक गिलास दूद के आवशक्ता नहीं है, बलकि पचास लीटर के आवशक्ता है, आहार वितरन नेंतरन के तहत इसकी अनुमती नहीं दी जा सक सकती है, पचास लीटर दूद पीने वाली है, परवतेश्वर चीखा, उसके आँखे आश्चर में फटी रह गई, वो मुझे सौंदर इस्नान के लिए चाहिए सेना नायक, आनंदमई ने कुरुद दृष्टी से देखा, आप हम लोगों को एक लंबी यात्रा पर ले जान नहीं होगा, आनंदमई ने लगबग चेतामनी वाले स्वर में कहा, शिव अब अपने पर नियंतरन ना रख सका और ठाहा का मार कर हस पड़ा, तुम क्या समझते हो, कि तुम किस बात पर हस रहे हो, शिव के और मुड़ते हुए आनंदमई ने गुस्से से देखा, आप प् पिता से ऐसा क्या कुछ कह दिया, कि वैब बातचीत भी नहीं कर रहे है, तुम मुझे तो इतने धमकी भरे नहीं लगते हो, आप जो कुछ भी बोल रही है, उसके बारे में सावधान रही है राज कुमारी, परवतेश्वर ने क्रोधित होते हुए समझाया, आप शायद य ये नहीं जानती कि आप किस से बात कर रही है, शिव ने परवतेश्वर को अपना हाथ उठा कर शान्त होने के लिए कहा, किन्तु वो तो आनंदमई थी, जिससे शान्त करने के आवशकता थी, तुम चाहे जो भी हो, जब हमारे प्रभु पधारेंगे तो तुम लोग सभी चूर चूर हो जाओगे, जब वे स्वधीप में उत्राधिकारी बनकर नीचे आएंगे, तो तुम जैसी बुरईयों का नाश कर देंगे, क्या, इन्हें अभी बाहर निकालो नंदी, परवतेश्वर ने चीक कर कहा, नहीं रुको, शिव ने कहा, आनंदमई की और मुड़क कर उसने पूछा, आपके कहने का क्यारत है, कि जब वे स्वधीप में उत्तराधिकारी बनकर नीचे आएंगे, तो हम जैसी बुरईयों का नाश कर देंगे, मैं तुम्हें इसका उत्तर क्यों दो परवतेश्वर के प्रभू, परवतेश्वर अत्यदिक फूर्ती से आगे बढ़ा और उसने तलवार निकालकर आनंदमई की गरदन के पास ले जाकर दिखाते हुए कहा, जब प्रभू कुछ पूछते हैं, तो आप उत्तर देंगी, क्या आप हमेशा इतनी ही फूर्ती दिखाते हैं, आनंदमई ने ध्रिष्टता पूर्वक कहा, या फिर आप कभी कबार धीमी कती से भी कुछ काम कर सकते हैं, अपनी तलवार अत्यधिक समीप लाते हुए परवतेश्वर ने कहा, प्रभू को उत्तर दीजे राजकुमारी, अपना सिर्फ हिलाते हुए आनंदमई शिव की और मुडी, हम अपने प्रभू के आने के प्रतीक्षा कर रहे हैं एक अत्यन्त ही गहरा अनिष्ट दर्शन शिव के हिर्दय में समा गया, वो अपने अगले प्रशन से अत्यन्त ही भैभीत था, लेकिन उसके अंतरमन ने उससे कहा कि नहीं उसे पूछना ही चाहिए, तुम कैसे जान पाओगी कि वे ही तुम्हारे प्रभू है, तुम इसमे वे ना तो सूरिवन्शी होंगे और ना ही चंदरवन्शी, किन्तो वे जब भी आएंगे, हमारे पक्ष में ही आएंगे, शिव ने अंतरमन के स्वर ने उससे कहा, कि अभी बात समाप्त नहीं हुई, और अभी और भी कुछ कहना है, अपनी कुरसी के हथ्थे को बल पूरव और भी क्रोदित हो चुगी थी, परवेतेश्वर ने आखे तरेर का डरावनी दृष्टी से आनन्दमई को घुरते हुए कहा, हेनारी आप असत्य बोल रही है, सुईकार कीजिए आप असत्य वचन बोल रही है, मैं क्यों असत्य आनन्दमई बीच में ही रुख गई, क्यो आकर उसने पूछा, आपका गला क्यों ढखा हुआ है, इन्हें बाहर ले जाओ नंदी, परवेतेश्वर ने आप कहा की, आप कौन है, नंदी और विर्भद्र ने आनन्दमई को बाहर खीचने का प्रयास किया, आश्यर जनक शक्ती के साथ वो उनसे संघर्ष करने लगी औ बोली, अपना गला दिखाईए, उन्होंने उसके हाथ पकड़ कर पीछे की और कर दिया, उसने विर्भद्र के दोनों पैरों के मद्धे अपने पैर से चोट मारी तो अतिधिक पीड़ा में कराहा कर पीछे हड़ गया, फिर उसने शिव की और पलट कर कहा, आखिर आप कौ रही थी क्योंकि पूरा ब्रह्मांड ही अनियंतरित गती से उसके सामने घोमता द्रश्टिगत हो रहा था, विर्भद्र ने पुरा जपटकर उसकी बाहें पकड़ लिया, और नंदी ने उसे उसके गले से पकड़ लिया, तो उसने नंदी के हाथ को कुरूरता पूरवक का पीड़ा से छटपटाता हुआ नंदी ने जो ही अपना हाथ कीचा तो वो अत्यदी उचे स्वर में चिलाई, मुझे उत्तर दीजे भगवान के लिए आप हैं कौन? शिव ने सिर उठा कर छण भर के लिए आनंदमई की संतब्त आखों को देखा, जिस पीड़ा का उसने सं पर सहस्त्र कोड़े बरसा दिये, व्यथा की जौलाओं ने उसकी अंतरात्मा को जला कर रख दिया था, स्तब्द आनंदमई अचानक ही जडवत हो गई, उसकी आँखों की दैनेटा मेलुहा के वीरों से भी वीर युद्धा को भौचक्का कर देती, तूटे हुए स्वर मे उसने धीमे से कहा, आप तो कथी तुरूप से हमारे पक्ष में आने वाले, उसने नंदी एवं वीर्भद्र को उसे बाहर ले जाने से नहीं रुका, परवतिश्वर ने अपनी आखें नीची कर ली, वो शिव को देखने की हिम्मत नहीं कर सकता था, वो एक आदर्श सूरि लिया, शिव ने सिर उपर उठा कर उसकी और देखा, उसकी आखों से दुख के आंसों विध्वनसक रूप से अनवरत पह निकले थे, उसने धीमे सुर में कहा, मैंने ये क्या किया, सती ने शिव को कसकर पकर लिया, उसने शिव के सिर को अपने वच्छ स्थल में छुपा लिया, उसकी पीड़ा को कम करने के लिए उसके पास कोई शब्द नहीं था, वो मात्र उसे पकड़ कर सांतों ना दे सकती थी, एक अत्यंती संतप्त धीमा स्वर उस तंबू में संताप को गुंजायमान करता हुआ आप लावित हो उठा, मैंने ये क्या किया, अध्याए प पूर्व की दिशा में गये थे, जहां विशाल किंतु उमंगी नदीने भावुकता से सरीयों के जल का स्वागत किया था, उसके बाद उन्होंने सरीयों पर उत्तर की दिशा में जल में यात्रा की और तब जाकर वे उस नगर में पहुँचे थे, जो प्रभुश्री राम क जन्मस्थल था, ये अर्थितिक लंबा गुमावदार मार्ग था, किन्तो स्वाधीप अर्थात विक्तियों के द्विप में अर्थितिक जीउन शीउन मार्गों को देखते हुई यही सबसे शीगर पहुशने वाला मार्ग था, मिलुहा वासिस सैनिकों की उत्सुकता इतन किलना नहीं की जा सकते थी, उन्होंने प्रभुश्री राम के नगर का वर्णन मात्र पौरानिक कथाओं में ही सुना था, किसी ने भी कभी भी नहीं देखा था, अयोध्या जिसका शाब्दिक अर्थ होता है अजेव अथ्वा अभेद्य, अथ्वा जिसे आसानी से जीता जा सके, वो एक ऐसी भूमी थी जहां सरवप्रतम प्रभुश्री राम के चरण पड़े थे, उनके आशा थी कि वो चंदरवंशियों की उपस्थिती से विध्वन्स होने पर भी वो नगर अत्यधिक जगमगाता हुआ होगा, उनके आशा थी कि वो नगर व्यवस्था एव नगर अब बहुत ही अच्छा होगा, बाहरी दिवारे मोटी थी और आश्चर जनक धंग से शक्तिशाली भी थी, मिलुहा की दिवारों के शालीन भूरे रंग के विप्रीत आयोध्या के बाहरी भाग के अतिवयाई धंग से इस ब्रहमान में जितने भी रंग उपलब्द ह हो सकते थे, उनसे पुते हुए थे, हाला कि प्रते ही दूसरी एट चंदरवंशियों के राजशाही रंग मौलिक श्वेत रंग में रंगी हुई थी, नगर की मीनारों से गुलाबी एवं नीले रंगों वाली अनेक पताकाएं बांद कर सजाई हुई थी, वे पताकाएं कि इसी विशेश उत्सव के लिए नहीं सजाई गई थी, बलकि नगर की शोभा बढ़ाने के लिए स्थाई तोर पर लगाई गई थी, सामराजी का मार्ग अचानक ही तीवरता से दुर्ग की दीवारों के साथ साथ घूम कर मुख्य प्रवेश द्वार की और चला गया था, त इसके नीचे चंदरवंशियों का घोष वाक के लिखा गया था, श्रंगार सौंदर ये सुतंतरता, एक बार जब नगर के अंदर प्रविश्ट हुए तो अति विश्युद्धता एवं सुंदर विवस्था को प्रेम करने वाले मिलुहा वासियों को एक जटका सा लगा, जिन्दुनदी के समान कभी भी बार ग्रस्त हुई तो नगर जलप्लावित हो जाएगा, अनेग नगरिये दीवारें जो साथ संकेंद्रित व्यत्तों में बनाई गई थी, वे आश्यर जनक धंग से मोटी एवं ताकतवर थी, हाला कि सेननाय की रणीतिक आखों को देखने पर ये समझने में अधिक समय नहीं लगा कि वे दीवारें सैनिक बुद्धिवालों द्वारा योजनागत नहीं थी, असल में बड़े ही अस्त वेस्त ढंग से एक के बाद एक जोड़ी गई थी, जिब नगर ने अपना आवरण खोला था और पूर्व के घेरे से बाहर नि युद्ध करना पसंद करते थे, ना कि अपने नगर को असुरक्षित करना, उनकी आधार भूत संरशनाय चंदरवन्शों की विशेश रुचियों के उदासीन कलंके के समान थी, ये वादविवात करने के कारे को ना करने का भाना हो सकता था, सड़के और कुछ नहीं मातर धूल से भरी पकडंडी के समान थी, हाला कि एक उलेखनी अपवाद भी था, वो था सफाई से खडंजे पका किया हुआ, राजपत अर्थात राजशाही मार्क, जो बाहरी दिवार से वैभापूर्ण राजशाही महल तक सीधा बना हुआ था, सुधीब वासी इस बारे में सड़कों के तुलना में ये कहीं नहीं ठहरते थे, समस्त लगर में इधर उधर अतिकर्मन हुए पड़े थे, क्योंकि अवैद आप्रवासियों ने उनमें अपने तंबू लगा रखे थे, किनारे पर तंबू लगा कर अतिकर्मन करते हुए आवास हीन लोगों के तंबूो में रहने वाले लोगों को तब तक विस्थापित नहीं किया सकता है, जब तक कि प्रशासन उनके लिए अन्य आवासों की विवस्ता नहीं करती है। मेलूहा के जर्मस्तल वाले नगर का क्या हाल बना दिया था, या फिर हमेशा से यह ऐसा ही था। क्या यही कारण था कि प्रभू श्री राम ने सर्यूरंदी को पार कर यहां से दूर सरस्वती नदी के तट पर देवगिरी में अपनी राजधानी बसाने का निर्णे लिया पर फिर भी जब कुरूपता एवं उन्मत अव्यवस्था का प्रारंभिक सद्मा दीरे-दीरे समाप्त हुआ तब मेलूहा वासियों को उस निरंतर अव्यवस्थित नगर में एक विचित्र एवं आसंभावित मनुहरता दिखाई देने लगी, मेलूहा के नगरों के विप प्रवब्यों के निर्मार किये थे कुछ निर्मार तो इतने भववे थे कि मिलुहा वासि यह कल पना नहीं कर पाये श्यक उच्च विचार वाले स्वधीप वासियों ने भव सार्वजनिक भागों मंदिरों नाटे शालाओं एवं पुस्तकालेओं के निर्माण किये थे जिनके नामकरण उनके परिवार के सदस्यों के नाम पर थे क्योंकि उन्हें प्रशासन की ओर से कोई सहायता नहीं उप पनिकी और साथ ही उन्हें आकर्शित भी किया लोग चंदरवंशी जीवन शैली की अभिवक्ति के रूप में जीवन जी रहे थे इस्त्रियों ने आप परियाप्त कपड़े पहन रखे थे जो निरलजिता इवं कामुक्ता के प्रति आत्म विश्वास के प्रतीक थे पूर इसलिए उस उदास नगर में प्रवेश किया जहां उसकी प्रजा राजपत पर दोनों और चुपचाप खड़ी रही और विजई सेनाओं के स्वागत से इंकार करती रही दक्ष जिसने आशा की थी कि आयोध्या के निवासी फूलों की वर्षा कर उसका स्वागत करेंगे क्योंकि अंतता उन्हें दुष्ट शासकों से मुक्ति मिल गई थी किन्तु उसे जो इतना सर्द स्वागत मिला था इससे वो आश्चे रचकित था चंदरवंशी शासको दौरा बलात ऐसा करवाया गया होगा ऐसी उसकी सूच थी शिव जो एक सब्ता बात पहुचा था उसे इस प्रकार की कोई भ्रान्ती नहीं थी उसने एक शान्ती में स्वागत की तुलना में बहुत बुरे वेवहार के पेक्षा की थी उसने आक्रमर की आशा की थी उसने आशा की थी कि उसे अपवाद मिलेगा कि वो स्वधीब वासियों की ओर से खड़ा नहीं हुआ था क्योंकि वे भी नीलकंटी की पौराने कथा में विश्वास करते थे उसने आशा की थी कि उसके दोरा तथा कथित अनुचित पक्षि को चैनित करने पर उससे घ्रणा की जाएगी किन्तो अब उसे ये संदे हो रहा था कि चंदरवंशी उतने भी बुरे नहीं थे फिर भी वो सूरिवंशीों को अनुचित पक्षि की श्रेणी में रखने को भी तयार नहीं था उसके विचार से मेलुहावासी बिना किसी अपवाद के सच्चे मर्यादित नियमों का पालन करने वाले लोग थे जिनने आपरिवर्ती तरीके से विश्वास किया जा सकता था शिव अपने कर्म एवं हविश्य के करतव्यों के प्रती भ्रहमित था वो ब्रहस्पती की तेक्ष्न बुद्धी एवं सलाहों की कमी महसूस कर रहा था उसकी सोच उस पर बहुती भारी थी शिव शिगरता से आवरन किये हुए वाहन से उत्रा और चंदरवंशी राजमहल की और मुड़ गया कुछण के लिए वो चंदरवंशी राजमहल की भवेता को देखकर आश्चर चकित रह गया कि दुशीगर ये उसने अपने विवेक पर काबू पाया सती का हाथ पकड़ा और मुखे राजमहल की वेदिका की और जाने वाली सो सीडियों की और बढ़ गया परवतेश्वर धीमे से उनके पीछे हो लिया शिव ने सती से दूर दृष्टी दोड़ाई तो उसने देखा कि आनंदमई चुपी साधे हुए सीडिया चड़ रही थी उस बैठक के बास से वो शिव से कुछ नहीं बोली थी जिसमें उसे संग्यान हुआ था कि शिव कौन है वो उदासीन होकर भाव शूनिता वाले मुख से सिड़िया चड़ रही थी और उसकी दृष्टी अपने पिता पर गड़ी हुई थी वो आदमी आखिर है कौन एक संदेही स्वदीप निवासी बढ़ाई ने पूछा जिससे राजमहल के आंगन के किनारे पर चंदरवनिशी सहनी को द्वारा रोक लिया गया था हमारी समराट और वो विशुद पागल वेक्ति राजशाही वेदिका पर क्यों उसके लिए प्रतिक्षा कर रहे हैं और वो भी पूरी राजशी प्रभुता के साथ विशुद पागल वेक्ति उसके मित्र ने पूछा अरे तुमने सुना नहीं है क्या ये उस मूर्क दक्ष का नया उपनाम है दोनों मित्र खिल खिला कर हस पड़े शूँ उनके बगल में खड़े एक व्रत वेक्ति ने चुप रहने का इशारा करते हुए कहा तुम नव्यूकों में बुद्धी नहीं है क्या आयुद्या का अपमान हो रहा है और तुम लोग आपस में मस्खरी कर रहे हो इस मद्ध शिव राजसी वेदिका पर पहुँच चुका दक्ष ने नीचे जुक कर नमस्ते किया तो शिव ने हलकी मुसकान के साथ उसकी नमस्ते का उत्तर दिया दिलीप के आँखे नम थी वो नीचे जुका और इसने धीमे से रुआसे स्वर में कहा मैं दुष्ट नहीं हूँ प्रभू हम लोग दुष्ट नहीं है ये क्या था दक्ष ने पूछा उसके कान दिलीप के स्वरों को सुनने को आतुर हो गए शिव का रुंध हुआ गला कुछ भी ध्वनी निकालने से इंकार कर गया दिलीप से कुछ ना सुनने की दशा में दक्ष ने अपना सिर हिलाया और धीमे से स्वर में बोला प्रभू संभावता य यात्रा बड़ी लंबी रही है क्या वे थोड़ी दिर विश्राम कर सकते हैं हा निसंदे चमायाचना करने वाले स्वर में दक्ष ने धीमे से कहा उसके बाद शिव के और मुणते हुए उसने कहा मुझे चमा करें प्रभू कभी कभी मेरा कुछ सा कुछ अधिक ही हो जाता ह आप आज विश्राम क्यों नहीं कर लेते हम आपका परिशे कल दरबार में करवा सकते हैं शिव ने दिलीप की चिंता अगरस्त आंखों को देखा उसकी पीड़ा अगरस्त दृष्टी को सहन नहीं कर पाया और उसमें उससे दृष्टी हटा कर उनके दरबारियों पर डाली जो उसके पीछे खड़े थे मातर एक जोड़ी आँखों में ना समझपाना नहीं दिखाई दे रहा था शिव को उस पल लिए महसूस हुआ कि दिलीप के दरबार में आनंदमई के अलावा किसी और को भी उनकी पहचान के बारे में पता नहीं ता यहां तकि दिलीप पे अलका था कि किसी को सुनाई भी ना दे सके चुकि रैतिक परेट समाप्त हो चुका है मैं सेना को बाहर लेकर जाता हूं परवतेश्वर ने कहा यह पूर में आई सेना की टुकड़ी के साथ नगर के बाहर रहेंगे मैं आपकी सेवा में दो घंटे में पुना उपस्तित हो शिव ने बड़ी ही दुरूबलता से हिस्दिर हिला कर सहमती प्रकट की उनके आयोध्या पहुंचे हुए कई घंटे बीच चुके थे शिव ने एक शब्द भी किसी से नहीं कहा था वो अपने कक्ष की खड़की पर बाहर की और देखते हुए खड़ा हुआ था बाहर मध् भावशाली बनावट को निरंतर घूरता जा रहा था उस दूरी से वह संचना श्वेट संगमर्मर की बनी हुई प्रतीत हो रही थी एक अथाह कारण से उसको देखना उसकी आत्मा को आराम पहुचा रहा था उसे नगर के सबसे उचे स्थान पर निर्मित किया गया था जो अपनी कुरसी से उठकर गुजाया प्रभू नंदी ने उत्तर दिया यह राजकुमारी आनंद मही है प्रवतेश्वर ने हलकी कराहा भरी और शिप के ओर मुड कर देखा नीलकंठ ने सिरहिला कर सहमती प्रकट की उसे अंदर आने दो प्रवतेश्वर ने आदेश दिया आ आप मेरी सहायता कैसे कर सकते हैं आनंदमई ने उसे चढ़ाते हुए का यदि आप बार बार प्रश्ण पूशने के बदले में अपने उत्तर की सुनेंगे तो निश्चे ही हमारी बात आगे बढ़ सकती है परवतेश्वर की प्रतिक्रिया लज्जा एवन क्रोध मिश्र थी तीन सब्ताहों में शिव के मुख पर पहली बार एक दुर्बल मुसकान उबरी थी कुछ कारण से इस तथेने की आनंदमई अपने पहले सरूप में वापस आ गई थी शिव को खुशी प्रदान की थी आनंदमई शिव के और मुडी और उसने पूरी तरह से जुकर अभिव और पौरानी कथा जूटी है इन में से किसी भी विवरण को स्विकार करने से मेरी आत्मा ध्वस्त हो जाएगी शिव ने आनंदमई को ध्यान पूर्बग देखा किन्तों मैंने अब तक ही अनुभव कर लिया है कि आनंदमई ने कहना जारी रखा पौरानी कथा जूटी नह ही है यह मात रितना है कि आप अत्यधिक सरल मती हैं आपको इन सूर्यबंशियों ने गुम रहा कर दिया है मैं सब सही कर दूँगी मैं आपको हमारे मार्ग की अच्छाई दिखाऊंगी हम बुरे नहीं है आँखे तरेर कर देखते हुए प्रवतेश्वर ने कहा परवतेश करते हैं कि पूरी यात्रा में हमें भूक होने घूरा है आपकी गड्डे सड़कों के किनारे पर अनात्बच्चे लेटे रहते हैं यृद्मिलाइं के घाने अच्छाजिए लोगा आप लोग निश्चित रूप से अपने लोगों की देखभाल करना नहीं जानते हैं मेलुहा में आईए और देखिए कि एक आम आदमी की देखभाल कैसे की जाती है हमारे प्रशासन से आप लोगों की जीवन बहतर हो जाएंगे बहतर उत्तेजित आंदमी ने तर्क दिया हम आदर्फ नहीं हैं मैं स्विकार करती हुं नहीं इसी कई जीवन का ज्यान भी नहीं होता उन्हें स्वतंत्रता देते हैं लूट चोरी बिश्यवरती प्राण हरनों करनेगी मुझे अपनी संस्कृति के बारे में आपसे बहसे करने के अवशकता नहीं है आपका ये अदना सा मस्तिश्क हमारी जीवन शैली के लाभों को नहीं समझ पाईगा मैं समझना भी नहीं चाहता जिस प्रकार शी सामराजी का प्रबंधन किया गया हैों उससे मुझे घिन आती है आपके पास कोई मानक नहीं है कोई नियंतर नहीं है कोई विधी नहीं है इसलिए इसमें आश्चर की बात नहीं है कि दुष्ट नहीं होते हुए भी आप लोगों ने नागाओं से समझाता करके अपने हाथ आप दुष्ट कर लिए है आप यह समझते हैं कि हम इसा करने से अगले साथ जन मों तक हमारी आत्माय दुष्ट हो जाएंगी और आतंगवाद हमने आतंगवाद का कभी सहारा नहीं लिया है हमने पिछले सौ वर्षों तक अपनी प्राकर्तिक सहज प्रवर्ति को दबाया ताकि आपके शापित लोगों से युद्ध ना करना पड़े इसी कारार से हम अपने सीमांत राज्यों से पीछे हड़ गए हमने आप से सभी संबंद तोड़ लिये चुकि आप लोगों को ने हम पर विश्वास नहीं किया और आप ऐसा करते भी क्यों आपको तो हम पर आक्रमण करने का बहाना चाहिए था मुझसे जूट मत बोलिये कम से कम महादेव के सामने तो नहीं नागाओं के साथ चंद्रवंशी तरासदकारियों को देखा गया है मेरे पिता श्री ने आप से कहा था कि हमारे नियंत्रण में ऐसा कोई नहीं है जिसका मंदार पर आक्रमण से कोई लेना देना है हमारा नागाओं से भी कुछ लेना देना नहीं है यह संभव है कि सूर्वंशी तरह कुछ चंद्रवंशी तरासदकारियों की सहायता की हो यदि आपने हमारे साथ मिलकर काम किया होता तो हम अपराधियों को ढूंड भी सकते थे यह क्या बक्वास है कोई सूर्वंशि उन राक्षसों से कभी भी कोई मित्रता नहीं करेगा और जहां तक चंद्रवंशियों तरह उन्हें सहायता करने की बात है तो आप लोगों को उसका उत्तर देना होगा स् स्वदीब के अन्य राजा युद के दौरान सुरक्षा करने के लिए हमें शुल्क देते हैं अन्य था उन्हें अपने शासित प्रदेश को अपने मनमर्जी से चलाने की स्वसंत्रता है यह कैसे संभव है आप यह कह रही है कि स्वदीब के समराठ अपने सामराज पर साशन नहीं करते क yellow शांत हो जाई है मकंकी वीवाद को समाप्त करने का उरोद किया यह विवाद उनके मनं में चल रहे विवाद को प्रतिम्मीद कर रहा था वो एसे प्रश्णों से परिशान होना नहीं चाहता था जिनके उत्तर उनके पास नहीं थे कम से कम इस समय तो नहीं पर प्रभुर्ष्री राम के मंदिर का निर्मार किया आश्यर चकित प्रवतेश्वर ने पूछा किन्तों वे तो सूर्य वंशी थे आपके कट्र शत्रू हमने उस मंदिर का निर्मार नहीं किया है आनंद महीं ने रोश में आखों को उचा उठा कर कहा किन्तों हमने उसका नवी करण अवश्य किया है और बड़े ही प्रेम पूर्वक इसका रख रखाओ किया है और साथ ही साथ ये भी आप से पूछना है कि आप ये कैसे सोच सकते हैं कि प्रभुश्री राम हमारे कट्र शत्रू थे उन्हें भटका कर दूसरे मार्ग का अनुसरान करवाया गया हो सकता है किन्तु उन्होंने चंद्रवंश्यों के लिए बहुत से अच्छे काम किये हैं आयोध्या में उन्हें भगवान की तरह सम्मान दिया जाता है परवतेश्वर के आखें विसमे से खुली के खुली रह गई किन्तु उन्होंने चंद्रवंशियों के सरवनाश करने की सौगंद ली थी यदि उन्होंने हमें नश्ट करने के प्रतिग्या ली होती तो आज हमारा अस्तित्व नहीं होता है की नहीं? उन्होंने हमें कोई हानी नहीं पहुचाई क्योंकि उन्हें विश्वास था कि हम लोग अच्छे लोग हैं और हमारे जीवन जीने का तरीका इस जगत में अस्तित्यों में रहने का पात रहे परवतेश्वर इस तर्क से उद्धिग्न हो रहा था आपको पता है प्रभुश्री राम का पूरा अनुष्ठानिक नाम क्या है आनंदमई ने अपने पक्ष में बात करने के उदेश से कहा निसंदे मुझे पता है परवतेश्वर ने ताना मारते हुए कहा प्रभु श्री राम इक्ष्वाकु वंश के सूरिवंशी छत्रिय, दश्रत एवं कौशल्य के पुत्र, सीता के पती परमेश्वर, सात्वे विश्ण की उपाद्धी से सम्मानित एवं आदर्णी है, बहुत अच्छे, आनंद मही मुस्कुराई, केवल एक छोटी भूल को छ उनके नाम का अर्थ था चंद्रमा का मुख, वे चंद्रवंशी अधिक थे जितना की आपको पता है, ये चंद्रवंश्यों की लाक्षणिक दोमोही बात है, पर वतेश्वर ने अपने विवेक का संचैन कर कहा, आप शब्दों और नावों में खो चुकी हैं, ना कि उनके करतव्यों में, प्रभु श्री राम ने कहा था कि किसी विक्ति की पहचान मातर उसके कर्मों द्वारा ही होती है, ये तथ्य है कि उनके नाम में चंद्रशब्द था, का कोई अर्थ नहीं होता है, उनके करतवे सूर्य के समान योग्य थे, वे सूर्य वन्शी थे पूरी त वस्तू प्रकृति का अंग है नहीं एसा नहीं है या संभव है कि एक वस्तु तो सच है और उसका विरोधी झूट नहींuez ब्रह्मान इस सुएकार नहीं करता एक म्यान में केवल एक तलवा रह सकती है ये तब ही संभव है जब मैयान छोटी हो आप ये कहना चाहते हैं कि प्रभुश्री राम इतने महान नहीं थे कि उनकी दो पहचान हो आप केवर शब्दों के साथ खेल रही है परवतेश्वर ने तीक्ष्ण दृष्टी से देखते हुए कहा शीव ने सुन उनके पास जाओ वो तीसरे प्रहर का तीसरा घंटा था जब शिव स्वयम ही चोरी छुपे आयुद्या की अस्तिवेस्त गलियों में निकल पड़ा था वो प्रभुश्री राम से मिलने जा रहा था सती ने साथ चलने को नहीं खा था वो जानती थी कि उसके पती को एकांत चाहिए था गुलूबंद पहने हुए और सुरक्षा हेतु एक दुशाला ओड़े हुए एक तलवार और ढाल के साथ आत्यधिक सावधानी बरत्ते हुए शिव मंथर गती से ब्रह्मन करता हुआ चंद्रवंशी राजधानी के विच्चित्र द्रश्यों इमंगंधों को ग आक्रमण कर रहे थे जैसे किसी अधियतिक तीवरवाद धियंतरों का एक समूह उसकी इंद्रियों पर काबू पाने का प्रेत्न कर रहा हो आम आदमी यह तो ठाहका लगाकर हस रहे थे जैसे कि एक बोतल मदीरा पी रही हो या फिर ऐसे लड़ाई कर रहे थे जैसे उनका सं का लगा क्योंकि लोग भागम भाग में लगे हुए थे और उपर से अश्लीलता फेकते हुए और अंधा कहकर संबोधित भी किये जा रहे थे बाजार में कई उनमादी खरीदार उत्तेजित दुकानदारों से मोलतोल कर रहे थे और ऐसा प्रतीत हो रहा था जैसे कि वो थोड करनी हरकते करते हुए भीर लगाए हुए थे ऐसा प्रतीत हो रहा था कि वे धिठाई से द्रश्यरतिक आंखों की अवहिलना कर रहे थे जो गल्यों से उन्हें घूर रही थी या फिर वही बाग में भी उपस्तित थी उसने यह भी देखा कि वे आंखें उन्हें आलोचनात इस परश कानुभाव किया वो तेजी से मुड़ा तो उसने देखा कि एक यूती उसकी और मुस्कुरा कर देख रही थी और शिव को आंक भी मारी जैसे ही शिव की दृष्टी उस पर पड़े इससे पहले कि शिव कुछ प्रतिक्रिया कर पाता उसने एक अधियर इस्ति को शिव ने निर्णे लिया कि उस आसावधानी को लज्जित ना करने की रादे से भूल जाए जैसे ही वो मुड़ा तो उसने पुना अपने पार्श भाग पर एक हाथ कानुभाव किया इस बार वो अत्यंत ही आग रही इवं आकरामक था वो पीछे मुड़ा तो देखकर इस जहंकार महादपूर्ण रूप से हलकी हो गई थी संभावता ये नगर का शांत आवासी छेत्र था उत्कृष्ट भावनों एवं छायादार मार्गों से वो छेत्र धनी लोगों का परतीत हो रहा था दाहिने मुड़ने के बाद वो उस सड़क पर था जो उसके गंतवे तक जाती थी वो सड़क एक शांदार घुमाओ को लेते हुए पहाड़ी के और घूम गई थी संभावता आयोध्या में राजपत के बाद यहीं एक मात्र सड़क थी जिसमें जलजगरतिका नहीं थी सुन्दर सुन्दर गुलमोहर के व्रक्ष सड़कों के दोनों और लगी हु प्रारम बकर दिया उसे क्या पता होगा क्या उसे शांती प्राप्त होगी क्या उसे उत्तर प्राप्त होगा जैसे उसके आशा थी क्या उसे कुछ मिलेगा कि उसने कुछ अच्छा किया था वो अच्छा कारे जो इस समय उसे दिखाई नहीं दे रहा था या फिर उससे कहा जाए कि तुमने एक भयंकर भूल कर दी है और सहास्त्र लोग अकारण ही मारे गए थे शिव ने अपनी आखें धीरे से देखा उसे देखकर ऐसा प्रतीत हो रहा था कि उसने कई सप्ता से कुछ भी भोजन नहीं किया था उसके टकने पर एक घाव था जिसमें आदरता एवं लापरवाही के कारण मवाद भर गया था उसने पटसन से बना हुआ बोरा पहन रखा था जो अजीब ढंग से उसके कमर म खुजला रहा था अपने बाए हाथ से बहुत ही आसाफधानी पुरवक एक केले के पत्ते को संतुलित किये हुए था जिस पर एक रोटी का टुकड़ा और दल्या पड़ा हुआ था ऐसा दिखाई दे रहा था कि वह भोजन किसी सस्ते भोजनाले का था जो किसी दानी या द दोशी आत्मा द्वारा दान था इस प्रकार का भोजन जो मेलूहा में किसी पशु को भी नहीं खिलाया जा सकता था तीवर क्रोध की लहर उसके शरीर में दौर पड़ी ये व्रद्विक्ति प्रभु श्री राम के घर के दौर पर भिक्षा मांग रहा था नहीं पीडित थ कि eingי कि परिम औराता कि किसी को उसकी सुद्ध नहीं थी किस परकार का प्रशासन होगा जो लोगों इस प्रकार रखता होगा मेलुहा में प्रशासन परिश्रम से सभी नागरिकों का लालन-प्रान करता है महां सभे लिए परियाप तो बोजन ता कोई बिना घर का नहीं थ प्रशाषन ने वास्तों में काम किया था अगर वो व्रद देवगरी में निवास करता होता तो उसे इस प्रकार का अपमान नहीं सहना पड़ता क्रोध ने ध्रनात्मा कूरजा को मार्ट प्रतान किया और उसे महसूस हो चुका था कि उसने उत्तर पा लिया था अब वो जान चुका था कि प्रवतेश्वर सही था संभव था चंदरवंशी दुष्ट नहीं थे किन्तो उन्होंने एक घ्रणित अस्तित्व का नेत्रत्व किया हुआ था सूरवंशी विवस्था इनके जीवन को नाटके ढग से बहतर बना सकती थी चारो और प्रचुड़ता एवं सम्रद्धी होगी जब परवतेश्वर चंदरवंशीों के मरना सन्न प्रशासन को प्रखर करेगा इस युद्ध से कुछ अच्छा ही निकल कर आएगी संभव है कि उसने इतनी भी भैंकर भूल नहीं की थी उसने प्रबुश्री राम को धन्यवाद किया उसने सोचा कि उसने उत्तर पा लिया था हाला कि उसके भागे ने शड़ियंत ररच कर उसे इस चोटी सी सांतवना देने से भी इंकार कर दिया उस वरद भीकारी ने देखा कि शिव उसको घूर रहा था शिव के सहान भूती शील आँखो एवं करुणा में मुसकान ने उस भीकारी के सूखे हुए गालों में भी जीवन भर दिया और वो प्रतियुत्तर में मुसकुराया लेकिन उसकी मुसकान भिक्षा के लिए भीकारी की तूटी हुई मुसकान नहीं थी ये कैसे विक्षा की स्वागत करने वाली गर्मजोशी भरी मुसकान थी जो अपने आप में शान्ती में था शिव आश्चरे चकित रह गया अब वो व्रद वेक्षी और भी गर्मजोशी से मुसकुरा रहा था जब उसने बड़े परिक्ष्रम से अपना हाथ उठाते हुए बोला क्या तुम भोजन करना पसंद करोगे मेरे बच्चे शिव इस तब रह गया अत्यंत दैनिये वेक्षी के बारे में जो उसने सोचा था कि दया एम करपा के योगे था उसकी इस विशाल हरदयता पर वो स्वेम को बहुत छोटा अनुभाव कर रहा था शिव का आमंतर पूर देखकर उस व्रद वेक्षी ने पुना कहा क्या तुम मेरे साथ भोजन करना पसंद करोगे पुत्र हम दोनों के लिए परियाप्त है पुरी तरह से अभिवूत हुए शिव के पास इतनी शक्ति नहीं बची थी कि वो कुछ बोल सके वो भोजन किसी एक वेक्षी के लिए भी परियाप्त नहीं था ये वेक्षी क्यों ये भोजन बाटने की बात कर रहा है जो इतना कम है ये समझ से बाहर है ये सोचते हुए कि शिव को उचा सुनाई देता है उस व्रद्ध वेक्षी ने उचे स्वर में कहा पुत्र मेरे साथ बैठो बोजन करो शिव को सिर्ध हिलाने के लिए शक्ति पाने के लिए भी संगर्श करना पड़ रहा था उसने कहा बहुत बहुत धन्यवाद महोदे उस वेक्षी का मुक उदास हो गया उसने कहा ये अच्छा बोजन है जूटा नहीं है उसके आखे बता रही थी कि उसके हर्दा में कितनी चुबन होई थी अन्यथा मैं तुम्हें बोजन कर लेंगे ये कहता ही नहीं शिव ने तबकाल अनुभव कर लिया कि उसने उस व्रद बैक्ति के स्वाबिमान को चोड़ पहुचा दी थी उसने उसके साथ एक भिकारी की दरेवे भार कर दिया था उसने जेप के साथ कहा नहीं नहीं मेरे कहने का ये अर्थ नहीं था भूजन ठीक है मैं तो बस तो फिर आओ बैठो मेरे साथ पुद्र शिव ने सहमती में सिर हिलाया वो फुटपात पर उस वरद्ध की बगल में बैढ़ गया वो वरद्ध वेक्ति शिव की और मुड़ा और उसने उन दोनों के मद्ध उस केले के पत्ते को भूमी पर रख दिया शिव ने उस रोटी और पतले दलिया को देखा जो अब तक उसे मनुश्री के भोजन योगी प्रतीत नहीं हो रहा था उस वेक्ति ने अपना सिर उठा कर शिव की और देखा जिसकी आधी अंधी आखे चमक रही थी उसने मुस्कान के साथ कहा भोजन ग्रहन करो शिव ने रोटी का एक छोटा कोर उठाया उसे दलिया में डुबोया और निगल गया वोकोर उसके शरीर में आसानी से उतर गया किन्तो उसकी आत्मा पर बड़ा बोज डाल गया जैसे जैसे वो वरद्ध निरधन वेक्ति प्रकरता से दीप्तिमान होता जा रहा था वैसे वैसे लगा कि उसकी नया संगतता का अस्तित्व कोई निचोड कर बाहर निकालता जा रहा था अच्छी तरह से भोजन करो पुत्र यदि तुम इतना कम खाओगे तो अपना ये विशाल मानसर शरीर कैसे ठीक रख पाओगे थोड़ा चौकते हुए शिव ने उस व्रध को छण भर के लिए देखा उस व्रध व्यक्ति की सिकड़ी हुई बाहों की परिदी शिव की कलाई से भी पतली होगी वो व्रध व्यक्ति छोटे छोटे ग्रास ले रहा था और बड़े बड़े ग्रास शिव की और रख दे रहा था जैसे ही उसका हर्दे गहरे समुदर में डूब गया और उसके आंग सुच छलक आये तो उसने शीकरता से वो अंतिम टुकडा भी खा लिया जो उस व्रध ने दिया था बोजन समाप्त होने में कुछ समय नहीं लगा सुतंतर था एक दैनिये के लिए प्रतिष्ठा की सुतंतर था ऐसा कुछ जो मिलूहा व्यवस्था के प्रशासन में असंभव था तुम्हारा पेट भर गया पुत्र शिव ने सहमती में से नहिलाया किन्तु वो अभी उस व्रध वेक्ती की आँखों में देखने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहा था बहुत अच्छा जाओ तुम्हें मंदिर तक की लंबी यात्रा करनी है शिव ने उपर के और देखा यह आश्चर जनक रूप से प्रभावशाली उदारता जो उस पर दिखाई गई थी वो उस पर किम करतब विव मूर था वो व्रध वेक्ती जब इसने से मुस्कुराया तो उसके पिछके हुए गाल चौड़े होकर खुल गए वो लगभग भुकमरी की कगार पर था और उसके बाद भी उसने लगभग सारा भोजन एक अंजान वेक्ती को दे लिया था शिव ने जो वो निंदा करने का अगाध अपरात किया था उसके लिए उसने हिरदय को कोसा उस सोच की निंदा की वो सचमुच ऐसे लोगों की रक्षा कर सकता था शिव ने पाया की वो आगे की और जुग गया जैसे कोई महान शक्ती की यही इच्छा हो उसने अपने हाथों को आगे बढ़ा कर उस वरद के चरण सपर्ष कर लिये उस वरद वेक्ती ने अपना हाथ उठाया और शिव के सिर पर कोमलता से इस पर्ष करके आशिरवात दिया तुम जो ढून रहे हो उसे प्राप्त करो पुत्र शिव उठ खड़ा हुआ उसका हरदय अपराद बोद के आसों से बोजहिल हो गया था उसका गला पश्चताप की रुदन से अवरुद था उसकी आत्मा भारी थी और उसकी स्वध हर्मिता उस वरद वेक्ती की उधारता से कुचली हुई पड़ी थी उसने एक बड़ी भारी भूल कर दी थी ये लोग दुश्ट कदाप ही नहीं थे अध्याए 26 प्रश्णों का प्रश्ण राम जन्भूमी को जाती हुई सड़क प्रभु श्री राम के निवास तक की यात्रा कर समाप्त होने से पहले किनारों पर परवत की ढाल पर चिपकी हुई थी वहाँ से नीचे बसे नगर का एक आसाधरान द्रश्ण दिखाई दे रहा था किन्तु शिव ने वो नहीं देखा ना तो उसने उस विशालकाए मंदिर की शोभाय मान सनरचना को देखा और ना उसके चारों और भवे भूदरश्चेों के निर्माण वाले उस उद्यान को ही देखा वो मंदिर श्वेत संगमरमर से लिखी हुई ईश्वर के वास्तुकार द्वारा रचित एक विशुद कविता थी वास्तुकार ने मंदिर की मुख्य वेदिका तक एक भवेव सीड़ी का निर्माण किया था जो विसमेकारी प्रेणा प्रद और आमंत्रित करने वाली प्रतीत हो रही थी विशाल एवं आलंकारिक संगमरमर की शांत नीले एवं भूरे रंगों में रंगाई गई मूर्टिया उस वेदिका पर उतकीर्ण की हुई थी भड़कीली फिर भी रुचिकर नीले संगमरमर की छट को विस्तार पूर्वक नकाशी किये खंबे थामे हुए थे वास्तुकार को इस पश्ट्रूप से पता था कि प्रभुश्री राम का सबसे पसंदीदा समय प्राताकाल था इसी कारण से छट पर प्राताकाल का आस्मान पुता हुआ था जो इस छट के अनुपस्थिती में देखा जा सकता था च्छत के उपरी भाग पर मंदिर का परवत लगभग सौ मेटर उचाई तक खड़ा होता हुआ चला गया था जैसे इश्वरों को एक विशालकाय नमस्ते कर रहा हूँ स्वधी पासियों को ये श्रे जाता था कि उन्होंने अपनी भड़कीली चैतनेता उस मंदिर पर नहीं धोपी थी उसकी संयमित सुंदरता उसी प्रकार के थी जिस प्रकार शांत प्रभुष्री राम को पसंद आता शिव ने इन में से किसी पर भी ध्यान नहीं दिया था ना ही उसने आंतरिक एकांत कक्षम जटिलता से नकाशी की हुई मूर्तियों को ही देखा प्रभुष्री राम की मूर्ति मध्य में अपने प्रिय पातरों के साथ गीरी हुई थी उनके दाहिनी और उनके प्रिय भार्या सीता थी और उनके बाई और उनके प्रिय भाता लक्षमन थे उनके चरणों में घुटनों के बल प्रभुष्री राम के सबसे उत्सुक एवं प्रिय शिश्य वायू पुत्र जाती वर्ग के वायू देवता के पुत्र हनुमान बैठे हुए थे शिव में इतनी शक्ती नहीं बची थी कि वो परबुशी राम से आखें मिला सके वो उस निर्णे से डर गया था जो से प्राप्त होने वाला था वो एक खंबे के पीछे उसका सहारा लेते हुए शोक मनाते हुए दुबक कर बैठ गया जब वो अपने अपराद बोध की प्रचंड अनुभूती को अब और नेंतरित नहीं कर पाया तो उसने अपने आस्वों को बहने दिया धारा प्रवाह शिव ने मायूसी में अपने आस्वों को नेंतरित करने के बहुत प्रत्न किये किन्तु वो बहते ही चले जा रहे थे जैसे की बांध तूड गया हो अपने प्रायशित पर काबू पाने के लिए उसने अपनी गोल मुठी को काट खाया उसने अपने पाउं को मोड कर सीने से लगा लिया और अपने घुटनों पर सिर रख दिया अपने दुख में डूबे हुए शिव को उसके कंधों पर रखे करुणा मैं हाथ के सपर्ष के अनुभूती नहीं हुई कोई प्रतिक्रिया ना देखकर उस हाथ ने हलिके से दबाया शिव ने उस हाथ के सपर्ष को पहचान लिया था किन्तों उसने अपना सिर जुकाय रखा वो अपनी आखों में आसुलिये स्वयम को दुर्बल दिखाना नहीं चाहता था आयू से ब्रद्ध एवं जीन वो विनमर हाथ धीरे से हटा लिया गया जबकि उसके स्वामी ने तब तक प्रतिक्षा की जब तक कि शुयम ने सुयम को सयमित नहीं कर लिया जब उचित समय हुआ तो वो वेक्ती आगे बढ़ा और उसके सामने आकर बैठ गया उदाश शिव ने उस पंडित को अपचारिक्ता पूर्ण नमस्ते किया जो लगभग वैसा ही दिख रहा था जिससे वो पहली बार मेरु में ब्रह्मा मंदिर में और मोहन जोदारों के मोहन मंदिर में मिला था उसकी भी वैसी ही लंबी प्रवाह में श्वेत दाड़ी और घने श्वेत बाल थे उसने भी अन्य पंडितों की तरह ही गुलाबी रंग की धोती और अंगवस्त्रम पहन रखे थे उस बुद्धी जीवी मुख पर वही स्वागत करने वाली मुस्कान फैली हुई थी पुनह जुका लिया पंडित ने धैर पूरवक शीव के उत्तर के प्रतीक शा की आप नहीं जानते हैं कि मैंने क्या किया है मैं जानता हूँ। शीवन इससिर उठाकर पंडित के उर देगा उसके आंकों में आश्चर और शर्म के मुश्छित भाउते मैं जानता हूँ कि आपने क्या किया है ये नीलकंट पंडित ने कहा और मैं पुना पूछता हूँ क्या ये सचमुछ ही इतना बुरा है मुझे नीलकंट मत पुकारिये शिवने तीक्ष्वन दृष्टी से देख कर कहा मैं इस उपादी के लायक नहीं हूँ मेरे हाथ हजारों लोगों के रक्त से सने हुए है हजारों से बहुत अधिक लोग मारे गए है पंडित ने कहा संभवता लाख हो किन्तो आप क्या सोचते हैं कि यदि आप वहाँ नहीं होते तो क्या वे नहीं मरते कि आपके हाथ सचमुछ ही रक्त से सने है निसंदेवे सने हैं ये मेरी मूर्खता थी जिसने इस युद्ध को प्ररीद किया था मुझे कुछ भी पता नहीं था कि मैं क्या कर रहा था मुझे पर एक उत्तरदाई तो थोप दिया गया था और मैं उसके योगे नहीं था जिसके परिडाम सुरूप सैक्डो सहस्र लोग मारे गए शिव ने अपनी मुठी भीची और अपने ललाट पर हलकी चोट की इस हताशा भरे प्रयास में कि वो अपने ललाट पर इस पंदल शिल ताप को शान्त कर सके पंडित ने हलके आश्चरे में शिव के ललाट पर दोनों आखों के मध्य में एक गहरे लाल रंग के च्छाले को देखा वो बहुत ही गहरे रंग का था लगभग काला पंडित ने अपने आश्चरे पर नियंतरन किया और मौन रहा ये उचित समय नहीं था और वो मात्र मेरे कारण शिव ने पीड़ा में करहते हुए कहा उसकी आखे पुनह नम थी ये सब मेरा ही दोश था सैनिक छट्री होते हैं मित्र पंडित में शांत चित्थ होकर कहा कोई उन्हें बलात मरने के लिए नहीं कहता विजोखिम को जानते हुए और उस संभव कीरती के लिए जो उन्हें उसके परिणाम सोरोग मिलती है उनके लिए ही उसक पत्त का चैन करते हैं नीलकंठ ऐसा व्यक्ति नहीं होता जिस पर कोई उत्तरदायत उनकी इच्छा के विरुदत हो पा जा सके आपने इसका चैन किया था आपका इसी कारण जन्म हुआ था शिव ने चौकते हुए पंडित को देखा ऐसा प्रदीत हुआ कि उसकी आँखे पोच रही थी जन्म हुआ था पंडित ने शिव की आँखों के प्रशने को भुलाते हुए कहा जो कुछ भी होता है उसका कारण होता है यदि आप इस प्रकार की बेचैनी के मध्य से गुजर रहे हैं तो इसके पीछे भी कोई दैवी योजना है इतनी सारी मृत्यों के लिए कौन सी दैवी योजना हो सकती है बुराईयों का सर्वनाश क्या आप नहीं कहेंगे कि एक महत्पूर्ण कारण है लेकिन मैंने बुराईयों का नाश नहीं किया है शिव ने चिल्ला कर कहा ये लोग बुरे नहीं है, ये लोग अलग है अलग होना बुरा होना नहीं होता है पंडीत का मुख लाक्षडिक रूप से एक गुण मुस्कान में परिवर्तित हो गया और उसने कहा बिल्कुल सही, ये लोग बुरे नहीं हैं, ये लोग अलग हैं, आपने इसका अनुभा बहुत शीगरता से कर लिया है मित्र, इसे पूर्व के महादेव से भी बहुत शीगरता, शीव कुछ पल के लिए पंडित के शब्द सुनकर हैरान रहे गया, उसके मुख से अनाया से न अन्तता वो समझ गया था, हाँ, पंडित मुस्कुरा कर बोला, आपने बिल्कुल सही अलुमान लगाया, उसी तरह से जिस तरह सूर्यवन्शी एवं चंद्रवन्शी एक दूसरे को देखते हैं, उसी तरह से देव एवं असूर एक दूसरे को देखा करते हैं, तो फिर असे भी अधिक, देव एवं असूर भी सूर्यवन्शी एवं चंद्रवन्शी की तरह ही दो जीवन की शक्तियों के संतुलन को प्रतिविम्बित करते हैं, एक दूएतवाद को, दूएतवाद? हाँ, एक दूएतवाद, जो इस ब्रहमान्ड के कई दृष्टिकोडों में स एक है, पुलिंग एवं इस्त्रिलिंग, असूर एवं सूर्यवन्शी पुलिंग के प्रतिक है, देव एवं चंद्रवन्शी इस्त्रिलिंग के प्रतिक है, उनके नाम परिवर्तित हो गए हैं कि तो जीवन शक्ति जिनको साकार करते हैं, वे सर्वता वही रहे हैं, वे हमे पंडित के मुख पर दमक थी ऐसी व्यवस्था के समय में भी शीव की तीवर बुद्धी पर पंडित अचंबे में था और उसने कहा किन्तु वे हमेशा ही लड़ते ही रहे हैं ऐसा भी नहीं है कई बार उनके मधिल लंबे समय तक परसपर सहयोग भी रहा है जब कभी भी संग नेलकंट को बाहर वाला क्यों होना चाहिए क्योंकि वो किसी एक दश्टिकोन का पक्षपाती नहीं होगा शिव ने कहा तो उसके सामने चाया हुआ आवरान हट गया बिलकुल सही नेलकंट को इन सबसे परे होना होगा उसे किसी भी पक्षपात से रहित रहना होगा लिकिन अपने आप पर इतने कठोर मत हो ये मित्र सभी कुछ जान कर आप आसमान से नहीं टपक सकते नहीं ना आपको किसी एक पक्ष से प्रवेश करना था इस समय करन के जिस भी पक्ष से आपने प्रवेश किया उस पक्ष के दृष्टिकोंट से आपको रंगना ही था और दूसरे पक्ष की बुराई के समान ही देखना था आपने अपनी भूल को बहुत शीगरी अनभूत कर लिया प्रवरुद्र इसे तब तक अनभूत नहीं कर सके थे जब तक की बहुत देर हो चुकी थे इससे पहले कि वे इस बात को अनभूत करते कि वे बुरे नहीं थे बलकि मातर तब तक वे असूरों का लगभख सर्वनाश कर चुके थे अब के कहने का क्या तात्पर है कि कुछ असुर अभी वी अस्तित्व में हैं पंडित रहस्ति मैं ढंग से मुस्कुराया और बोला यह संभाद किसी और समय के लिए है मित्र आपको इस बिंदु को समझने के आशकता है कि आप वो पहले महादेव नहीं जो भटकाए गए हैं और आप अंतिम भी नहीं होंगे कल्पना कीजिए यदि आपको इतना अपराद बोध अनभूत हो रहा है तो प्रफुरुद्र के अपराद बोध के अनभूती कैसी रही होगी शिव ने मौन धारन किये रखा उसके आँखे जुकी हुई थी प्रफुरुद्र के दोश का ग्यान उसकी शर्म को कम नहीं कर पाया जिसने उसकी आत्मा को व्यसित कर रखा था उसकी सोच को पढ़ते वे पंडित ने पुना कहा आपने उन परिस्थितियों में सर्वोत्तम निर्णे लिया था जो आप ले सकते थे मैं जानता हूँ कि ये आपके लिए अतिधिक सांत्वना देने वाली बात नहीं होगी किन्तु निलकंट होना सरल नहीं है आपको इस अपराद बोध के बोध को ढोना ही पड़ेगा मैं जानता हूँ कि आप किस प्रकार के विक्ति हैं आपके लिए ये बोध बहुत ही भारी होगा आपकी चुनौती ये है कि आपको अपराद बोध या पीड़ा को भुलाना होगा आपका हरद इतना अच्छा है कि आपके लिए ये करना कठेन होगा व्यथा के बाद भी आपको अपने कर्म एवं कर्तव्य के प्रति सच्चा रहना होगा यही आपके लिए चुनौती है यही महादेव का भाग्य है और कर्तव्य है लेकिन मैं किस प्रकार का महादेव हूँ मैं क्यों आवश्यक हूँ मैं कैसे बुराई का नाश करूँगा यदि मुझे ये भी नहीं पता कि बुराई क्या है किसने कहा कि आपका कारे बुराई को नश्ट करना है चकित शिव ने हैरानी से पंडित को घूरा वो शब्दों के इस खेल से घृणा करता था जो ऐसा प्रतीत होता था कि ये पंडित लोग बहुत पसंद करते थे शिव के आँखों में क्रोध की जलक देखकर पंडित ने तुरंत ही सपष्टी करन दिया बुराईों के पास जो शक्ती है वो अधी मूल्यांकित है मित्र उसके अस्तित्व को मिटाना कठिन है इसके लिए इतना ही अधिक है कि कुछ अच्छे लोगों को ये निर्णे लेना है कि उनसे संगर्ष करना है यथार्थ में हर समय जब जब भी बुराई ने सिर उठाया है उसका यही हल हुआ है उसे नश्ट कर दिया गया है तो फिर मेरी क्या आवशक्ता है आपके आवशक्ता सबसे महात्पूर्ण कारे के लिए है उस सबसे महात्वपूर्ण प्रश्ण का उत्तर देने के लिए है क्या? बुराई क्या है? हाँ, मानवों के मद्ध में अनेक युध लड़े गए है पंडित ने कहा और भविश्य में भी अनेक और युध लड़े जाएंगे यही जगत का व्यावहार है किन्तु मात्र एक महादेव ही ऐसे होते है जो उन युद्धो को अच्छाई और बुराई के मध्ध के युद्ध में परिलत करते है वे एक मात्र महादेव ही है जो बुराई की पहचάν कर लोगों को उनके विरुद नेतरत प्रदान करते है इससे पहले कि बुराई अपना कुरूप सीर उठाए और अपना समस्त जीवन को नश्ट कर दे लेकिन मैं बुराई को कैसे पहचानूँगा यहां मैं आपकी सहायता नहीं कर सकता मित्र मैं महादेव नहीं हूँ यह एक प्रश्ण है जिसका उत्तर आपको प्राप्त करना ही होगा किन्तु इतना कह सकता हूँ कि आपके पास हरदय है आपके पास मस्तिश्क है उन्हें खुला रखिये और बुराई स्वयमेव आपके समक्ष प्रकट हो जाएगी प्रकट? हाँ पंडित ने व्याक्या की बुराई का आपसे संबंध है वो आपके पास आएगी आपको अपने मन एवं हरदय को खुला रखना होगा ताकि जब भी बुराई प्रकट हो तो आप उसे पहचान सके मेरे पास मातर एक सुझाओ है बुराई की पहचान करने के प्रियास में आपको कोई शीघ्रता नहीं करनी चाहिए उसके लिए प्रतीक्षा करनी चाहिए वो आपके पास आईगी शीव की तेवरी चड़ गई उस विजितर वारतालाब को आत्मसात करने के लिए उसने नीचे के और देखा कोई दिशा प्राप्त करने के लिए वो प्रभू श्री राम की मूर्ती के और मुणा उसने वहाँ उनकी निरनायात्मक दृष्टी नहीं देखी जिसके उसने आशा की थी इसके बदले में उसने गर्मजोशी भरी उससाहित करने वाली एक मुस्कान देखी आपकी यातर अभी समाप्त नहीं हुई अमित्र यादिक लंबी नहीं हुई है ये तो अभी प्रारम भी हुई है आपको निरन्तर चलना पड़ेगा अने था बुराई की विजय हो जाएगी शिव के आँखे थोड़ी सूखने लग गई थी उसका बोज अभी भी थोड़ा भी हलका नहीं हुआ था किन्तों वो स्वयम में इतनी शक्ति कानुभा वश्य कर रहा था कि उसे ढोकर चल सके उसे उस असीम अंतर तक चलना था शिव ने पंडित की और देखा शिव पंडित को टकटकी लगा कर देखा हम लोग वासुदेव हैं वासुदेव हां प्रतेव विष्णु ने अपने पीछे एक जाती वर्ग को दो लक्ष सौप कर छोड़ा है शिव पंडित को बड़े ही ध्यानपूरवक निरंतर देखता जा रहा था हमारा पहरा लक्ष है अगले महादेव की सहायता करना वे जब कभी भी आते हैं और दूसरा दूसरा लक्ष यह है कि जब कभी भी आशकता होगी तो हम में से कोई एक अगला विष्णु बन जाएगा सात्वे विष्णु प्रभु श्री राम ने अपने विश्वास प्राप्त प्रतिनिधी प्रभु वासुदेव को ये कारे सौबा था हम उनके अनुयाई है हम लोग वासुदेव के जाति वर्ग के है इस सूचना के नहीतार्थ को आत्मसात करते हुए शिव ने पंडित को गहरी दृष्टी से देखा उसकी तेवरी चड़ गई जब उसे इसका एक अनुपरिणाम अचानक ही सूजा क्या महादेव ने भी कोई जाति वर्ग अपने पीछे रख छोड़ा था क्या प्रभुरुद्र ने पंडित मुस्कुराया वो शिव की तेक्ष्न बुद्धी से प्रभावित था महंजुदारों के सचिव ने सही कहा था ये विक्ति महादेव बनने की योगिता रखता है हाँ प्रभुरुद्र ने अपने पीछे एक जाति वर्गो को छोड़ा था वायुपुत्र का जाति वर्ग वायुपुत्र? शिव ने पूछा उसी ये नाम आश्यर जनेक रूप से सुना हुआ रगा पंडित ने शिव के कंधे पर अपना हाथ रखा इसे अगली बार के लिए रहने दो मित्र मेरे विचार से हमने आज के लिए परियाप्त वारतालाप कर लिया है घर जाईए आपको अपनी अच्छी पत्नी के विश्राम प्रद आलिंगन क्या शकता है कल का दिन भी है और आपका लक्ष तब तक प्रतीक्षा कर सकता है अब के लिए आप घर जाईए शिव मुस्कुराया एक गूर मुस्कान उसके अपने सरल तिबबती चरितर से पूर्टा भिन किन्तो अब वो भारती ये बन चुका था वो आगे की और जुका और पंडित के चरर रस परश किये पंडित ने अपना हाथ उसे आशीश देने के लिए उसके सिर पर रखा और कोमलता से बोला विजैई भाव जै गुरु विश्वा मित्र जै गुरु विशिष्ट शिव ने शिष्टता से आशीश को सुईकार करते हुए सहमदी में सिर हिलाया वो उठा मुड़ा और मंदिर की सिडियों के और चल पड़ा वेदिका की किनारे पर पहुँचकर वो पंडित को एक बर पुना देखें के लिए पीछे मुड़ा पंडित अपनी जंगाओं पर बैठा हुआ भगतिभाओं से अपने सिर से उस भूमी को नमन कर रहा था जहां से अभी अभी शिव उटकर आया था शिव मुस्कुराया और उसने अपना सिर हलके से हिलाया पंडित से दृष्टी हटा कर उसने आगे की और प्रभुश्री राम की मूर्ती की और ध्यान पूर्वक टक्टकी लगा कर देखा उसने नमस्ती की मुद्रा में अपने दोनों हाथ जोड़कर आदर से प्रभु को प्रणाम किया उसका बोज हलका नहीं हो पाया था किन्तु उसमें इतनी शक्ती थी कि वो उसे ढो सकता था वो मुड़ा और सीड़ियां उतरने लगा नीचे पहुशने पर वो अचंभे में रहे गया जब उसने देखा कि उस प्रांगड में एक अपसरा की मूर्ती पर जुकी हुई सती खड़ी थी वो मुस्कुराया इस समय पूरे जगत में ऐसा कोई नहीं था उसके सिवा जिसे वो इस समय देखे हां पसंद करता उसकी और चलते हैं वो इसने चुड़ाया क्या तुम हमेशा ही मेरे पीछे पीछे आओगी मैं जानती हूँ कि कब आपको एकांत की आवशक्ता होती है सती ने कहा और कब आपको मेरी आवशक्ता है शिव अचानक ही जड़वत हो गया जब उसने देखा कि सती से कुछी दूरी पर एक पेड़ के पीछे एक लबादा लहरा रहा था संध्या काल की मंद पवन ने उस घाप में बैठे विक्ती को दिखा दिया था सती ने शिव की उस टक्टकी लगाई दृष्टी का अनुसरान करते हुए पीछे मुण कर देखा वो लबादा वाला आकार होली उत्सव का नकाब पहने पेड़ के पीछे से प्रकट होकर निकलाया ये वही है शिव के हिर्दे के धरकन तीवर गती से चलने लगी वो अभी भी सती से एक अच्छी दूरी पर था वो नागा उसकी तुलना में सती के अधिक समीब था वे तीनों अपने स्थान को समय तक जमे रहे वे परस्थिती का आंकलन कर रहे थे अगली चाल का मूल्यांकन कर रहे थे वो सती थी जिसने पहला दाओं खेला उसने फुर्ती से अलग हटकर अपनी बगल से चाको निकाला और उस नागा की और फेक दिया वो नागा हलका साहिला चाको उसके बहुत पास से लगभग उससे छूता हुआ निकला और पूरे बल के साथ पेड़े के तने में जा लगा वो बहुत ही अंदर तक तने में समा चुका था शिव ने धीरे से अपना हाथ तलवार की और बढ़ाया नागा पीछे मुणकर उस चाको तक पहुचा उसने चाको उस पेर से बाहर निकाल लिया और विचितर कारे करते हुए उसने उस चाको को अपनी कलाई में एक कपड़े के कड़े से बांध लिया उसके बाद वो तेजी से आगे बढ़ा सती शिव चिल लाया इसके साथ ही उसने अपनी तलवार निकाली और अपने पत्नी की और दोड लगा दी दोड़ते हुए ही उसने अपनी ढ़ाल आगे की और कर ली थी क्रमशाह पुस्तक के अध्याय पठन की यात्रा में साथ देने के लिए आप सभी का धन्यवार यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए अपने मित्रों के साथ शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अलविदा